सूपर वोरियर आदियो वर्जिन नॉवल सिरीज इन हिंदी, एपिसोड 231-270 वह वास्तव में आया था सिस्टर म्यूक मुझे नहीं लगता कि आपको उसे भरती करना चाहिए मैं शर्थ लगाता हूँ कि दवा के उपयोग से उसे सामान्य बनाये रखा जाएगा उन्होंने निश्चित रूप से आज अपनी दवा नहीं ली एटूटू छट से चिल लाया अपनी जगह से वो मुफैन को सपष्ट रूप से देख सकती थी और उस शैडो बीस्ट को भी देख सकती थी जिसे वह अपने साथ लाया था म्यू नूजियाओं को यह इतना आसान नहीं लगा हाला कि उसने इसके बारे में कितना भी सोचा उसे समझ नहीं आया कि मुफैन क्या सोच रहा था थ्री स्टेप पगोडा कुछ ऐसा था जिसे पाने का सपना हर एक व्यक्ति देखता होगा उसके लिए थ्री स्टेप पगोडा में प्रवेश करने का अफसर छोड़ने का क्या कारण था इसके अतरिक्त क्मो फैन सामान या रूप से धूर्ट प्रतीत होंगे हाला कि आज वह बहुत उदास लग रहा था और ऐसा भी लग रहा था कि उसके शरीर को घेरने वाली किसी तरह की काली आभा थी इस तरह की काली आभा कुछ ऐसी नहीं थी जिसे मुनुजियाओं ने पहले देखा था जब उसने अपने वन आफकुन जेल का उपियोग किया, तो उसे भी ऐसा लगा कि उसने इस प्रकार की काली आभा को गुदबुदाते हुए देखा है, वह काला जादू जानता है, या ऐसा हो सकता है कि उसके शरीर पर डार औरा एक्विपमेंट हो, न्यू नूजियाओं ने एक भी ऐसा नहीं था जो पहला कदम उठाने की हिम्मत करता, स्पिरिट वुल्फ द्वारा शैडो बीस्ट को घसीटा जा रहा था, आत्मा भेडिया और उसका स्वामी एक ही थे, उनमें से किसी ने भी कमजोरी का कोई संकेत नहीं दिखाया जब उन्होंने अपने आसपास के लोगों का सामना किया, मो फैन की निगाह सैकडों लोगों पर पड़ी, यह जानकर की जू जाउटिंग को चोट पहुचाने वाला व्यक्ति निश्चित रूप से उनके बीच छिपा था, हाला कि यह कौन था, कौन चाहता है, मो फैन ने छाया जानवर की और इशारा करत का वसंत जल है, मैं मूल रूप से इस शैडो बीस्ट के साथ एक समझोता करने जा रहा था, हाला कि इस आदमी ने उस बोतल को निगल लिया जिसमें ज़रने का पानी था, अगर आप शैडो बीस्ट चाहते हैं, तो आप इसे प्राप्त कर सकते हैं, मुझे जो चाहिए वह मोफैन जारी रख था, मोफैन ने जो कहा वह बहुत सपश्ट था, सही बात है, वह ब्लैक बेटिकन से एक भी ऐस्ट्रिस्ट टी सी एच के बेटे को बताना चाहता था जो एक छातर के रूप में छिपा हुआ था कि अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग उसके मोफैन के जना बनाएं, आह शैडो बीस्ट को खिलाव, अगर उसमें कुछ ख्षमता होती तो वह अन्य सैक्डों छातरों से लड़ सकता था, यह आदमी, वह हमारा उद्देश्य जानता है, वह हमें परिशान कर रहा है, तो क्या हुआ अगर वह हमें परिशान कर रहा है, हर कोई शै मात्र मौका है, मैं वापस नहीं जाना चाहता और डीकन को एक अस्पल मिशन के साथ देखना चाहता हूँ, श्रीमान पुजारी आपने परियाप्त कहा है, पुजारी एक मूर्ती की तरहा खड़ा था, क्योंकि वह वहाँ खड़ा था, मो फैन को घूरते ही उसकी आखें आ इस हंगामे में आप पंच और लात नहीं देख पाएंगे, अगर कोई मौत होती है, तो यह कुछ ऐसा है, जिसकी जाच शायद स्कूल भी नहीं कर पाएगा, हम अराजकता शुरू होने देंगे, और फिर भूमिकत पवित्र जहरने को हटा देंगे, सर, मैंने अभी इसकी जाच की है, शैडो बीस्ट की सांस में वास्तव में भूमिकत पवित्र जहरने की गंध है, अंडरक्राउंड होली स्प्रिंग वास्तव में शैडो बीस्ट के पेट में है, यह वास्तविक है, सर, हमने पुष्टी की है कि पास के मैजिक कोट से कोई नहीं है, जब तक हम स् प्रक्ति का उप्योग न करें, हमें पहले शैडो बीस्ट लेने की जरूरत है, यू आंग ने कहा। हाला कि उसने मो फैन को मौत के घाट उतार दिया, यू आंग जानता था कि इस बार सबसे महत्वपूल मामला अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग को लेना था। अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग प्राप्ट करने के बाद वह यू आंग ब्लू प्लोग्ड डीकन बनने में सक्षम होगा, उसका अधिकार आसमान छू जाएगा, किसी की हत्या कर देना तो साधारंसी बात होगी, समझा, समस्या यह है कि एजवर परिसर में कई यह हैं, मुझे सबसे अधिक संभाबना कुछ बाधाओं का सामना करना पड़ेगा, हम यह सिर्फ कच्रे का एक समोह है, यू आंग ने तिरसकार पूर्वक कहा, वह हिलने नहीं जा रहा था, उसके अधिनस्थ वे थे जो शैडो बीस्ट को लेने जा रहे थे, घले ही इन ल में व्यापक, मोफैन अचानक एक जाना पहचाना चेहरा देखा, बाई जनफेंग यह तुम हो, रूकी प्रतियोगिता के दौरान मैंने आप पर जो वजरपात किया, उसके कारण मैं आप से बहुत शमापरार्थी महसूस कर रहा हूँ, मैं इस शैडो बीस्ट को अपनी इ बाई जनफेंग वहाँ खड़ी थी, पूरी तरह से स्तब्ध, धाड में जाओ अपनी बेहन, अगर तुम वास्तव में सचे होते, तो तुम्हें यह बात अकेले में मुझे देनी चाहिए थी, और मैं तुम्हें भाई कहता, अब जब आप इस चीज को मुझ पर फेंक रहे हैं, तो यह मूल रूप से मुझे हर किसी के लिए एक लक्ष बना रहा है, उसके कहने के बाद कि वहाँ उसे छोड़ देगा, मो फैन ने शैड़ो बीस्ट पर नजर भी नहीं डाली, उसने सीधे स्पिरिट वुल्फ को प्रतिबंधित शैड़ो बीस्ट को बाई जिंग फ वांग लिटिंग था, अपने शक्तिशाली बोन कॉर्पस दानव के साथ, वांग लिटिंग के पास शैड़ो बीस्ट के उपर हवा में बोन कॉर्पस दानव होवर था, इसने सीधे उन छात्रों पर हमला किया, जिन्होंने पुरसकार लेने की कोशिश की, साफ था कि उसकी उगर थे, उसकी अस्थिलाश दानव के तेज पंक एक बड़े शेतर में शूटिंग कर रहे थे, उन्होंने तुरंक दस या इतने लोगों को मारा, और वे लोग समय पर अपना जादू खत्म नहीं कर पाए, जमीन पर गिरते ही वे केवल चिल्ला सकते थे, आपको पता होन चाहिए कि एक समंड बीस्ट सामान्य जादू से अलग है, एक सीधे जादू की शक्ती को नियंत्रित किया जा सकता है, धलाईकार एक जानलेवा खाव को रोख सकता है, अलाकि मैं हर समय खोन की प्यासी अस्थिलाश दानव को नियंत्रित नहीं कर सकता, अगर किसी की आखे चिर जाती हैं, या वे यहां कटकर मर जाते हैं, तो मुझे ठंडे खून वाले होने के लिए वांग लिटिंग को दोश न दें, मेरे पास भी ऐसी चीजे हैं, जिन्हें मुझे पहले रखना चाहिए, वांग लिटिंग बेहत दबंग थे, जैसे ही वह खड़ा हुआ, उसन सतर्क थी, वांग लिटिंग के शब्द वास्तव में उपयोगी थे, कई जादूगर जिनके पास रक्षात्मक शमता नहीं थी, वे तुरंट पीछे हट गए, जो छात्र स्टार एटलस बनाने में असमर्थ थे, वे भी अब इसे चुराना नहीं चाहते थे, और वे जल्द पूज कर किसी की हत्या की है, तब तक जो कुछ भी युद्ध की प्रक्रिया में हुआ वह आपकी अपनी जिम्मेदारी थी, इसलिए आपको सुरक्षा के लिए पीछे हटना चाहिए, वरना जब आप मौक के दरवाजे पर हो तो आप स्कूल और सरकार को दोश नहीं दे सक यहां के सभी जादूगर वयस्क थे, उन्हें अपने कारियों के लिए स्वयन जिम्मेदार होना था, इसके अलावा यह कहां जा सकता है कि जादूगरों के लिए निश्चित रूप से सुरक्षित चेत्र जैसी कोई चीज नहीं थी, वांग लिटिंग वह मूर्ख, वह च्पाने वाले विशेशग्यों की संख्यागाय की पीठ पर बाल जितनी है, सुमोनर जादूगर है दफू सुंगा, जेन बिंदक सियाओं ने सिर हिलाया, हालांकि हम नहीं जानते कि मो फैन शैडो बीस्ट को छोड़ कर क्या उद्देश्य हासिल करना चाहते हैं, शैडो प्राथमिक जादूगरों के बीच लडाई में हम गुलाने वाले तत्व के पास एक बड़ा फाइदा है, हालांकि एक बार जब हम इंटरमेडियेट स्थर पर पहुँच जाते हैं, तो यह कहना मुश्किल होगा, जेन बिंदक सियाओं ने कहा, वांग लिटिंग और उनकी लोग थे, जो उस पर हमला करने में एक साथ शामिल हुए थे, शायद हर कोई वास्तव में एक दूसरे की जान लेने की कोशिश नहीं करेगा, लेकिन वांग लिटिंग जैसे लोग, जिनके पास एक शक्तिशाली सम्मनित प्राणी था, से चुटकारा पाने की ज़रूरक थ थी, हड़ी लाश दानव के चक्मा देने की चमताखों देने के बाद, उसकी मुद्रा बेहत कमजोर हो गई थी, शक्तिशाली वजर ने सीधे अस्थी लाश दानव को टुक्डे टुक्डे कर दिया, रख्ट के टुक्डे और पंक आपस में मिल गए, जब वे हर दिशामी चिरकाफ कर रहे थे, वांग लिटिंग का चहरा पीला पड़ गया था, जैसे वे वहां खड़े थे, मानों उनके मस्तिश्क में बिजली गिर गई हो, वांग लिटिंग के चार गस्ते के सदस्यों के पास सपष्ट रूप से परियाप्त टाकत नहीं थी, हमलों की लहरों से की हिम्मत करता है, लाइटनिंग हैट स्क्वाड बस उस चोटी सी क्षमता के साथ, मुझे लगता है कि हर कोई जानता है कि मैं गुआन ये किस तरह का व्यक्ति हूँ, अगर आप एक उजार जगह में नहीं गिरना चाहते हैं, तो बहतर होगा कि आप आभ्याकारी रूप से मुझे रास्ता दें, धविश में अगर आप कभी बाहरी दुनिया में किसी के द्वारा तन किये जाते हैं, तो मैं आपके न्याय के लिए लड़ूंगा, यह देखते हुए कि हम सभी सहपाठी हैं, गुआन यी ने ने नेत्रित्व किया, अपने चार दल के सदस्यों के जानवर का नियंतरन लेने के लिए काम किया, उसने वजर डाला था जिसने अभी अभी हड़ी लाश दानव को नश्ट कर दिया था, गुआन यी का वजर वास्तव में अत्याचारी था, एक पल के लिए एक भी व्यक्ति ने अपनी चाल चलने की हिम्मत नहीं की, कुछ गया कि वह पहले से ही मेन कैंपस में प्रवेश करने की क्षमता रखता था, इंटरमेडियेट्स दर पर कदम नहीं रखने का एक मात्र कारण यह था कि वह पुरसकार प्राप्त करना चाहता था, वह थ्री स्टेप पगोडा के महत्व के बारे में किसी से भी अधिक स्पष् परिसर से अजुरे परिसर में भाग गया था, यहां आवाज किसी आदमी की लग रही थी, संभवत उसने ऐसा सभी को धोखा देने के लिए किया होगा, हिंसत लेहर निर्वासन, जैसे ही उसकी आवाज निकली, एक और शक्तिशाली आवाज सुनाई दी, जब लोग अनुम परिदय ही म्यक्ति है, गुआन यी के साथ डील करना एक बड़े परिवार के साथ डील करने जैसा है, भीड की ओर से गालिया दी, हालाकि चाहे वे कितनी भी जोर से कोसें, फिर भी वे हिंसत लेहर की अशान्ती का मुकाबला नहीं कर सके, हिंसत लेहर ने जिस छेत्र को घे वह फायरी फिस्ट से भी अधिक चोड़ा था, यह एक शक्तिशाली नदी की तरह था जो आसमान से गिरी और सभी को बहा ले गई, चाहे वे दुश्मन हो या नहो, हर कोई शैडो बीस्ट के लिए जगह के बीच में इकठा हो गया था, यह हमलावरों के लिए अच्छा था क्योंकि वहां बड़ी संख्या में लोग घंवर में फंस जाते थे, जो क्रूर जानवर जैसी हिनसक लहर के साथ आया था, जल तत्व सहपाथियों, जल्दी करो और इससे निप्टो, प्रत्यक कम प्रतियोगी के साथ, इसका अर्थ थोड़ी अधिक आशा होगी, वह व्यक हाँ, क्या यह बहतर नहीं था अगर उन्होंने इसे अभी और अराजक बना दिया, उन लोगों को खदेरने के लिए व्यापक शेत्र को घेरने वाली हिनसक लहर का उप्योग करें जो बाधा थे, मेपल के पेड़ के पीछे एक लड़की की सक्त आवाज सुनाई दी हिनसक हिनसक लहर इमारत के बाहर एक और वाटर स्टार एटलस उभरा, हिनसक लहर उग्र लहरे, वे नहीं जानते थे कि पिछली बार यह अविश्वस्मिय रूप से शक्तिशाली जल जादूगर कौन था, लेकिन उन्होंने जो हिनसक लहर डाली वह और भी भयानक थी, हर कोई पुष्ट ग्रूप से देख सकता था कि प्लाजा के बीच में उग्र लहरों की परते घूम रही थी, यह सिर्फ एक बार का निशकासन नहीं था, यह बस सभी लोगों को निगल रहा था और फिर उनकी हट्डियों को तब तक पटक रहा था जब तक की वे विखर नहीं गए जल जादूगर बस विद्रोह कर रहे थे, हर एक दूसरे से अधिक हिंसक और क्रिपालू था, उन्होंने करीब सौ छात्रों को पूरी तरह बरबाद करने के लिए हिंसक लहर के बलका इस्तमाल किया, सौभा जिसे उनमें से कोई भी दूसरों को जानलेवा घाव नहीं देन चारी थी, भंबर में फंसे लोगों को बचाया नहीं जा सका, पूरे प्लाजा को एक जील में बदल दिया गया था, यह एक तेज नदी के समान था जो एक तूफानी दिन में पेडो और सड़कों को डुबो देती थी, मो फैन स्पिरिक वुल्फ पर सवार होकर एक उचे स् जादूगर जो अपनी ताकत में विश्वास रखते थे, इस तरह के सन्युक्त प्रयास से समाप्थ हो जाएंगे। अपनी प्रेणा को पूरी तरह से खो दिया था, उनकी संख्या बहुत अधिक थी। वे दूरी में छिपाने के लिए केवल आज्याकारी रूप से भाग सकते थे। कि विभिन समुहों के हमलों को जेलने के बाद वे चैंपियन बने रह पाएंगे या नहीं। शैडो बीस्ट को सौपने के बाद मो फैन पहले ही पीछे हट गए थे। वह इतना मूर्ख नहीं था कि इतने सारे इंटरमेडियेट जादूगरों का मुकाबला कर सके। अगर वह पहले से ही इससे दूर नहीं गया होता, तो पहले से आई हिंसक लेहर ने उसे भी एक बाधा में बदल दिया होता। तुम पागल पानी के जादूगर हो। चुंकि आप नहीं चाहते कि हम में से बाकी लोग इसे प्राप्त करें, तो आप शैडो बीस्ट प्राप्त करने के बारे में भी भूल सकते हैं। उनमें से प्रत्येक ने अपने स्टार एटलस को नियंत्रित करना शुरू कर दिया। यह सच था कि शैडो बीस्ट सभी का सच्चा उद्देश्य था। कि अगर वे किस तरह की अराजक स्थिती में होते, तो अधिकांश लोग क्रोधित हो जाते और अपना जादू करते। एक साफ लडाई आसानी से नफरत की लडाई में बदल सकती है। प्रात्मिक विद्याले शुरू से ही एक दूसरे के साथ संधर्ष में थे। एसी स्थिती में जहां उन्हें नियंत्रित करने वाला कोई नहीं था, हर तरह की नई या पुरानी नाराजगी को लडाई शुरू करने के बहाने के रूप में इस्तमाल किया जाएगा। चाया जानवर के बारे में अभी किसने परवाह की? जब आसपास इतने सारे लोग थे तो एक भी व्यक्ति को शैडो बीस्ट को छूने की अनुमती नहीं थी। इस प्रकार वे अपने अन्यमामले सुलजा लेते थे। जल जादूग्रों ने वास्तव में सभी को क्रोधित कर दिया था। उनमें से प्रत्येक को बारी-बारी से कुछ ला गया। सवभाग्य से लडाई ने शिक्षकों को सतर्क कर दिया था। आस में कई शिक्षक खड़े होकर छात्रों की रखवाली कर रहे थे। यहां तक कि दीन जियो ने भी यहां अनुमान नहीं लगाया था कि मो फैन सभी परिक्षार्थियों को लड़ने के लिए इस थान पर इकठा करेंगे। उन्होंने एक विशाल अवरोध बनाने के लिए जल्द बाजी में एक उननत स्तर के प्रकाश तत्व के जादु का उपयोग किया। उन्होंने लड़ाई लड़ने वालों को रोकने के लिए बैरियर का इस्तिमाल किया ताकि उनकी लड़ाई लीख होने और स्कूल की इमारतों से टकराने या निर्दोश लोगों को चोट पहुचाने से रोका जा सके. दीन जियो के अलावा अन्य लाइट टीचर्स ने भी थोड़ी देर बाद आने पर कारवाई की. एजियो और कैंपस का यह हिस्सा लगधा खंडहर में तब्दील हो गया था. अन्य तत्वों की विनाशकारी शक्ती से निपटना आसान नहीं था. अगनी तत्व ने दूसरों को सिर्दर्द दिया. अगर एक उग्र मुठ्थी स्कूल की किसी इमारत की ओर उरती है, तो यह एक बड़ी समस्या होगी. स्वाभाग्य से यह स्कूल का सबसे सुनसान इलाका था. स्कूल को उम्मीद थी कि छात्र आयरन केज के खेतर में लड़ाई शुरू करेंगे, इसलिए उन्होंने इस जगह को अपनी लड़ाई के मैदान के रूप में चुना था. हालांकि उन्होंने भविश्यवानी नहीं की थी, कि सभी छात्र यहा लड़ेंगे. दीन इस दरपर निश्चित रूप से कोई मर रहा होगा, जो जेंगवा अब इसे नहीं देख सकता था. ग्रेट उन्वाएक्स रिजीम फॉर्मेशन खोलें. क्या उनकी सारी शक्तिया दबा दी गई हैं? दीन जियों ने गंभीरता से कहा. सौभागे से बैटर रॉयल कुछ ही समय के लिए चल रहा था, और हर कोई पागल नहीं होने लगा था. आलांकि जब लड़ने की बात आई तो लोगों के लिए नियंतरन से बाहर हो जाना बहुत आसान था. हताहतों की संख्या में व्रिध्धी ही होगी. ऐसा कोई तरीका नहीं था कि स्कूल ने इसके लिए तैयारी नहीं की थी. उन्होंने इस जगह को क्यों चुना इसका कारण यह था कि इस जगह पर एक महान उन्वाएक्स शासन व्यवस्था थी. उन्वाएक्स रेइम एक उन्नत शैडो मैजिक था. इसने स्टार एटलस के लेयाउट के साथ एक स्टार पत का संचालन करने के लिए शैडो मैजिक स्टोंस का उप्योग किया. इसके बाद इसने उन्नत जादू की शक्ती को कई गुना, यहां तक की दस गुना या अधिक बढ़ाने के लिए भारी उर्जा को गठन में स्थाना अंतरित कर दिया. दग्रेट उन्वायक्स रेइन फोर्मेशन को ठीक उस छेतर के आसपास रखा गया था जहां छात्र लड़ रहे थे. दीन जियो के आदेश के बाद, चमकदार रात का आकाश अचानक किसी चीज से खिर गया. यह एक विशाल चाया हाथ की तरह था, जिसकी हथेली पूरे आकाश को ढख रही थी. जब शासन का हाथ धीरे-धीरे आसमान से गिरा, तो टैमिंग बीस्ट आयरन केज के बीच में जमीन के नीचे दबी हुई एक शैडो स्टोन सरनी उभी. अगर आप इसे किसी उचे स्थान से देखेंगे, तो आप निश्चित रूप से महसूस करेंगे कि शैडो स्टोन्स स्टार एटलस की तरह स्थापित प्रतीत होते हैं. शैडो स्टार एटलस पहले उभरा, लेकिन जब स्टार्स के रूप में काम करने वाले शैडो स्टोन्स ने आकाश में अपनी चमत बिखेरी, तो एक और स्टार एटलस वहाँ दिखाई दिया. प्रत्येक सितारे को एक स्टार पत से जोड़ा गया था. प्रत्येक स्टार पत एक स्टार एटलस में बदल गया. सिर्फ एक स्टार एटलस नहीं था. उनमें से कई जमीन पर थे, और आकाश में पूलू की छाया के परसपर बिंदू भी स्टार एटलस थे. एड़नोट मैं आपको जागते हुए दिखाने जा रहा हूँ. एटूटू और मुनूजियाओ अभी भी छट के उपर थे. उनमें से दो सिर्फ पूची जमीन से नीचे देख रहे थे. उन विशाल शैड़ो स्टार एटलस के नजारे ने उन्हें चौका दिया. यहां तक कि मुनूजियाओ जो इतने ग्यानी थे, ने कलपना भी नहीं की थी कि स्कूल में वास्तव में इतनी विशाल शाया सनरचना थी. एक तारा मंडल यह एक उन्नत स्तरिय महान जादू सनरचना है. म्यूनूजियाओ हैरान रह गई जब उसने देखा कि उसके नीचे सब कुछ हो रहा है. दिव्य और आलिशान स्टार एटलस ने उसकी आखों को भर दिया. नक्षत्र एक चाया तत्व नक्षत्र. जैसे ही उसने अपना सिर उठाया, रात का परदा एक विशाल तार में बदल गया. आकाश को ढंकते हुए जैसे ही उसने धीरे-धीरे सब कुछ ठक लिया. तारों का प्रकाश अब नहीं था. दूर के शहर की रोशनी भी अब नहीं थी. घले ही वे बेहत करीब थे, यह पूरी तरह से पिचकाला था. मूल रूप से यह देर शाम को लड़ाई थी. हालाकि स्कूल द्वारा ग्रेट उनवाएक्स शासन गठन को सक्रिय करने के बाद, स्कूल का यह पूरा शेत्र पूर्न अंधकार में प्रवेश कर गया. अंधेरे ने लोगों को अवर्ननिय रूप से असुरक्षित महसूस कराया, और अगर उनके डर को बढ़ा दिया गया, तो यह आसानी से देहशक में बदल जाएगा. सर पुजारी, यहां एक बड़ा गठन है, क्या ऐसा हो सकता है, कि हमें खोजा गया हो, अगर यहां हमारी और निर्देशत होता, तो वे एक छाया जादू का उपयोग नहीं करते, जो छात्रों को भी फसाता, जब तक कि स्कूल वास्तव में हमें चोट पहुंचाने के लिए अपने छात्रों के जीवन की उपेक्षा नहीं करता, यो आंग ने शान्ती से कहा, सर प्रीस्ट यह एक मैजिक फॉर्मेशन है, जिसे स्कूल ने बैटर रॉयल के दौरान बड़ी मात्रा में हताहतों की संख्या को रोकने के लिए पहले से तयार किया था, इसका उद्देश्य इंटर्मेडियेट जादू की शक्ती को बहुत शक्तिशाली होने और गल्ती से किसी को मारने से रोकना है, यह जानकारी कुछ ऐसी थी जो मुझे व्यक्तिगत रूप से एक शिक्षक से मिली थी जब उसने बहुत अधिक शराब पीली थी, फूतियान मिंग ने जल्दबाजी में हस्तक शेप किया, यो आंग ने ठंडेपन से अपनी निगाहें उसके पास से हटा दी, जब आप इसके बारे में जानते थे, तो आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया, फूतियान मिंग की अब और कुछ कहने की हिम्मत नहीं हुई, यो आंग वास्तव में इस ग्रेट शेड़ो फॉर्मेशन से भईभीत था, उसने लगभग सोचा कि वह उजागर हो गया है, इसलिए यह चात्रों के बीच हताहतों की संख्या को रोकने के लिए था, यह ग्रेट शेड़ो फॉर्मेशन उनकी बहुत मदद करने के बराबर था, इस अंधेरे में भले ही उन्होंने डार्क बीस्ट को बुला लिया हो, तो कौन जानेगा की यह वही थे, उन्वाएक्स शासन के तहट, मैजिक का विशाल बहुमत बहुत कम हो जाएगा, यो आंग भी हनसे बिना नहीं रह सका, परिस्थितिया उनके लिए एक बड़ा लाब थी, इस बार शेड़ो बीस्ट के पेट के अंदर घूमिगत पवित्र जरना उनका होगा, और यहां तक की वह लड़का मो फैन भी मर जाएगा, आकाश कैसे काला हो गया, काफी रात हो चुकी है, नहीं नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, कि मुझे थोड़ी सी भी रोशनी नहीं दिख रही है, तुम सही कह रही हो, अजीब बात है, मेरे सितारे बेहद अस्थिर क्यों हो गए, वे मेरे नियंतरन का जवाब नहीं देंगे, अगर वे किसी विशिष्ट स्थान पर होते, तो वे मुश्किल से अपना उद्देश्य देख पाते, यह ऐसा था जैसे एक छोटे से कमरे के अंदर उन्हें फसाने वाली एक निराकार काली दिवार थी, आप कमरे के अंदर लोगों को देख सकते थे, लेकिन कमरे के बाहर की चीजें अंजान थी, जल्द ही अराजक युद्धक्षेत्र को उन्वाएक्स शासन द्वारा भागों में अलग कर दिया गया, इस खशन जो छात्र लडाई से एक दूसरे के प्रती शत्रुता पैदा करने लगे, उन्हें यह एहसास होने लगा कि इस पिछ काली भूल भूलिया में अगर शैड़ो बीस्ट को ले जाया गया, तो किसी को पता नहीं चलेगा, घबराओ मत यह स्कूल द्वारा स्थापित एक महान जादू संरचना है, अगर मैं गलत नहीं हूँ, तो यह उन्नत शैड़ो मैजिक अन्वाइक्स व्यवस्था है, जिसे कई बार मजबूत किया गया है, अन्वाइक्स रेम एक बहुत ही मजबूत शैड़ो मैजिक है, यह डार्क भूल भूलिया जैसा युद्ध का मैदान स्थापित करने में सक्षम है, छाया प्राणियों के अलावा इस युद्ध भूमी में अन्यतत्वों की शक्ती कुछ हद तक दब जाएगी, उनकी शक्ती भी बहुत कम हो जाएगी, हम मान सकते हैं कि यह इसलिए था क्योंकि स्कूल चिंतित था कि जो लोग इंटर्मेडियेट जादू का उप्योग कर सकते हैं, बे इस अराजकता के भीतर घातक चोटों का कारण बनेंगे, सोंग्जिया, बाई जनफेंग के समान दस्ते में ने बात की, सोंग्जिया मजगूत बदमाशों में से एक था, महिला जादूग्रों में वह अकेली थी जो मुनुजियाओं का सामना कर सकती थी, बाई जनफेंग और अन्य लोग शान्त होने लगे, हालांकि एक बार जब उन्होंने इस संभावना के बारे में सोचा की कोई व्यक्ती ग्रेट मैजिक फॉर्मेशन की मदद से शैड़ो बीस्ट को दूर ले जा सकता है, तो बाई जन्क फेंग तुरंक चिंतिक महसूस करने लगी, उन्होंने कहा, फिर हम शैड़ो बीस्ट को कैसे ढूंड सकते हैं। जब मो फैन ने तुम पर शैड़ो बीस्ट फेंका था, तो मैंने उस पर जादू की छाप लगा दी थी। बस मेरे पीछे आओ और तुम इसे पाओगे, सौंग जिया ने कहा। हाँ हाँ हाँ, लेडी सौंग जिया वास्तव में बहुत तेस्तरार है। इस बार शैड़ो बीस्ट निश्चित रूप से हमारा होगा। कोई भी अराजक स्थिती नहीं देखना चाहता था। बैटल रॉयल का अंत कहा होगा, यह तो केवल स्वर्गी तै कर सकता था। अब फिर बीस्ट टैमिंग आईरन केज की ओर जाने वाले रास्ते को खोज सकते हैं, तब तक मिशन पूरा माना जाएगा। यह गौड़ फॉर सेन मो फैं, जब मैं तुम्हें पकड़ लूँगा, तो मैं व्यक्तिकत रूप से तुम पर तूट पड़ूँगा। शेन मिंजिय कि यह इस तरह निकलेगा, अब उन्हें यह भी नहीं पता था कि शैडो बीस्ट कहा है, यह बद्बू आ रही है, क्या तुम लोगों को कुछ सुन रहा है, उनके बगल के लोगों ने पूछा, मैं इसे भी सुन सकता हूँ, धिक्तार है किस तरह का प्राणी, कैसा जीव, क् मोफैन खुद अपनी मूल जमीन पर खड़ा था, और एक भी कदम नहीं बढ़ा, दशैडो बीस्ट अब दिखाई नहीं दे रहा था, उन्वाइक्स शासन ने जगह को कई भूल भूलिया जैसे युद्ध के मैदानों में विभाज़त किया था, वह मदद नहीं कर सकता था लेकिन इससे ब्लाक वेटिकन को घूमने में आसानी हुई, हाला कि मोफैन संभवता उन्हें कैसे सफल होने दे सकते थे, उन्वाइक्स की इस महान व्यवस्था ने उन्हें एक अतरिक्ट सुरक्षात्मक परत प्रदान की, हाला कि यह एक विशाल चाया जेल भी था, आज जात वे इस जगह को जिन्दा छोड़ने के बारे में भूल सकते हैं, उन्वाइक्स शासन बहुत से लोगों के लिए घने कोहरे की एक परत थी, यह एक ऐसा डोमेन था जिसने उन्हें दबा दिया था, उनकी युद्धत प्षमता तद्मसार पीडित होगी, हाला कि छाया प्रकने वाले व्यक्ति के रूप में, अन्वाइक्स शासन ने मोफैन को दबाया नहीं, और इसने मोफैन को घूमने के लिए असीमित मात्रा में जगह भी दी, बहुत सारे लोगों के लिए यह एक छाया की दीबार थी जिसे वेपार नहीं कर सकते थे, मोफैन के लिए यह स्वाभाग्य से छाया जानवर मोफैन द्वारा चहनित किया गया था, मोफैन स्वाभाविक रूप से लिटिल लोच पेंडेंट को नहीं फैंकेगा जिसने भूमिगत पवित्र जहरने को शैडो बीस्ट के पेट में अवशोशित कर लिया था, उसने केवल इतना किया कि ल इतना बड़ा, काला पिंजरा बनाया था, इससे वे पूरी तरह अंदर ही फंस जाते, उनका मानना है कि ब्लैक बेटिकन जिन्होंने सोचा था कि वे सुरक्षात्मक छतरी के नीचे हैं, उनकी तवचा को फार देंगे और उनके असली खुद को उजागर करेंगे, एक बार जब वे बेनकाब हो गए, मोफैन निश्चित रूप से उन्हें मौके पर ही मार देंगे, लिटल लोच पेंडेंट यहाँ आप पर है, शैडो बीस्ट को खोजने में मेरी मदद करें, मोफैन ने अपने सीने पर लिटल लोच पेंडेंट की ओर कहा, लिटल लोच पेंडें जैसे ही मोफैन ने चलना शुरू किया, यह मजबूत होने लगा, अगर मोफैन जिस दिशा में चल रहा था, वह गलत थी, तो चमक कमजोर हो जाएगी, मैं शैडो बीस्ट के जितना करीब होता हूँ, वह उतना ही उजजवल हो जाता है, मैं इस से जितना दूर होता हूँ, यह उतना ही कमजोर होता जाता है, मोफैन जल्दी से इसके पीछे का अर्थ समझ गया क्योंकि वह रहसिमय लिटिल लोच पेंडेंट को चुमने से खुद को रोक नहीं सका, बेशक्त मोफैन को पता था कि लिटिल लोच पेंडेंट के वल इसलिए था क्योंकि वह कीमती अं आसानी से गुजरने में सक्षम था, इस तरह चलते हुए उसके लिए शैडो बीस्ट को ढूंडना बहुत आसान हो गया, अजीब बात है हर समय दिशा क्यों बदल रही है, मोफैन ने जिल मिलाते छोटे लोच लटकन को देखा और उसके दिल में संदे होने लगा, मोफैन नहीं था, तो चमक तेज क्यों हो गई, पूश, अचानक एक द्रेच हाया मोफैन के सामने से गुजरी, यह चीते के आकार का प्राणी था, आप केवल इसका सिल्वेट ही देख सकते थे, हाला कि इसकी पूँच एक प्रकाश बिकीन कर रही थी, जो अंधेरे में बेहत चमक दार लग रहा था, शिट, क्या यह आदमी प्रतिबंधित नहीं था, मोफैन ने अपना मुह खोला और देखा कि शैडो बीस्ट स्पिरिट बुल्फ से भी ज्यादा तेजी से उर रहा है, दशैडो बीस्ट में प्रतिबंधों से मुक्त संधर्श किया, क्योंकि यह पहले स वास्तव में डार बीस्ट को बुलाया था, और इसके अलावा वे शैडो बीस्ट का शिकार कर रहे थे, कोई आश्चर्य नहीं कि शैडो बीस्ट डौड रहा था, यह वास्तव में एक जबरदस्ट बद्बु के साथ कुछ प्राणियों द्वारा पीछा किया जा रहा था, ऐसा लगता है कि अगर मैं शैडो बीस्ट का अनुसरन करता हूँ, तो मैं उन सभी को एक जटके में पकड़ पाऊंगा, मो फैन भूल भुलिया की दीवार के अंदर चिप गया क्योंकि वह ठंडी मुस्कान के अलावा और कुछ नहीं कर सकता था, यह गलत नहीं हो सकता, य वह कौन था जो इतना डरा हुआ था कि उन्होंने खुद को नाराज कर लिया, अन्य था यह इतना बद्भूदार कैसे हो सकता है, जुआंग लिफेंग ने कहा, बकवास बंद करो, शैडो बीस्ट की चाल बहुत तेज होती है, जुआंग लिफेंग अपना प्लांट मैजि बेल खूम रही थी, ग्रीन स्टार पाथ पतीद की लकीर, लांट स्पेल तयार किया गया था, वे केवल शैडो बीस्ट के प्रकट होने की प्रतीक्षा कर रहे थे, अंट में एक ग्रे सिलहूट दिखाई दिया, जब वह दोड़ा तो वह हवा की तरह तेज था, अगर उसक की पूँच लगातार नहीं चमकती, तो वे उसे नहीं देख पाते, इस समय बाईज गफेंग ने भी अपने हाथ में जादू तयार किया, उसकी नजर उस शैडो बीस्ट पर टिकी थी जो ऊपर चड़ रहा था, उन पर भी दुरगंध की दीवार आ गई, मूल रूप से इ भगवान ये प्राणी क्या है? और अधिक घ्रिनित जीव कभी नहीं देखे, जल्दी करो और मेरे रास्ते से हट जाओ, सोंगजिया का चहरा पीला पड़ गया और वह तुरंग अपने पीछे के लोगों पर चिल्लाई, ये सभी नौसिखिये छात्रों के कुलीन थे, इस अकलपनिय द्रिश को देखने के बाद भी वे एक स्थान पर स्थब्ध होकर नहीं खड़े रहेंगे, वे काले जीवों के इस समोह को रोकने की हिम्मत न करते हुए, जो बाड की तरह आगे बढ़ रहे थे, आसपास के इलाकों में भागना शुरू कर दिया, जादू का प्रयोग करें, जल्दी करो और वह सामाने से बहुत धीमा था, गठन लगभग तूट चुका है, अंत में वह अभी भी विंट डिस्क टोर्नाडो को पूरा करने में काम्याब रहे, बवंडर बाहर आया, ठंडी आंधी तेज गती से घूम रही थी, और एक बड़े पैमाने पर बवंडर में बदल रही थ सामने के वो डार्क बीस्ट जो ओवर चार्ज कर रहे थे, उन्होंने खुद को ठीक बवंडर में उड़ा लिया और हवा में उछाल दिये गए, काली चम्री वाले जीव एक एक करके आसमान से नीचे गिरने लगे, जैसे ही हर एक गिरा, उसकी हड़िया चकनाचूर हो गई और उसका सिर्जमीन पर पटक दिया, बाई जैनफ्रेंग की विंड डिस्क, टॉर्नेडो ने अन्य डार्क बीस्ट को नाराज कर दिया था, जिन्होंने शत्रुतापूर्न नजरे भीजी यह इंगित करने के लिए कि वे उसे इससे दूर नहीं जाने देंगे, बचे हुए डार्क बीस्ट की निगाहें उस पर और उसके दस्ते पर टिकी हुई थी क्योंकि उन्होंने सीधे चार्ज किया था, क्या आपके पास सुर का दिमाग है? वे शैडो बीस्ट की ओर बढ़ रहे थे, तो आप उन्हें क्यों भढ़का रहे हैं? सोंग्जिया जोर से उस पर च आप केवल यह गारंटी देने में सक्षम होंगे कि अगर आपके पास छाया तत्व है, तो आपके अन्य तत्वों को किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं मिलेगा. बाई जैंग फेंग ने छाया चक्रवियू से रेंगते हुए डार्क बीस्ट की बढ़ती संख्या को देखा और वह इतना डर गई की उसना पेट फ्लिप अ फ्लॉप कर रहा था. उसने कभी नहीं सोचा था कि इतने सारे जीव होंगे. इस समय डार्क बीस्ट की आखें कई सितारों की तरह थी, जो उस पर टिकी थी. भागो, जल्दी करो और बचो, उनके दस्ते के सदस्यों में से ए कुन का जंगल, जेल, जुआम लिफेंग एक विशेशग्य प्रतीत होता था, क्योंकि वह खत्रे में होने पर अपने जादू का उपयोग करने में सक्षम था. हालांकि कुन का उनका वन, जो मूल रूप से अंधेरे भूल भुलिया के भीतरपत पर पूरी तरह से कबजा कर करने में सक्षम होता, उनवायक्स शासन द्वारा कमजोर कर दिया गया था. यह केवल एक तिहाई रास्ते को सील करने में सक्षम था, जिससे एक सपष्ट अंतर पीछे छूट गया, जिससे प्राणियों को भाग जाने की अनुमती मिली. घबराओं मत, फॉर्मेशन बनाए रखो. हाला कि इन जीवों की संख्या काफी है, लेकिन वे इतने शक्तिशाली नहीं है. शिट अगर यह उनवायक्स शासन के लिए मेरी शक्ती को दबाने के लिए नहीं था, तो मैं निश्चित रूप से उन सभी को मैल में बदल दूँगा. सॉंग जिया की आखों में पैरों के नीचे से भयंकर लप्ते निकली. इन लप्तों ने उसके शरीर को पूरी तरह से लपेट लिया और उसे एक मानव मशाल में बदल दिया. उग्र मुठी, ग्राउंड ब्रेक. दफेरी फिस्ट एक घेरे में दिखाई दी और जैसे ही उसने मंतर का जाप समाप्त कि जिया की कलाई पर घनी भूत हो गई. उसकी आखें चमक उठीन और उसकी जलती हुई मुठी उसके पैरों के नीचे जमीन पर गिर गई. जलती हुई उर्जा तुरंक जमीन में चली गई. वे डार्क बीस्ट्स की ओर जमीन के माध्यम से तेजी से फैलती जलती हुई दरार से भर गई. लोटस फायर ब्रेक की सीमा बहुत बड़ी थी, पूरे रास्ते में आग की लपते फूट रही थी. उन दार्क बीस्ट्स को ग्राउंड ब्रेक के क्षेतर में चार्ज करने के बाद जो जमीन के माध्यम से फट गए थे, सभी को उरने के लिए भीजा गया था. इसके अलावा, जमीन पर गिरने से पहले वे सभी काली राख में जल गए थे. जो अंग लिफेंग और अन्य दो सदस्यों ने उनके सामने घातक कमल की लपतों को देखा, उनके जबडे विसमय में गिर गए, उन्हें बंद करने में असमर्थ रहे. यह पहली बार था जब स जिया ने अपनी पूरी ताकत का इस्तमाल किया. फायरी फिस्ट की ताकत का दूसरा स्तर बेहत आश्चर यजनक था. दविंड डिस्क टोर्नेडो इनमे से केबल तीन प्राणियों को मार सकता था, फिर भी फायरी फिस्ट ग्राउंड ब्रेक सिर्फ तीन से कहीं अधिक जल कर राख हो गया. उन लोगों का उलेक नहीं करना जो अभी भी जल रहे थे. उन्वा एक स्षासन ने हमारी शक्ती को बहुत अधिक दबा दिया है. हमें तितर बितर होना है, अभी भी इनमें से बहुत सारी जीव हैं. हम उन सभी को नहीं मार सकते, शिया सोम ने अपने दस् रूप से इस बड़ी बहन की बात सुनी. उन्होंने जल्दी से उस समय का फायदा उठाया, जब फायरी फिस्ट ग्राउंड ब्रेक अभी भी भागने के लिए जल रहा था. जैसे ही बाई जिनगफेंग और जिया सौन घुमे, अंधेरे भूल भूलिया की दिवार पर एक मानप छाया उभरी. उसने उन पांच लोगों को देखा जो पहले से ही जा रहे थे, और फिर अपनी निगाह घुमाई. उन्होंने सीधे डार्क बीस्ट्स के बड़े समोह प लप्ते निकर रही थी. उन वाईक्स शासन में उसकी लप्ते प्रभावित नहीं हुई थी, और लप्ते एक कंभीर बिंदु पर पहुँच गई थी. जैसे ही उर्जा अपने चर्मोत कर्श पर पहुँची, ऐसा लगा जैसे कोई ग्रोधित देवता अपनी मुठ्थी से बिस्पोर्ट करने वाला हो. गुलाब की लप्तें, उग्रम उठी, ग्राउंड ब्रेक, मरना, आप सभी. ये लप्ते प्रतिशोध की लप्ते थी. उनका पराक्रम उस लड़की द्वारा पहले से किये गए ग्राउंड ब्रेक से कई गुना अधिक शक्तिशाली था. रोज जिया सुना, कौन उन बातों की परवाह करता है? 22 नफिंग ने उत्तर दिया, उसका चहरा अभी भी पीला पड़ गया है. ऐसा लगता है जैसे वे हमारा पीछा नहीं कर रहे हैं, चलो वापस चलते हैं और एक नजर डालते हैं, जिया सौन ने कहा. महान चाची, क्या आपक चढ़ाव महसूस किया जहां वे पहले थे. वह काली दीवारों का पीछा करते हुए कदम से कदम मिलाकर अपने मूल स्थान पर लोट आई, जब तक कि उसे एहसास नहीं हुआ कि उसके सामने काले शवों का एक बड़ा धेर था. इन शवों को धेर कर दिया गया था, यह बत के इस बड़े समू को किसने मारा था. उसके भाग जाने और अब के वीज का समय बिल्कुल भी नहीं था. इस प्रकार की लोट, जिया सौंग ने जमीन पर बचे हुए खून के रंग की लप्तों को देखा और उसके चेहरे ने अपना विसमय प्रदर्शक किया. एक शक्तिशाली फायर मैजिशियन जिसके पास स्प्रिट ग्रेड फायर था. हाला कि अगर आपने परल इंस्टिट्यूट के पूरे एजियोर कैंपस का सर्वेक्षन किया, तो व्याभारिक रूप से ऐसा कोई नहीं था जिसके पास स्प्रिट ग्रेड बीज हो. वह कौन था जिसने इन लप्टों को बनाया था. लप्टे वास्तव में इतनी शक्तिशाली थी, कि वे इतने कम समय में जादूई जानवरों के एक बड़े समोह को मारने में सक्षम थी. वे मर चुके हैं, ये जादूई जानवर वास्तव में मर गए. क्या ऐसा हो सकता है कि हमारे जाने के बाद उनमें से प्रत्येक जिया सौंग के ग्राउंड ब्रेक की लप्टों में भाग गया जुआंग लिफेंग ने जोर से सोचा यह कैसे हो सकता है घले ही तुम इतने मूर्ख हो ये जादूई जानवर निश्चत रूप से इतने मूर्ख नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ चिन्ता मत करो हम अभी भी इसका पीछा कर सकते हैं सामबली अंधेरी भूल भूलिया में भूरे कपडों वाला एक आदमी दिवारों के साथ साथ चर रहा था शैडो बीस्ट एक तरफ आराम कर रहा था इस बार हुई ये निश्चित रूप से इस जीव को भागने नहीं देगी कुई ये अपनी गतिविधियों में बहुत सतर्प थी सबसे पहले उन्होंने डार्क बीस्ट को शैडो बीस्ट के बचने के सभी संभावित रास्तों को चुपचाप ब्लॉक कर दिया था कुई ये ने अपना हाथ हिलाया और डार्क बीस्ट को धीरे धीरे शैडो बीस्ट को घेरने का आदेश दिया यह सपश्ट था कि शैडो बीस्ट पीछा किये जाने से ठक गया था जब वह वहाँ बैठा हांफ रहा था उसे नहीं पता था कि वह कम से कम दस डार्क बीस्ट से घिरा हुआ था अचानक दिवार के डूसरी तरफ से किसी आदमी की आवाज सुनाई दी यह यहाँ है यह यहाँ है हाँ हाँ अगर आप कोशिश करने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं तो आप वास्तव में चीजें खोज लेते हैं शिट यह चीजें क्या हैं दे शैडो बीस्ट मुडा और महसूस किया कि लोगों का एक समोह इससे बहुत दूर नहीं था अगर वे इसकी तलाश करते तो उन्हें नहीं पता होता कि किस रास्ते पर जाना है शिट तुम ब्लॉक हेट्स ने मेरे अच्छे पल को बर्बाद करने की हिम्मत की लोगों के उस समोह की और बढ़ते हुए हुई यह खबरा गई क्या यह सीनियर ली टोंग नहीं है, क्या सन्योग है आपको देखकर बहुत अच्छा लगा, क्या आपने उन जीवों को देखा जो दिवारों पर वेंग रहे थे यह बहुत दराबना था पोनिटेल वाली एक लड़की ने अपने सामने हुई यह को देखकर मुस्कराहट दिखाई वह व्यक्ति जिसने शैडो बीस्ट को डरा कर भगा दिया था, अभी भी अपने चारों और देख रहा था वह अकेला ही था जिसने उन भयानक प्राणियों के चेहरों को सपष्ट रूप से देखा था अलाकि जीव एक जटके में गायब हो गए, उन्होंने पुष्टी की उन्होंने उन्हें देखा था पुई यी ने अपने गुस्से को दबा दिया और टार्क बीस्ट को जितनी जल्दी हो सके उतनी तेजी से चुपाने के लिए कहा तभी वह मुस्कुराया और बोला, ओ, तो वो तुम लोग थे नहीं, तुम लोगों ने उस शैडो बीस्ट को डरा कर भगा दिया, जिसे मैं लगभग पकड़ ही चुका था वरिष्ट ली टोंग, आप हमारे साथ टीम क्यों नहीं बनाते हमारी टीम बस एक व्यप्ति को याद कर रही है, पोनी टेल वाली लड़की ने प्रस्तावित किया कुई यी ने इस पर विचार किया और अंत में सिरहिलाया अगर वह शैडो बीस्ट को पकड़ना चाहता था, तो उसे इन लोगों की मदद की जरूरत जरूर परती इस टीम की टाकत काफी अच्छी थी, उनमें वास्तव में एक शैडो एलिमेंटल यूजर था एक छाया जादूगर उन्वाएक्स शासन के अंदर पानी में मचली की तरह था उनके साथ शैडो बीस्ट का पीछा करना बहुत आसान होगा कुछ ही समयबाद उन्हें एक बार फिर शैडो बीस्ट मिला यह सपश्ट रूप से ताकत से बाहर था और अब चलने में सक्षम नहीं था हाँ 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 फ्री स्टेप पगोडा में प्रवेश करने का अफसर हमारा होगा हाँ हाँ दशैडो बीस्ट में अब डौडने की ताकत नहीं है ओ यह बद्बू आ रही है क्या तुम लोगों को कुछ सुंध रहा है मैं भी इसे सुंधता हूँ यह अजीब गंध क्या है चारों लोगों ने एक साथ अपनी नाग काटी जो बद्बू उनके उपर आ रही थी उससे सांस लेना मुश्किल हो गया था उन्हें नहीं पता था कि बद्बू कहां से आ रही थी कुई ये धंडेपन से मुस्कुराई चार लोगों के पीछे खड़े होने के कारण उनकी तकट की चालाग थी अगर वह सीधे उनका सामना करते तो वह उनका मैच नहीं होते हाला कि अगर यह एक चुपके हमला था भले ही वे इंटरमेडियेट जादूगर हो वे कुछ भी नहीं कर पाएंगे एक बार जब वह शैडो बीस्ट ले लेता है तो वह अपना इनाम प्राप कर सकेगा अचानक चाया भूल भुलेया की दीवारों से एक आदमी की आवास सुनाई दी साब्धा हर कोई मुडा और महसूस किया कि एक व्यक्ति था जिसे वे दीवारों से बाहर आने से परिचित थे यह ऐसा था जैसे वह एक चायादार दरवाजे से बाहर चला गया हो देखने में बेहत अजीब वह चात्र जो एक शैडो यूजर भी था जब उसने आने वाले व्यक्ति को देखा तो वह बहुत हैरान हुआ इवेडिंग शैडो का इस व्यक्ति का उप्योग अपने से कहीं अधिक कुशल था अगर यह इस तथ्य के लिए नहीं था कि वह चिलाया था तो उसे बिल्कुल भी होश नहीं आया होगा उसने वास्तव में चाया के साथ एक साथ जुड़ने के दाएरे को हासिल कर लिया था क्या यह महान दानव नहीं है? यह वह है तुम यहां मत आव मैं आपको चेतावनी दे रहा हूँ चाहे कुछ भी हो जाएं हम अभी भी पर्ल इंस्टिट्यूट के चार अभिजात वर्ध हैं अगर आप हमसे पंगा लेना चाहते हैं शिट क्या आप मेरी तरफ देखने की भी हिम्मत करते हैं? हैरान चात्रों में से एक फूट पड़ा चाया से बाहर आते ही मो फैन ने उन पर कोई ध्यान नहीं दिया उसकी निगाह सीनियर ली टोम नामक छात्र पर ठीकी थी तो तुम मो फैन हो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमसे चोरी करने के बारे में सोचने की ली टोम की प्रतिक्रिया काफी तेज थी एक सामान्य छात्र का रूप धारन करने के बाद उन्होंने तुरंट अपनी श्राप आभा वापस ले ली मो फ्रैन का चहरा ठंडा था और उसने उसे देखा कहने से पहले अब आप अभिनय बंद कर सकते हैं अपने डार्क बीस्ट को देखो ली टोंग की भौहें टेढ़ी हो गई उन्होंने अपनी तकट की लगाई और महसूस किया कि उनका सबसे मजगूत डार्क बीस्ट किसी कारण से दिवार पर अटक गया था यह वहीं तै किया गया था क्योंकि यह अपने जीवन के लिए संधर्ष कर रहा था उसका विक्रित शरीर संधर्ष करने की कोशिश कर रहा था लेकिन उसके पेट में एक विशाल कील जैसा कुछ अटका हुआ था यह ऐसा था जैसे किसी नुखिली कील ने उसे दिवार पर ठोंक दिया हो और वह एक कदम भी नहीं चलपा रहा था हम्फ आपको लगता है कि आप मुझसे अपने दम पर लड़ सकते हैं मैं जितने डार्फ बीस्ट को नियंत्रित कर सकता हूँ वह आपकी कलपना से कहीं अधिक है कोई यी अब अभिनय नहीं कर रही थी उसके चहरे की मुस्कान एक उदास उखास में बदल गई थी जैसा कि उन्होंने यह कहा बद्बू तुरंट पूरे चक्रवियों में फैल गई तुरंट एक म्यामा में बदल गई यह मायास्मा वास्तव में विशैला था अगर कोई व्यक्ति एक मिनट के लिए भी इसमें सास ले तो उसे जहर मिल जाएगा अगर वे बेहोश हो जाते हैं तो मूल रूप से उनका दम घुटने से मौत हो जाएगी लोगों के समोह को अभी तक प्रतिक्रिया नहीं देनी थी कि क्या हो रहा था और वे तुरंट मायामा में चा गए छाया छात्र को छोड़ कर एक एक करके वे बेहोश होने लगे उसने इवेडिंग शैडो का इस्तिमाल जल्दी से एक अलग शेत्र में जाने के लिए किया सहपाठी अपनी टीम के सदस्यों को बचाओ वरना वे यहीं मर जाएंगे मो फैन जानता था कि उसके पीछे क्या हो रहा है इसलिए वह छाया छात्र पर जोर से चिलाया छात्र ने तुरंट जवाब दिया ठीक है धन्यवाद मिस्मा हुई यी के पीछे से आई थी दार्क बीस्ट्स की धीर से उठती अशांत मयामा से कई तीखी आवाजे आ रही थी उन्होंने मो फैन की ओर बढ़ते हुए अपने नुकीले दांत दिखा दिये वे उसके टुक्रे टुक्रे करना चाहते थे मो फैन ने एक कदम उठाया और उसका शरीर चाया में डूब गया वह जल्दी से एक चाया में बदल गया और जल्दी से दीवारों से निकल गया अगले सेकंड में वह हुई यी के पीछे दिखाई दिया मो फैन धीरे धीरे पर चाही से उग्रा और उसके हाथ में बिजली का एक निशान तेजी से आगे निकल गया हाला कि जिस समय वह अपनी चाल चल रहा था वही यी ने अचानक तिरसकार पूर्वक एक थंडी मुसकान दिखाई उसके शरीर से एक थंडी आभा तुरंद उठी और बर्व की जंजीरे जमीन से निकली और मोफैन की ओर उड़ गई बर्व मोफैन थोड़ा हैरान था और वह जट से पीछे की ओर उद गया बर्व की जंजीरों को लहराया गया और उन्होंने मोफैन को प्रम से सभी दिशाओं से घेरना शुरू कर दिया उनकी ठिठुरंग ने लोगों की हड़िया सक्त कर दी मोफैन को पता था कि वो हुई ही की ख्षमताओं को कम आप रहा था उसने तुरंग आत्मा की छाप को सक्रिय किया और अपने ब्लड बीस्ट बूट्स की शक्ती को खोल दिया लाल बत्ती मोफैन के पैरों के चारों और चमकती है और उसके पैरों को धपने से पहले कवट जैसी दिखने वाली चीज में मिलती है उसी समय एक लाल वेखा थी जो मोफैन के पैरों पर एक रक्त वाहिका की तरहे गिर रही थी और उसके पैरों की ताकत तेजी से बढ़ी जपट्टा मारा एक मोटी बर्फ की हथकडी मोफैन की पीट की ओर आ गई यहां उसकी ओर बढ़ा एक विशाल ड्रैगन की तरहे लग रहा था जो मोफैन के शरीर के चारों और खुद को लपेटने वाला था मोफैन ने बलड बीस्ट बूट्स की प्रस्पुटन शक्ती का इस्तिमाल किया और बर्फ की हथकडी को चक्मा देते हुए अचानक दूर कूद गया जैसे ही उसने मोटी बर्फ की हथकडी पर कदम रखा, मोफैन ने उस बल का प्रयोग किया जो सीधे अंधेरी दिवार पर गिरा था जाओ घुई यी ने बची हुई बर्फ की हथकडी को नियंत्रिक किया यह ऐसा था जैसे उसने भविश्यवानी की थी कि मोफैन किस थान पर छलान लगाएगा और उसने जल्दी से बर्फ की जंजीरों का उप्योग एक विशाल बाध्यकारी संरचना बनाने के लिए किया बर्फ की हथकडीया आगे बढ़ी मोफैन को पता था कि उन्हें उनकी युक्तियों से बचना है इसलिए उसने अंधेरे की दिवारों पर जोर से पैर मारा उसका शरीर और भी अधिक शेत्र की ओर एक गुलेल की तरह दूर जा रहा था बर्फ की बेडिया उर रही थी जब उन्होंने उसका पीछा किया और उन्होंने उसे लखख पकड़ ही लिया एक बार जब आप बर्फ की बेडियों में बंध हो गए तो इससे बचना बहुत मुश्किल था आप हमारे खिलाफ लडने की हिम्मत करते हैं ब्लैक वेटिकन उस छोटी सी चमता के साथ मैं आपको बता दूँ जिसने भी हमारे ब्लैक वेटिकन का ध्यान खीचा है वह फिर से ठीक से जीने का सपना देख सकता है और आप निश्चित रूप से अबवाद नहीं है कुई येने चलते हुए मो फैन को देखा बीस्ट हिलने डुलने के लिए पहले ही बहुत ठक चुका था मो फैन को खत्म करने और शैडो बीस्ट को सर प्रीस्ट के पास लाने के बाद वह इस ऑपरेशन के लिए सबसे उत्कृष्ट सेवा बाला व्यक्ति होगा आप जैसे कच्रे के लिए भले ही आप मेंसे अधिक आये हो फिर भी मैं उनका सरवनाश कर सकूँगा मो फैन वहां खड़ा था और उसकी आखें कमभीर हो गई कुई येने एक बार फिर ठंडी मुसकान दिखाई उसने मो फैन की ओर इशारा किया और मायासमा के भीतर के डार्क बीस्ट ने तुरंट उसे घेर लिया एक नजर में उनमें से तस से कम नहीं थे कुई येने मो फैन के खिलाफ सीधे लडने की योजना नहीं बनाई थी वह उसे ठकाने के लिए डार्क बीस्ट का उप्योग करना चाहता था और फिर महत्वपूर्ण क्षन में आईस बेडियों का उप्योग करना चाहता था इस तरह वह सब कुछ खत्म कर पाएगा आगू वो टिल्डर हवा में एक चांदी की दरार से एक विशाल भेडिया सिर्फ फैला हुआ था उसके बाद उसका मजबूत और शक्तिशाली शरीर था उसका लंबा नीला फर हवा के साथ लहरा रहा था इसकी चमकीली आखें और पूर्न अभिव्यक्ती एक भेडिये के जंगली स्वभाव से भरी हुई थी वे डार्क बीस्ट्स तुम्हारे हैं मोफैन ने आत्मा वुल्फ से कहा आत्मा भेडिया वास्तव में हिंसक था इसने उन डार्क बीस्ट्स को चेतावनी देने की जहमत नहीं उठाई नहीं इसकी परवाहकी की कितने थे इसने कुछ कदम उठाए और उनकी ओर बढ़ गया दडार्क बीस्ट्स उग्र थे और उन्हें संख्या में फायदा था यहां आत्मा भेडिया वास्तव में बहुत खमंडी था इसकी हिम्मत कैसे हुई कि वह उन्हें अपनी आखों में न रखे वे सभी मिनियन वर्ग के थे या यह कह रहे थे कि उनमें से दस एक के खिलाफ नहीं जीच सकते थे दडार्क बीस्ट्स वुल्फ को घेरने के लिए चले गए फुर्ती से हिट एंड रन रननीती को खीचने की कोशिश कर रहे थे सच कहू तो यह सिर्फ प्रतिदवंध भी को काट रहा था और पीछे हटने से पहले उन्हें एक बार पंजा मार रहा था वे स्पिरिक बुल्फ को मौद के खाट उतारना चाहते थे दस स्पिरिक बुल्फ से निपटना इतना आसान नहीं था उस पर हमला करने वाले सभी डार्क बीस्ट सफलता पूर्वक पीछे हटने में सक्षम नहीं थे उनमें से दो जो घाव छोड़ चुके थे जल्दी से आत्मा भेडिये के पंजों से जमीन पर पटक दिये गए और फिर बेहमी से मौद के खाट उतार दिये गए मोफैन ने महसूस किया कि उनके स्पिरिक बुल्फ की युद्ध क्षमता वास्तव में बहुत अधिक थी यहां तक कि अगर यह दस डार्क बीस्ट का मुकाबला करने में असमर्थ था तब भी यह थोड़े समय में उनके गठन को हराने में सक्षम था सबसे महत्वपूर्ण बात उसके सामने ब्लाक वेटिकन के सदस्य को मारना था जो एक छात्र होने का नाटक कर रहा था उसने जो ताकत दिखाई थी उससे वह केबल एक गुर्गा होना चाहिए वह भी ठीक था अपने मालिक को खोजने से पहले अपने गुर्गों से छुटकारा पाना भी फायदे मंद होगा वह नस्दी की मुकाबला नहीं कर सके इस लड़के की आईस शेकल्स काफी प्रभावशाली थी अगर वह वास्तव में फंसा होता तो वह काफी खत्रे में होता इसे भूल जाओ इस व्यक्ति के साथ बकवास करने का क्या मतलब था चलो सीधे उसे मार डालते हैं एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसके पास बिजली और गड़गडाहट का सबसे हिंसक तत्व है वह केवल मुठ्धी का उपयोग करके अधिकांश समस्याओं से निपटने में सक्षम होगा अगर वह काम नहीं करता तो वह वजर का उपयोग कर सकता था मैं विश्वास करने से इंकार करता हूँ कि यह गुर्गा मेरे विस्पोटक हमलों का सामना करने में सक्षम होगा मो फैन ने ज्यादा कुछ नहीं कहा क्योंकि उसके शरीर के चारों और गहरे बैंडनी रंका लाइटनिंग आर्ट दिखाई दिया स्टार पत आपस में जुड़ गए और मो फैन के पैरों के नीचे एक लाइटनिंग स्टार एटलस में बदल गए अगर वह अत्याचारी बनना चाहता है तो वह बिजली के अलावा और क्या उप्योग करेगा इस समय मो फैन को अपनी किसी भी शक्ती को छिपाने की आवश्यक्ता नहीं थी उन्हें ब्लैक विटिकन के इस पिछलगू को समझाने की जरूरत थी कि बो सिटी से हर कोई आसानी से भढ़काने वाला नहीं था दार्क परपल कलर यहां लाइटनिंग कॉमन ग्रेड लाइटनिंग नहीं है कुई यी बर्फ की बेरियों को वापस खीच रही थी वह रक्षात्मक रूप से उप्योग करना चाहता था लेकिन जब उसने देखा कि मो फैन की बिजली गहरे बैंडनी रंकी थी तो उसकी आखें चौड़ी होने लगी बिजली तत्व अविश्वसनिय रूप से भयंकर था अगर लाइटनिंग स्पिरिट ग्रेड थी तो भले ही उसकी बर्फ की हथकड़ी एक सुरक्षात्मक परत्मे संधनित हो और एक रक्षात्मक जादू उपकरन के उपर खड़ी हो यह इसके खिलाफ बचाप के लिए पर्याप्त नहीं हो सकता है कोई यी जानती थी कि स्थिती आश्वस्ट करने वाली नहीं थी वह डार्क बीस्ट्स पर अपने फिफरों के शीर्ष पर चिलाया जल्दी करो उसे मार डालो उसके पास इस स्पिरिट क्रेड लाइटनिंग सीड को रोखने का कोई तरीका नहीं था इस समय वह केबल स्टार पास को बाधित कर सकता था इससे पहले की उसका विरोधी जाप समाप्त कर पाता कोई यी की कमान बेहत प्रभावी थी बहुत जल्दी दो डार्क बीस्ट्स ने मो फैन के लिए अपना उद्देश्य बदल दिया जो अभी भी स्टार एटलस बनाने के बीच में था आत्मा भेडिये के चारों और घूमने के लिए उन्होंने दोनों और की दिवारों का उप्योग किया उस पर चड़ने के लिए अपने शक्तिशाली पंजों पर भरोसा करते हुए वे भयानक बंदरों की तरह थे जो दिवारों पर मो फैन की ओर ले जाये जा रहे थे दो डार्क बीस्ट्स के लंबे पंजे चमक रहे थे क्योंकि वे मो फैन के और करीबा रहे थे इस समय मो फैन के स्टार एटलस ने केवल 6 लाइटनिंग स्टार पाथ बनाए थे वह आखिरी वाले को याद कर रहा था अगर स्टार पाथ लिंक अप नहीं करते हैं तो वे इंटर्मेडियेट मैजिक बनाने में सक्षम नहीं होंगे एक दहार सुनाई दी दस स्पिरिट वुल्फ और मो फैन का आध्यात्मिक संबंध था जब यह महसूस हुआ कि मो फैन पर दो डार्क बीस्ट ग्वारा हमला किया जा रहा है तो वह अचानक दहारने लगा उसकी गर्जना के बाद उसकी गती अचानक बढ़ गई उसे इस बात की कोई परवाह नहीं थी कि उसके शरीर पर कुछ दार्क बीस्ट थे और वह मो फैन के साथ खिलवार करने की कोशिश कर रहे दो डार्क बीस्ट की ओर बढ़ रहा था मो फैन मूल रूप से हिचकिचा रहे थे कि क्या उन्हें इंटरमीडियेट लाइटनिंग मैजिक को छोड़ देना चाहिए या नहीं स्पिरिट बुल्फ को इतनी बहादुरी से आगे बढ़ते हुए देखकर उसका दिल शान्त हो गया क्योंकि उसने अपने स्टार पत को जारी रखा जपट्ता मारा भेडिये के मोटे पंजों को पटकने के साथ यह उतना सरल नहीं था जितना की उन्हें अलग करना यह डार्क बीस्ट्स के छोटे-छोटे शरीरों को टुकरों में तोडने के लिए काफी था स्पिरिट बुल्फ ने सबसे पहले डार्क बीस्ट्स में से एक को दीवार पर टुकरों में बिखेर दिया बाद में इसने अवशेशों पर नजर भी नहीं डाली इससे पहले कि यह चारों और घुमा और डार्क बीस्ट्स में काट लिया जो इसके मास में चीडने की कोशिश कर रहे थे जब दूसरा डार्क बीस्ट अपने लंबे पंजों के साथ मो फैन की और कूदा एक अशुब गुनगुनाहट अचानक उतरी मो फैन के आसपास बेचैन बिजली की ऊर्जा उगरी ये गहरे बैंगनी बिजली के चाप उसके चारों और एक शक्तिशाली जाल में बगल गए मो फैन के बगल में दो डार्क बीस्ट ने उस पर एक चाल बनाने के लिए उठने का प्रयास किया लेकिन लाइटनिंग इकठा करने के बलने उनके शरीर को बेथाशा मरोर दिया यह ऐसा था जैसे उन पर किसी प्रकार की धातू की वस्तुद्वारा दबाव डाला जा रहा हो उनका मास सूख गया और उनकी हड्डिया पूरी तरह से चूर चूर हो गई मो फैन ने दो कमजोर चीजों को अपनी तरफ देखने का मन भी नहीं किया क्योंकि उसकी उंडली अंधेरे आस्मान की और इशारा कर रही थी मूल रूप से पूरी तरह से काले आकाश से एक गहरे बैंडनी रंग का गरचता हुआ बादल उग्रा यह एक मृत्यु देवता की आभा की तरह था जो हुई ही की सिर के उपर इकठा हो गया था हुई ही इतना डर गई कि वह कामपने लगी उसने अपने आयस बेडियों पर नियंत्रन खो दिया वह वास्तव में बर्फ की जंजीरों को नियंत्रित करने में काफी माहिर थे मो फैन को पता था कि अधिकांश बर्फ के जादूगर बर्फ की जंजीरों का उप्योग प्रतिबंधात्मक जादू के रूप में करेंगे यह हुई यी वास्तव में जानती थी कि बर्फ की जंजीरों को कैसे नियंत्रित करना है और उन्हें एक मोटी सुरक्षात्मक परत बनानी है हालांकि जिसक्षन गहरे बैंगनी रंग का वजर आस्मान से उत्रा बर्फ की सक्त बेडिया तुरंट सफेद स्प्रे में बदल गई यह सब मलबे में उड़ा दिया गया था बर्फ की बेडिया अंत में एक उचित सुरक्षात्मक मंत्र नहीं थी क्रॉस के आकार की गहरे बैंगनी रंग की बिजली गरस्ती हुई नीचे गिरी कुई यी ने अपने जीवन की रक्षा करने की उम्मीद में अपने जीवन को दाफ पर लगाकर अपनी मैजिक शीड का आहवान किया हाला की वजरत यक्ष ने उसकी कलपना को पार कर लिया बिजली चमकी और बर्फ की जंजीरों को नश्ट कर दिया और यहां तक की लाखों की कीमत वाली हुई यी की मैजिक शीड को शूने में बदल दिया सुरक्षा की दो परतों के नीचे छिपा हुआ कुई यी मुश्किल से अपनी जान बचाने में सक्षम था हाला की क्यानजुन की विजली में हवा को कमपन करने की एक शक्तिशालिक शमता थी और उसकी हड़िया टुक्रों में बिखर गई थी वह चीथरे की गुरिया की तरह जमीन पर गिर पड़ा क्योंकि उसकी हड़िया अब उसका साथ नहीं डे सकती थी उसकी आखें चौड़ी और घूर रही थी वह यह समझने में असमर्थ था कि उसके उद्देशे की ताकत में बास्तव में इतनी शक्ति कैसे थी कुई यी ने मुश्किल से उसकी चाती को छुआ बस जब वह एक खातक जहर तक पहुँचने वाला था मोफैन ने पहले ही उसके सामने इवेडिंग शैडो का इस्तिमाल कर लिया था आग फटना जलती हड़ दिया मोफैन की हठेली में एक लौजल उठी यह जीवित लावा की तरह था जो मोफैन की उंगलियों के बीच से नीचे गिरा हुई यी के शरीर पर गिरने वाली प्रत्येक गून हुई यी खुद को मारने के लिए जहर लेना चाहती थी हालांकि मोफैन ने उनकी कलाई पर लात मारी थी इसलिए उन्हें अपने जीवन को नियंतरित करने का अफसर भी नहीं मिला था आप खुई यी ने गुस्से से उसकी ओर देखा मोफैन ने उसे कोई जवाब नहीं दिया उसने बस इतना किया कि बर्निंग बोन्स की लप्टों का धीरे-धीरे हुई इसलिए के पूरे शरीर को जलाने का इंतजार किया वह लप्टों के उच्चतापमान के नीचे उस चहरे के दर्धनाक और भयावा होने की प्रतीक्षा कर रहा था आपको लगता है कि मैं अभी भी आपके ब्लैक बिटिकन के आचर्ण की शैली को नहीं जानता हूँ भले ही उन्होंने इसे व्यप्तिकत रूप से पहले नहीं देखा हो फिर भी उन्होंने इसे टीवी पर देखा था इस तरह का संगठन जो भयानक और घातक ऑपरेशन करता है सबसे अधिक संभावना है कि इसके सदस्य खुद को मारने के लिए जहर ले जाएंगे एक बार जब वे पकड़े गए या मरने के करीब थे तो वे खुद को समाप्त करने के लिए जहर ले लेंगे क्योंकि वे न तो अपने संगठन को उजागर करना चाहते थे नहीं अपने श्रेष्ट को जब हुई यी ने मो फ्रैन को स्पिरिट ग्रेड लाइटनिंग कास्ट करते हुए देखा तो उसे पता था कि उसका कोई मुकाबला नहीं होगा किसने सोचा होगा कि वह वास्तव में दूसरे स्टर के इंटरमेडियेट मैजिक का उपयोग करेगा जब हुई यी की हड्डिया चकनाचूर हो गई तो उसने पहले ही अपनी मृत्यू की योजना बना ली थी किसने सोचा होगा कि मो फ्रैन उसे वह अफसर भी नहीं देंगे अगर उसे मरना ही था तो वह ज्यादा नहीं था उस तरह का जहर एक पल में उसकी जान ले लेगा उसे दर्ब भी नहीं होगा हाला कि जब उसकी कलाई किसी और के द्वारा रोंदी जा रही थी तो उसके अपने विचार भी दूसरे के द्वारा देखे जा रहे थे उसकी ताकत कम होने की बात तो छोड़िये उसकी अपनी बुद्धी भी कम थी एक खलनायत के रूप में उसकी अंतिन गरिमा को दूसरे ने भी चीन लिया इस तरह के क्रोध का वर्णन कैसे किया जा सकता है तुम्हें लगभग जलाकर मार डाला गया है तो तुम कुछ परोगकारी कार्य क्यों नहीं करते और मुझे बताओ कि तुम्हारा स्वामी कौन है मोफैन ने आग की लप्तों के तापमान को नियंत्रित करते हुए पूछा ये लप्तें उसे पकाही रही थी अभी उसे जलाकर मार डालना काफी नहीं था हलाकि यह निश्चित रूप से उसे अतुलनिय दर्ग दे रहा था मोफैन इस ब्रिशी की सराहना करने में मगन थे भले ही यह बच्चों के लिए थोड़ा बहुत खूनी था मोफैन ने बुराई से निपटने के लिए इस शैली को चुना हिंसा को रोकने के लिए हिंसा का उप्योग करना तुम मेरे मित्र को मार डालो और मैं तुम्हारे दस को नश्ट कर दूँगा तुम मेरे शहर को नश्ट कर दो मैं तुम्हारे संगठन को रौन्द दूँगा इसके बारे में भी मत सोचो आह आह हुई यी आग की लप्टों के भीतर अनियंत्रत रूप से लोट रही थी उसकी दैनिय चीखें अंधेरे चक्रवियों से कूँच उठी जिन्होंने उसे सुनाबे अत्यंत भयभीत थे मोफैन जरा साभी नर्मी नहीं बरत रहे थे ऐसा इसलिए था क्योंकि वह कभी नहीं भूलेगा कि उसने जूज हाउटिंग और उसकी प्रेमिका को भगाने के लिए इस तरह की लप्टों का इस्तमाल किया था उनके जाने से पहले उन्होंने जिस दुख और शोक का अनुभव किया मोफैन निश्चित रूप से ब्लाक विटिकन के लोगों के चहरे पर दिखाई देगा स्पिरिट वुल्फ बेहत सक्त था मोफैन ने कहा कि उन दस अंधेरे जानवरों से निपटने के लिए था तो यह फैसला किया कि यह व्यक्तिकत रूप से उन सभी की देखभाल करना चाहता था अंत में उसका पूरा शरीर खावों से भर गया आप कई जगहों पर इसकी हड्या भी देख सकते हैं आत्मा भेडिया लंगड़ा रहा था इसके होंट अब भी पीछे की ओर खिंचे हुए थे लेकिन यह भयावा नहीं लग रहा था यह वास्तव में आकरशक भोला लग रहा था उल्लास में मुस्कुरा रहा था तुम वापस जा सकते हो और आराम कर सकते हो मो फैन ने स्पिरिट वुल्फ को बाहर बुलाते हुए कहा साथ ही उसने उसे खिलाने के लिए अपने सुमोनिंग मैना का अधिक उप्योग किया उनका संबनिंग एलिमेंटल ने बुला अब बहुत बढ़ा था और प्रचुर मात्रा में मैना प्रदान करने में सक्षम था मो फैन पहले से ही यह गणना करने में सक्षम था कि विक्सित होने से पहले स्पिरिट वुल्फ को कितने मन की आवश्यक्ता होगी वारियर बीस्ट स्पिरिट की वह बोतल जो उसने दीन जियो से प्राप्त की थी अभी भी वहाँ थी यह विचार करने के बाद की विक्सित होने के गारान स्पिरिट बुल्फ अपना जीवन खो सकता है मो फैन ने इसे स्पिरिट बुल्फ को उप्योग करने के लिए देने की हिम्मत नहीं की थी कुई ही के जलकर राख हो जाने के बाद मो फैन अंत में जाने के लिए मुड़ा एक जीवित व्यक्ति का इस तरह अंतिन संस्कार करते हुए देखना बहुत ही घ्रेनिक था अगले दो दिनों तक उसे कोई भूख नहीं होगी अगर उसे ऐसा करने के लिए और समय दिया जाता तो वह अब भी वही काम करता मो फैन को इसे फिर से खोजने में लगभग आधा दिन लग गया यह जगह ऐसा लगता है जैसे इसमें एक इमारत है वह बेवपूफी है मुझे मत बताओ कि यह अपने आप बीस्ट टैमिंग आईरन केज की और भागा मो फैन अभी भी अनवायक्स व्यवस्था के नीचे देखने में सक्षम था किसने सोचा होगा कि शैडो बीस्ट जो एक छोटे हिरन की तरह दौड रहा था वास्तव में जाल में ही चला गया मो फैन बहुत सपश्ट था कि असली मास्टर माइंड अभी सामने आना बाकी था वह इस शिकार को इस तरह समाप्त नहीं होने दे सकता था वरना कौन जानता था कि अगली बार जब ब्लैक बेटिकन ने अपना कदम उठाया तो कितने लोगों की जान चली जाएगी इमारत के सामने चलने के बाद मो फैन शैडो बीस्ट को भगाने ही वाला था कि अचानक उसे अपने पीछे कुछ हलचल महसूस हुई मो फैन ने मुड़कर पांच जाने भचाने चेहरों को देखा दोनों नेता उफास्पूर्ण मुस्कान प्रदर्शित करने के बीच में थे उन शिकारियों की तरहे जो अंत्धा अपने शिकार से चिपक गए थे मो फैन मैं देखना चाहता हूँ कि तुम इस बार कहा गौड़ने वाले हो लो सोम की मुस्कान इतनी चौड़ी थी कि उसकी चर्वी छलकने लगी शेन मिंग्जियाओ की उपस्थिती आकर्शक और आरक्षित थी हाला कि वह भी शैतानी मुस्कुरा रहा था उसके हाथों के बीच जादूई उर्जा में लगातार उतार चड़ाव हो रहा था आप में वास्तव में क्षमता है आपने न केवल हमारे शैडो बीस्ट को चुराया बलकि इतना बड़ा आयोजन भी शुरू कर दिया क्या आपको सच में लगता है कि इस दुनिया में एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो आपको ठीक कर सके शेन मिंजियाओ उत्तेजना में चिलाया मो फैन ने इन पांच लोगों को बढ़ी हुई भाहों से देखा वह उनके साथ एक व्यर्थ लड़ाई शुरू नहीं करना चाहता था जब तक कि उनके बीच ब्लाक बेटिकन का कोई गुर्गा न हो उसने यह मान लिया था कि ये पाचों लोग धनी परिवारों के नियमित विद्यार थी और शिश थे ब्लाक बेटिकन के लोगों में शायद शैडो बीस्ट को पकड़ने की प्रवरित्ती नहीं होगी बहतर होगा आप मुझे भढ़काए नहीं, मो फैन मूर में नहीं था और वह बुरे लहजे में बोला ओह आपका रवया निश्चित रूप से बढ़ा है मैं निश्चित रूप से देखना चाहता हूँ कि आपके पास किस प्रकार की ख्षमता है शेन मिंगक सियाओ खुद अपेक शाकरत मज़गूत थे उन्होंने मो फैन जैसे देसी लड़के को अपनी नजरों में नहीं रखा जैसे ही वे मो फैन पर आगे बढ़ने वाले थे काले कोहरे में से कुछ लोग दिखाई दिये शेन मिंजियाओ और लो सॉंग ने उनके पीछे देखा और देखा कि यह एक ऐसा दस्ता था जो आसपास के क्षेतर को देख रहा था सबसे अधिक संभावना है कि उन्होंने बीस्ट टैमिंग आईरन केज के प्रवेश द्वार को ढूंद लिया था और बाहर डेरा डाल दिया था जो शैडो बीस्ट को खोजने वाले छात्रों के साथ आने का इंतजार कर रहे थे तुम समय से पहले आ गए हम मो फैन को सबक सिखाने वाले हैं जब लो सौंग ने देखा कि यह फूतियानमिंग है तो उसके चहरे पर और भी बड़ी मुस्कान दिखने लगी अगर यह पहले के समय में होता तो शायद बहुत से लोग इस व्यक्ति के बारे में नहीं जानते होते हाला कि जब से महान दानव की किसी को मारने की अफवाह शुरू हुई तब से सभी को इस पूतियानमिंग के बारे में पता चला ऐसा इसलिए था क्योंकि फूतियानमिंग वरिष्ट थे जिन्हें मोफैन ने लगभग मार ही डाला था ऐसा कहा जाता है कि जब मोफैन ने जिया बेंकिंग को प्रॉस किया तो उसे मोफैन को थोड़ा सबग सिखाने के लिए बुलाया गया कौन जानता होगा कि मोफैन ने उसे लगभग दो टुकड़े कर दिया था जैसा कि अपेक्षित था जिया वेंकिंग विशेश रूप से परिश्क्रित और पीला दिखने वाली छोटी सी चीज भी मौजूद थी उसने मोफैन को एक नजर में पहचान लिया और उसके फैशनेबल चहरे पर एक हास्यासपद मुस्कान उभराई यह मोफैन उसने बहुत से बुरे काम किये थे आज उसे इसी जगह रोका जाएगा चाहे कुछ भी हो वह अपना चहरा मुंडवा लेगा शेन मिंग्जियाओ, लो सांग, हम सौधा क्यों नहीं करते फूतियान मिन ने धीरे-धीरे बोलने के तरीके को उसी तरह बनाये रखा कैसा सौधा शेन मिंग्जियाओ ने पूछा हम थ्री स्टेट पैगोडा में दिल्चसपी नहीं रखते है जिस चीज में हमें दिल्चसपी है, वह ठीक यही शैडो बीस्ट है मो फैन से निपटने के लिए एक साथ शामिल हो आपको बस इतना करना है कि आप हमें शैडो बीस्ट दें और स्कूल को सौंपने से पहले हमें उसके पेट से बोतल निकालने की अनुमती दें फूतियानमिंग ने कहा शेन मिंग्जियाओ और लो सांग ध्रमित थे उन्हें नहीं पता था कि इस फूतियानमिंग के मन में किस तरह की बात थी आलाकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने इसे कैसे देखा वे वही थे जो इससे लाभानवित होंगे न केवल वे मो फैन को दंडित कर सकते थे बलकि वे इस बार परीक्षा भी जीच सकते थे भविश्य में मुख्य परिसर में वे इस तरह की योग्यता बाले कुछ विशेशक्यों को आकर्शित कर सकते हैं लो सौंग ने फूतियान मिंग और उसके लोगों पर नजर डाली और उसका दिल फुस्फुसाय बिना नहीं रह सका ये लोग अजीब हैं वे शैडो बीस्ट नहीं चाहते फिर भी वे वह चीज चाहते हैं जो शैडो बीस्ट के पेट में है मुझे याद है कि मोफैन ने अपने ग्रिहंगर के एक जरने के बारे में कुछ बताया था जिसे शैडो बीस्ट ने खा लिया था लो सांग हम बाद में उस मामले के बारे में बात कर सकते हैं जो हमारे बीच है हाला कि यह बहतर है कि आप अभी निकल जाएं ये लोग ब्लाक वेटिकन के गुर्गे है मोफैन ने फूतियान मिंग, जिया वेंकिंग और उनके लोगों को ठंडेपन से देखा ब्लाक वेटिकन लो सांग रह गया और फूतियान मिंग और जिया वेंकिंग पर तेजी से नजर डाली आस्यासपद जहां हास्यासपद है तो आप मो फैन वास्तव में जानते हैं कि डर क्या होता है क्या तुमने उस दिन नहीं सोचा था जब तुमने मुझे क्रीब क्रीब मार डाला था कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब वे सभी लोग तुम पर हमला करेंगे जिन्हें तुमने क्रोधित किया है तो आप वास्तव में इस तरह के प्रफुलित करने वाले तरीके के बारे में सोचेंगे ताकि हम हाथ न मिला सकें फूतियानमिन ने तुरंट उफास उड़ाया उसका लहजा उफास उड़ा रहा था लोग सोंग और शेन मिंग्जियाओ के मन में पहले से ही मोः फैन के प्रती शक्रुता थी इसके अलावा परिसर में परिवार के संधर्ष और गपशप की सभी अफवाहें कुछ ऐसी थी जिनके बारे में वे अच्छी तरह जानते थे इसमें से किसी का भी ब्लैक वेटिकन से कोई लेना देना नहीं था इसलिए वे इस मामले को ब्लैक वेटिकन से नहीं जोड सकते थे स्वाभाविक रूप से वे यह दिखाने के लिए द्रिड थे कि मोः फैन हताशा में सिर्फ बगवास कर रहे थे मो फैन को यह भी पता था कि शेन मिंग्जियाओ और लुओ सोंग उस पर विश्वास नहीं करेंगे इसलिए वह उनका सामना करने के लिए तयार थे उनके विरोधियों में कुछ बहुत अधिक लोग थे खुल दस लोग थे और यह माना जा सकता है कि उनमें से प्रत्येक इंटर्मेडियेट जादू करने में सक्षम विशेशग्य थे आएए इस तथ्य के बारे में बात न करें कि विभिन शक्तिशाली इंटर्मेडियेट मैजिक मंत्रों द्वारा बंबारी से निपटना बेहत कठिन होगा यहां तक कि अगर यह प्राथमिक जादू उर रहा था, मो फैन अभी भी इससे निपटने में सक्षम नहीं होगा हाला कि वह अभी भी संतुष्ट था ऐसा इसलिए था क्योंकि फूतियानमिंग के शब्दों ने अभी मूल रूप से उसकी पहचान उजागर कर दी थी पिछली बार उसने उसे मौत के घाट नहीं उतारा था ऐसा लग रहा था कि इस बार उसे अपनी खोपली लात मार कर खोल देनी चाहिए अगर वह गलत नहीं था तो जू जाउटिंग जिस चात्र से पिछड़ गए थे वह ठीक फूतियानमिंग था हर दरफ से हमला होना एक बात थी वो फैन बिलकुल ध्रम में नहीं थे अगर यहां अतीप में होता तो वह निश्चित रूप से इन दस इंटर्मेडियेट जादूग्रों के लिए एक मैच नहीं होता हालाकि ग्रेट उनवाएक्स शासन व्यवस्था के भीतर उसकी छाया तत्व की शक्ती में परियाप्त वृध्धी हुई और उसके अन्य मौलिक जादू को भी दबाया नहीं जा सका दूसरी और उनकी विरोधी शक्तिया अनवाएक्स शासन के तहट बहुत कम हो जाएंगी वह उनसे आमने सामने नहीं मिल सकता था लेकिन उन्हें एक घेरे में लड़ने से उसे जीतने का अधिक मौका मिलेगा मो फैन इसके बारे में और सोचना नहीं चाहता था वह घूमा और निकटम इमारत की ओर भागा लो सौंग मिंगक सियाओ, फूतियान मिंग, जिया वेंकिंग और अन्य लोगों ने कभी नहीं सोचा था कि मो फैन वास्तव में बिना रीड के होंगे वह न केवल भाग गया, बलकि अजीब तरह से चिलाया भी वे उसका पीछा करने लगे इवाडिंग शैडो का इस्तिमाल करते हुए मो फैन दौड रहा था उनकी गती उनसे कहीं अधिक तेज थी हाला कि शेन मिंग जियाओ और जिया बेंकिंग दोनों के पास पवन तक्व था विंड टनल के साथ उनका पीछा करते हुए उनकी गती किसी भी तरह से उनकी गती से धीमी नहीं थी लो सॉंग और फूतियान मिंग ने सपश्ट रूप से मैजिक एकविपमेंट से मदद ली उनकी गती कुछ ही धीमी थी बाकी छै लोगों में से एक पवन जादूगर भी था और वह बड़े समोह के साथ निकटा से पीछा कर रहा था मो फैन इमारत की सीधी में पहुँचे जैसे ही वह उस पर चड़ने वाला था उसका परिवेश अचानक बर्फ में बदल गया थंडी हवा उसकी तवचा के आरपार हो गई उसने मुर कर देखा और चार-पांच मोटी बर्फ की बेडिया जैसे फुर्तीले ड्रैगन उसकी और जपट रहे थे बर्फ की जनजीरों के दूसरे छोर पर लो सांग था जो एक ठंडी मुसकान दिखा रहा था लो सोंग अभी भी प्रित्वी तत्व का जादूगर था अपने मैजिक बूट्स और प्रामरी अर्थ मैजिक के साथ वह मोफैन तक पहुँचने वाले पहले व्यप्ती थे आईए देखें कि आप और कहा तक डौर सकते हैं बर्फ की मोटी जनजीरों के टूटने के बाद ग्रेनाइट की सीधी पर एक छेट दिखाई दिया अजीब है वह कहा है अंधेरी भूल भुलिया में लो सॉंग ने सोचा कि उसने मोफैन को बर्फ की बेडियों से फंसा लिया है कौन जानता होगा कि जब वह उपर की कोर भागा तो उसे मोफैन की परचाई भी नहीं दिखी वह अंदर चला गया होगा जल्दी करो उसे शैडो बीस्ट को सॉंपने मत दो शेन मिंजियाओ ने बिंड तनल का इस्तिमाल किया और एक सहच निरनय लेते हुए दोड़ पड़े लोगों के समोह ने वही किया जो उन्होंने सबसे अच्छा किया वे सभी इमारत में घुस गए जो पत्थरों के धेर की तरह लग रही थी भवन का निर्मान बड़े-बड़े शिलाखंडों का उपयोग करके किया गया था इस तरह की इमारतों के लिए बुलाए गए जानवरों को शामिल करने के लिए स्कूल ने एक वित्वी जादुगर को आकस्मिक रूप से एक इमारत बनाने के लिए कहा था यह इमारत एक बड़ी परियोजना लग रही थी लेकिन सच्चाई यह थी कि अगर यह क्षतिग्रस्त हो जाती तो किसी को परवाह नहीं होती अगर वे इसे फिर से बनाना चाहते थे तो उन्हें बस इतना करना था कि वे थोड़े से मन का उपयोग करें इमारत के सबसे गहरेक शेत्र में एक बीस्ट टैमिंग आयरन केज था यह बीस्ट टैमिंग आयरन केज इस बार परीक्षा का सटीक गंतव्य था दबीस्ट टैमिंग आयरन केज विशाल था यह किसी भी तरह से रुकी प्रतियोगिता आयोज़त करने वाले स्थल से कमतर नहीं था शेत्र के संदर्भ में यह कम से कम एक फुटबॉल मैदान में फिट हो सकता है लोहे का पिंजरा 20 मीटर लंबा था और ऐसा प्रतीत होता था कि इसे स्टील प्रबलित सलाखों के साथ बनाया गया था जो थोड़े से जादू के साथ पूरक था कमांदर स्टर के तहट जादूई जानवरों के लिए वे केवल थोड़े समय में इस लोहे के पिंजरे को तोड़ने की कोशिश करने का सपना देख सकते थे इमारत उन्वायक्स शासन के महान गठन के भी तर्भी थी हाला कि यह सपश्ट था कि यह इसके बिल्कुल किनारे पर था क्योंकि इस जगहे पर केवल थोड़ा सा ही अंधेरा व्याप्थ था कोहरे ने पूरी खुली छट वाली इमारत और बड़े जंग लगे लोहे के पिंजरे के चारों और पानी भर दिया दबीस्ट टैमिंग आईरन केज यह महसूस कराता है कि इसकी गहराई में किसी प्रकार का विशाल जानवर चिपा हुआ है जो खुंखार है को बढ़ाता है मो फैन अपनी पूरी ताकत से दौड रहा था अंधेरे में उसकी द्रिशता भी बहुत सीमित थी इस प्रकार जब उसे चिपने की जगह मिली तो वह गलती से लोहे के पिंजरे में खुस गया दबीस्ट टैमिंग केज के गेट हवा में लटक रहे थे वे पूरी तरह से काले कोहरे से ढखे हुए थे और मो फैन को यह एहसास नहीं हुआ कि वह गलती से विशाल लोहे के पिंजरे में खुस गया था बजना अचानक उपर से किसी तरह की धातु जमीन पर गिर गई मो फैन घूमा और महसूस किया कि उसके पीछे एक 20 मीटर लंबा लोहे का दर्वाजा था फर्ष से टकराते ही इसने एक जोरदार आवाज निकाली जिससे जमीन कामपने लगी मो फैन को समझ नहीं आया कि यह लोहे का दर्वाजा कैसे नीचे गिरेगा हालांकि जब आसपास के क्षेतर में काला कोहरा धीरे-धीरे छंट गया तो मो फैन को आखिरकार एहसास हुआ कि वह वास्तव में पहले से ही बीस्ट टैमिंग आयरन केज के अंदर था वह इस कोहरे के भीतर लगग 20 मीटर ही देख सकता था सच तो यह था 20 मीटर लोहे के पिंजरे के दूसरे छोर को देखने के लिए परियाप्त नहीं था यह मो फैन का पहली बार यहां आना था वह कैसे जान सकता था कि लोहे का पिंजरा वास्तव में इतना बड़ा था उसने कभी भी यह उम्मीद नहीं की थी कि लोहे के पिंजरे से बाहर निकलने का एक मात्र रास्ता वर्तमान में उस विशाल लोहे के दरवाजे से पूरी तरह से बंध हो गया है पेडों के तनों की तरह लोहे की जड़े अगल गल उपर उठ गई दुर्भाग्य से उनके बीच की जगहने किसी को भी गुजरने की अनुमती नहीं दी लोहे के पिंजरे का शीर्ष समान रूप से व्यवस्थित लोहे के तारों से बना एक गुंबत था गोलाकार प्रतीत होता था इसका मतलब यह था कि वह उपर से भी नहीं बच सकता था मोफैन को और भी अधिक सन्यमित महसूस करने का कारण यह था कि उसने देखा कि अन्य तत्वों के कठोरतार दूसरी जगहों पर घूम रहे थे उनकी गुनाई एक लोहे की जाली में बदल गई जिसने मोफैन के भागने के विचारों को पूरी तरह से नश्ट कर दिया इस लानत लोहे के पिंजरे को किसने डिजाइन किया यह जानवरों को रखने के लिए है तो मनुष्य यहां से बाहर क्यों नहीं निकल सकते अचानक धीरे धीरे छंटे हुए कोहरे में उसने एक मानविय आवाज सुनी हाँ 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 क्या आप जानते हैं कि आप अभी कैसे दिखते हैं करकश और तीखी आवाजों को आमतौर पर बदसूरत बताया जाता था हाला कि इस लड़के की आवाज भूत जैसी थी जिन्होंने सुना उनके रोंगटे खड़े हो जाएंगे ऐसा लगता है कि आप यहां लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं मो फैन ने उस रहस्यमय व्यक्दी की तलाश की जिसने लोहे का दरवाजा बंद कर दिया था यह तुम हो जो सीधे जाल में चले गए मैंने पहले ही शैडो बीस्ट प्राप्त कर लिया है इसलिए अब मुझे उम्मीद है कि स्कूल अभी तब के सबसे रोमाचक प्रदर्शन की सराहना करने में मेरा साथ देगा मो फैन के बाई और से आवाज आई मो फैन मुडा और महसूस किया कि लोहे के पिंजरे के बाहर सीधी के पास एक व्यक्ति खड़ा था उसने एक ऐसा मुखोटा पहन रखा था जो लगभग उसकी आखों को एक बहुत लंबी फ्रिंज से ढख रहा था काली फ्रिंज ने उसके चहरे के दूसरे आधे हिस्से को ढख दिया इस प्रकार आप केवल इस व्यक्ति की दाहिनी आख देख सकते हैं वह आख पाकलपन से भर गई थी तुम कौन होग मो फैन आईरन केज के भीतर खड़े होकर इस व्यक्ति को देख रहे थे आप मुझे नहीं पहचानते तुम मुझे नहीं पहचानते वह आदमी जिसने एक आख खोली थी अचानक हंसने लगा इस बीस्ट टैमिंग आईरन केज के भीतर यह आवाज विशेश रूप से शोकाकुल लग रही थी मो फैन ने जवाब दिया तुम्हारी आवाज एक भौकने वाले कोवे की तरह लगती है थोड़ा जाना पहचाना लगता है अभिनय बंद करो पिछली बार तुम भाग्यशाली थे कि मैंने तुम्हें बो सिटी से भागने दिया इस बार मैं तुम्हें उस समय जीवित रहने पर पचताऊंगा अगर आप इसे इस तरह रखते हैं तो मुझे पता है कि आप कौन है सच कहूं तो आपका चहरा ज्यादा मुद्दा नहीं है बस कोरिया जाओ और कुछ प्लास्टिक सर्जरी करवाओ क्या इससे सब कुछ हल नहीं हो जाएगा मेरे साथ इस पर चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है आप जैसे किसी व्यक्ति के लिए जो दस साल से किसी का बेटा होने का ढोंकर रहा था कुछ प्लास्टिक सर्जरी करवाना कुछ ऐसा नहीं होगा जो आपकी गरिमा को गिरा दे मोफैन वास्तव में पहले से ही जानता था कि यह व्यक्ति कौन था जब उसने उसकी आवाज सुनी कहे बहुत जल्द तुम घुटने टेकोगे और मुझसे बिंती करोगे कि मैं तुम्हें पूरी खाल के साथ छोड़ दू यो आंग की आवास थंडी थी यो आंग मेरा एक सवाल है मोफैन ने थंडेपन से मुस्कुराते हुए पूछा अगर आप एक बार फिर इस मिशन को विफल करते हैं तो क्या आपका वरिष्ट आपके चेहरे के दूसरे आधे हिस्से को भी बरबाद कर देगा मोफैन ने धीरे से और जानबूच कर पूछा मोफैन की खंडी मुस्कान धीरे धीरे और भयावा होती गई यो आंग ने शपत ली की अगर इस बदमाश ने एक बार फिर चहरा शब्द का उलेक किया तो वह उसे जिन्दा पका देगा और उसे मानव मास का कांजी बना देगा फिर अपने चाहने वालों को जबरगस्ती पिला देता जो जाउटिंग इस मोफैन की तरह बिल्कुल नहीं थे जो मौट की तलाश में थे अंत में वह अभी भी गुलाम बना दिया गया था और इतने दर्ग में की उसने मरना पसंद किया यू आंग को इस मोफैन से बेहत नफरत थी वह उसे और भी सताएगा यू आंग मोफैन को ज्यादा ऑक्सीजन देना बरदाश्ट नहीं कर सकता था वह एक अजीब मंत्र का जाप करने लगा जादू द्रिशमान ग्रे संगीक नोटों की तरह था वे यू आंग के चारों और तैर रहे थे क्योंकि वे एक ग्रे रिबन में बदल गए थे रिबन आपस में गुथे हुए थे जादू की नकाशी से ढखे दर्वाजे में बदल रहे थे ग्रे दर्वाजा धीरे धीरे खुला और एक गहरी हरी बत्ती निकली जो सीधे बड़े लोहे के पिंजरे के अंदर मोफैन को बंद कर रही थी मोफैन देख सकता था कि उन आखों में नफरत भरी हुई थी जब प्रानी अंत में ग्रे दर्वाजे से बाहर चला गया मोफैन अंत में देखने में सक्षम था कि यह क्या था इसका पूरा शरीर गहरे भूरे रंका था जुर्यों वाली तवचा को बार-बार एक अजीब आकार के लोहे से दागा जाता था यहाँ आडातिर्चा था और ऐसा लग रहा था जैसे इसके पूरे शरीर पर छोटे कंखजुरे रिंग रहे हूँ काया के संदर्ग में यह डार्क बीस्ट से बहुत अलग नहीं लगता था वहीं यह डार्क बीस्ट से भी काफी अलग था जब मो फैन ने इसे ध्यान से देखा तो उसने महसूस किया कि इस प्राणी से निकलने वाली गंधजू जाउटिंग द्वारा उचसरजित गंध के समान थी यह एक शापित और घेनित गंध थी इस डार्क बीस्ट की शक्ती सामाने से कहीं अधिक होने की समभावना थी यह एक शापित जानवर है जब हम लोगों को नहाने के लिए तालाब में फैंकते हैं तो हमें सबसे पहले उन पर एक अत्यंत आक्रोशुक पीडन करने की आवश्यक्ता होती है आक्रोश जितना मजबूत होगा उनके शापित जानवर में बदलने की समभावना उतनी ही अधिक होगी यह मेरा पहला शापित जानवर था जो जावतिंग मेरा दूसरा था और तुम तुम मेरे तीसरे शापित जानवर में बदल जाओगे यो आम ने अपने चहरे पर एक उनमत्त मुस्कान के साथ मो फैन की ओर इशारा किया यो आम को पता था कि मो फैन के पास जन्मजात दोहरा तत्व है आम तौर पर अगर आप उहें परिश्कृत करने के लिए एक शक्तिशाली जादुगर को तालाब में फैंकते हैं तो उनके शापित जान्वर बनने की संभावना और भी अधिक होगी विशेश रूप से कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास सहेश दोहरे तत्व हो मो फैन ने शापित जान्वर को देखा और अपनी भौहे सिकोडने से खुद को रोक नहीं सका अगर इसकी आभासे अंगाजा लगाया जाएं तो यह जीव अवशही योध्धा स्टर को प्राप्त कर चुका था उसने कभी नहीं सोचा था कि यू आम भी पिछले दो वर्षों में इतनी आगे बढ़ गया होगा वह डार्क बीस्ट्स को नियंत्रित करने वाली एक छोटी सी आकृती से एक पुजारी में बदल गया था जिसके पास एक शापित जानवर था अभी मो फैन ब्लाक वेटिकन की सामाजिक रैंकिंग को लेकर काफी सपश्ट थे सबसे निम्नवर्ग को शिश्य कहा जाता था उनमें से अधिकांश को सामान्य लोगों के रूप में छुपाया गया था उन्होंने अपने स्वयन के हितों को आगे बढ़ाने के लिए ब्लाक वेटिकन द्वारा दी गई डार्क बीस्ट्स को नियंतरित करने की ख्शमता का उप्योग किया उच्चस्तर के लोगों को पुजारी कहा जाता था उसके नीचे चेलों का एक समुह था जो उसके लिए मरने को तयार थे डीकन रैंकिंग में और भी उपर थे जुज हाउटिंग ने जो नाम प्राप्त किया था वह वास्तव में काले वेटिकन के नीले रम के उप्याजक में से एक था युआंग एक ग्रे पुजारी के रूप में स्वाभाविक रूप से और भी मजबूत शापित जानवरों को नियंत्रिक करने की क्षमता रखते थे दुरभागय से जब जुज हाउटिंग को एक शापित जानवर में बदल दिया गया था उसके पास अभी भी थोड़ी गुद्धी थी उसके बचने के लिए इतना ही काफी था इसके अलावा युआंग यह भी जानता था कि जुज हाउटिंग को नियंत्रिक करना कथिन होने वाला था और मूल रूप से परिशान करना छोड़ दिया यह शापित जानवर हालांकि अब बेहद वफादार था ऐसा इसलिए था क्योंकि यह 10 साल से अधिक समय से युआंग का गुलाम था क्या आपको पता है यह कौन है यू आंग ने अपने बगल में शापित जानवर की और इशारा किया क्योंकि उसकी उपस्थिती में एक भयावा हवा थी मुझे कोई दिल्चस्पी नहीं है मो फैन बड़े लोहे के पिंजरे के अंदर खड़ा था वह लोहे के पिंजरे से बाहर निकलने का रास्ता खोजने की कोशिश करते हुए यू आंग के साथ समय बिताने की कोशिश कर रहा था यू आंग ने अब और कुछ नहीं कहा और शापित जानवर को लोहे के पिंजरे के पास जाने का आदेश दिया इस दुनिया में शायद वास्तव में कोई नहीं जानता था कि यह शापित जानवर वास्तव में यू आंग का जैविक पिता था जब वह साथ वर्ष का था तो वह गलती से ब्लैक वेटिकन द्वारा पोशित सदस्य बन गया था यू आंग ने सबसे पहले गाली देने वाले पिता को एक डार्ट बीस्ट में बदल दिया कुछ ही समय बाद यू आंग ने मियू परिवार में प्रवेश किया वह मियू परिवार में 10 वर्षों से अधिक समय से था और उसने कभी भी अपनी पहचान उजागर नहीं की इसके अलावा उन्होंने इस डार्ट बीस्ट को धीरे धीरे परिश्कृत करने के लिए अपने संसाधनों का उप्योग किया जैसा कि अपेक्षित था उनके सबसे अंतरंग व्यक्ति ने सबसे बड़ा सुधार दिखाया था इसने अपने कई दासों के बीच पहले अपनी प्रतिभा प्रकट की और एक शापित जानवर में बदल गया यह इस शापित जानवर के कारण भी था कि यू आंग को एक उचारी के रूप में पदोनत किया गया था एक ब्लू डीकन के सीधे आदेश के तहट अगर वह इस मिशन को सफलता पूरवक पूरा करने में सक्षम होता तो वह कारणिनल सालन का पक्ष प्राप्त करता इससे सीधे ब्लू डीकन बनने में सक्षम होना कोई समस्या नहीं होगी हलांकि जिन लोगों ने उन्हें नाराज किया था उनका समय निश्चित रूप से खराब होगा जब वह साथ साल का था तो वह पहले से ही अपने पिता को इस जीव में बदलने में सक्षम था उसे मो फैन को इतना दर्ग सहना पड़ा कि वह मरना ही बहतर समझेगा जाओ पहले उसकी चमडी को चीर दो यू आंग ने शापित जानवर को जम कर आग्या दी और उसके हाथों में चाबुक बेरहमी से उसकी ओर लगका शापित जानवर यू आंग से बेहत दरा हुआ लग रहा था इसने अपनी सारी शिकायत और दर्ग मो फैन की ओर मोर दिया जो लोहे के पिंजरे के बीच में फस गया था एक शापित आभा एक जहरीली गैस की तरह जो किसी का दम घोंट सकती थी लोहे के पिंजरे के बाहर से तुरंट पुर गई मो फैन लोहे के पिंजरे के बिलकुल किनारे पर खड़ा था चीज को और करीब आते देख वह मदद नहीं कर सका लेकिन एक कदम पीछे हट गया इस चीज की काया मनुष्य से अलग नहीं है ऐसा कोई रास्ता नहीं है जिससे वह अपना रास्ता बना सके है न जैसे ही मो फैन के दिल में कुछ उम्मीद जड़ी मो फैन ने महसूस किया कि शापित जानवर अपनी हट्डियों के स्थान को बदलने की क्षमता से लैस था उसका विकृत शरीर एक अकलपनिय कोन में स्थाना अंतरित हो गया था पहले उसका सिर अंदर आया उसके बाद उसकी उपास्थी की हड़िया और फिर उसका बदसूरत शरी शापित जानवर के लोहे के पिंजरे में प्रवेश करने की प्रक्रिया बेहत भयानक थी अगर यह कोई ऐसा होता जिसने चीजों को नहीं देखा होता तो वह निश्चित रूप से बेहोश हो जाता जब यू आंग ने देखा कि मो फैन पहले से ही डरे हुए हैं तो उनके चहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान आ गई वह धीरे धीरे इस अध्गुत प्रक्रिया का आनंद लेने वाला था सबसे अच्छी बात यह होगी कि उनवाएक्स शासन के महान गठन को हटाए जाने के बाद लोगों को लोहे के पिंजरे में पीछे चूटी हुई मो फैन की तवचा दिखाई देगी यू आंग पीछे हटो अभी अचानक यू आंग के कानों में एक आवाज ने आदेश दिया यू आंग ने उसके कान में इयरफोन को चुआ और बहुत ही सम्मानजनक स्वर में जट से उत्तर दिया बात लगभग मेरे हाथ में है सर डीकन हम इतनी जल्दी में क्यों है मुझे बुरा लगा लेकिन सर डीकन जिस बच्चे के पास भूमिगत पवित्र वसंथ है उसे मेरे द्वारा लोहे के पिंजरे में पसाया गया है मैं इसे बहुत जल्द लूँगा प्रिप्या मुझे थोड़ा और समय दे यू आंग ने जट से कहा मो फैन को लोहे के पिंजरे में लाने के लिए यू आंग ने बहुत प्रयास किया था अगर उसे ऐसे ही चले जाना होता तो यू आंग कैसे तयार हो सकता था वास्तव में डीकन सबश्ट रूप से जिचक रहा था अगर वे खाली हाथ लौट दे तो उन्हें सालन की सजा अवश्य मिलती लेकिन अगर वे अभी नहीं हटे तो उन्हें लगा कि मैजिक कोर्ट के लोग अंदर आ रहे होंगे ब्लू डीकन थोड़ा डगमगा रहा था सर डीकन मैं बहुत जल्द अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग लेने में सक्षम हो जाऊंगा और फिर मैं इसे तुरंट आपको दे दूँगा यू आंग इस अवसर को जाने नहीं देना चाहते थे फिर फिर मैं थोड़ा इंतजार करूंगा ब्लू डीकन ने अनिक्षा से उत्तर दिया घूमिगत पवित्र वसंत के लिए वह जोखिम उठाने को तयार था बड़े लोहे के पिंजरे ने मो फैन को घेर लिया शापित जानवर धीरे धीरे रेंग रहा था उसकी घ्रेनित लार जमीन पर तपक रही थी लार संशारग थी क्योंकि लोहे के खमभे और जमीन पर तपकने के बाद काला धुमा दिखाई देता था मो फैन जानता था कि उसके पास लोहे के पिंजरे के भीतर इस शापित जानवर के साथ मौत से लड़ने के अलावा कोई चारा नहीं था वह तुरंत अपेकशाकरित सुरक्षित दूरी पर पीछे हट गया शापित जानवर की आखे बहुत उज्रवल थी और वह उनकी ओर नहीं देखना चाहता था उसके गले से एक धीनी सी आवाज निकली जैसे कोई भूखा भेडिया हो जिसने बहुत दिनों से कुछ नखाया हो अंत में शापित जानवर चला गया इससे पहले की शापित जानवर अपने पीछे एक परचाई छोड़ता जब वह अत्यधिक गती के साथ मो फैन की ओर बढ़ता तो उसने गती की एक जोके की आवाज सुनी यहाँ गती पहले से मदर स्किन स्केल फैन्टम से भी टेज लग रही थी सौभाग्य से मो फैन ने उन दोनों के बीच कुछ दूरी बना रखी थी इसलिए वह समय पर प्रतिक्रिया देने में सक्षम था पूरे बीस्ट टैमिंग आयरन केज में एक अवरोध था इसके अलावा यह शैडो बीस्ट को शामिल करने के लिए था इस प्रकार अगर वह लोहे के पिंजरे से बचने के लिए छाया तत्व मंत्र का उप्योग करना चाहता था तो यह असंभव साबित होगा वर्तमान में वह केवल शापित जानवर से ही लड़ सकता था वह मदद नहीं कर सकता था लेकिन यह स्विकार करता था कि शापित जानवर की गती के आधार पर इसे माकीत वचा के स्केल फैंटम से कई गुना अधिक मस्भूत होना था जिसने अभी-भी योध्धा स्तर में प्रवेश किया था अचानक दूर से एक उर्ता हुआ पंजा बह गया उर्ने वाला पंजा ठंडेपन से चमक रहा था उसे उसमें से हंसिया के आकार का एक स्पष्ट बल उभरता हुआ दिखाई दे रहा था जमीन की सतह पूरी तरह से इसके बल से फटी जा रही थी क्योंकि यह मोफैन की ओर बह रही थी एक सामाने डार्क बीस्ट एक जादूगर पर सीधे हमला करने के लिए अपने पंजों का उप्योग करेगा तभी यह प्रभावी होगा शापित जानवर के पंजे हवा में उड़ने में सक्षम थे मोफैन एक इंटर्मेडियेट जादू का उप्योग करने के लिए प्रतिदवन्दवी के बहुत दूर होने का अफसर लेना चाहता था हालांकि उसके पास स्टार एटलस बनाने का समय नहीं था मोफैन इससे बचने के लिए एक करफ खूम गया और पंजा उसके पीछे चला गया जब उसने सोचा कि उसने हमले की सीमा को चक्मा दे दिया है तो उसकी बाह का हिस्सा अचानक चुलसा हुआ महसूस हुआ जैसे ही वह मुड़ा मोफैन को एहसास हुआ कि उसकी बाह पर गहरा घाव था वह लगठा घड़ियों को देख सकता था शापित जानवर ने अपना मोँ खोला और एक अजीब सी चीख निकली उसी क्षण इसने अपना पंचा मार दिया इसने मोफैन की और भी बार किया यह सपश्ट था कि इस चीज में थोड़ी गुद्धी थी यह जानता था कि मोफैन को स्टार एटलस बनाने से रोकने के लिए एक लंबी दूरी के हमले का उपयोग कैसे करना है इसके बाद एक नजदी की हमला अगर एक इंटर्मेडियेट जादूगर के पास इंटर्मेडियेट जादू का उपयोग करने का अफसर नहीं है तो वे योध्धास तरके प्राणी के सामने केवल एक सामान्य व्यक्ति होंगे। उन्हें टुप्रों में चीवना उनके लिए बहुत आसान था। यहां शापित जानवर मोः फैन को intermediate magic का इस्तिमाल करने का कोई मौका नहीं दे रहा था। यहां और करीब आ रहा था और मोः फैन ने संकोच करने की हिम्मत नहीं की। उसने जट से अपने अन्य magic equipment imprint को सत्रिय कर दिया। नेदर शीर्ड की ओर प्रस्थान। उसकी आत्मा के भीतर की छाप उभी, एक गहरे, नीले रंग को प्रकाश की कठोर किरन के रूप में प्रदर्शित करते हुए। प्रकाश की किरन व्यवस्थित रूप से आपस में गुंथती है और मोः फैन के सामने एक जामिती अरेखाचितर बनाती है। यह एक रॉक के साथ एक गहरे, नीले रंग की ढाल में बदल गया जिसने अपने पंक फैलाएं। प्रदर्शित की जवाबी क्षमता को सक्रिय कर दिया। शापित जानवर संभवत है कैसे कलपना कर सकता है कि प्रस्थान करने वाली नीदरलैंड शील्ड इतनी उननत थी। उसके शरीर पर लगे घावों से असंखे छिदर निकल आये और उन छिदरों से गहरे भूरे रंका द्रव निकलने लगा। गुगगगगगगगगगगगगग टिल्ड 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 शापित जानवर घबरा गया था. इसने अन्यरिवर स्टिंग के अपने शरीर में प्रवेश करने की प्रतीक्षा नहीं की. इससे पहले कि यहाँ अचानक पीछे की और कूदना शुरू कर दे और ब्लेड को अपने शरीर से बाहर खींच ले इसकी प्रतिक्रियाएं काफी टेज है यहाँ वास्तव में पलटवार से प्रभावित नहीं हुआ मोफैन ने शापित जानवर को कूटते हुए देखा क्योंकि उसे कुछ पच्तावा हुआ अगर शापित जानवर को सभी उल्टे डंकों से मारा गया था तो यहाँ हड़ियों पर टिका हुआ था उसने एक थंडर बोल्ट डाला हुगा यहाँ तक कि अगर यह तब तक नहीं मरा तो यह कम से कम आधा मर चुका होगा जैसा कि योध्धाश्रेणी के प्राणी से उम्मीद की जाती है इससे निपटना निश्चित रूप से आसान नहीं था रिवर्स टिंग ने शापित जानवर को जानलेवा खाब नहीं दिया मोफैन ने भी पीछे हटने का मौका लिया मोफैन प्रस्थान नीदरलैंड शीड वापस ले लिया वह जानता था कि उसके पास खुद को बचाने के लिए ज्यादा तरीके नहीं थे इसलिए बह निश्चित रूप से शापित जानवर को फिर से अपने पास नहीं आने दे सकता था अगर आप फिर से चार्ज करना चाहते हैं तो पहले मेरी मुठी से पूछो जैसे ही मोफैन ने शापित जानवर को फिर से उपर आते देखा गुलाब के रंग की लपटें उसके शरीर के चारों और प्रजवलित हो गई गुलाब की लपटें उग्र मुठी, ड्राउंड ब्रे मोफैन ने अपना सारा मन इस एक मुठी में डाल दिया और जम कर मुखका मारा आग की लपटे जमीन में धंस गई अचानक एक भड़कीला लाल उग्रस्तंभ जमीन से फूट कर ज्वाला मुखी की तरह फूट पड़ा आग के खंभे का छेत्र बहुत बड़ा था क्योंकि इसमें विस्पोट हुआ था बढ़ती मैगमा की लपटे नाच रही थी शापित जानवर बेहत चालाग था उसका शुरू किया गया हमला सिर्फ एक छलावा था जब जमीन उखरने लगी तो विश्वास थाती प्राणी अचानक किनारे पर ऊट गया इसने वास्तव में घातक ग्राउंड ब्रेक लपटों को चक्मा दिया आग की लपटों का थोड़ा सा सपर्ष करने से स्वाभाविक रूप से योध्धास्तर के शापित प्राणी को चोट नहीं पहुँचेगी शापित जानवर ने एक उफास्पून मुस्कान दिखाई जब यह शांदार तरीके से जमीन पर उत्रा तो इसकी गती अचानक भड़क उठी और मोफैन की ओर चमकने लगी जब वह दोड रहा था तब उसके पंजे अभी भी पागलपन से काम कर रहे थे उसके शरीर की प्रस्पुटित गती के साथ आये उरते हुए पंजे अत्यधिक बेग से उरते हुए पंजों के बबंडर में बदल गए यह देखकर मोफैन मायूस हो गए धगवान लानत है इस शापित जानवर की शमताए डार्क बीस्ट की तुलना में बहुत अधिक मसबूत है सौभागय सेट मोफैन ने इस परिद्रिश्य पर विचार किया और अपने दाहिने हाथ की आग को बुझने नहीं दिया हाला कि उसके पास बचा हुआ मैना फिर से ग्राउंड ब्रेक डालने के लिए परियाप्त नहीं था सौभागय सेट मोफैन ने आग की लप्टों की अपनी मुथी को पंजे के तूफान से लडने के लिए फेंक दिया वूश टिल्ड मोफैन की मुथी से आग की लप्टे निकलने लगी इसकी शक्ती पूरी तरह से उग्र मुथी विस्पोटक आकाश के रूप में करूर नहीं थी मोफैन को श्रापित जानवर के विस्पोटकी उम्मीद नहीं थी वह केवल शेश लप्टों के लिए अपने प्रतिदवन्दवी से पवन ब्लेड के हमलों से बचाव में मदद करने की आशा करता था पंजा एस बवंदर की रक्षा करने वाली अराजक हवाओं की एक परत थी जितनी भी लप्टें उस पर लगी वे या तो उर गई या बह गई गई हवा बिल्कुल भी कमजोर नहीं दिख रही थी शंगाई के जगमगाते शहर की रोशनी आम दिनों की तरहे काले आसमान में नहीं चलक रही थी घने काले बादल कम थे उची गगंचुंबी इमारतें कुछ मंजिलों पर रोशनी से जिल्मिला उठीन क्योंकी वे गर्व से बादलों के उपर पहुँच गई गगंचुंबी इमारतों की चोटी अब दिखाई नहीं दे रही थी खचाखच भरे कई परिवारों के घरों के भीतर और आडितिर्ची सड़कों पर बत्तिया जग रही थी जब शहर में ट्राफिक रुका तो कारों की लाल टेल लाइट धीरे धीरे शंधाई के दिल को कवर करने वाली रक्षिराओं को फैलाती हुई दिखाई दी गहरे हरे बालों वाला एक व्यक्ति आस्मान तक पहुँची एक बड़ी इमारत की छट के किनारे पर बैठा था बालों के नीचे बहुत तेज चीक बोन्स और एक पीला रंग वाला चेहरा था यह व्यक्ति नगर में घूमते हुए किसी राक्षस के समान प्रतीत हो रहा था उनके शिश्य बहुत गहरे थे इतने गहरे कि आप उनमें भावनाओ का लेश मात्र भी नहीं देख सकते थे एक पुराना टैंग सूट उसके दुबले प्ले शरीर पर लिप्ता हुआ था आश्चर्य की बात यह थी कि उसकी पीट पर चील जैसे पंख थे पंख की युक्तिया तेज ब्लेड की तरह थी प्रत्यक किनारे को सपश्ट रूप से देखा जा सकता था पंख वर्तमान में पीछे हटने की स्थिती में थे लेकिन आप अभी भी कह सकते हैं कि वे बहुत मस्बूत थे और बहुत अच्छी तरह से बने थे गगंचुंबी इमारक के बिल्कुल किनारे पर खड़े इस तरह के व्यक्ति असाधारन रूप से अलग थलग दिखते हुए भले ही शहर बढ़ा हो फिर भी वे आसानी से मिल जाएंगे हमें वह व्यक्ति मिल गया है स्थिती यह जियांग नौर्थ शेत्र में है हमने एक समनवय प्रकाश स्थापित किया है पीले आदमी की ककट की दक्षिन की ओर देख रही थी बेशक शांदार शहर के उपर एक अलग रोशनी जो धीरे धीरे उठ रही थी हम्फ ब्लूप लोक मेरे नाइट हॉक की हथेली से बचने के बारे में भी मत सोचो पीला आदमी कूद गया और उसकी पीट के पीछे पंक खुल गए गुम्बक की रोशनी के नीचे पिछ काले पंक और भी खूबसूरत लग रहे थे जैसे ही वह इमारतों के पास से गुज़रा उस पीले आदमी ने अपने पंक फड़फडाए वह आसमान में लगातार उड़ रहा था न तो बहुत उपर और नहीं बहुत नीचे क्योंकि वह काले बादलों के ठीक उपर उड़ रहा था जब वह थोड़ा सा एक तरफ चुप गया तो उसने शंगाई की बड़ी इमारतों के बीच से गुज़रते हुए एक तूफान की तरह एक हवा का निशान छोड़ दिया जब वह हुआंको नदी के आसमान को एक जंगली हंस की तरह पार कर रहा था तब बादलों के बीच से गुज़रने वाली सभी विशाल मीनारे अब उसके पीछे थी पीला आदमी टिंटिमाती रोशनी के साथ शेत्र के और करीबा रहा था मो फैंग मो फैंग ब्लूटूथ इयरपोन से एक चिंतित आवास सुनाई दी मैं अभी भी थोड़ा व्यस्त हूँ, मिस पहले मेरी बात सुनो ब्लू कलॉप डेकॉन भागने की योजना बना रहा है मैजिक कोर्ट्स का नाइट हॉक तयार है जब तक हम उसे पांच मिनट और देरी करने में सक्षम हैं तब तक ब्लू डीकन हमसे बच नहीं पाएगा उसकी निगरानी कर रहे लोगों से हमें जो जानकारी मिली है उससे लगता है कि वह किसी चीज का इंतजार कर रहा है मोफैन के कानों में सुश्री टांध्यू की आवाज घुसी वह अपने हाथों में आने के लिए भूमिगत पवित्र वसंत की प्रतीक्षा कर रहा होगा शिट दूसरी और मोफैन ने अपने मुह से निकले खून को साफ कर दिया क्योंकि वह श्राप देने के अलावा और कुछ नहीं कर सकता था लाइटनिंग स्ट्राइक के पक्षाधात प्रभाव ने मोफैन को आराम करने के लिए थोड़ा समय दिया यह सिर्फ उनकी वरतमान स्थिती बहुत अनुकूल नहीं दिख रही है ओह सुश्री तांग्यू मैं तुम्हें गाली नहीं दे रहा था मेरे यहां एक शापिक जानवर है और इससे निपटना थोड़ा मुश्किल है आपने पहले क्या कहा था मोफैन भी एक कुशल व्यप्ती के रूप में सासी थे लडाई के बीच में भी उसके पास बात करने का समय था अच्छा ऐसा है ग्लू डीकन अपने मिशन को पूरा करने के लिए ग्रेक लॉक पुजारी की प्रतीक्षा कर रहा है इसलिए भर रहने के लिए जोखिम उठाने को तयार था मोफैन हमारे कैप्चर ओपरेशन में अभी भी पांच मिनट और लगेंगे आपको उन्हें देरी करनी चाहिए उन्हें आपके लिए पांच मिनट का जोखिम लेने के लिए मजबूर करना चाहिए तांगियू ने कहा मोफैन समझ में नहीं आया चुंकि उन्होंने पहले ही उस व्यक्ति को ढूंड लिया था क्या वे सीधे उनके पास नहीं जा सकते थे उन्हें तयारी के लिए पांच मिनट क्यों चाहिए क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि वे वेव को बड़ा बनाना चाहते थे ताकि वे सब कुछ पकड़ सकें या यह इसलिए था क्योंकि उद्देश एक जीवंत शेतर में था और एक लड़ाई में संभावित रूप से निर्दोश नागरिक शामिल हो सकते थे कोई फर्क नहीं पड़ता कारण क्या था मो फैन जानता था कि उसे कुछ समय खरीदना है ऐसा प्रतीत हुआ कि यू आंग ने वास्तव में कुछ समय पहले किसी के साथ शब्दों का आदान प्रदान किया था वह व्यब्दी ब्लू क्लॉक दीकन होना चाहिए सरप्रीस्ट शैडो बीस्ट के भीतर अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग की केबल एक बूंध है इसके अलावा ऐसा लगता है कि यह सूख गया है हम इस बच्चे द्वारा खेले गए हैं विशाल लोहे के पिंजरे के बाहर फूतियान मिंग और जिया बेंकिंग अपने चहरे के साथ दोड़े चले आएं यू आम का चहरा गुस्से से विकृत हो गया लेकिन उसने गुस्से को दबा दिया ब्लू डीकन के लहजे से वर्तमान स्थिती बहुत जरूरी थी अगर मिशन को पूरा करने की कोई संभावना नहीं थी तो उन्हें खाली करना पड़ा हाला कि यू आम इस बार मो फैन को भागने नहीं देना चाहता था वा एक तेज पंजा उसके पास से गुजरा मो फैन लोहे के पिंजरे के बिलकुल किनारे तक लुढकता रहा साफ था कि इस बार उसके घाव हलके नहीं थे जैसा की किसमत में होगा लड़के की छाती पर लटका हुआ लटकन ऐसा लग रहा था कि उसने किसी चीज़ पर गस्तक दी है क्योंकि वह उस विशेश आभा को छुपाने में असमर्थ था जो उस जगह के चारों और बरसने लगी थी यहाँ आभा धीरे-धीरे विखरने वाले विशाल प्रभामंदल की तरह थी प्रभामंदल की सीमा के भीतर पानी की एक परक थी इसने लोगों के मन को प्रतिफवनित किया और बेहत सहेच महसूस किया घूमिगत पवित्र वसंत यह वास्तविक घूमिगत पवित्र वसंत है यूँ आम की आखें लगभग बाहर निकल आई थी अंदरग्राउंड होली स्प्रिंग वास्तव में इस बच्चे के हाथों में था इसके अलावा ऐसा लगता है कि उसने इसे अच्छी तरह से रखा है कोई आश्चर्य नहीं कि मो फैन की ताकत कई गुना बढ़ गई थी और साधना के मामले में परल इंस्टिट्यूट के पहले या दूसरे स्थान पर पहुँच गई थी यह वास्तव में इसलिए था क्योंकि वह बो सिटी के स्वर्गिये आध्यात में खजाने का उप्योग अकेले ही कर रहा था उसे मार डालो जल्दी करो और उसे मार डालो और उसका लटकन लेलो यू आंग पागल हो गया यू आंग ने खुद को वो सिटी में चुपा हुआ याद किया एक कारण यह था कि वह एक जासूस के रूप में काम कर रहा था और दूसरा अधिक महत्वकून कारण यह था कि उसे भूमिगत पवित्र जरने की चोरी करनी थी मास्टर सालन ने पहले ही कहा था वह अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग लेना चाहता था क्योंकि वह एक समारो शुरू करना चाहता था उसे इसके द्वारा दिये गए साधना प्रभाव में कोई दिल्चस्पी नहीं थी अगर यू आंग अंडर्ग्राउंड होली स्प्रिंग को चुराने में सक्षम था तो समारोह समाप्थ होने के बाद वह अपने लिए अंडर्ग्राउंड होली स्प्रिंग रख सकता था यू आंग ने कई बार उलकापिंड के उदे के सपने देखे थे अंत में उसने जो कुछ प्राप्त किया वह उसका आधा चहरा सड़ गया था वास्तविक भूमिगत पवित्र ज़रने को देखने के बाद यू आंग की आखें पूरी तरह से लाल हो गई थी मास्टर डीकन यह वास्तविक भूमिगत पवित्र वसंत है यह बच्चों के पेंडेंट के भीतर है अगर मास्टर सालन को यह पता होता तो वह निश्चत रूप से बेहत खुश होते शिट जल्दी करो और फिर चोरी करो जल्दी करो दूसरे चोर से ब्लू डीकन को लगा कि कुछ गड़बढ है और उसने यू आंग पर दहाडना शुरू कर दिया यू आंग स्वाभाविक रूप से नहीं जानता था कि अभी स्थिती कितनी कंभीर है अभी उनकी नजर में सिर्फ अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग था ब्लू डीकन को भी इंतजार करना पड़ा शिश्यों और पुरोहितों को स्वाभाविक रूप से सालन के स्थान का पता नहीं था सालन के साथ किसी भी प्रकार का संपर्ग तो बिल्कुल भी नहीं था सालन से संपर्ग करने में सक्षम केवल ब्लू डीकन्स थे और जो ब्लैक वेटिकन के भीतर लंबे समय से मौझूद थे ब्लैक वेटिकन के भीतर यह सदस्यों के बीच संपर्ग का रूप था वर्तमान में यू आंग और अन्य कुछ को आधा उजागर माना जा सकता है चुंकि वे ब्लू डीकन ने जो कहा था उसका पालन नहीं करना चाहते थे वे जल्दी से मैजिक पोर्ट वारा पकड़े गए और शंधाय के भीतर कैद हो गए यहां तक कि अगर वे भूमिगत पवित्र वसंद प्राप्ट करते हैं तो वे छोड़ने के बारे में भूल सकते हैं ब्लू डीकन को उनका इंतजार करना पड़ा ब्लैक वे टीकन के सभी उप्याजकों को बहुत बारीकी से देखा जा रहा था मिशन पूरा करने के लिए वे केवल ग्रे लबादे वाले पुचारियों और उनके शिश्यों पर भरोसा कर सकते थे जैसे ही उन्होंने सामान प्राप्ट किया ब्लू डीकन के पास हवा में तुरंट गायब होने की क्षमता थी इसलिए महत्वपून सामान मैजिक पोर्ट द्वारा जब्त नहीं किया जाएगा मो फैन खड़े हुए और उनके दाहिने कंधे से उनके बाएं तक लंबे कट को देखा हर बार जब वह सांस लेता था तो उसे तेज दर्ध महसूस होता था यह पीडा का एक रूप था शिट यू आंग और ब्लू डीकन को रहने के लिए वह वास्तव में थोड़ा निडर हो रहा था हाला कि यह ठीक था खुद को घायल करके दुश्मन को चक्मा देना कारगर रहा जब यू आमने लिटिल लोज पेंडेंट को घने भूमिगत पवित्र वसंत आभा का उचसर्जन करते हुए देखा तो ऐसा लगा कि वह कुछ तर्प खो बैठा है क्या यहां अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग वास्तव में उसके लिए इतना महत्वपून है इस दुनिया में कई स्वर्गियक हजाने थे अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग की तुलना में प्रभाव वाले लोग संख्या में कम नहीं थे ब्लैक वेटिकन के पास इसे प्राप्त करने के लिए इतना प्रयास करने का कोई कारण नहीं है जब तक की भूमिगत पवित्र वसंत का एक और विशेश उप्योग न हो मो फ्रैन ने याद किया कि शिनक्सिया ने उन्हें इस तथ्य के बारे में बताया था कि बो शहर एक संरक्षक शहर था उन्होंने भूमिगत पवित्र जरने की रखवाली की इस प्रकार वहाँ एक प्राचीन रहस्य होना चाहिए जो लगभग 2000 वर्षों से छिपा हुआ था शापित जानवर ग्वारा जारी धीनी दहाड ने मो फ्रैन को याद दिलाया कि वह इस बारे में ज्यादा देर तक न सोचे मैं बस एक फोन कॉल उठा रहा था और थोड़ा विजलित हो गया चोटे इंसान तुम अभी भी इस बिंदू पर बेशर्मी से शेखी बघारने की हिम्मत करते हो भूश शापित जानवर जहां वह खड़ा था वहां से गायब हो गया इसका अग्रा स्थानों के बीच लगातार उतार चड़ाव कर रहा था मो फैन की लाइटनिंग स्ट्राइक और फायर बर्स्ट को इस चीज से आसानी से टाला जा सकता था एक और पंजा बह गया इस बार उपर से नीचे से टकराते हुए यह मो फैन को उसके सिर के उपर से दो हिस्सों में काटना चाहता था जो आंग सीड़ी के शीर्ष पर खड़ा था घने कोहरे के भीतर से उसने देखा कि मो फैन का सिलहूट धीरे धीरे दो भागों में किर रहा है उनके चहरे की मुसकान और भी शांदार हो गई मूल रूप से वह मो फैन को तरपतरब कर मौद के घाट उतारना चाहता था हाला कि ब्लू डीकन जल्दबाजी में जाना चाहता था इसलिए यू आंग ने समय बरबाद करने की हिम्मत नहीं की वह भूमिगत पवित्र जरने को लेना चाहता था और तुरंप छोर देना चाहता था हाला कि इससे पहले कि यू आंग अपनी उत्तेजना का आनंद ले पाता उसने अचानक महसूस किया कि मो फैन का सिलहूट अलग जगह पर था कोहरे के कारण यू आंग यहां नहीं देख पा रहा था कि कैसे यहां आदमी जानलेवा पंजे को चक्मा देने में सक्षम था हाला कि इसने यू आंग को और भी परिशान कर दिया सरप्रीस्ट दग्रेट उन्वाइक्स रिजीम फॉर्मेशन गायब होता दिख रहा है फूतियान मिन ने जल्दबाजी में यू आंग को सूचिक किया यू आंग ने देखा और महसूस किया कि मूल रूप से गहरा काला आकाश थीरे-थीरे फैल रहा था वह पहले से ही रात के आस्मान में घने काले बादल और इमार्तों से रोशनी के निशान देख सकता था उसने चारों ओर देखा और देखा कि काली धुन्द पहले ही गायब हो चुकी थी और विशाल लोहे के पिंजरे ने पूरी तरह से अपनी आश्चर्यजनक उपस्थती प्रकट कर दी थी तालाब के चारों ओर का काला चक्रव्यू पहले ही गायब हो चुका था यो आंग जहां खड़ा था वहां से वह फवारा और प्लाजा देख सकता था यो आंग का दिल उसे बुरी भावनाय देने लगा जब ग्रेट उन्वाइक्स शासन गठन गायब हो गया तो उन्हें अपनी पहचान चुपाने में बड़ी कथिनाई होगी यो आंग इन छात्रों से नहीं डरता था वह शिक्षकों से डरता था उनकी ताकत छात्रों की तुलना में बहुत अधिक थी आप दोनों जा सकते हैं और चार्ज कर सकते हैं चाहे कुछ भी हो जाए ग्रेट उन्वाइक्स शासन व्यवस्था के गायब होने से पहले हमें वह चीज प्राप्त करने की आवश्शक्ता है यू आम ने फूतियानमिन और जिया वेंकिंग को आदेश दिया सर अगर हम अंदर जाते हैं तो क्या यह सीधे तोर पर हमें बेनकाब नहीं करेगा जिया वेंकिंग के समाप्त होने से पहले यू आम ने उन दोनों को एक नजर से देखा दोनों ने उसका विरोध करने की हिम्मत नहीं की उन्होंने उस अफसर का फाइदा उठाया जब मो फैन कोने में लोहे के दरबाजे के माध्यम से लोहे के पिंजरे में चलने के लिए शापित जानवर से निपट रहे थे वे 20 टैमिंग आयरन केज से पहले से ही परिचित थे चाहे वह छोटा दर्वाजा हो या उपर का बैरियर वे सभी का उप्योग करना चानते थे अंदर चलना बेहद आसान था अगर आप होशियार हैं तो आपको हमें भूमिगत पवित्र वसंत देना चाहिए और हम आपको जीवित रहने देंगे फूतियानमिंग ने अभी धी जीवित कॉक्रोच मो फैन की और गुस्से से इशारा किया मो फैन को उन दो लोगों को देखने का समय मिल गया जो अपने आप ही लोहे के पिंजरे में चले गए थे और उनकी अभिव्यक्ति बेहत थंडी हो गई थी उन्होंने परल इंस्टिट्यूट के अच्छे छात्र होने के बजाए ब्लाक वेटिकन को अपना जीवन बेच दिया वे लोगों के बजाए गुलाम होंगे मो फैन ने अपनी कुछ ताकत छुपाई क्योंकि वो यू आन को लुभाना चाहता था विशान लोहे के पिंजरे के भीतर एक अवरोध था और मो फैन बाहर निकलने के लिए एवेडिंग शैडो का उप्योग करने में असमर्थ था अगर वह यू आन को मारना चाहता था तो उसे यू आन को अंदर ही अंदर फुसलाना होगा कौन जानता होगा कि यू आन वास्तव में इतना कुटिल और चालाक था स्थिती इस बिंदु तक बढ़ गई थी फिर भी वह इससे व्यक्तिगत रूप से निपटना नहीं चाहते थे मो फैन अब छिपाने में सक्षम नहीं था इसलिए वह पहले उन्हें खत्म कर देगा और फिर सोचेगा कि बाद में क्या करना है इवेडिंग शैडो तकनीक जब उसने शापित जानवर से एक मिश्चित दूरी खींच ली थी मो फैन अंत में पूरे लोहे के पिंचरे के बीच में खड़ा था उसके शरीर से एक घनी चाया आभा छलकने लगी हालांकि great on yx शासन गठन गायब हो गया था मो फैन अभी भी अपने परिवेश में खने चाया तक्म को महसूस करने में सक्षम था मो फैन के पैरों के नीचे धीरे-धीरे एक अजीब और रहस्यमई स्टार एटलस उग्रा उसके सीने पर लगा खून उसके कपरों से टपक रहा था गहरे रंग से चमकते स्टार एटलस पर लाल रख टपक रहा था इसने पूरे एटलस को और अधिक विचित्र तरीके से जोडने का कारण बना विशाल का इचाया स्पाइक मोफ्रैन के सीने पर कट बेहद हैरान करने वाला था उसके खून से लटपट सीने से एक विशाल शैडो स्पाइक अचानक उभरा मोफ्रैन ने अभी जिस जायंट शैडो स्पाइक का इस्तिमाल किया था वह पहले से अलग था यह एक बहुत ही पतली चाया तलवार की तरहा लग रही थी गोली मारने से पहले उसके चारों और एक काली आभा लिप्टी होई थी उन्वाइक्स शासन के तहट अन्य सभी तत्वों को शक्ति में कमी प्राप्थ होगी उसी समय चाया तत्व की शक्ति में परियाप्थ वृध्धी होगी यहां तक की शैडो बीस्ट की शक्ति भी बढ़ जाएगी शैडो मैजिशियन के जादू का तो कहना ही क्या जाओ जायन्ट शैडो स्पाइक ने मोफैन की आस्तीन की लहर का पीछा किया क्योंकि यह तुरंट शूनी में घुस गया और बिना किसी निशान के गायब हो गया जिया वेंकिंग और फूतियान मिंग दोनों इससे पूरी तरह से चकित थे चाया जादूगर मोफैन एक चाया जादूगर कैसे हो सकता है उसी समय यू आंग जो बाहर खड़ा था इतना उग्र था कि उसका पूरा अस्तित्व कामपने लगा चाया तत्व यह बदमाश मोफैन वास्तव में चाया तत्व रखता है कोई आश्चर्य नहीं कि उनकी शक्तिया महान उनवाएक्स शासन व्यवस्था से प्रभावित नहीं थी अगने तत्व बिजली तत्व आवान करने वाला तत्व चाया तत्व इस आदमी के पास जन्मजात द्वैक तत्व नहीं है जब भी वह जागता है तो वह दो तत्वों की शक्ति प्राप्त करने में सक्षम होता है यो आंग अपने चेहरे की वज़ह से मो फैन को नाराज नहीं कर रहा था उन्हें जलन हो रही थी कि मो फैन में जन्मजात दोहरे तत्व की प्रतिभा है कौन जानता होगा कि इस आदमी के पास एक ऐसी क्षमता थी जो एक सहज दोहरे तत्व से भी अधिक तबंग थी प्राथमिक स्तर पर दोहरे तत्व मध्यवर्ती स्तर पर चार तत्व एक बार जब वह उन्नत स्तर पर पहुँच गया तो क्या उसके पास छै तत्व नहीं होंगे उसे निश्चित रूप से इसमो फैन से छुटकारा पाने की जरूरत थी निश्चित रूप से मारना उसका अभी यू आम की आवास चीख में बदल गई थी उसके सीने के भीतर की लपतें और भी तेज जलने लगी थी फूतियान मिंग और जिया वेंकिंग को होशा गया जन्मजात द्वैत तत्व उन दोनों के लिए पहले से ही बेहद आश्चर यजनक था चार तत्वों बाला यह व्यक्ति उन्हें ऐसा लगा जैसे उनकी पूरी दुनिया टुक्रे-कुक्रे हो गई हो गुगुगु शापित जानवर अपने मालिक के उनमत क्रोध को महसूस कर सकता था क्योंकि उसने मोफैन की ओर बढ़ने के लिए अपनी सारी शक्ति का उप्योग किया था शापित जानवर की गती अपेक्शाकरत तेज थी एक सेकंड से भी कम समय में वह मोफैन से 50 मीटर दूर था और 6-50 मीटर बस एक पलक छपकने की दूरी पर था मोफैन ने शापित जानवर को देखा और इस बार उसने उसे चक्मा देने की कोशिश भी नहीं की उसके मुह का कोना मुर गया जैसा उसने सोचा था देखते हैं कि तुम कितने जंगली हो उसकी उंगलिया थोड़ी हिल गई और एक अद्रिश धागा उसकी उंगली के चारों को लिपता हुआ था ऐसा लग रहा था जैसे वह कुछ खीचने की कोशिश कर रहा हो मुह फैन की उंगली जैंट शैडो स्पाइक को ठीक से नियंत्रित कर रही थी विशालकाई शैडो स्पाइक जो शूने में प्रवेश कर गया था उसके खो जाने का प्रतिनिधित्व नहीं करता था यहां मुह फैन के आदेश की प्रतीक्षा कर रहा था जबकि वह शापित जानवर की छाया दिखाई देने का इंतजार कर रहा था जायंट शैडो स्पाइक नीरव रूप से दिखाई दिया उनवा एक स्षासन द्वारा इसे मस्बूट किये जाने के कारण यह एक तेज तलवार के रूप में नहीं उभी इसे छे तलवारों में बदल दिया गया पहला स्वार्ड स्पाइक श्रापित जानवर के पैर में घुस गया श्रापित जानवर चारजिन के बीच में था जब उसके बाएं पैर में चोट लगी तो वह अचानक रुप गया उसके शरीर के दूसरे हिस्से ऐसे लग रहे थे मानों वे सब अलग हो गए हो फिर भी एक और शैडो स्वार्ड स्पाइक दिखाई दिया और बिना किसी चेतावनी के शापित जानवर के मस्तिष्ट में घुस गया अधिक शैडो स्पाइक्स दिखाई दिये जो शापित जानवर के पेट, दाहिने पैर और उसकी दो कलाईयों में छेट कर रहे थे आम तोर पर जब मो फैन ने जाइंट शैडो स्पाइक का इस्तिमाल किया तो वह उन्हें बस वही रहने के लिए मजबूर कर देगा और व्यप्ति के शरीर के अन्य हिस्से अभी भी घूमने में सक्षम होंगे इस बार जाइंट शैडो स्पाइक को उन्वाएक्स शासन के कारण मजबूर किया गया और छे तलवारों में विभाज़क किया गया प्रत्येक्स पाइक्स ने जम कर प्रहार किया और यहां तक की लक्षे के शरीर के विभिन हिस्सों पर भी प्रहार किया इसने शापित जानवर को जगह में बंद कर दिया और इसे एक प्रयोग के नमूने में बदल दिया गुगु एक सेकंड भी नहीं बीता था और शापित जानवर ने अचानक एक अविश्वस्निय रोप से दर्दनाग चीख निकाली जब डार्क एनरजी ने धीरे-धीरे खुद को शापित जानवर के शरीर के चारों और लपेट लिया तो एक छाया आभा उसके शरीर में गहराई तक घुस गई इस तरह की कीलो ने न केवल उनके शरीर को जकड लिया बलकि उनकी आत्माओं को भी जकड लिया छाया बल एक अत्यंत विचित्र वस्तु थी मूल रूप से मोफैन का जायंट स्पाइक केवल उनके शरीर को पिन करने और उनकी चेतना को सीमित करने में सक्षम था ग्रेट अनवायक्स रिजीम फॉर्मेशन के तहट उनके जायंट शैडो स्पाइक ने आत्मा को भेढने की ख्षमता हासिल कर ली शापित जानवरों की अपनी आत्माए शापित थी ये छै कीले उनकी आत्मा में घुस गई थी जिससे उन्हें अत्यधिक पीडा हुई एक शापित जानवर अपनी आत्मा में अत्यधिक गर्द प्राप्त कर रहा है मूल रूप से अपनी सारी युद्ध शक्ती खोदेगा सबसे बड़ी जुझलाहट से निप्टा गया था मो फैन की निगाहें तब गद्दारों जिया वेंकिंग और फूतियानमिंग पर टिकी थी उग्र मत बनो, मेरे पवन जादू का स्वाद लो फूतियानमिंग चिलाया मैजिक फूतियानमिंग कास्ट ठीक वेंड डिस्क टॉर्नेडो था विशान लोहे के पिंजरे के भीतर तेज बवंडर फूतने लगा उसका मो फैन को इधर उधर भागने का मौका देने का कोई इरादा नहीं था हवा खंजर की तरह थी उसके पहुचने से पहले ही दर्ध हो रहा था हालाकि चाया तत्व के विरुध पवन सबसे कम प्रभावी तत्व था मो फैन सीधे चाया में डूब गया और चारों और चला गया किसे परवाह थी कि विंड डिस्क कितनी मजगूत है वह उसे चुना भी भूल सकता है दूसरी और जिया बेंकिंग आग की लप्टों में खिर गई उसकी कलाई के चारों और एक अविश्वसनिय अगनी उर्जा संगनित थी जिया वेंकिंग जो जादू कर रही थी वह बिलकुल उग्रमुठी थी विशाल उग्रमुठी ने उस चाया की और गोली मारी जहां मो फैन छिपा हुआ था पवन तत्कों मो फैन को घायल करने में सक्षम नहीं हो सकता है लेकिन एक बार अगनी तक भेट हो गया तो यहां निश्चित रूप से मो फैन को राख में बदल देगा बूम उग्रमुठी विस्पोर्ट स्वर्ग अत्यंत अत्याचारी था यहां आग पर एक छोटे से उलकापिन की तरह था क्योंकि यहां हिंसक रूप से चार्ज हुआ और एक बड़ा अंधेरा छेद गुर गया लाल रंग की लप्टे तेज जल रही थी जिया वेनकिंग का मानना था कि वह इवेडिंग शेडो का दोबारा इस्तमाल नहीं करेंगे इसके अलावा लप्टे इतनी तेज थी कि मो फैन को इसका इस्तमाल करने का कोई मौक़ा नहीं मिला आग की लपडे बहुत शक्तिशाली थी चुमकि इसकी आवाज बहुत तेज थी, इसने आसपास खूम रहे छात्रों को स्वाभाविक रोप से सतर्प कर दिया किसमत से मुनुजियाओ और एटूटू इमारत के बाहर सीधियों पर खड़े थे उन्होंने पहले एक सीटी की ताकत महसूस की और जान लिया कि अंदर एक लड़ाई थी और इसलिए वे अंदर भागना शुरू कर दिया किसने सोचा होगा कि उस जगह में प्रवेश करने के बाद वे जिया वेंकिंग की आग की लप्टों को मो फैन की और गोली मारते हुए पाएंगे जो एक छाया के भीतर छिपा हुआ था जिया वेंकिंग तुम क्या कर रही हो एटूटू की तेज आवाज सुनाई दी जिया वेंकिंग बिल्कुल भी नर्मी नहीं बरत रही थी अगर यह रक्षात्मक मंत्र या रक्षात्मक जादू उपकरण के बिना एक सामान्य व्यक्ति होता तो वे निश्चित रूप से मौके पर ही मर जाते म्यू नूजियाओ कुछ ज्यादा ही तरकसंगत थी उसकी टकटकी ने आसपास को स्कैन किया और सपष्ट रूप से देखने में सक्षम थी कि घने कोहरे के माध्यम से इस पूरे च्षेत्र में क्या हो रहा है जब उसने देखा कि एक बेहत बदसूरत प्राणी वहा एक पिंग की हुई तितली की तरह अटका हुआ है तो उसे तुरंट एहसास हुआ कि कुछ कड़बड है उसने तुरंट एटूटू को वापस खीच लिया जो चार्ज करने वाला था बेहन मियूक मुझे मत खीचो मुझे यह जाचने की आवश्चक्ता है कि क्या महान दानग मर गया है या नहीं एटूटू ने आहत महसूस करते हुए कहा जल्दी मत करो मुनुजिया की आवास बहुत गंभीर थी यू आंग ने स्वाभाविक रूप से इन दो लड़कियों की खोच की हाला कि उनके पास उन पर ध्यान देने का समय नहीं था अंग्य छात्रों के आने से पहले उन्हें भूमिगत पवित्र जरने को दूर ले जाना पड़ा और इस छेत्र को छोरना पड़ा यहां से दूर रहो वे ब्लैक वेटिकन से हैं जब मुनूजियाओ और एटूटू अभी तक समझ नहीं पाए थे कि क्या हो रहा है तो भयंकर लप्टों का एक गोला प्रजवलित होने लगा आग की लप्टों से पूरी तरह धका हुआ एक आदमी धीरे-धीरे बाहर निकला लाल रंग की लप्टें तेज जल रही थी यहां तक कि स्टील के खंभे भी लाल हो गए थे अलाकि लाल रंग की लप्टों के भीतर सिलहूट पर लप्टे गुलाब के रंग की थी देख रही थी उसका सुंदर पीला चेहरा भी चकित था इस समय मोफैन का पूरा शरीर आग की लप्टों से धका हुआ था गुलाब की आग की लप्टों को नारंगी लप्टों से सपष्ट रूप से अलग किया जा सकता है वह एक फीनिक्स की तरहा दिखता था जिसने आग की लप्टों के भीतर से पुनर्जन मिलिया था समस्या यह है कि उसके पास लप्टे कैसे हो सकती है आप उन छोटी सामान्य शरेणी की लप्टों का उप्योग करके मुझे चोट पहुचाना चाहते हैं जिसक्षन उसने गुलाब की लप्टों की आभा को छोड़ा उसका स्वभाव भी बदल गया था सामान्य लप्टे सामान्य लप्टे थी वे कहीं अधिक कीमती आत्माश्रेई की लप्टों के विरुध संभवता कैसे जीच सकते हैं जब मोफैन ने गुलाब की लप्टों का इस्तिमाल किया तो नारंगी रंगी सभी लप्टे सैनिकों की तरह दिखाई दी जिन्होंने अपने समराट को देखा था क्योंकि वे उसकी ओर जुकना शुरू कर रहे थे गुलाब की लप्टों का आभा और भी जबरगस्त था यह जिया वेनकिंग की सभी नारंगी लप्टों को तुरंक निगलने में सक्षम था जल्ती लप्टे सभी मोफैन के गुलाब की लप्टों में बदल गई यह समुद्र के समान मनोरम था मो फैन भयंकर लप्टों के भीतर खड़ा था और उसकी काली आखें एक अभूत पूर्व तीक्षनता से जल रही थी मैं तुम्हें उस चीज का स्वाद देता हूँ जिसे बास्तव में लप्ते कहा जाता है मो फैन की आवास गंभीर और जोरदार थी क्योंकि उसमें उसका तिरसकार था गुलाब की लप्तें मो फैन चिलाया जब शुद्ध वंश के लप्तों का सामना निम्न श्रेई की लप्तों से हुआ तो उन्होंने अपनी सहच प्रतिष्ठा प्रदर्शित की वर्तमान गुलाब की लप्तों में एक आभा थी जो सामाने से भी अधिक मस्बूत थी जैसे जैसे उर्जा संधनेत होती गई लप्तें टेस होती गई मो फैन ने जलती हुई गुलाब की लप्तों को अपनी बाहों में ले लिया जहां भयंकर लगतें अधीर्ता से जल उठीन फियरी फिस्ट मो फैन ने आधा घुटना टेकते हुए अपनी मुठी उठाई उसने अपनी मुठी का इस्तमाल किया जो की उग्र मुठी की उर्जा से भरी हुई थी जमीन में धंसने के लिए उर्ती हुई धूल डोलने लगी ग्राउंद ब्रेक मो फैन की आवाज जोरदार और दबंग थी जमीन में घुसते ही गुलाब की लप्टों की शक्ती से जो मुठी बाहर निकली थी वह टिकी हुई थी अचानक जिस स्थान पर जिया वेंकिंग और फूती आनमिंग खड़े थे वह एक तेज उर्जा के साथ फट गया यह ऐसा था जैसे कोई विशाल भयंकर जानवर वहां से फूतने वाला हो पिंजरे की जमीन गर्जना करती है और जमीन से एक लाल लो फूतती है यह एक छोटे से ज्वाला मुखी के फटने जैसा था प्रजवलित लप्टें एक शानदार विनाशकारी शक्तियों से भरे फूल में बदल गई लप्टों का स्तंभ तना प्रतीत हुआ लप्टों की जीव पंखुरी बन गई और मैगमा उसके गुच्छे के भीतर दाखिल हो गया यह नजारा आश्चर यजनक था जिसमें अत्यधिक विनाशकारी शक्ति थी एटूटू और मुनूजियाओ यह देखकर थोड़ा चकित हुए उनके चहरे लाल हो गए थे आग की लप्टों के भीतर जिया वेंकिंग और फूतियान मिंग दोनों अपने रक्षात्मक जादू उपकरन को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे थे हलांकि स्पिरिट ग्रेट फ्लेंस से आने वाले अध्याचारी उच्च तापमान के भीतर जादू के उपकरन के उनके छोटे टुक्रे किसी काम के नहीं थे उनका रक्षात्मक जादू उपकरन राख में बदलने से पहले केवल कुछ सेकंड तक चला उनके शरीर को हवा में फेंक दिया गया था क्योंकि वे अत्यधिक उच्च गर्मी का सामना कर रहे थे जो की फूलने वाले ग्राउंड ब्रेक से आया था मनोरम लाल लप्ते बहुत देर तक जलती रही मोफैन जिया वेंकिंग और फूतियान मिन के प्रती नर्मी नहीं बरत रहे थे उसने उन्हें देखने की भी जहमत नहीं उठाई क्योंकि दोनों हवा से नीचे गिर गए उनके शरीर पूरी तरह से चारकोल में बदल गए लोगों को मारने से आमतौर पर किसी की आखें लाल हो जाती है हलांकि मोफैन द्वारा यू आंग के दो प्यादों को खतम करने के बाद यू आंग की और उसकी निगाहें आग की लप्टों से भर गई यू आंग अपने नकाब के पीछे था जिससे उसका चहरा देखना मुश्किल हो गया था हलांकि उसने जो आख खोली उससे पता चला कि वह इस समय सग्मे और अविश्वास में था बो सिटी की आपदा को बमुश्किल दो साल से ज्यादा हुए थे इन दो वर्षों में एक व्यक्ती जो मैजिक हाई स्कूल में प्रवेश पाने में लगभग विफल हो गया था वास्तव में एक अविश्वस्निय रूप से शक्तिशाली विनाशकारी शक्ती पर काबू पालिया था यह असंभव था भले ही उनके पास खुमिगत पवित्र वसंथ हो यहां तक की एक योध्धास्तर का शापित जानवर भी उसे मारने में असमर्थ था और दो मध्यवर्ती जादुगर पूरी तरह से कुचल दिये गए थे कोई आश्चर्य नहीं की हुई एर, हुई सैन, हुई सी, हुई वो और उनके साथ लाए गए डार्क बीस्ट की सेना पूरी तरह से नश्ट हो गई थी इस आदमी के पास न केबल चार तक्वों की ताकत थी, प्रत्येक तक्व की ताकत बेहद असामान्य थी मैं, यू आंग, निश्चित रूप से तुम्हें एक गुलाम में बदल दूगा जो इतना दैनिया हो जाएगा कि तुम इस जीवन में मर जाओगे, यू आंग के चहरे पर निशान फिर से दर्द और जलन करने लगे हालांकि वो जानता था कि वो इस बार मो फैन को चूने में असमर्थ था यू आंग ने रहने की हिम्मत नहीं की फूतियान मिंग और जिया वेंकिंग जीवित थे या नहीं, इसकी उन्हें परवाह नहीं थी उसने शापित जानवर के बारे में भी परवाह नहीं की क्योंकि वह वीस्ट टैमिंग आयरं केज के बाहर की ओर तेजी से बढ़ने लगा मोफैन लोहे के पिंजरे में फस गया था और बाहर निकलने में असमर्थ था जब उसने यूँआंग को भागते हुए देखा तो उसने खुद से कसम खाई चाहे तुम कहीं भी भागो मैं मोफैन तुम्हारी जान जरूर लूँगा यूँआंग अपनी हर चालाकी का उपयोग करके परले इंस्टिट्यूट से भाग निकला बड़ी मुश्किल से उसे आखिरकार एक ऐसी जगह मिली जहां वह सांस ले सके और अपना मास्क उतार सके इससे उसके चहरे का आधा हिस्सा सामने आ गया जो पूरी तरह से जखमी और शक्विक्षक था उसके चहरे के बिगडे हुए हिस्से से खून बह रहा था उसके गुस्से ने पिगले हुए मास को फार दिया था स्वाभाविक रूप से उसका चहरा एक बार फिर फूटने लगा था वह बेहग विचित्र और दरावना लग रहा था सर डीकन हम अपने मिशन में विफल रहे हैं संचार उपकरन के साथ घटनाओं की सूझना देने से पहले यू आंग ने एक गहरी सांस ली सर डीकन डीकन यू आंग को अचानक कुछ एहसास हुआ इससे पहले की उसका चहरा पीला पड़ गया था सर डीकन पकड़े गए थे बक्वास बक्वास डीकन के पकड़े जाने के बाद वह एक छोटा पुजारी संभवता मैजिक कोर्ट के स्वरगिय नेटवर्क से कैसे बच सकता है इसके अलावा एक बार एक उप्याजक के पकड़े जाने के बाद उसके अधीन सभी याजक भागने में असमर्थ होंगे शंगाई के भीतर ब्लाक वेटिकन के सभी सदस्यों को एक बरतन में फंसा हुआ माना जा सकता है यो आंग ने अपनी आत्मा खोदी उसे लगा जैसे इस जीवन्थ शहर की उस पर लाखों आखें है वह अपनी जान दाव पर लगा कर भागा चाहे कुछ भी हो वह मैजिक कोर्ट के हाथों समाप्त नहीं हो सका वो था वो मो फैन वो भूला हुआ मो फैन वो सिटी की आपदा के दौरान उसे व्यक्तिकत रूप से कमीने से निपटना चाहिए था वह कैसे समाप्त हो सकता था जहां वह अब था अन्य था भले ही वे वेटिकन लोटते समय मैजिक कोर्ट के चंगुल से बच निकलने में सफल रहे हों इसे पता था कि उनके चहरे का आधा हिस्सा बचा रहेगा या नहीं वह कुछ भी प्राप्त करने में असफल रहा था ब्लू डीकन और बेटिकन के सभी सदस्य जिनके वह प्रभारी थे पूरी तरह से साफ किये जा रहे थे मास्टर सालन निश्चित रूप से उस्से से पागल हो जाएंगे अच्छा नहीं भले ही वह बच निकलने में सफर रहा हो लेकिन वह ब्लाक बेटिकन नहीं लोट सका यू आंग ने अपना निर्ने लिया वह निश्चित रूप से सालान को यह नहीं बता सकता था कि वह जीवित है वरना उसे इससे भी ज्यादा नुकसान होगा कि अगर वह मैजिक कोर्ट के हाथों में आ गया तो क्या होगा जब उसे मो फैन से निपटने का आदेश दिया गया यो आम बेहत खुश था उसने कभी नहीं सोचा था कि वह वास्तव में इस तरह की स्थिती में समाप्त हो जाएगा जहां वेटिकन लोटने में असमर्थ होने के कारण मैजिक कोर्ट द्वारा उसका पीछा किया जा रहा था यहां क्या हुआ जादू के निशान थे हर जगह और साथ ही आश्चर्य जनक खरोट के निशान खरोट के निशान की उत्पत्ती सबसे अधिक उस राक्षस से होने की संभावना थी जो प्रदर्शन पर तितली की तरह वहां फस गया था जहां तक उन जली हुई लाशों की बात है कोई नहीं जानता था कि वे कौन थी मोफैन पर घाव थे विशेश रूप से उसकी छाती पर लंबे कट थे वे लगभग उसके आंतरिक अंगों को देख सकते थे पिंजरे के अंदर मोफैन को एटूटू और मुनूजियाओ की उप्चारात्मक दवा दी गई हालांकि मोफैन के घाव स्पष्ट रूप से शापित थे और इसलिए ठीक नहीं हो सके खून अब भी बह रहा था मोफैन क्या तुम ठीक हो सुश्री टैंग्यू की गहरी चिंतित आवास उनके ब्लूटूथ पर आई मैं नहीं मरूंगा क्या आपने अपने व्यक्ति को पकड़ लिया हमने उसे पकड़ लिया है हम आखिरकार शंगाई में ब्लैक बेटिकन के पीछे की सारी शक्ती की जड़ों को बाहर निकालने में सक्षम होंगे आज रात बड़ी सफाई होगी तांग्यू ने थोड़ा उटसाह से कहा हलांकि तांग्यू ने सुना कि मो फैन की सांसे बहुत तेज चल रही है जैसे ही उसने कहा उसकी आवास तुरंक नरम हो गई इस बार यह सब आपके लिए धन्यवार था वो जू जाउटिंग था मो फैन ने करवाहट से कहा हाँ चाहे कुछ भी हो हम इस बार ब्लैक वेटिकन की सेना का सफाया करने में सक्षम थे आप लोगों ने एक महान योगदान दिया है मैं मैजिक कोर्ट के कप्तान को सूचित करूँगा तांग्यू ने कहा मैंने यू आम को भागने दिया मुझे चिंता है कि वह फिर से हमला करेगा मो फैन ने कहा चिंता मत करो यहाँ असंभव है इस बार ब्लैक वेटिकन के मिशन के प्रभारी बेही थे अपने मिशन के विफल होने के बाद वह वेटिकन लोटने की हिम्मत नहीं करेगा हम उसके लिए एक वांशित सूची की घोशना करेंगे और जब तक यहां हंटर यूनियन और मैजिक एसोसियेशन वाला शहर है वह उनमें घुसने की हिम्मत नहीं करेगा सिर्फ शहर ही नहीं बलकि सुरक्षित खेतर भी यहां तक कि अगर वह बच भी जाता है तो वह केवल एक जादूई जानवर की तरह बन सकता है और जादूई जानवर निश्चित रूप से हमारे साथ मित्रवत नहीं है सुश्री टैंग्यू ने कहा मो फैन ने सिर्हिलाया और थोड़ी राहत महसूस की यो आम को खत्म करना पड़ा मो फैन को चिंता थी कि वह अपने करीबी लोगों को और चोट पहुँचाएगा यहां तक कि अगर वह एक वांचित व्यक्ति था तो इसकी गारंटी नहीं थी कि वह लोगों को चोट पहुचाने में असमर्थ होगा चाहे कुछ भी हो अगर कोई मौका होता तो मो फैन निश्चित रूप से इस व्यक्ति को खक्म कर देते मो फैन तभी ठीक से सो पाएगा जब सभी जोखिन खक्म हो जाएगे हम्मा तुम्हारा भी एक दिन ऐसा ही होता है अगर आप नहीं मरे तो आप अभी भी कुछ हद तक भागिशाली माने जा सकते हैं शेन मिंजियाओ और लो सौंग लोहे के पिंजरे के बाहर खड़े थे और उन्होंने मो फैन को देखा जो काफी खून बह रहा था बाई जांग फैंग और सौंग जियाभी बाहर आ गए थे उन्होंने मो फैन को देखा जो स्पष्ट रूप से खायल था बाई जांग फैंग को यह नजारा देखकर खुशी हुई लो सांग खालांकी उस शापित जानवर को देखता रहा जो वहाँ फंसा हुआ था प्रबलिक विशाल का इछाया स्पाइक द्वारा थकावट तक शापित जानवर को पीड़ा दी गई थी इसमें अपनी उंगलियों को स्थानांतरित करने की ताकत भी नहीं थी कैंपस में इस तरह के एक बदसूरत और दरावने जीव के दिखने से छात्रस्वाभाविक रूप से इसके बारे में बात कर रहे थे आपको फिर से इतनी गंभीर चोट कैसे लगी एक लड़की जो काफी नाजुक दिखाई दे रही थी जैसे ही उसने मोफैन को लोहे के पिंजरे के किनारे पर लेटे हुए देखा वह तेजी से आगे बढ़ी मोफैन ने मुड़कर देखा तो एक अपेक शाकृत परिचित चहरा देखा लेकिन वह उसका नाम याद नहीं कर सका वह केबल मुस्कराहट ही कर सकता था मुझे तुम्हें ठीक करने दो फिलो मत जैसे ही वहाँ अपने सितारों को नियंत्रित करने लगी नाजुक लड़की लोहे के पिंजरे के दूसरी तरफ चुप गई हम तुम उसकी मदद क्यों कर रहे हो? क्या आप यहाँ नहीं देख सकते कि यहाँ के अधिकांश लोग उससे परिशान होने के लिए भी आलसी है इस तरह उसकी मदद करने से क्या तुम स्कूल के सभी लोगों को तुम से नफरत करने का कारण नहीं बना दोगे लड़की के बगल वाले लड़के ने पूछा तिंगटिंग नाम की लड़की ने हर किसी की नजरों की परवाह नहीं की क्योंकि वहाँ अपने सितारों को नियंत्रित करती रही मेरे शरीर पर एक शापित जंग का प्रभाव है तुम मुझे ठीक नहीं कर सकती तुम्हारी चंगा मो फैन ने उससे कहना शुरू किया मैं भी पहले की तरहा प्राथमिक जादूगर नहीं हूँ तिंगटिंग मुस्कुराई जैसे ही उसके पैरों के नीचे एक सफेड सितारा पत उभरा केवल एक स्टार पत से अधिक था वे दोनों आपस में कुन्ते हुए थे रेशम के रिबन की तरह मुलायम जैसे वे टिंगटिंग नाम की लड़की के इर्दगिर्ध घूम रहे थे इसने उसे पवित्र और शुद्ध बना दिया हीलिंग रे धीरे धीरे उपर तैरने लगी इसका असर प्राइमरी मैजिक से बिल्कुल अलग था इंटरमेडियेट मैजिक हीलिंग एक आध्यात्मिक तितली की तरह अधिक थी जहां भी घाव होता वह फूल की तरह अपनी और आकरशित हो जाता रक्त की गंध और जंग की आभा के बार इलिंग बटरफ्लाई चारों और फड़फडाने लगी यह जल्दी से मोफ्रैन के सड़े खावो पर जंग और सूजन को खतम करने लगा सामान्य स्टांचिंग दवा का कोई फाइदा नहीं हुआ हाला कि जब तितली हलके से उरती है तो खून तुरंद पपड़ी में बदल जाता है मोफ्रैन के सीने पर एक बेहद आकरशक तट था बाहर जहां मास थोड़ा काला हो गया था वहां सफेध हड़ी साफ दिखाई दे रही थी हीलिंग स्पिरिक बटरफलाई शाप को दूर करने में सक्षम होने से पहले लंबे समय तक इधर उधर पड़ी रही और मोफ्रैन के घाव को फिर से जोड़ दिया इस पूरी प्रक्रिया के कारण मोफ्रैन को केबल थोड़ी खुजली महसूस हुई कोई दर्द नहीं हुआ उसका पीला रंग कुछ रंग वापस आने लगा मोफ्रैन जो अपने ही खून से लटपत पड़ा था उठना चाहता था लेकिन टिंगटिंग ने उसे डाटते हुए कहा लेट जा आपने बहुत अधिक रक्त खो दिया है इलिंग स्पिरिट बटरफ्लाई आपको इसमें से कुछ को ठीक करने में मदद करेगी मोफ्रैन आध्याकारी होकर वापस लेट गया जैसा कि अपेक्षित था स्पिरिट बटरफ्लाई ने कुछ चमकदार पाउडर छिड़का जो उसकी तवचा में प्रवेश कर गया और वह स्पष्ट रूप से अपने रक्त में व्रिध्धी महसूस कर सकता था उसका चक्कर धीरे धीरे दूर होने लगा एटूटू बगल में खड़ा था और कुछ बुद्बुदा रहा था यह गौड़फॉर्स्ट ग्रेट देमन उसके पास एक इंटरमेडियेट हीलिंग जादूगर क्यों है जो उसे ठीक करने में मदद कर रहा है यह देख आसपास खड़े छात्र भी सहन गए क्यों? हीलिंग तत्व समन के समान था दोनों संख्या में कम थे इस प्रकार परिसर में सभी महिला हीलिंग जादूगरों को गुआनिन की तरह माना जाता था महान बिनाशकारी जादू शक्ती रखने वाले जादूगरों को अकसर समयसमय पर चोट लगती थी उनके घाव कितने दर्दनाग थे उनमें से कई बात करने में सक्षम नहीं थे अगर वे किसी चीक करने वाले जादूगर को जानते तो जादू के साथ उनकी सभी समस्याएं हल हो जाती हीलिंग तक्व हमेशा कई तक्वों द्वारा सनरक्षित पोशित किया गया था जिन लोगों ने उन पर ध्यान दिया वे एक बड़ी रेखा बना लेंगे इस अविश्वसनिय प्रतियोगिता के तहट जिन छात्रों ने हीलर का पक्षलिया था उनकी संख्या बहुत कम थी धोखे बाज प्रतियोगिता के दौरान मो फैन ने शायद हीलिंग तक्वों को भी नाराज कर दिया था तो कैसे वहाँ एक मध्यवर्ती उप्चार करने वाला जादूगर था जो बाहर आएगा और उसके घावों को ठीक करेगा और उसकी इतनी देखभाल करेगा इससे जो लोग बगल से देख रहे थे वे बेहत ईश्यालू हो गए बहुत सारे लोगों के लिए यह पहली बार था जब उन्होंने असली हीलिंग मैजिक का अनुखव किया ऐसा लग रहा था कि वह बेहत भारी था कुछ ही मिंटों में ठीक हो गया मैजिक कैंपस में आपका सबसे महत्वपूर्ण रिष्टा वही था जो आपका उपचार करने वाली देवी के साथ था ठीक है अब तुम ठीक हो टिंगटिंग में मुस्कराहट दिखाई जैसे उसे किसी और चीज से कोई फरक नहीं पड़ रहा हो इसने मोफ्रैन को शिनक्सिया के बारे में सोचने पर मस्बूर कर दिया क्या यह सभी लड़कियां हो सकती हैं जिन्होंने हीलिंग एलिमेट को जगाया जिनके दिल इस तरह के थे धन्यवाद मोफ्रैन ने प्रशन सामे कहा जिस व्यक्ति को धन्यवाद कहना चाहिए वह मैं हूँ मेरा नाम बाई टिंगटिंग है बाई टिंगटिंग ने एक शुद्ध मुस्कान दिखाई ओह मेरा नाम है मुझे मालुम तुम कौन हो उस दिन जब तुमने मुझे भूतिया जानवरों से बचाया था मैंने तुम्हें और तुम्हारी महान प्रसिधी को पहले ही पहचान लिया था बाई टिंगटिंग एक बार फिर मुस्कुराई आपका मतलब उसकी कुख्याती है हाँ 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 जब दोनों बात कर रहे थे एक आदमी गुस्से से हामफता हुआ आया यह व्यक्ति ठीक बाई जफेंग था जब उसने अपने ही चचेरे भाई को बदमाश मो फैन को चंगा करते देखा तो उसे बहुत गुस्सा आने लगा तिंग तुम उसे क्यों ठीक कर रहे हो मुझे पता है कि आप लोगों की परिवार का पालन पोशन किया बाई जानफेंग कैसे नाराज नहीं हो सकती थी जब भी वह घायल हुआ उसके छोटे चचेरे भाई टिंगटिंग ने कभी भी उसे ठीक करने में मदद नहीं की अब उसने सिर्फ महान दानव की मदद करने के लिए इतना मन खर्च किया था और उसने इसे इतने सारे लोगों के सामने भी किया तुम मेरी बातों की इतनी परवाह क्यों करते हो बाई टिंगटिंग ने अपना सिर्फ उठाया और बाई जिनगटिंग पर नजर डाली उनका स्वर तुरंट थंडा हो गया बाई जिनगटिंग के पास शब्द नहीं थे मो फैन को घूरते हुए उसकी आखों में रोश था अरे कौन इस बीस्ट टैमिंग आईरन केज के बारे में कुछ जानता है क्या कोई मुझे जल्दी से बाहर जाने दे सकता है मो फैन चिल्लाया मुझे पूछने में आपकी मदद करने दे बाई टिंगटिंग ने तुरंट पेशकश की उम्मीद के मताबिक एक बार जब चंगाई करने वाली बहन ने अपना मुण खोला तो सब कुछ बहुत आसान लगने लगा तदनसार एक वरिष्ट छात्र जिसने कभी इस जगह की रखवाली की थी ने यह बताना शुरू किया कि बीस्ट तैमिंग आईरन केज को कैसे खोला जाए अंत में मो फैन ने आखिरकार केज छोड़ दिया दूर मत जाओ वह प्राणी साथ ही साथ वे लाशें आपको सपश्टिकरन देने की आवश्चक्ता होगी शेन मिंग जियाओ तुरंक आगे बढ़े और मो फैन को पकड़ लिया हाँ अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उन दो लोगों को फूतियान मिंग और जिया बेंकिंग होना चाहिए क्या तुमने उन्हें मार डाला मो फैन ने दो लाशों पर नजर डाली और बिल्कुल भी पीछे नहीं हटे मैंने वास्तव में उन्हें मार डाला अच्छा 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 जब तक आप इसे स्विकार करते हैं आपने दो इंटरमीडियेट चादूब्रों को मार डाला और वे दोनों परल इंस्टिटूट के छाक्र थे तुमने तो ऐसे कुछ से खत्यारे प्राणी को भी बुलवा लिया मो फैन तुम आज बच नहीं पाओगे मैं देख रहा हूँ कि तुम ब्लाक वेटिकन के सदस्य हो मो फैन की और इशारा करते हुए लो सांग ठंडी मुस्कान बिखेर रहा था ब्लाक वेटिकन? तो मो फैन ब्लाक वेटिकन के सदस्य हैं कोई आश्चर्य नहीं मैंने एक प्राणी को देखा जो डार्क ढूल भूलिया के भीतर एक डार्क बीस्ट के समान था इसलिए मैं उस समय मतिभ्रम नहीं कर रहा था हर किसी की निगाहे मो फैन पर आ गई जैसे ही मो फैन के सिर पर एक काली वेटिकन तोपी उनके दिलों में बस गई शरीर थे और एक श्रापित प्राणी भी था यह निर्विवाद प्रमान था बस जब हर कोई अधितीवर हो रहा था उनके उपर आस्मान से एक फिसलन भरी धारा निकली इसने इमारत के शीर्ष पर स्थित जंडों पर जम कर वार किया कुछ लोगों ने सिर्फ उठाया और अचानक चील जैसे पंक दिखाई दिये ध्यान से देखने के बाद उन्होंने महसूस किया कि यह वास्तव में एक पीला चहरा वाला आदमी था जिसकी पीट पर चील के पंको का एक सुंदर जोड़ा था वह आसमान से नीचे उत्रे क्योंकि उनके मजबूत फिगर ने उन सभी को चौका दिया इस नाइट हॉक मैजिक कोर्ट से मैजिक कोर्ट के इस अत्यंत प्रसिध विशेशग्य को किसी ने तुरंट पहचान लिया मैजिक कोर्ट के भीतर कई विशेशग्य थे उनमें से बाज के पंखो वाला एक व्यक्ति था जिसे हर कोई जानता था और वह व्यक्ति बिल्कुल नाइट हॉक था वह चील की तरहा आखों से नगर के आकाश में मंदराता था उसने जिन लक्षयों को लॉक किया था वे कभी भी बच नहीं पाए थे शापित जानवर मैजिक गोर्ट के नाइट हॉक की निगा ह शापित जानवर के शरीर पर पड़ी हालांकि उन्होंने जल्दी से महसूस किया कि यह शापित जानवर तब तक तरपता रहा जब तक कि इसे शामिल करने वाली चाया उर्जा के तहट थकावट नहीं हुई Magic Court के Night Hawk ने लोगों को स्कैन किया और पूछा आप में से कौन मोफैन है Sir Night Hawk आप समय पर आ गए वह व्यक्ति मोफैन है, वह Black Vatican का व्यक्ति है उसने दो छात्रों को मार डाला है, लोगों सांग तुरंत उचल पड़ा और उसने मोफैन पर यह सब आरोप लगाया शेन मिंग्जियाओ और बाई जैन फेंग ने भी डार्क बीस्ट का सामना किया था इसलिए उन्होंने मोफैन को भी निशाना बनाने का फैसला किया चुप रहो, मैजिक कोर्ट के नाइट हॉक ने तिरसकार पूर्वक उन लोगों की और इशारा किया जो इशारा कर रहे थे उसी समय वह मोफैन के सामने आ गया और उसकी आखे वास्तव में एक बास जैसी थी उसने यह कहने से पहले मोफैन को बड़ा जटका दिया मोफैन तुमने अकेले ही ब्लाक बेटिकन के शिश्यों और पुजारियों के नेटवर्क को नश्ट कर दिया जद्यपी आप युवा हैं, आपका साहस अतुलनिया है, यह वास्तव में अच्छा है यह कहने के बाद नाइट हॉक के पीले चहरे पर एक ऐसी मुस्कान दिखाई दी जिसे छुपाया नहीं जा सकता था उसके दस्ताने पहने हाथों ने मो फैन के कंधों को जोर से पकड़ लिया मैजिक पोर्ट के सम्मानित नाइट हॉक के शब्दों ने उनके चारों और सभी को चौका दिया ब्लैक वेटिकन के शिश्यों और पुजारियों के नेटवर्क को अकेले ही नश्ट कर दिया वेटिकन के नेटवर्क को पूरी तरह से कैसे हटा पाएंगे मैं मैजिक कोर्ट का प्रतिनिधित्व करता हूँ क्योंकि हम आपको इतनी बहादुरी से बाहर निकलने के लिए धन्यवाद देते हैं नाइट हॉक की आखे प्रशंसा से भर गई मैजिक कोर्ट के भीतर बहुत सारे विशेशग्य और अविश्वसनिय रूप से सक्षम लोग थे फिर भी उनमें से कोई भी ब्लैक वेटिकन के बारे में कुछ नहीं कर पाया था अब भी वे बो सिटी की आपदा के लिए जिम्मेदार परदे के पीछे के व्यक्ति को सजा नहीं दे पाये थे किसने सोचा होगा कि उनका ओपरेशन इस बार ब्लू डीकॉन द्वारा प्रशासित नेटवर्क को पूरी तरह से बाहर निकालने में सक्षम था वे नहीं जानते थे कि ब्लैक वेटिकन के कितने सदस्य वास्तव में शंधाई के भीतर छिपे हुए थे हालांकि उनके द्वारा इतनी बड़ी संख्या में लोगों को उजागर करने में सक्षम होने से यह वास्तव में ब्लाक वेटिकन द्वारा लक्षित कई लोगों के लिए खत्रे को समाप्त कर देगा। मैं केवल जूज आउटिंग का बदला लेना चाहता था, मो फैन बुद्बुदाया, स्पष्ट रूप से प्रभावित नहीं हुआ। कोई बात नहीं, आपने मैजिक कोर्ट को एक बड़ी बीमारी से छुटकारा दिलाने में मदद की है। मैजिक कोर्ट के जज सभी अपनी जान जोखिम में डाल रहे थे, इसलिए मैजिक कोर्ट के चीफ कुछ नए रिजर्व की भरती करना चाहते थे। सभी चात्रों के चेहरों पर प्रतिक्रिया को तीन शब्दों में वर्णिक किया जा सकता है। क्या बगवास है? मैजिक कोर्ट किस तरह की जगह थी? यह उन सभी जादूगरों के लिए सपनों का पवित्रस्थान था जिन्होंने इतनी करवाहट से साधना की थी। अधर कर गया था, एक जादूगर का कर्तव्य मानवता की रक्षा करना है। और मानवता की रक्षा के लिए सर्वोट्च रैंकिन वाला संगठन कौन सा था? वह मैजिक कोर्ट होगा। इस प्रकार, जब नाइट होग ने सनातक होने के बाद मोफैन को मैजिक कोर्ट में शामिल करने की इच्छा व्यक्त की, तो मोफैन पर ईश्या, प्रशनसा और घेना की लहरेन दौर पड़ी। हम इस शापिक जानवर को वापस ले लेंगे। इन दो लोगों की असली पहचान के लिए हम भी ठीक से चार्च करेंगे, पीला नाइट हॉक ने उसे बताया। ठीक है, मोफैन ने सिरहिलाया। इस महान लड़ाई से गुजरने के बाद मोफैन स्वाभाविक रूप से बेहत ठक गए थे। हाला कि उसके घाव भर गए थे, उसकी मानसिक स्थिती पूरी तरह से खराब हो चुकी थी। सौभा जिसे उसके पास चार तत्व थे, जो चार भंडार थे, जो मन को संग्रहित कर सकते थे। अन्य था, वह इतनी लंबी लड़ाई के बाद योगो पहले मैना से बाहर भाग गया होता। काफी देर बाद यूनिवर्सिटी के लोग पहुंचे। उन्होंने नाइट हॉक देखा और चौक गए। ब्लैक वेटिकन से लोगों का स्कूल में खुसना बेहत दरावना मामला था। कौन जानता था कि वे हरिदयहीन लोग इन अत्यंत भोले भाले चात्रों के साथ क्या करेंगे। जब उन्हें पता चला कि जू जाउटिंग और जाम लुलु को ब्लैक वेटिकन के लोगों द्वारा मार दिया गया है तो इस बार परीक्षा के भाशन के लिए दीन जियो के आखिरी कुछ शब बहुत उदास हो गए। वह जानता था कि मोफैन से निपटने के लिए ब्लैक वेटिकन आया था। हलाकि वह नहीं जानता था कि वे पहले ही स्कूल में खुस चुके थे। दीन जियो का मानना था कि जब वह अपने चात्रों की रक्षा करने में अस्मर्च थे तो उन्होंने अपना कर्तव्य विफल कर दिया था। मूल रूप से वह जू जाउटिंग के परिवार के लिए कुछ करना चाहता था। और फिर उसे पता चला कि जू जाउटिंग के पास अब कोई परिवार नहीं है। इस प्रकार सारा मुआवजा जाम लुलु के परिवार को दिया जाएगा। मोफैन अंत में अपने आवास पर लॉट आए। बेहद ठके होने के कारण वह बालकनी में सोफे पर लेट गया। रात बेहद अंधेरी थी। अमेशा आशावादी रहने वाले मोफैन ने उस द्रिश्य को याद किया जब उसने दो लोगों को जला कर राख कर दिया था और वहाँ हाइपर वेंटिलेटिंग करने लगा। उनका प्रतिशोत किया गया था। यद्यपी यू आंग को दंडित नहीं किया गया था। वह अब ब्लाक वेटिकन या मानव सभेता में वापस नहीं लौट सकता था। जो मृत होने से अलग नहीं था। ब्लू डीकन द्वारा देखे जाने वाले ब्लाक वेटिकन के लोगों को जल्द ही पूरी तरह से मिटा दिया जाएगा। यह सब जूच हाउटिंग के पेट में चुपाए गए नाम के कारण होगा। मो फैन आखिरकार समझ गए कि इतने सारे लोग ब्लाक वेटिकन से क्यों डरते हैं। ऐसा इसलिए था क्योंकि जब आप ब्लाक वेटिकन से लड़ेंगे तो खून बहाया जाएगा। बंदर तुम क्या कर रहे हो? मैं तुम्हें कुछ बताता हूँ, मो फैन वही लेट गया और उसने फोन पर बंदर को उन चीजों के बारे में बताया जो पिछले कुछ दिनों में हुई थी। धाई फैन अपने आपको बहुत ज्यादा दोश मत दो। वह वास्तव में उन्हें बचाने में सक्षम नहीं था, लेकिन कम से कम उसने उन्हें निराश नहीं किया। वे अंत में निश्चिन्थ हो सकते थे। काले बादलों ने घने ब्रोकेड की तरह नीचे फलते फूलते शहर को ढख लिया। शहर बहुत बड़ा था, एक विशाल विशाल के शरीर की तरह, पिंटिमाती रोशनी वाली सड़के घनी थी और हर दिशा में आडितिर्ची थी। कई लाल तेल लाइटे शहर के पूरे शरीर में रख्त के परिवहन के समान दिखती थी। यहां अभी भी आधी रात को सक्रिय था, एक विशाल के दिल की तरह जो अभी भी धड़क रहा था। कुछ कोनों में और कुछ अंधेरेक शेत्रों में जिन्हें खोजना मुश्किल था, ऐसा लग रहा था कि एक परजीवी, एक यूमर, एक लारवा ने इस महान शहर में खुद को जकड लिया है। एक ही रात में वह सब समाप्त किया जा रहा था। शायद निशकर्शन के दौरान वे मास और हड्डियों को चोट पहुँचा सकते थे, लेकिन हर कोई सपष्ट था कि इन खत्रों को चुपाया गया था। शायद अगली बार मास के बड़े टुकडे या इससे प्रभावित कोई अंग भी हो सकता है। इस विशाल काई शहर में रहने वाले लोगों की रक्षा के लिए, जब उन्होंने खराब रक्त को हटा दिया, तो बे निश्चित रूप से उदार नहीं हो सके। मो फैन पूरे समय बालगनी में पड़ा रहा। फर्ष उचा था और इसने उसे इस विशाल शहर के सुंदर रात के द्रिश को देखने की अनुमती दी। उन्होंने कई बार सुश्री टांग्यू को कॉल किया था, लेकिन बे सभी उनके बॉयस मेल पर गए। इस रात के बारे में सोचते हुए, मैजिक पोर्ट के सभी न्यायाधीश इस समय लड़ रहे थे। मो फैन इस लड़ाई को नहीं देख पाए और जो छात्र स्कूल के भीतर शैडो बीस्ट पर चर्चा कर रहे थे, वे भी इसे नहीं देख सके। सामान्य लोग जो पहले ही गहरी नींद में सुचुके थे, उन्होंने यह भी नहीं देखा। हालांकि इसका मतलब यह नहीं है कि ऐसा नहीं हुआ। एटूटो अचानक मो फैन की नजरों में आ गई। नमस्ते तुम वहां मुर्दे की तरह क्यों पड़े हो। हमें बताओ कि क्या हुआ वर्ना। वर्ना मैं। मो फैन की दृष्टी में जो आया वह वास्तव में उसका मोटा चहरा नहीं था बलकि उसकी बड़ी चाती थी। इसके अलावा उसने एक टैंक टॉप पहना हुआ था। वह उसका विरोध कैसे कर सकता था। कुछ भी सच नहीं यह मेरी अपनी चीजे हैं यह बहतर है अगर आप नहीं जानते। मो फैन ने महसूस किया कि वह भी एक बहुत ही विचारहीं व्यक्ती थे। जब उसने उस बड़े सफेद खरगोश को इधर उधर उधर उचलते कूदते देखा, तो उसका मूर भी अपने सामान्य आलसी में बदल गया। बकवास ब्लैक वेटिकन के लोग आपको क्यो निशाना बना रहे हैं। क्या वह शापित पशु आपके द्वारा वश में किया गया था। को जाकर कुछ उपन्यास लिखने चाहिए, मो फैन एटूटू की ओर अवाक रह गया। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण सवाल। अगर आप इस प्रश्न का उत्तर देते हैं, तो आपको अन्य प्रश्नों के उत्तर देने की आवश्यक्ता नहीं होगी। एटूटू ने गंभीरता से कहा। पूछो, मो फैन ने कहा। आप कौन से तात्विक जादूगर हैं, एटूटू ने पूछा। यह सवाल ठीक वही सवाल था जो सोफे पर बैठी मुनूजियाओं पूछना चाहती थी। जब एटूटू ने यह पूछा, तो उसने भी अपना सिर घुमा लिया क्योंकि उसकी खूबसूरत आखे मो फैन को देख रही थी। पहली बार उसे धोखेबास प्रतियोगिता में देखकर, मो फैन सपष्ट रूप से सिर्फ एक बुलाने वाला जादूगर था। उनका स्पिरिट बुल्फ मूल रूप से अजे था। बाद में उन्होंने एक इंटर्मीडियेट लाइटनिंग मैजिक प्रदर्शित किया। इसे सामान्य भी माना जा सकता है, शायद उनका प्रमुख तत्व बिजली का तत्व रहा होगा और फिर उन्होंने समन तत्व की साधना करना शुरू किया। आखिरकार एक इंटर्मीडियेट जादूगर दो तत्वों का उप्योग करने में सक्षम था। हालांकि जब मुनुजियाओ मो फैन को युद्ध में देख रहा था, मो फैन ने सपष्ट रूप से अन्यतक्वों से शक्ती दिखाई थी। यह एक ऐसा सवाल था जो उसे लगातार परिशान करता रहा। बीस्ट टैमिंग आयरन केज के भीतर मो फैन का प्रदर्शन बेहत आश्चर यजनक था। जैसे ही वह आग की लप्टों से बाहर निकला, उसका पूरा शरीर एक मनोरम ज्वाला में लिपता हुआ था। उस समय उन्होंने जो ताकत दिखाई बहर ठीक इंटरमेडियेट फायर मैजिक थी। फायरी फ्रिस्ट की अविश्वसनी ताकत, ग्राउंड ब्रेक कुछ ऐसा था जो मुनुजियाओं के दिमाग में अभी भी ताजा था। वह एक फायर जादुगर भी है। लेकिन यह कैसे संभव हो सकता है। उसकी साधना अभी उन्नत स्तर तक नहीं पहुँची थी, फिर भी उसके पास तीन अलग-अलग जादु थे। क्या तुम लोगों ने इसे पहले ही नहीं देखा, इसमें पूछने की क्या बात है, मो फैन ने भी इससे इनकार नहीं किया। सच तो यह था, वे दोनों बहुत विचारशील थे। अगर वे कुछ लोगों से पूछें जो बो सिटी से आये थे, तो वे सबसे अधिक संभावित दोहरे तत्व के बारे में जानेंगे। यहां तक कि अगर वे इसके बारे में जानते थे, तो यह ज्यादा नहीं बदलेगा। क्या आपके पास वास्तव में तीन तत्व हैं, अब तक मुनुजियाओ अब चुक्चाप बैठने में सक्षम नहीं थी। वो तुरंट उठ खड़ी हुई, और उसका सुडॉल, नाजुक शरीर तुरंट मो फैन की नजरों में आ गया। एटूटू का छोटा सा मुह अंडे के आकार का हो गया था, और उसने मो फैन को अविश्वास से देखा। महान दानव तुम वास्तव में एक संकी हो। जन्मजात द्वैत तत्व किन्वदंतियों से कुछ है। न केवल आपके पास इतने सारे तत्व हैं, आप उन्हें एक ऐसे शेत्र में विक्सित करने में भी सक्षम हैं, जो की ज्यादातर लोग नहीं कर सकते। मुनुजियाओं ने तुरंट इसके सबसे महत्वपूर्ण पहलू को समझ लिया। अगनी तत्व का उप्योग करने वाले उसके द्रिश ने मुनुजियाओं को आश्वस्त किया कि मुफैन की अगनी तत्व शक्ती उसके सम्मन तत्व से कहीं अधिक है। यह उनके बिजली तत्व से भी थोड़ा अधिक शक्तिशाली था। इसके अलावा इस आदमी के पास सामान्य आग नहीं थी, यह स्पिरिट ग्रेट फायर था। महांदानव अगर यह मामला है तो इसका मतलब है कि आपका सबसे मजबूत तत्व सम्मन या विजली नहीं है, लेकिन वास्तव में अगनी तत्व है, एटूटू ने कहा। यह सही लगता है। एटूटू गुस्से से हामफने लगा। एटूटू को गेम खेलने में मज़ा आता था। उसने शुरू में सोचा कि वह बहुत बढ़िया थी। हाला कि यह पता चला कि वह किसी और के स्मर्फ खाते से भी नहीं जीत सकती थी। उसका दिल विवादित महसूस करने लगा। रात के दौरान वे ब्लाक वेटिकन को साफ कर रहे थे, हांग जो में एक और अविश्वसनिय घटना घटी। समाचार में बिना किसी सबूत के केवल कुछ का उलेख किया गया है। वे जो कह रहे थे उसका कोई ठोस प्रमान नहीं था। इस घटना के एक अजीबोगरीब घटना में बदल जाने के बाद यह तुरंत अन्य समाचारों के पीछे खो गया जिसमें लोगों की अधिक रुची थी। कि रखे कुछ ही समयबाद, मो फैन शिनक्सिया के स्कूल का दौरा करने गया। शिनक्सिया और लिंगलिंग बहुत करीब थे। दोनों बहने लग रही थी। क्या शिनक्सिया के खिलाफ किसी की योजना थी। मो फैनने लिंगलिंग से पूछा, चिंता मत करो वह निश्च यह क्या है मो फैन ने पुलजन महसूस करते हुए पूछा। बस क्या चर रहा है आपको और सपष्ट होने की आवश्चक्ता है जब शिनक्सिया की बात आई तो मो फैन बहुत चिंतित थे। मैं आपको पुखता जानकारी देने में असमर्थ हूँ। मो फैन ने उससे कई बार पूछा और लिंगलिंग ने सिर्फ इतना कहा कि वह खुद भी ज्यादा नहीं जानती। उसे केवल एक अनुभूती थी। मो फैन भी शिनक्सिया से पूछने गए। शिनक्सिया ने कहा कि उसने अपने आसपास किसी को महसूस नहीं किया। अगर आप उसपर चीनी की परच चढ़ाते हैं, तो आप उसे रक्षा करना कह सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, तो यह केवल पीछा करना है। आपको आख बंद करके चिंता करने की जूरत नहीं है। मो ज्याक सिंग के यह सुनने के बाद सबसे पहले उन्होंने शिनक्सिया की मा के बारे में सोचा जब मो फैन ने शिनक्सिया की मा की परिस्थितियों के बारे में पूछा तो मो जियाक सिंग ने गहरी सांस ली और कारण के बारे में बात करने लगे संक्षेप में मो जियाक सिंग ने मो फैन को बताया कि उसने जिक्सनिया की मा के साथ मिलकर एक परिवार शुरू करने की योजना बनाई थी हाला कि उनके साथ रहने के कुछ ही समय बाद शिनक्सिया की मा अचानक चली गई केवल शिनक्सिया को पीछे छोड़ कर मो जियाक सिंग बहुत उदार और दयालू व्यक्ती थे भले ही उसे किसी और ने धोखा दिया हो वह नहीं चाहता था कि शिनक्सिया दरग्र हो इस प्रकार उसने शिनक्सिया की गैरजिन मेदार माकापद ग्रहन किया और उसका पालन पोशन किया सक्चाई जानने के बाद मो फैन के पास भी कहने के लिए कुछ नहीं था उनके पिता वास्तव में बहुत कुछ कर चुके थे बड़ी मुश्किल से आखिरकार उसे कोई मिला लेकिन वह शक्स पूरी तरह से बेरहम हो गया उसका एक मात्र उद्देश अपनी ही बेटी को पीछे छोड़ना प्रतीत होता था लिंगलिंग के विवर्ण को सुनने के बाद यह माना जा सकता है कि शिनक्सिया की रक्षा करने वाली व्यक्ति उसकी अपनी मा होगी वह चिंतित हो सकती थी लेकिन खुद को दिखाने से बहुत दर रही थी मो फ्रैन ने शिनक्सिया को इस बारे में नहीं बताया ताकि उसे चोट न लगे मो फ्रैन कुछ समय के लिए हांग जो में रहे शायद यह इसलिए था क्योंकि उसने देखा कि जू जाउटिंग और जान लुलू कितने अकेले थे इसने उसे शिनक्सिया का खजाना बना दिया जिसे उसने आपदा से बचाया था और भी अधिक ऐसा लग रहा था कि शीहु में जो कुछ हुआ था उसमें लिंग लिंग को बहुत दिल्चस्पी थी और उसने इसकी जाच भी शुरू कर दी दुर्भा जिसे अपने कौशल से भी वह इस मामले के बारे में कुछ भी पता नहीं लगा पा रही थी इस प्रकार वह निराश थी और मो फैन और शिनक्सिया को परिशान नहीं करना चाहती थी इसलिए वह पहले शंधाई लॉट आई मो फैन जल्दी करो और वापस आजाओ दीन जियो ने हमें पहले ही बेच दिया है वह चाहते हैं कि हम एक्सचेंज के छातरों के रूप में इंपीरियल कॉलेज जाएं जाओ मानियन ने फोन के माध्यम से मो फैन से कहा क्या छातरों का आदान प्रदान करें मो फैन ने बड़े असमंजस के साथ कहा सास अगर आप इसे अच्छी तरह से रखते हैं तो हम छातरों का आदान प्रदान कर रहे हैं अगर आप इसे खराब तरीके से रखते हैं तो यह स्कूलों के बीच एक छोटी सी ऐस्ट्रिस्क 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 लड़ाई थी वे हर साल ऐसा करते हैं, जाओ मान्यन ने इसे और स्पष्ट रोप से रखा फिर या हम और इंपीरियल कॉलेज क्यों है, मो फैन ने उल्जन महसूस करते हुए कहा यह सिर्फ बकवास है अगर आप इस देश में देखें, तो बहुत कम स्थान है जो इंपीरियल कॉलेज के विरुद्ध संधर्श कर सकते हैं इस साल द्रा में हम सिर्फ उनके खिलाफ द्रा करने के लिए हुआ प्रत्यक पक्ष तीन महीने के लिए दूसरे विश्व विद्याले में जाने के लिए बलकी उत्कृष्ट छात्रों के एक बैच का चयन करेगा इस बार हम इंपीरियल कॉलेज जाएंगे इंपीरियल कॉलेज शैतानों से भरा हुआ है और गुराए करने वाले हर जगह है यहां तक कि स्कूल के पीछे का स्टाफ भी सिकंदर महान जैसा है हमारे स्कूल के लिए चेहरा नहीं खोने के लिए दीन जियो मूल रूप से आपको जाने के लिए मजगूर कर रहे है जाओ मान्यम ने उसे बताया मो फैन अवाक रह गया क्योंकि वह जल्दी से स्कूल लॉट आया दीन जियो और जो जेंगुआ को खोजने के बाद मो फैन ने तुरंट असंतोश में कहा अरे तुम मेरा नाम नीचे रखने से पहले मेरी राय कैसे नहीं ऊच सकते थे मैंने कभी नहीं कहा कि मैं कुछ विनिमाई चात्र बनना चाहता हूँ और मैं इंपीरियल कॉलेज जाने की भी योजना नहीं बना रहा हूँ ताकि लोग मुझे नीची नजर से देखें मो फैन इतने विनमर मत बनो अपनी ताकत से आप इंपीरियल कॉलेज के लोगों से नहीं हारेंगे मुख्य परिसर में प्रवेश करने वाले इतने अविश्वसनी रूप से उत्कृष्ट लोग हैं अगर आप नहीं जाएंगे तो कौन जाएगा जो जेंगुआ ने गंभीर रूप से घातक रूप से कहा दीन जियो आप जानते हैं कि मैं हमेशा एक कम महत्वकून व्यक्ति रहा हूँ यह स्कूल की लड़ाएं ओह इस तरह की चीजें जहां आप अपने स्कूल के सम्मान के लिए लड़ते हैं कुछ अन्य लोग मुझसे कहीं अधिक अनुपूल है मो फैन ने सपश्ट किया कि वह जाना नहीं चाहता था शंगाई में उनकी जीवन शैली बहुत अच्छी थी दिन के समय उन्होंने कमीशन से पैसा कमाया राक्षसों को वश में करें और उनकी गुनवत्ता बढ़ाने के लिए उनकी अन्थीन धूख के साथ तत्वों को लाड़ प्यार करते हुए उनसे चुपकारा पाएं उनकी जीवन शैली सुन्दर थी तो वे इंपीरियल कॉलेज में क्यों जाना चाहेंगे नीचे देखे जाने पर किसी और पर भरोसा करना इंपीरियल कॉलेज के किसी भी छात्र को स्वर्गिय प्रतिभा माना जा सकता है अगर मुफेन को उस तरह के दुश्मनों के साथ रहना था तो वह गारंटी नहीं दे सकता था कि वह एक या दो को नहीं मारेगा मुफेन कृपया इसे अस्वीकार न करें इंपीरियल कॉलेज में एक एक्सचेंज छात्र के रूप में भेजा जाना अविश्वस्निय रूप से दबाव वाला है मैं इसे समझता हूँ इस प्रकार इस बार जाने वाले छात्रों के लिए मैं उन्हें एक अतरिक्त खजाने से पुरस्क्रित करूँगा मेरे पास एक फोकस मैजिक टूल है यह गारंटी देता है कि एक जादूगर जादू करने में सक्षम होने के साथ ही आत्मा के हमलों को सहन करने में सक्षम होगा दीन जियो को एक बहुत ही अनुगवी व्यक्ति माना जा सकता है वह एक नजर से बता सकता था कि मो फैन किस तरह का व्यक्ति है इसलिए उसने अब कोई बगवास नहीं की और बस उसे लाग दिया यहां आत्मा के हमलों को सहन कर सकता है मो फैन पलक छपकते उसे जल्दी ही संकी चाओ है कि याद आ गई जिसके खिलाफ उसने सुश्री टांग्यू के साथ लड़ाई लड़ी थी उनका श्राप मंत्र आध्यात्मिक हमलों के साथ आया जिससे दूसरों को अपना मंत्र देने में असमर्थता हुई अभी मो फैन रिशमान हमलों से डरे नहीं थे हाला कि वह उन अजीब आध्यात्मिक प्रकार के जालों से डर गया था मंत्रों का प्रयोग न कर पाना एक बहुत बड़ी समस्या थी अगर उसके पास इस तरह का फोकस मैजिक टूल होता तो उसके पास सुरक्षा की एक और परत होती हम पास एक सौदा है मो फैन रिटा से फोकस मैजिक टूल प्राप किया फोकस मैजिक टूल एक निकलेस था हाला कि मो फैन ने पहले से ही अपने कपड़ों के अंदर एक पेंडेंट पहन रखा था यह फोकस मैजिक टूल का आकार लिटिल लोच पेंडेंट की तुलना में थोड़ा बहतर दिख रहा था इसे बाहर पहनना बहुत बुरा नहीं था दरसल मो फैन ने पहले से ही उस लड़के यू आंग के बारे में सोचा था यह जानते हुए कि उसने अपने हार के भीतर भूमिगत पवितर जहरने को छिपा दिया था सबसे अधिक संभावना है कि उन्होंने इसे दूसरों के सामने प्रकट किया था इसलिए इस फोकस हार को पहनने के साथ वह उन्हें मूर्ख बनाने में सक्षम होंगे चुंकि आपने अपने उफार ले लिए हैं जब आप इंपीरियल कॉलेज जाते हैं तो आप हमारे परल इंस्टिट्यूट के लिए चहरा नहीं खो सकते हैं जो जेंगवा ने बदसूरत चहरे के साथ कहा अंग्य छात्र एक्स्चेंज छात्र बनने के लिए स्पॉट चुराने की कोशिश करेंगे उसने मो फैन जैसा कोई व्यप्ति कभी नहीं देखा था जो इस बारे में शिक्षकों के साथ सौदेबाजी करता हो फोकस मैजिक टूल कोई सस्ती वस्तु नहीं थी वे इसे इतनी आसानी से कैसे दे सकते हैं? चिंता मत करो, मैं निश्चित रूप से इंपीरियल कॉलेज के लोगों को हरा दूंगा मो फैन के लाप प्राप्त करने के बाद वह अपनी पूरी ताकत लगाने चा रहा था दीन जियो ने मो फैन को घूरते हुए कहा, मुसीबत मत करो अरे हे, मैं नहीं करूंगा मैं नहीं, मो फैन अजीब तरहे से मुस्कराए दीन जियो ने एक अलग स्वर के साथ बोलना शुरू किया जबकि एक ही समय में बहुत विनमर मत बनो जब तक यह न्यायोचित है, हम निश्चित रूप से आपकी मदद करेंगे मो फैन ने दीन जियो को देखा, जो इतना गंभीर था और हंसे बिना नहीं रह सका दीन जियो के शब्दों का अनुवाद इस प्रकार किया जा सकता है अगर आपको किसी ने तंग किया है, तो चिंता न करें अपने डर को जाने दो और अंत तक उनसे लड़ो स्कूल तुम्हारे लिए सहायता प्रदान करेगा मो फैन को एक बहुत ही सामान्य व्यक्ति माना जा सकता है चुंकि वह शाही शहर में आया था तो वह परियतक आकरशनों को भी देख सकता था एक आदनी के रूप में जिसने खुद को तब तक संतुष्ट करने से इनकार कर दिया, जब तक कि वह शीर्ष पर नहीं पहुँच गया मो फैन एक उचे पहाड की चोटी पर खड़ा था जैसे ही वह उस रिच के पास खड़ा हुआ जिसे एक बड़ी दिवार के रूप में बनाया गया था उसने राजसी पहाडों को देखा जब उसने चारों और देखा तो कुछ शांत विसमयादि बोधक उसे छोड़ गए उसे लगा जैसे वह बिल्कुल अलग स्तर पर था महान दिवार का निर्मान पहले समराट किन शिहुआं द्वारा किया गया था शुरुआत में इसका उपयोग जादूई जानवर के आक्रमनों से बचाप के लिए किया गया था हाला कि चीन के क्षेत्र के विस्तार के बाद यह राजसी रक्षा रेखा धीरे-धीरे अपने पूर्वस्व के अवशेश में बदल गई थी अब इसका उपयोग सिर्फ परियतन के लिए किया जाता है महान दिवार का एक लंबा इतिहास है इन महान दिवारों पर होने वाले प्राचीन प्रहसिमें जादू के बारे में कई कहानिया थी पुराने शिक्षक क्यू युहुआ जो समोह का नेत्रित्व कर रहे थे छात्रों को एक कथन दे रहे थे जैसे ही उन्होंने बोलना शुरू किया जादू इतिहास के बारे में बात करें अन्या लोगों ने देखा कि जैसे वे सो जाने वाले थे उनमें से कोई सुन नहीं रहा था मो फैन का चेहरा तथा भी बहुत अलग था ऐसे कई सवाल थे जो उसके दिमाग में घूम रहे थे वह मदद नहीं कर सकता था लेकिन इतिहास के शिक्षक क्यों युहुआ को चिढ़ाने लगा क्योंकि उसने कहा क्या अतीत में जादू समय से थोड़ा पीछे था अन्यथा एक शक्तिशाली प्रिथवी जादूगर आज एक विशाल वस्तु का निर्माण कैसे कर सकता है जबकि इसने उन्हें अतीत में जन्शक्ती और कड़वे काम दिये थे तुम बच्चे क्या जानते हो? किन शिहुआंग न केवल एक महान संप्रभू राजा और एक रणनीतिकार थे वे हमारे इतिहास के सबसे भयानक प्रित्वी जादूगर भी थे एपांग पैलेस और महान दीवार पूरे इतिहास में मौझूद रहे हैं कितना भी समय क्यों न बीट जाए ये चीजे टिकी हुई है क्या आप वास्तव में सोचते हैं कि महान दीवार बनाने में प्रयुक्त सामगरी आम थी अपनी वर्तमान साधना से भले ही आप यहां दस दिनों तक लड़ रहे हूं फिर भी आप इसकी सताय को खरूचने में सक्षम नहीं होंगे पुराने शिक्षक क्यों यहुआ ने कहा मोफैन अवाग था अगर वह वास्तव में महान दीवार की और एक उग्र मुठी फैंकता तो वह न केवल एक प्राचीन सभ्यता के अवशेशों को नश्ट कर देता बल्कि उसे मुआवजे के रूप में बहुत सारा पैसा भी देना पड़ता छीक है कि इन्शी हुआं प्रित्वी तत्व के पूर्वज थे मोफैन को नहीं पता था कि रोना है या हंसना है यह संभवधा प्राचीन शहर शियान के बाहर मकबरे की और निर्देशित था ऐसे कई शिकारी थे जो वहाँ जाना चाहते थे और प्राचीन लोगों द्वारा पीछे छोड़े गए जादू के औजारों की खोज करना चाहते थे अलाकी दिवंदत जीव एक ज्वार की तरह थे जिससे जादूगर एक भी कदम उठाने में असमर्थ हो गए कल हम जादू निशिद शहर की अदालत में जाएंगे वहां और भी कई एतिहासिक खजाने जमा है आज भी वे अभी भी बेहत दिलचस्प हैं क्यों यूहा ने कहा जब वे पुराने शिक्षक के साथ बाहर जाते थे अगर वे एतिहासिक स्थलों पर नहीं जाते थे तो वे संग्रहालियों, पुराने महलों, स्थानों पर जाते थे जहां छात्रों को सामान्य रूप से कोई दिल्चस्पी नहीं होती थी। हाला कि ये ऐसी कक्षाएं थी जिन में उन्हें भाग लेना था। अगर आप एक उचित जादूगर बनना चाहते हैं, तो आप पूरे दिन बस हत्या करते नहीं रह सकते। कोई भी युग हो, विज्ञान का अपना इतिहास था, जब की जादू का भी अपना इतिहास था। किसी विशय का उच्चतम स्तर अपने पीछे के इतिहास को नहीं छोड़ सकता। इंपीरियल सिटी के इन प्रसिद्ध अवशेशों के चारों और भ्रमन करने के बाद, मो फैन ने लगधक सोचा की पुराने शिक्षक उन्हें इसके बारे में अपने विचार लिखने के लिए मजबूर करेंगे। स्वभाग्य से पुराने शिक्षक जो बताना चाहते थे वह केवल एक ही अवधार ना थी, मानव जादू का इतिहास सरल नहीं था। सुस्किया कि उनकी अपनी दुनिया में बड़े पैमाने पर मनुष्य एक दूसरे को मार रहे थे। हाला कि इस स्थान पर मनुष्य आमतौर पर एक दूसरे के लिए बाहर देखते थे। इंसानों के बीच शायद ही कभी लड़ाई या युद्ध होते थे, वे ज्यादातर इंसानों और जादूई जानवरों के बीच होते थे। इतिहास समान दिखाई दिया। विज्यान और प्राध्योगी की लगधक समान थे और साहित्य भी संरेखन से बाहर नहीं था। जो अलग था वह वास्तव में दुनिया की संरचना थी। मानव इतिहास के पूरे दौर में इंसानों और जादूई जानवरों के बीच लड़ाई कभी नहीं रुकी थी। दग्रेक वाल आफ चाइना क्यूई शिहुआंग द्वारा निर्मित एक महत्वकून रक्षात्मक रेखा थी जिसका उप्योग मानव भूमी की रक्षा के लिए किया जाता था। स्कूल आखिरकार एक पवित्रस्थान था। वे नए जादूगरों में अपना कर्तव्य भरना कभी बंद नहीं करेंगे। शायद अन्य विद्यार्थियों को अभी वास्तव में जादूगर होने के महत्व को समझना बाकी था। बो सिटी की आपदा से गुजरने के बाद मो फैन को यह देखने के बाद गहरा अनुभव हुआ कि कैसे जादूई जानवर शहर में प्रवेश कर गए और मनुश्यों को अपने पशूओं के रूप में इस्तमाल किया। संभवत है इतिहास के लंबे समय के दौरान ऐसी चीजें हुई होंगी जो मनुश्यों और जादूई जानवरों के बीच बो सिटी की आपदा से भी अधिक भयानत थी। की वास्तविक्ता से बहुत दूर थे। यह चीन का नंबर एक विश्वविद्यालय था। हमेशा दूसरों के द्वारा सम्मानित और कभी नहीं गिरा। प्रतेक वर्ष मैजिक विश्वविद्यालयों का आदान प्रदान होगा। यह बहुत ही सामान्यसी बात थी। मूल रूप से परल इंस्टिट्यूट शंगाई में नंबर एक विश्वविद्यालय होने के कारण इसकी रैंकिंग केबल दिखावे के लिए नहीं थी। जब वे दूसरे विश्वविद्यालयों में जाते तो न केवल उन्हें जुकना नहीं पड़ता, बलकि श्वेष्टता का भाव लेकर चलते तो जरा भी समस्या नहीं होती। हाला कि गुहान की किस्मत वास्तव में कमजोर थी। करीब 40 स्कूलों वाले 985 प्रोजेक्ट्स में से उन्होंने कुछ भी अच्छा नहीं बनाया। उन्हें सिर्फ इंपीरियल कॉलेज को द्रा करना था, स्कूल नंबर एक पर था। इसकी जानकारी जब स्कूल बोर्ड को हुई तो वे गुस्से से आग बगूला हो उठे। परल इंस्टिट्यूट देश की जानीमानी यूनिवर्सिटी थी। अलाकि शानदार इंपीरियल कॉलेज की तुलनामे बास्तव में थोड़ी असमानता थी। आखिर दूसरी पार्टी का इतिहास बेहत गहरा था। यहां कुलीन परिवारों के शिश्य सामान्य छात्रों के समान ही होते थे। इस जगह पर प्रतिभाय असंख्य थी। आप अपनी बाह की लहर से दर्जनों को मार सकते थे। अगर आप एक स्वर्गिय संकेत के तहट पैदा नहीं हुए थे। इस प्रकार परल इंस्टिट्यूट के बोर्ड ने इंपीरियल कॉलेज में परल इंस्टिट्यूट के लिए खुद को अलग करने के लिए में कैंपस में सबसे उत्क्रिष्ट नए लोगों को चुनने का फैसला किया। नामों की सूची डीन जियो द्वारा तै की गई थी और उन्होंने जो पहला नाम लिखा था वह मोफैन था। मोफैन ने ब्लाक वेटिकन के लोगों को मारने का भी साहस किया और उसने अत्याचारी होने का साहस किया। कोई फर्क नहीं पड़ता की इंपीरियल कॉलेज कितना प्रभावशाली था, फिर भी वे ब्लाक वेटिकन से आगे नहीं बढ़ सकते थे। इस बच्चे के जाने से वे निश्चत रूप से नहीं हारेंगे। बाद में दीन जियो ने अन्य लोगों के नाम भी रखे जिन्हें मो फैन जानता था। उनमें से एक च्छाओ मान्यन था, जो उसका चात्रावास का साथी था। दूसरे थे मुनू जियाओ, उनके घरेलू साथी। एक था सोंगजिया, उसका भावी चात्रावास का साथी। प्रवेश करने के बाद, शिक्षक जो सभी को प्राप्त करने के लिए जिम्मेदार था, ने जल्दी से उन्हें उनके चात्रावास में भेज दिया। अब जब की हर कोई इंटरमेडियेट जादूगर था, उन्हें सनात कुत्तर छात्र भी माना जा सकता था। इस प्रकार उनका जीवन स्थर काफी अच्छा था। शैंद्रह में एक बड़ा हॉल था, और सभी कमरे अलग-अलग थे। शैनागार अपेक शाकृत लंबा था, इमारत के शीर्ष के बहुत करीब था। मो फैन के लिए जो रात के अंधेरे में साधना करना पसंद करता था, उसके लिए छट के करीब कहीं रहना बहतर था। अगर चांदनी सही जगहे पर होती, तो उसे सीधियों के इस्तिमाल की भी जरूरत नहीं पड़ती। वह अपनी बालकनी से छट तक जाने के लिए इवेडिंग शैडो का उपियोग कर सकता था। श्री, गुहान, मिस्टर क्यू यू हुआ, आप छात्रों को लेकर यहाँ आराम क्यों नहीं कर लेते। कल अन्य 6 एक्स्चेंज के अन्य स्कूलों के छात्र आएंगे। जब समय आएगा, तो एक दूसरे के स्कूलों से सीखने का कार्यक्रम होगा। प्रभारी शिक्षक ने उन्हें बताया। इतनी जल्दी गुहान हैरान था। सभी जादू विश्वविद्यालियों के बीच नोट्स की तुलना करना नितांत आवश्चक था। यहाँ बस इतनी जल्दी होने से सभी को आश्चर्य हुआ। यहाँ क्या है। समय बस सही होता है। यहाँ हमेशा साल की सबसे महत्वपून घटना रही है। साथ ही इस साल नोट्स की तुलना के अलावा प्रैक्टिकल भी जरूरी है। जितनी जल्दी हम इसे शुरू करेंगे उतना ही अच्छा होगा। पीचर ने हंस्ते हुए कहा। अगर ऐसा है। ठीक है। मैं कल आकर तुम्हें यहां से ले आमगा। परल इंस्टिट्यूट के छात्र आप भी जल्दी आराम करें। हम इंपीरियल कॉलेज पहले ही आपकी उपलब्धियों के बारे में सुन चुके हैं। हम आपसे थोड़ी प्रतिसपर्धा की उम्मीद कर रहे हैं। इसलिए जब समय आये तो कृप्या हमारे साथ नर्मी बरतें, शिक्षक लूने जारी रखा। उनकी विनमर मुस्कान ने विनय की जूठी भावना प्रदर्शित की। गुहान का स्वभाव बहुत अच्छा नहीं था। वह उस आदमी के सामने धंडेपन से हम्फ करना चाहता था। अभिनय की क्या बात है? कौन नहीं जानता कि आपका इंपीरियल कॉलेज हमेशा स्वर के नीचे नंबर एक दिखावा करता है और आप हमें उदार होने के लिए कहने का साहस भी करते हैं। टीचर लू के जाने के बाद मो फैन का चहरा सवालों से भर गया। श्री, गुहान यह प्रतियोगिता क्या है? आप इसके बारे में भी नहीं जानते, शेन मिंग्जियाओ ने तुरंट संदिक धरूप से उत्तर दिया। कोई फर्प नहीं पड़ता। ऐसा इसलिए है क्योंकि वे पहले से ही जानते हैं कि उनकी ताकत इंपीरियल कॉलेज के बराबर नहीं है। हाला कि परल इंस्टिट्यूट अलग है, अगर हम हारते हैं तो हम अपना सम्मान भी खोदेते हैं। इसके बारे में ज्यादा मत सोचो। वापस जाओ, ठीक से आराम करो, और अपनी स्थिती को ठीक करो, श्री गुहान ने उन्हें सलाह दी। मोफैन मूल रूप से यहाँ बिना कुछ जाने आये थे। वह नहीं जानता था कि जैसे ही वह यहाँ आया, उसे लड़ना होगा। शिट यह पूरी तरह से मेरी उमीद के विपरीथ है। श्री लुल्यमिन चात्रावास से बाहर चले गए और अभ्यास के मैदान की ओर बढ़ गए। इंपीरियल कॉलेज हमेशा हर साल इस आयोजन पर विशेश ध्यान देता था। उनके लिए नंबर एक रैंट पर बने रहने के लिए जिन चात्रों को उन्होंने विनिमय चात्रों के खिलाफ प्रतिसपर्था करने की व्यवस्था की वे निश्चित रूप से हजारों इच्छुक आबेद को में से चुने गए थे। उनमें से कुछ इतने शक्तिशाली थे कि उनके शिक्षक भी तुलना करने में असमर्थ थे। अभ्यास के मैदान के बीच में नंगे हाथों और पत्थर जैसे शरीर वाले एक व्यक्ति ने पूछा, मी, लू क्या परल इंस्टिट्यूट से एक्सचेंज के छात्रा आ गए हैं? इस व्यक्ति का अर्थ रिपल का उप्योग बहुत ही कुशल था। जैसे ही उसने लापर वाही से कुछ कदम उठाए, वह अभ्यास के मैदान के बीच से बाहर की गोर चला गया। वे यहां हैं, श्रीलू यमिंग ने सिर हिलाया। जोर जोर से हंसने लगा। इस समय सफेद कप्रो वाला एक सुन्दर चात्र शामिल हुआ, परल इंस्टिट्यूट के लोगों के पास हमेशा तेज गडगड़ा हट होती है, लेकिन बारिश की छोटी बूंदें, वे अपना मुह घुमाते हैं और हमारे अधीन होने से इंका करते हैं, उनके पास कोई वास्तविक्षमता नहीं है, मैं भी अधीर महसूस कर रहा हूँ, लू यमिंग ने अपने छात्रों के उत्साह को देखा और हलकी मुस्कान दिखाई, परल इंस्टिट्यूट और इंपीरियल कॉलेज के बीच प्रतिसपर्धा कोई ऐसी चीज नह कार्य थी, अपीक में इंपीरियल कॉलेज ने हमेशा अन्य विश्वविद्यालियों को विरोधियों के रूप में खीचा था, जीतना उनके लिए बेहत सामान्य था, इस साल यह परल इंस्टिट्यूट था और यह निश्चित रूप से देखने लायक कुछ था, आखिरका है कि छात्र वास्तव में खुद को प्रदर्शित करने के लिए बहुत अधीर थे, क्योंकि स्कूल बोर्ड भी प्रतियोगिता शुरू करने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था, वे वास्तव में परल इंस्टिट्यूट से छुटकारा पाना चाहते थे, इस तरह सर्वश् के रूप में उनका स्थान और भी अधिक ब्रेड होगा, किसी भी तरह से वे परिसर के चारों और सजावट नहीं कर रहे हैं और जश्ट मना रहे हैं क्योंकि वे अंक्तह परल इंस्टिट्यूट के छात्रों को आकर्शित करने में सक्षम थे, उन्हें अभी भी आरक्षित माना जा सकता है, श्री, लू अगर हम इस बार परल इंस्टिट्यूट के लोगों से छुटकारा पा सकते हैं और अपने विश्व विद्याले के लिए प्रतिष्ठा हासिल कर सकते हैं, तो क्या स्कूल हमें कुछ अतरिक इनाम देगा, जू डालॉंग ने पूछा, सफेद क होगा आप दोनों जल्दबाजी न करें, क्या आप इधर उधर नहीं जाते हैं, और अपने दमपर हमारे स्कूल की स्थिती को नश्ट नहीं करते हैं, अभ्यास मैदान में एक बुलाने बाले च्छात्र ने बाद की, उसके बगल में एक भयंकर नीला भेडिया था, लू ज हमें कम मत समझना, मैं आपके हिंसक मार्क वुल्फ को अपने दमपर गिराने में सक्षम हूँ, जू डालॉन का गुस्सेल स्वभाव तुरंत उठ गया, केहे, वास्तव में कोई है, जो अकेले दमपर मेरे हिंसक मार्क वुल्फ को नीचे गिराने में सक्षम है, हाला कि वह जालौन का चहरा काला पड़ गया। जब वे अपना कप्तान चुन रहे थे तो अत्यंक अहंकारी लू जेंगे ने भी कोई आपती नहीं की। दूसरों के सामने लू जेंगे का हिंसक मार्क वुल्फ एक भयंकर भेडिया था। उसके सामने वह एक छोटे कुट्टे में बदल गया। जैसे ही शाम हुई मो फैन चुपचाप छट पर चले गए। इंपीरियल सिटी में हवा दानव सिटी से भी बत्तर थी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप शहर के किस हिस्से में हैं। आपके लिए तारों भरे आसमान को देखने का कोई रास्ता नहीं था। बादलों ने रात को घोरकाली और सब कुछ असपश्ट कर दिया। चारों और पीली बूंदा बांदी की परत्थी, प्रकाश के प्रदूशन की तरह। मोफैन ने आज रात ध्यान करना जारी रखने की योजना बनाई और उस सम्मन तत्व पर ध्यान केंद्रित करना चाहता था जो हाल ही में एक नेबुला में विक्सित हुआ था। कौन जानता था क्यों, लेकिंग लिटिल लोच पेंडेंट आज थोड़ा अजीब था, क्योंकि इसने एक अजीब सी चमक बिखेरी। मोफैन ने सोचा कि यह बहुत अजीब था। पिछले कुछ दिनों के दौरान, जब वह मैजिक हिस्टोरिकल साइट्स की सराहना कर रहा था, मोफैन श्रीक्यू यहुआ के पास विशेश रूप से नेक्रोमेटिक टूल्स के बारे में पूछने के लिए गए थे। जाओ माम्यन ने पहले जो उल्लेख किया था, उसे याद करते हुए, मृत्यू के बार प्रकट हुए आत्मा अवशेश और आत्मा सार को देखा नहीं जा सकता था, और इस प्रकार उन्हें एकत्र भी नहीं किया जा सकता था। केवल नेक्रोमेंसर ही उन्हें नियंत्रित करने में सक्षम थे। अगर अन्य जादूगर आत्मा अवशेश या आत्मा सार एकत्र करना चाहते थे, तो उन्हें नेक्रोमेंसर्स द्वारा जाली नेक्रोमेटिक टूल का उप्योग करना पड़ा। लिटल लोज कहां से आया? यह एक बहुमूल्य ध्यान उपकरण था और एक नेक्रोमेटिक उपकरण भी था. आज रात इस छोटी सी चीज से निकलने वाली रोशनी विशेश रूप से अजीब थी. मो फैन ने जाच करने के लिए अपने इरादे का उपयोग करने का फैसला क किया और देखा कि वह क्या पता लगा सकता है. अंडर्ग्राउंड होली स्प्रिंग लिटल लोज पेंडेंट के भीतर संग्रहीत किया गया था और लखखक पूरी तरह से पच गया था. यो आंग अंडर्ग्राउंड होली स्प्रिंग की आभा को महसूस करने में सक्षम था इसका कारण यह था कि लिटिल लोच पेंडेंट ने अपने अंगर संग्रहीत अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग की कुछ गूंदों को कुछ सर्जित किया था वसंत को फिर से थूखना मूल रूप से असंभव था इसके अतरिक्त लिटिल लोच लटकन इससे जुड़ा हुआ प्रतीत होता है अगर कोई इसे चीनना भी चाहे तो यह असंभव होगा सच कहू तो ब्लाक वेटिकन के पास अब भूमिगत पवित्र वसंत प्राप्त करने की कोई संभावना नहीं थी तुम इतना शोर क्यों कर रहे हो न केवल आप आधी रात में सो नहीं रहे हैं बलकि आप कुछ अजीब हरी रोशनी भी दे रहे हैं मोफैन चट पर बैठा था और लिटिल लोच पेंडेंट को असमंजस में देख रहा था जैसे ही रात हुई लिटिल लोच पेंडेंट ने हरे रंग की चमक बिखेरना शुरू कर दिया समय समय पर यह भी काम पने लगेगा अगर मोफैन को 100% यकीन नहीं होता कि लिटिल लोच पेंडेंट वास्तव में एक पेंडेंट था उनका इरादा वास्तव में लिटिल लोच पेंडेंट की दुनिया में प्रवेश करने में असमर्थ था इस बार मोफैन ने पहली बार डाइमेंचनल समन का उप्योग करते हुए महसूस किया उसका इरादा ऐसा महसूस हुआ जैसे वह अपने से अलग विमान में था हालांकि मोफैन नहीं घबराए यहां तक की थ्री स्टेप पैगोडा जैसा कुछ भी इसके भीतर एक विशाल स्थान छिपा हुआ था रहसे में लिटिल लोच पेंडेंट की अपनी एक दुनिया थी यह बिलकुल भी अजीब नहीं था अन्य था यह भूमिगत पवित्र वसंथ कहा रखता यह एकत्रित आत्माओं को कहा रखेगा जैसे जैसे उनका इरादा भटकता रहा उन्होंने महसूस किया कि शूने का यह टुकड़ा वास्तव में इतना बड़ा नहीं था जैसे ही मो फैन गहरे हिस्सों की ओर बढ़ा उसने जल्दी से उसके बीच में एक अविश्वस्निय रूप से साफ नदी देखी नदी द्वारा उचसरजित आभा भूमिगत पवित्र वसंथ की तरह ही थी आप मूल रूप से कह सकते हैं कि लिटिल लोच पेंडेंट के शूने के भीतर एक बड़बडाती नदी बह रही थी जैसा कि मो फैन ने ध्यान से देखा उसने महसूस किया कि नदी के पानी के उपर हरी रोश्नी का एक बोला मंडरा रहा था यह नदी के उपर तैरते हुए बढ़े हुए जुगनों के जुण जैसा दिखता था हरी जुगनों की चमक पहले ही एक निश्चित पैमाने पर पहुँच चुकी थी यह साफ नदी के उपर चमकते हुए इकठा होने लगा बस बहुत सुन्दर हालांकि एक बार जब वह सपष्ट हो गया था कि जुगनों की चमक क्या थी मो फैन अब उन्हें सुन्दर नहीं समझ पा रहा था इसे अच्छे तरीके से रखने के लिए नदी के उपर तैरने वाली चीजें आत्मा के अवशेश थे बुरी तरह से वे सभी आत्माई थी शुरुआत में ही जब मो फैन ने प्रशिक्षक बाई यांके स्पिरिक बुल्फ को मार दिया था स्पिरिक बुल्फ की आत्मा लिटिल लोच पेंडेंट वारा अवशोशिक कर ली गई थी तब से जादूई जानवर और उसके द्वारा मारे गए ब्लैक विटिकन के लोग सभी प्रकाश के उन कणों में बदल गए थे जब वे लिटिल लोच पेंडेंट में तैरने लगे थे मोफैन ने सोचा कि उन बेकार आत्मा अवशेशों को लिटिल लोच पेंडेंट के लिए भोजन में बदल दिया गया था लेकिन किसने सोचा होगा कि वे सभी यहाँ नदी के उपर मंदराने वाली एक हरी लालटेंट में बदल गए थे मोफैन भी हैरान था वह वास्तव में लिटिल लोच पेंडेंट की युद्ध की इन सभी लूटों को इकठा करने की लग को नहीं समझ पाया स्वभागय से बहुत देर बाद नहीं हरी चमत मंद होने लगी हालांकि मोफैन को शक्त था क्योंकि वह नहीं बता सकता था कि क्या हो रहा है उसे समय बर्बाद करना बंद करना पड़ा वे सभी आत्मा अवशेश थे स्टारडस्ट मैजिक टूल्स और नेबुला मैजिक टूल्स बनाने के लिए इस्तिमाल किये जा सकने वाले सोल एसेंस की तुलना में अंतररे और सोने के दाने जैसा था चूंकि लिटिल लोच पेंडेंट उन्हें इकठा करना पसंद करता था तो उसने इसे जाने दिया लक्षे के साथ लटकन होना भी कोई बुरी बात नहीं थी मोफैन ने अब लिटिल लोच पेंडेंट पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया वह अपनी जादूई साधना में डूग गया जैसे ही उसने राद के उत्तराध में प्रवेश किया लिटिल लोच पेंडेंट लटकन लगातार कापते हुए एक बार फिर बेचैन हो गया मोफैन ने अपनी आखें खोली जैसे ही वह लटकन को डांटने वाला था उसे अचानक एहसास हुआ कि मूल रूप से बिखरी हुई हरी चमक बहुत अधिक केंडरित हो गई थी मोफैन ने अपनी आखें खोली और उसका मुह उसके अंदर एक मुठी फिट करने के लिए काफी फैला हुआ था बिखरी हुई हरी चमक और घनी गूत हरी चमक दो पूरी तरह से अलग चीजे थी पूर्व एक आत्मा अवशेश था जो रेट के दाने के रूप में बेकार था और बाद वाला एक आत्मा सार था जो सोने के बराबर था समस्या यह थी उसने स्पष्ट रूप से किसी से लड़ाई नहीं की नहीं उसने किसी जादूई जानवर को मारा तो पेंडेंट संभवत आत्मा सार कैसे उत्पन कर सकता है इसके अलावा यह वास्तवित लेख था मो फ्रैन ने जल्दबाजी में जाच करने के अपने इरादे का इस्तिमाल किया और अचानक महसूस किया कि नदी के उपर मंडरा रहे आत्मा अवशेश अब वहां नहीं थे नदी के उपर का स्थान पूरी तरह से खाली था केवल एक बहुत ही केंद्रिक चमक के साथ एक आत्मा सार था यह चांदनी की तरह मंत्रमुग्ध कर देने वाला था मो फ्रैन उस तरह का व्यक्ति नहीं था जिसे आस्मान से मीट पाई गिरना पसंद था इससे पहले कि वह सुरक्षित महसूस करे उसे सब कुछ स्पष्ट करने की आवशक्ता थी यह आत्मा सार बहुत अचानक था यह इसे सडक से उठा लेने जैसा था खुश होना एक बात थी लेकिन उसका दिल अब भी थोड़ा चैन से नहीं भरा था इस जिजक को ढोते हुए आखिरकार सुभा आही गई मो फैन ने सुभा सबसे पहले पुराने शिक्षक क्यों यहुआ का दर्वाजा खठटाया मो फैन को देखते ही पुराने शिक्षक ने जमहाई लेते हुए कहा तुम बहुत जल्दी उठ गए क्या हुआ सर मैं नेक्रोमेटिक मैजिक टूल्स के बारे में एक किताब पढ़ रहा था इसमें कहा गया है कि केवल आत्मिक सार संग्राय करने के अलावा उनके पास एक अत्यंत विशेश योग्यता भी है क्या आपको इस बारे में पता है मो फैन ने उससे पूछा बूढे शिक्षक की आखे चमकने लगी यह ऐसा था जैसे वह एक और महान गुरु से मिला हो जो इस तरह के अध्ययन में तल्लीन होगा क्योंकि उसने ठके हुए कहा आपने यह किताब कहा पढ़ी है यह एक प्राचीन किताब होगी मैं वास्तव में गलती से कुछ बहुत ही प्रारंभिक सामगरियों के संपर्प में आ गया था जिनमें कुछ रिकॉर्ड लिखे हुए थे जब मो फैन ने इस बूढे शिक्षक की आखो को इतना रहसिमय अभिनय करने का नाटक करते हुए बेहत कुछ साहित देखा तो वह जानता था कि इस बूढे व्यक्ति के पास निश्चित रूप से वह उत्तर था जो वह चाहता था इस प्रकार उन्होंने उसे उस दिशा में निर्देशित किया जो वह समझना चाहता था पुराने शिक्षक क्यू यहा ऐसा प्रतीत हुआ जैसे वह अपने जीवन धर खोजे गए सभी रहसियों को उजागर कर रहा हो जैसे वह फुस्कुसाया एक अफवाह है कि एक नेक्रोमेटिक जादू उपकरण है जो न केबल आत्मा सार एकत्र करता है बलकि इसमें एक आत्मेता भी है आत्मा अवशेश के साथ ऐसा इसलिए है क्योंकि इस प्रकार का नेक्रोमेटिक मैजिक टूल उन आत्मा अवशेशों को एक उचित आत्मा सार में परिश्कृत करने में सक्षम है यह सुनने के बाद मो फैन को लगा जैसे उसका पूरा शरीर जल गया हो जैसा की अपेक्षित था लिटिल लोच पेंडेंट जिसने उन सभी आत्मा अवशेशों को एक आत्मा सार में बदल दिया था रेट को सोने में बदलना मो फैन खुद को लिटिल लोच पेंडेंट को चूमने से नहीं रोक सका एक पेंडेंट का मालिक होना और इस तरह के दाइरे तक पहुँचना यहाँ बहुत आश्चर यजनक था यहाँ बहुत ही असाधारण था अपने कमरे में लोटने के बाद मो फैन फिर से पुष्टी करने के लिए उसके अंगर गए जह वास्तव में एक सोल एसेंस था एक मिनियन लेवल सोल एसेंस एक मिनियन लेवल सोल भी अपेक शाकृत कीमती था क्योंकि सभी बुनियादी स्टारडस्ट मैजिक टूल्स के लिए उनकी आवश्चता थी जब मो फैन इस बारे में विचार कर रहे थे कि भविश में बड़ा पैसा कमाने के लिए वे लिटिल लोच पेंडेंट का उप्योग कैसे कर सकते हैं तो उन्हें गलती से एक और भी बड़ी समस्या का पता चला ऐसा प्रतीत हुआ कि वह आत्मा सार को निकालने में सक्षम नहीं था लिटिल लोच पेंडेंट मुझे मत छेडो अगर मैं सोल एसेंस नहीं निकाल सकता तो मैं इसे नीलामी में नहीं ला सकता अगर मैं इसे नहीं बेच सकता तो मेरे पास पैसे नहीं होंगे मोँ फैन को नहीं पता था कि रोना है या नहीं उसने सोना खो जा था, लेकिन उसे निकालने में असमर्थ था उस अर्थ में अगर अधिक सोना भी था, तो इसका क्या मतलब था? मोफें ने लंबे समय तक इसका अध्ययन किया और महसूस किया कि वह लिटिल लोच पेंडेंट से इस संगनित सोल एसेंस को निकालने में असमर्थ थे अगर ऐसा होता तो क्या परिश्क्रित मिनियन लेवल सोल एसेंस सिर्फ एक सजावट के समान नहीं होता क्या ऐसा हो सकता है कि उसने बंदूग बहुत तेजी से उछा ली हो मो फैन थोड़ा अनिक्छुप था क्योंकि उसने आत्मा सार का अध्ययन करना जारी रखा उसने नाश्ता नहीं किया मो फैन बार-बार इसके हटाने का प्रयास करने के लिए अपने इरादे का इस्तिमाल किया उन्होंने अन्तव महसूस किया कि यहां आत्मा सार उनकी आध्यात्मिक दुनिया के अलावा कहीं और जाने में सक्षम नहीं था इस तरहे की अनुभूती बिल्कुल एक आध्यात्मिक छाप की तरह थी यह ऐसा था जैसे इस सोल एसेंस की छाप उस पर थी और मजबूती से उससे बंधा हुआ था प्रश्निय है कि इस विशेश आत्मा के अपनी आध्यात्मिक दुनिया में होने का क्या मतलब था लंबे समय तक इसकी जाच करने के बाद उग गए मोफैन ने सोल एसेंस को अपने लाइटनिंग नेबुला की ओर ले जाने का फैसला किया लाइटनिंग नेबुला बैंगनी था और अब एक आकाश गंदा की तरह सरपिल आकार का था यह विशाल आध्यात्मिक अंतरिक्ष के भीतर अत्यंत उज्रवल था जैसा कि मोफैन ने विकीर्ण करते आत्मा सार को अंदर खीचते हुए देखा उन्होंने महसूस किया कि यह जुगनू जैसी चमक अनैच्षिक रूप से एक लाइटनिंग स्टार की ओर तैर रही थी जिस तरह मोफैन यह समझने की कोशिश कर रहे थे कि क्या चर रहा है लाइटनिंग स्टार ने अचानक एक निश्चित चुमबकी एक शेत्र का उचसरजन करना शुरू कर दिया और इसने दीप्तिमान सोल एसेंस को पूरी तरह से निगल लिया शिट वह चीज कैसे खाई जा सकती है एस सोल एसेंस की कीमत तीन मिलियन आरेंबी देने के बराबर थी यह इसे ऐसे कैसे खा सकता है यह अपमांजनक था एक सामान्य रूप से बहुत आग्याकारी स्टार के व्यवहार में अचानक इतना परिवर्थन कैसे हो सकता है इसने आत्मा के सार को निगल लिया और यहां तक की इसे वापस थूखने से भी मना कर दिया इस पूरी स्थिती ने मो फैन को पूरी तरह से स्थब्ध कर दिया मूल रूप से वह केवल प्रयोग कर रहा था कौन कलपना कर सकता था कि यह आत्मा सार निगल जाएगा और यह सितारों में से एक द्वारा निगल लिया गया था कि वह जादू स्टार पत बनाता था यह स्थिती पहले ही मो फैन की कलपना से आगे निकल चुकी थी मो फैन ने जट से मिस्टर क्यू युहाओ को फिर से ढूंड लिया और उनसे इस सब के लिए किसी तरह का सपश्टी करण प्राप करने की उम्मीद की एक आत्मा सार को निगलने वाला एक सितारा बूढे शिक्षक ने अपना चश्मा धकेल दिया जबकि उसके चहरे पर मुस्का आना गई क्यू युहाँ एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें यह पसंद आया जब उनके छात्रों ने उनसे अजीबोगरीब सवाल पूछे अगर वह उनका उत्तर देने में सक्षम होता तो इससे पता चलता कि वह एक उत्कृष्ट विद्वान था मो फैन ने जो सवाल पूछा वह काफी पेचीदा था बहुत सी किताबों में इस तरह की बातें दर्स नहीं होती सौभा जिसे पुराने शिक्षक को किताबे मिल गई थी इसलिए उन्होंने अपना गला साफ किया और उन चीजों का एक लंबा डायटरीव शुरू किया जिनका इससे कोई लेना देना नहीं था उसके बाद वह आखिरकार वास्तवित प्रश्न पर आ गया आपको पहले से ही पता होना चाहिए कि सोल एसेंस बहुत अच्छी चीज है यह एक जादूगर की साधना के लिए एक बड़ी सहायता प्रदान करने में सक्षम है सोल एसेंस का सबसे बड़ा उप्योग ध्यान जादू उपकरन बनाना है चाहे वह स्टारडस्ट मैजिक टूल हो या नेबुला मैजिक टूल वे सभी बहुत लायक है हालाकि शुरुवात में सोल एसेंस का इस तरह से उप्योग नहीं किया गया था इससे पहले की लोग स्टारडस्ट एनरजी या नेबुला एनरजी पर शोध करने के लिए नेक्रोमिसी का इस्तिमाल करते सोल एसेंस को मजबूत बनाने के लिए इस्तिमाल किया जाता था क्यों युहुआ ने समझाया को सुद्रिध क्या मजबूत कर रहे हैं मो फ्रैन ने तुरंग पूछा आपको यह भी पूछना है बेशक इसका इस्तिमाल सितारों को मजबूत करने के लिए किया गया था अन्य था एक सितारा एक आत्मा सार को क्यों खाएगा क्यों युहुआ अपनी दाढ़ी में घुस गया यह सितारों को मजबूत करने में सक्षम है हाँ, Meditation Magic Tools के आविशकार से पहले Soul Essence को इस तरह बरबात किया जा रहा था अगर यह एक स्टार को मजबूत करने में सक्षम है तो क्या इसका मतलब है कि सितारों से बना जादू मंतर भी मजबूत हो जाएगा मो फैन ने तुरंट पूछा सहज रूप में अगर स्टार को बल मिलता है तो मंतर भी मजबूत हो जाएगा फिर क्या यह अच्छी बात नहीं है मो फैन खुशी से चूम उठा तो मंतर बल प्राप्त करने में सक्षम थे यह अच्छी खबर थी ठीक उसी तरह जैसे Great Unwai X Formation के नीचे Giant Shadow Spike को कास्ट करते समय एक सिंगल Great Shadow Spike उनमें से 6 में गुना हो गया था यह योध्धास्तर के शापिक जानवर को पिन की हुई तिली की तरहे पूरी तरहे से नीचे गिराने में सक्षम था यहां तक कि इसकी आत्मा को भेडने का एक अत्रिक्ट प्रभाव भी पड़ा जादू की मजबूती वास्तव में बेहत शक्तिशाली थी क्यों लोगवा ने अपना सिरहिलाया और कहा मैंने भी कहा कि यह संसाधनों की बरबादी है क्यों मोफैन यह समझने में असमर्थ था एक आत्मा सार अत्यंत कीमती है अगर आप नीलामी में जाते हैं तो आप समझ पाएंगे कि उन चीजों की कितनी मांग है सोल एसेंस चाहे किसी भी स्तरका हो स्टार्डस्ट या नेबुला मैजिक टूल के निर्मान के लिए आवश्यक तत्व पर्यात आपूर्ती में नहीं है कौन बास्तव में उन आत्मा सार का उप्योग अपने सितारों को मजबूत करने के लिए करेगा प्राइमरी मैजिक में कुल साथ सितारे हैं न केवल जब आप उन सभी साथ सितारों को मजबूत करते हैं तो आप एक निश्चित उन्मयन प्राक्त करने में सक्षम होते हैं समस्या यह है कि जादूगर मूर्ख होने के अलाबा वे निश्चित रूप से पूरे साथ आत्मा सार के साथ अपने प्राथमिक जादू को मजबूत नहीं करना चाहेंगे क्यू लुहा ने कहा एह मो फैन के यह सुनने के बाद उसके चहरे के भाव बदल गए ऐसा लगता है कि वह उस तरह का मूर्ख जादूगर था ठीक पांच मिनट पहले उसका चमकदार सोल एसेंस बिजली के एक तारे द्वारा पूरी तरह से खालिया गया था इसलिए भले ही मैजिक स्टार्स की मसबूती मौजूद है इसके लिए एक सोल एसेंस का उप्योग करने की आवश्यक्ता होगी जो मानबता को एक बड़ा लाब प्रदान करता है मसबूती का इस तरह का रास्ता बहुत खर्चिला है यहाँ आपके पैसे को जलाओ लकडी के रूप में उप्योग करने से अलग नहीं है क्यों युहुआ ने कहा मोफ्रैन ने सोचा की खत्म हो गया और उसने सिरहिलाया मल अगर लिटिल लोज पेंडेंट के भीतर संधनित आत्मा सार को निकाला और नीलाम नहीं किया जा सकता था तो वह केवल अपने प्राथमिक जादू को मजबूत करने के लिए उनका उप्योग कर सकता था एक प्राथमिक जादू के लिए साथ सितारों की आवश्चकता होती है और उनमें से प्रत्येक को मिनियंस्तर के आत्मा सार को खिलाने की आवश्चकता होती है तो वह सारा पैसा उसे योध्धास्तर के आत्मा सार को खरीदने में सक्षम होता इसके अलावा, भले ही उसके मंत्र बफ किये गए हो, प्रभाव शायद बहुत अधिक नहीं होगा कम से कम यह शायद intermediate magic की ताकत तक नहीं पहुँचेगा श्रीकियो युहाओ ने जो कहा वह बिल्कुल गलत नहीं था जब तक आप मूर्ख नहीं हैं, तब तक आप निश्चित रूप से ऐसा नहीं करेंगे आएए इसका अध्ययन करना जारी रखें अगर मैं वास्तव में इसे दूर नहीं कर सकता, तो मैं उनका उप्योग केवल सितारों को मजबूट करने के लिए कर सकता था इस समय मों फैन समच नहीं पा रहे थे कि हनसे यारोएं इनका उप्योग अपने सितारे को मजबूट करने के लिए करते हैं उनसे नदी के उपर के स्थान को सजाने से तो और भी अच्छा था महत्वपूर्ण बिंदु यह था कि जब वह उन्हें देखता तो बहुत परिशान होता एक और स्कूल में सुबह इंपीरियल कॉलेज के साथ एक नकली लड़ाई चल रही थी दोपहर में परल इंस्टिट्यूट बनाम इंपीरियल कॉलेज होगा इस बार की नकली लड़ाई स्वाभाविक रूप से हाइलाइट थी युद्ध के अखाडे के खुलने से पहले ही सबसे अधिक धीर होने की संभाव ना थी मोफैन ने पूरी रात लिटिल लोच पेंडेंट के साथ खिलवाड किया था दूसरे स्कूल के साथ लड़ाई देखने के लिए अन्य लोग सुभा सुभा गुहान के पीछे हो लिए मोफैन नहीं गया अपनी लंबी नींड के लिए अपने बिस्तर पर वापस जा रहा था अन्य था उसके पास इंपीरियल कॉलेज के उन अहंकारी लोगों के खिलाफ लड़ने की उर्जा कैसे होगी मोफैन सो रहा था अन्य छात्र युद्ध के मैदान में चले गए लडाईयों की व्यवस्था यह थी कि सभी 6 विश्वविद्याले आपस में लडेंगे देश के उत्तर, दक्षिन, पूर्व और पश्चिन से विश्वविद्याले थे ये सभी अपने अपने क्षेत्रों में महत्वपूर्ण थे हालाकि इंपीरियल कॉलेज के छात्र बहुत चिंतित नहीं थे वे जिन लोगों से सबसे अधिक छुटकारा पाना चाहते थे वे परल इंस्टिक्यूट के थे सुबह में टीमों की बातचीट से प्रतिसपरधा की भावना जल्दी ही पैदा हुई लो सोंग और जूडालॉंग जिनका व्यक्तित्व प्रत्यक्ष था तुरंट एक दूसरे से लड़ने लगे लो सोंग तुम बहुत होशियार इंसान हो आप फीनिक्स की पूँच नहीं बनना चाहते थे इसलिए आप मुर्गे का सिर बनने के लिए भागे इसके बारे में सोचते हुए यह भी समझ में आता है आप जैसे व्यक्ति के लिए इंपीरियल कॉलेज में आपकी ताकत अधिक से अधिक औसत होगी लडने की तुम्हारी बारी भी नहीं आएगी जू डालॉंग ने अपने शब्दों को गलाने की कोशिश भी नहीं की वह जो भी कहना चाहता था कह दिया गया मिस्टर गुहान ने जब देखा तो उनके मुह का स्वात खराब था एफ एस्टरिस्ट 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 बंध तुम एक फीनिक्स हो जबकी मैं एक चिकन हूँ जू डालॉंग असभ्य मत बनो प्रुप्या मुझे उसके लिए माफी मांगने की अनुमती दें प्रुप्या उसे एक शमा करें परले इंस्टिट्यूट के सनातक होने के नाते और वहाँ एक वर्तमान शिक्षक होने के नाते उनके पास खुद को कम करने का कोई कारण नहीं था क्योंकि दूसरी पार्टी इंपीरियल कॉलेज थी यहाट लू यमिंग अजीब तरह से मुस्कराया और उसने जट से विशय बदल दिया जब मैंने आपका स्वागत किया तो मुझे कुल मिलाकर नौ छात्र याद है आज आप मेंसे केवल आठ कैसे हैं क्यों युहा कुछ ज्यादा ही दयालू थी उसने जल्दी से गुहान को टोका और कहा छात्र कल रात ठीक से नहीं सोया था इसलिए वह अभी सो रहा है हाँ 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 आपको वास्तव में उस दबाव को महसूस करने की जूरत नहीं है यह केवल एक नकली लड़ाई है आप उस पर कैसे सो सकते हैं लू यमिंग हंसने लगी क्यो युहाओ का चेहरा काला पड़ गया कल जब उनका स्वागत किया जा रहा था तो उन्होंने सोचा कि इस लू यमिंग को किसी तरह की समस्या है आज बातचीत के बाद उसे लगा कि इस व्यप्ती के मुह से कुछ अच्छा नहीं निकल रहा है वह आदमी आता है या नहीं वास्तव में कोई फर्क नहीं पड़ता आप लोगों से निपटने के लिए हमें केवल कुछ ही लोगों की जरूरत है शेन मिंग्जियाओ तुरंट खड़े हो गए उनकी आखें एक कीमती तलवार की तरह थी जब उन्होंने इम्पीरियल कॉलेज के लोगों के समोह को देखा क्या वह सही है? आपको लगता है कि दिखावा आपको कहीं भी ले जा सकता है शिश्टलियाओ मिंगक सुवान थंडेपन से मुस्कुराया आप किसके बारे में बात कर रहे हैं? शेन मिंग जियाओ को तुरंट गुस्सा आ गया ठीक है, मौकिक रूप से एक दूसरे पर हमला करने का क्या मतलब है? आज दोपहर खुद को साबित करने के लिए अपनी ताकत का इस्तमाल करें गुहान ने ठंडेपन से बीच में टोका हाँ, आए खुद को साबित करने के लिए ताकत का इस्तमाल करें लू यमिंग ने अपने चहरे पर एक पाखंडी मुस्कान बनाए रखी क्योंकि उन्हें वास्तव में इस बात की परवाह नहीं थी जाओ मान्यन ने सीधे चहरे से कहा मो फैन दोपहर तक सो चुके थे उसे अकेला छोड़कर बाकी सब पहले ही जा चुके थे दोपहर के भोजन का प्रबंध वह खुद करता था इंपीरियल कॉलेज काफी बढ़ा था दो विश्व विद्यालियों के बीच स्पष्ट अंतरवे पेर थे जो आसमान तक पहुँचे हुए थे जंगलों के माध्यम से छोटे-छोटे रास्ते जो हर जगह देखे जा सकते थे और इमार्तों की शैली डिजाइन में लगभग प्राचीन थी यहां आधुनिक समय के अनुसार विक्सित हुए शंगाई के बिलकुल विप्रीथ था यह भी समझ में आया इंपीरियल कॉलेज में कई प्रतिभाशाली लोग थे यहां तक की वहां के गंदे नालेभी विद्वानों की आभासे भरे हुए थे आप उनसे कुछ प्रसिध नाम भी प्राप्त कर सकते थे कोई आश्चर्य नहीं कि यहां के सभी छात्र अविश्वस्निय रूप से अहमकारी थे इस स्थान पर जहां विशेशग्य बादलों की तरह थे एक स्थान प्राप्त एक शांदार नायक की महिमा को दर्शाता है एक व्यक्ति जो विनमर्था उसे आसानी से दिखावे के रूप में समझा जा सकता था आप थोड़े आश्वस्त भी हो सकते हैं और उस उपस्थिती को प्रकट कर सकते हैं जो आपके पास होनी चाहिए वह नहीं जानता था कि ऐसा इसलिए था क्योंकि उसने क्यों युगवा से शिक्षा प्राप्त की थी या उसकी अपनी मनोच्शा थी लेकिन मोफैन स्कूल के चारों और दर्शनियस थलों की यात्रा करने के मूर में था उसका दिल आह भर गया ठीक है वह खो गया था कुछ मदगार वरिष्ट बहनों की मदद से मोफैन ने आखिरकार युद्ध के मैदान में अपना रास्ता खोज लिया युद्ध का अखाडा विशाल था बहुत भव्य था और जगह के बाहर बड़े सफेद स्तंभों ने उन्हें प्राचीन रोम के महान कोलिजियम के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया युद्ध के अखाडे की शैली उनकी जानकारी से बहुत अलग थी इसके अलावा यहाँ अपने गोलाकार रूप के साथ रोम के बीस्ट कोलिजियम के समान प्रतीत होता था ऐसा प्रतीत हुआ कि अखाडे को और भी मंत्रमुग्ध करने के लिए जानबूच कर इसे मधुकोष की तरहे डिजाइन किया गया था युद्ध के मैदान में चलने के बाद मोफैन ने महसूस किया कि वह समय पर आ गया था परल इंस्टिट्यूट के लिए इंपीरियल कॉलेज के खिलाफ लड़ने का समया गया था वह नहीं जानता था लेकिन जैसे ही वह अपनी टीम में आया मोफैन को बारूद की गंधाई उन्हें लगा कि पीके से ही इस समस्या का समाधान हो सकता है क्या गलत है मोफैन ने जाओ मानियन से पूछा यहां और क्या हो सकता है उन्हें लड़ने के लिए उकसाया गया वह लड़का लो सौंध इंपीरियल कॉलेज के बच्चों के समो के साथ बात कर रहा था और जू डालॉन नाम के उस लड़के से भेड़ गया उनकी लप्तें तुरंट समोहों में फैल गई जाओ मानियन ने उसे बताया यह अच्छा है फिर मुझे इस तरह की क्रूरता पसंद है अगर वे विनमर और विनमर थे तो हमें कुछ भी करने में शर्मिंद की महसूस होगी मोफैन ने शैतानी करते हुए कहा मैं भी जाओ मानियन ने भी इससे इनकार नहीं किया परल इंस्टिट्यूट और इंपीरियल कॉलेज के बीच का मामला कुछ ऐसा था जिसे हर कोई समझ रहा था यहां आने वालों में से हर एक बेहत उत्साहित था दोनों शामिल पक्षों को अब एक दूसरे के साथ अच्छा खेलना जारी रखने की आवश्चकता नहीं है क्या उन्होंने तुरंत लड़ाई की और फिर वे अंत में देख सकते थे कि क्या परल इंस्टिट्यूट में बास्तव में देश में नंबर एक पहलाने की ख्षमता है या इंपीरियल कॉलेज परल से छुटकारा पाने में सक्षम होने की अपनी उम्मीदों पर खरा हुतरा हम किस तरह की लड़ाई कर रहे हैं? मो फ्रैन ने मुनुजियाओ को धक्का देने के लिए अपनी कोहनी का इस्तमाल किया जिसने पीले रंग की फलफी गूज जैकेट पहनी हुई थी, उसकी भौहें उठी हुई थी अगर यह कोई और होता, तो मुनुजियाओ ने उस व्यक्ति को उरने के लिए तुरंट एक विंड डिस्क टोर्नेडो का इस्तमाल किया होता जब लोग लापरवाही से उसे चूते थे, तो उसे यह अच्छा नहीं लगता था अलाकि जैसा की वे एक साथ रहते थे, मुनुजियाओ उसके प्रती अधिक प्रतिरक्षित हो गई थी उसने अभिनय किया जैसे कुछ भी नहीं हुआ था हम चार भेजते हैं, और वे चार भेजते हैं तीन लड़ाई बिना आख मारे, मुनुजियाओ ने मोफैन से एक निश्चित दूरी बना ली मुझे वह पसंद है, मोफैन ने अपने हाथों को रगरते हुए एक चंचल भयावा चेहरा बनाया वर्तमान में सभी मंत्रों की संख्या बहुत प्रभावशाली नहीं थी अगर वे खुद से लड़ते, तो यह ज्यादा तर उनकी खुद की मारक शमता के बारे में होता मूल रूप से सबसे व्याभारिक टाकत वाला व्यप्ति युद्ध जीतेगा, जो काफी निरस होगा एक तीन लड़ाई अलग होगी प्रत्येक तक्व अपने स्वयन के मंत्र और विभिन प्रकार के जादूई उपकरण के साथ एक दूसरे के साथ उनका सहयोग और अलग-अलग स्कूलों के आपस में जुरने से मकभेट काफी बढ़ जाएंगे और वास्तव में एक जादूगर की युद्धक्षमता और उनके अनुकूल कौशल का परीक्षन होगा उच्साहित मत हो आप बाहर भेजे जाने वाली टीम का हिस्सा नहीं है जाओ मान्यन ने मोफैन का कंधा थप्थ पाया क्यों मोफैन अनिक्छुक था शिट तुम्में यह कहने की भी हिम्मत है नाम सूची बनाने के बाद ही आप आए ओ ओ, मैं खो गया था सवभा जिसे इंपीरियल विश्वविद्याले प्रतियोगिताओं के दोहरे सेट के लिए सहमत होने के लिए काफी दयालू था परल इंस्टिक्यूट ने पहले दौर में शेन शियाओ मिंग, लो सोंग, पेंग लियांग और जाओ मानियन को बाहर भेज कर शुरुआत की शेन मिंजियाओ और लो सोंग दो ऐसे लोग थे जिन्होंने कम चीजों को स्विकार करने से इंकार कर दिया उन्होंने कई शिक्षकों और विभिन स्कूलों के चात्रों को देखा, और कई सुंदर लड़कियों और देवी देवताओ को भी उपस्थित देखा अगर वे इंपीरियल कॉलेज को हराने में सक्षम होते, तो वे निश्चित रूप से तुरंट एक होट टॉपिक बन जाते शेन मिंजियाओ, जिनके पास हमेशा परल इंस्टिक्यूट में एक भगवान की उपाधी थी, स्वभाविक रूप से इस अफसर को छोड़ना नहीं चाहते थे वह दिखावा करने के लिए लो सौंग और जू डालॉन की नाराजगी का फाइदा उठा रहा था लो सौंग और जू डालॉन के बीच एक दूसरे के प्रती गहरी दुश्मनी थी दूसरी मुलाकात के बाद वे तुरंग अपने स्वयं के तत्व के अंतरंग लोगों का अभिवादन करने लगे लो सौंग स्वाभाविक रूप से उसे चुनोती देने का जिम्मा संभालेगा वह जू डालॉन को हराना चाहता था पेंग लियांग और जाओ मानियन दोनों को श्री गुहान द्वारा सूची बद्ध किया गया था उन दोनों ने अपने शिक्षक के आदेशों की अभेलना करने की हिम्मत नहीं की जू डालॉन, लियाओ मिंगक सुवान, जिंग जिंग, छाओ मिंग्यू, तुम चारों यहां मोड ले सकते हो हमें निराश मत करो, लू यमिंग ने तुरंक चार नाम पुकारे इंपीरियल कॉलेज के चारों छात्र वाकाउट कर गए जू डालॉन एक स्टीरियोटाइपिकल मस्कुलर मैन थे, वो बिल्कुल भी जादूगर की तरह नहीं दिखते थे वह महिलाओं को बर्गलाने में माहिर एक निजी प्रशिक्षक की तरह अधिक दिखता था स्वभाव के मामले में मो फैन ने सोचा कि वह उसी प्रकार का पुरुष है जो शेन मिंजियाओ है सिर्फ इसलिए कि कुछ लड़किया थी जो उन्हें प्रेम पत्र लिखती थी और उन्हें पूरे दिल से देखती थी उन्हें लगने लगा था कि वे राजकुमारों की तरह ही महान है जिन जिन और जाओ मिंग्यू महिला जादूगर थी जब मो फैन और जाओ मानियन एक साथ खड़े थे तो उन्होंने पहले ही उन दोनों की साबधानी पूर्वक जाच कर ली थी और उनका नाम लड़की ए और लड़की भी रखने का फैसला किया उनका रूप भी बहुत अच्छा था जिस प्रकार आप पहली नजर में किर सकते थे मो फैन ने जाओ मानियन से कहा मैं मसालेदार मिर्च के एक बैग पर शर्त लगा सकता हूँ कि हम हार जाएंगे यह किसी और को नहीं पता हो सकता है लेकिन जाओ मानियन बहुत सपष्ट थे कि साधना के मामले में मो फैन को सबसे उपर होना चाहिए कुछ साधना वाले लोग तक्वों के उतार चढ़ाव के माध्यम से दूसरों की शक्ती का अनुमान लगाने में सक्षम थे मो फैन के उनके हारने के बारे में इतनी बड़ी बात करने से इसका निश्चित रूप से मतलब था कि उसे कुछ समझ में आया होगा मो फैन रहस्यमय तरीके से मुस्कुराया लेकिन कोई जवाब नहीं दिया मो फैन ने उनकी साधना नहीं देखी यह सिर्फ उनकी सुखत इच्छा थी शिट अगर वे जीत जाते हैं तो मैं संभवत्ध दुनिया को बचाने की अपनी अविश्वसनियक शमता कैसे प्रदर्शित कर सकता हूँ जियामेन विश्वविद्यालय और हुआडों विश्वविद्यालय के रंगों में दोनों तरफ कुछ वर्दीधारी लोग बैठे थे वे सभी दूसरे लोगों के दुर्भाग्य में आनंदित हो रहे थे क्योंकि वे वहाँ बैठ कर लड़ाई देख रहे थे वो फैन ने मोटे तौर पर उन्हें पार करने के अपने इरादे का इस्तिमाल किया उन्होंने महसूस किया कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किस विश्वविद्यालय या इसे कैसे रंग किया गया था नतली लड़ाई के लिए यहां आने वाले सभी लोगों में एक इंटर्मेडियेट जादूगर की साधना थी इसके अलावा उनमें से अधिकांश काफी समय से इंटर्मेडियेट स्तर पर थे इसके बारे में सोचते हुए यह समझ में आया महान विश्वविद्यालय की रैंकिंग अभी भी रैंकिंग थी जिन लोगों को एक विश्वविद्यालय के लिए सम्मान जीतने के लिए भीजा जा रहा था वे विशेशग्यों के विशेशग्य होने चाहिए और उनमें से प्रत्येक के पास प्रतिभा का एक बड़ा पूल था वो फैन जैसे होनहार युवाओं की संख्या भी काफी कम होगी चुंकि वह सुभा नहीं आया था, उसे नहीं पता था कि उनकी टाकत कहा है बहरहाल लड़कियां काफी अच्छी लग रही थी इस करफ पर लग इंस्टिट्यूट और इंपीरियल कॉलेज की चरम लड़ाई बस शुरू ही होने वाली थी इस तीन युद्ध के लिए सभी जादूई उपकरणों और उपकरणों का उपयोग नहीं किया जा सकता है दोस्त बनाने के लिए जादू का इस्तिमाल करें, जरूरत से ज्यादा आगे न बढ़े इस बार के नियम सभी के लिए अच्छी बात थी इंपीरियल कॉलेज में महान परिवारों के शिश्यकुत्तों की तरह आम थे उनके लिए कोई असाधारन बस्तुन न होना असंभव था जादू के उपकरण और उपकरणों को खत्म करने से यह उन्हें अपनी वास्तवित ताकत पर भरोसा करने के लिए मजबूर करेगा जैसा कि दोनों पक्षों ने दिखाया कि वे तयार हैं, न्यायाधीश ने आदेश दिया लड़ाई शुरू हो चुकी थी जिस क्षन से यह शुरू हुआ, दर्शक स्पष्ट रूप से महसूस कर सकते थे कि लोग अब पहले जैसे नहीं रहे परलग इंस्टिट्यूट की ओर से उनका गठन थोड़ा अधिक गडबर था देखने वाले यह नहीं बता सके कि उनमें से कौन आगे था और नहीं पीछे कौन सहारा लिये खड़ा था जहां तक इंपीरियल कॉलेज के चार लोगों की बात है तो संभावना है कि उन्होंने केवल दो दिनों से अधिक समय तक एक साथ प्रशिक्षन लिया होगा उनका क्रॉस आकार का गठन तुरंट पूरा हो गया था हर कोई बता सकता है कि यह एक प्रशिक्षन अंतराल था यह सपश्ट था कि परले इंस्टिट्यूट के चारों लोग सिर्फ संकट मुचक थे उन्होंने महसूस किया कि इंपीरियल कॉलेज बहुत तयार होकर आया था क्योंकि वे जल्दी से अपने पदों पर चले गए जाओ मान्यन सबसे पीछे खड़ा था एक इंटरमेडियेट लाइट जादूगर के रूप में वह ज्यादातर समय अपनी टीम के साथियों की रक्षा करेगा विपरीत पक्ष की मैजिक कास्टिंग बहुत तेज थी विशेश रूप से जिंग जिंग नाम की लड़की एक पहरे हरे रंग का स्टार एटलस उसके पैरों के नीचे तेजी से संधनित हो रहा था स्टार एटलस के भीतर चमकते सितारे लताओं में बदल गए थे जो धीरे धीरे एक दूसरे के साथ गुंते हुए थे क्योंकि वे लड़की के लंबे पैरों के साथ बड़े हुए थे जादू उसके शरीर के चारों और लिप्ता हुआ था उस बेल को देखकर ऐसा लग रहा था कि वह कोई इंटरमेडियेट प्लांट मैजिशियन है यहां मंत्र मियो नूजियाओ के लिए अत्यंत परिचित था जिसके पास पादप तत्व भी था यहां एक मध्यवर्ती जादू है जल्दी करो और उसे नीचे ले जाओ शेन मिंदक सियाओ ने तुरंट लो सांग को कमांडर की भूमिका निभाने का आदेश दिया लो सोंग के चहरे पर एक धूर्क मुस्कान दिखाई दी उन्होंने प्राथमिक प्रित्वी जादू को पूरा करने के बजाए इंटर्मेडियेट जादूगर के सुंदर स्टार एटलस को बरबाद करने के लिए कोई वास्तविक प्रयास नहीं किया मैं तुम्हे थोड़ा अस्थिर कर दूँगा देखते हैं कि तुम उस इंटर्मेडियेट मैजिक को कैसे पूरा करने वाले हो लो सौंग ने अपने मोटे हाथों को जमीन पर पटक दिया मूल रूप से समतल जमीन अचानक से सिकुरने लगी इन सिल्वटों में उतार चढ़ाव होने लगा साथ ही साथ जमीन की सतह कामपने लगी खिंचने लगी और तेजी से पीछे हटने लगी प्रास फॉर्मेशन में खड़े इंपीरियल कॉलेज के चारों लोग तुरंत लड़ खडाने लगे क्या आप वास्तव में सोचते हैं कि आप केवल वही हैं जो प्रित्वी जादू को जानते हैं ऐसा लगता है कि जू डालॉंग ने इसके लिए तयारी कर ली थी जिस तरह प्रित्वी की लहर का हिलना तेज हो रहा था जू डालॉंग अपने पैर से नीचे गिर गया उस स्टॉंप पर हर कोई भूरे रंकी धर्ती की लहर को अचानक केंदर में जू के साथ फैलते हुए देख सकता था जैसे जैसे लहर फैलती गई उसने अपने परिवेश में जमीन की हिलती हुई सतह को शांत कर दिया प्रित्वी दानव जो मुसीबत शुरू करने वाला था अब उतावला होने की हिम्मत नहीं कर रहा था जिंग जिंग जो अपना इंटरमेडियेट जादू बनाने के बीच में थी अभी भी अपेक्षाकरत स्थिर थी भले ही वह अभी जमीन पर गिरने ही वाली थी फिर भी उसका मैजिक स्टार पाथ और स्टार एटलस बाधित नहीं हुआ जैसे ही हरी लताएं उसके सीने पर उपर की ओर गुंतने लगी इंटरमेडियेट प्लांट मैजिक फॉरस्ट आफकुन ने धलाई पूरी कर ली थी कुन का जंगल जेल जिन जिन का स्वभाव तुरंक बदल गया उसकी आखें अहंकार से भरे परले इंस्टिट्यूट के चार लोगों की और चमक उठी लताओं, जाडियों, राक्षसी शाखाओं और कांटों से फंसने का आनंद लें, वह चिलाएं कुन का जंगल कुछ ऐसा था जिसे मो फैन ने एक बार पहले अनुभव किया था आपके पैरों को पकड़ लेंगे, और उसके बाद अत्यंत कठिन को रिलताएं आपके पैरों को रस्सियों की तरहा आपस में बांधने लगेंगी कुन का जंगल बढ़ रहा था बहुत बाद में इसने उस स्थान को बदल दिया था जहां परले इंस्टिटूट के चार लोग एक बड़े जारजंखाड के पिंजरे में खड़े थे अगर जेल के अंदर के लोग जादू का उपयोग करना चाहते हैं तो उन्हें पहले पौधों के जीवन की घनी जेल को नश्ट करना होगा हालांकि इंपीरियल कॉलेज के लोगों के पास इससे बाहर निकलने का रास्ता खोजने के लिए इंतजार करने का धैर्य नहीं था उन सभी ने जाओ मिंग्यू नाम की लड़की को देखा जिसने अपना प्लांट मैजिक डालना समाप्त कर लिया था और अब ठीक सामने की पोर चल पड़ी भीशन आग की लप्तें फैल गई लाल रंग की रोशनी ने तुरंट पूरे अखाडे को रोशन कर दिया उसके शरीर से लप्ते निकली और लप्तों के छलों में फैल गई उसके जोर से चिलाने के बाद सभी प्रचंड लप्तें उसके दाहिने हाथ पर घनी भूत होने लगी वह क्या कर रही है? चेन बिंग्जियाओं ने थोड़ा भ्रमिक महसूस करते हुए पूछा यह सपष्ट है कि कुन का जंगल अभी भी सक्रिय है अगर वे इस मामले में फायरी फिस्ट का उप्योग करते जैसे ही लो सौंड अपने विचारों को समझाने वाला था वे जाओ मिंग्यू के बालों को हीट वेप के भीतर बढ़ते हुए देख सकते थे जो एक नरम और रेश्मी पंच प्रतीत होता था आग की लप्तों के नीचे एक अत्यंत कमभीर में बदल गया था फायर फिस्ट के चारों और एक खेरा बन गया था जितना आगे इसे गोली मारी गई उतना बड़ा विस्पोटक शेत्र जब कुन के जंगल में आग की भीशन लप्तों का प्रहार हुआ तो कुन के जंगल के उस हिस्से में पौधे जलने लगे फियरी फिस्ट की लप्टें बहुत तेजी से जल उठीन, उनके जंगल को आग की लप्टों के समुदर में बदल दिया, क्योंकि यह हिंसक रूप से जल गया था मूल रूप से शेन मिंजियाओ, लो सोंग, पेंगलियांग और जाओ मानियन को केवल कुन के जंगल द्वारा प्रतिबंधित किया जा रहा था इससे उनके युद्ध कौशल पर उतना प्रभाव नहीं पड़ा आग की लपटे जंगल से तकराने के साथ, अब वे हर जगह आग की लपटों बाले जंगल में फस गए थे लपटे हर जगह थी, इसमें जोड़ने के लिए अभी भी कुछ पोधे थे जिन्हें जलाना बाकी था फन से हुए लोग आग की लप्टों के जंगल से बचना चाहें तो थोड़ा मुश्किल होगा वे निश्चित रूप से शातिर हैं, चेन बिंग्जियाओ को आखिरकार उनकी योजना समझ में आ गई अगने तत्व पादब तत्व को रोकने में बहुत सक्षम था जैसे ही आग की लप्टों ने पौधों को छुआ, वे जल कर राख हो गए इंपीरियल कॉलेज के लोगों ने आग की लप्टों का जंगल बनाने के लिए इस तरह के निरोधक सिध्धान का इस्तमाल किया था यह प्रभाव छात्रों में से किसी एक पर सिर्फ एक तेज मुठी फैंकने से कहीं अधिक प्रभावी था लाल रंग के जंगल ने पहले ही शेन मिंग्जियाओ और उनके लोगों को अपनी चपेट में ले लिया था उसके अंदर किस तरह की स्थिती पैदा हो रही थी यह कोई नहीं जानता था लप्ते बहुत जल्दी जल उठी काली राख ने अभी भी बढ़ती बेलों के रूप को बनाय रखा लेकिन हलके से उपर की और बहने वाले गर्म बहाव के साथ बे तुरंक चिल गए और उखड गए विशाल जंगल जल कर खाक हो गया था फायर फिस्ट की लप्ते धीरे धीरे शांत हो गई और बुझ गई लोगों की भीड इस पर चर्चा कर ही रही थी कि अचानक सभी को यह एहसास हुआ की गड़बड़ी के बीच में कुछ मंडरा रहा है जब उन्होंने ध्यान से देखा तो यह सपश्ट हो गया कि वह वस्तु ठीक एक पत्थर का गोला था यह पत्थर का गोला द्रिटा से पूरे क्षेत्र को कबर कर रहा था यह इंटरमेडियेट अर्थ मैजिक रॉक ब्लॉक है चेन बिंग्जियाओ खुशी से जूम पुठा ऐसा लग रहा था कि चारों पूरी तरह से तयार नहीं थे लो सांग ने अंत में उन हाथों को नीचे रख दिया जो इसका समर्थन कर रहे थे उसके मोटे गालों में थोड़ी ठकान दिख रही थी उन्होंने आग की लप्टों के हमले को पूरी तरह से रोकने के लिए रॉक ब्लॉक के बचाव का इस्तिमाल किया था कुन की जेल का जलना भी स्वाभाविक रूप से रुक गया था खर्च की गई यह सारी उर्जा स्वाभाविक रूप से उसे प्रभाविक करेगी तो वास्तव में आपके पास कुछ क्षमता थी जब आप हर रोज दिखावा कर रहे थे शेन मिंग्जियाओ ने लो सौंग के संरक्षन में अपना इंटरमेडियेट मैजिक भी पूरा किया था शेन मिंग्जियाओ ने अपना बिंड मैजिक डाला जली हुई राख में एक उनमत हवा चलने लगी अखाडे से बहते हुए इसने राख की धूल को उठा लिया हवा तेज और तेज हो गई हाला कि हवा अद्रिश थी लेकिन उसके अंदर धूल उढ़ने के साथ आप उसके रूप की रूपरेखा देख सकते थे यहाँ बवंदर का भयंकर खोमता हुआ फन था बवंदर कम से कम दो मीटर चोड़ा था और शेन मिंग्जियाओ के नियंत्रण में इंपिरियल कॉलेज के लोगों की ओर बढ़ने लगा यहाँ हिंसक था क्योंकि यहाँ उनकी ओर बढ़ा अपने सामने के सभी लोगों को अपने ही क्षेतर में टुक्रे-टुक्रे करने में सक्षम था हम्फ मैं इसका ध्यान रखूंगा दूसरी तरफ सफेद कपड़े पहने लियाओ मिंगक सुआन ने अपने होठों को सिकोड लिया उसके शरीर पर कपड़े तैरने लगे साथ ही उसके पैरों से हवा की एक धारा निकली वे दोनों बायू के स्वामी थे लियाओ मिंगक सुआन शेन मिंग्जियाओ के साथ हवाओ की लडाई करना चाहता था विंड डिस्क टोरनाडो जल्दी से अपने स्टार एटलस से निकल गया शेन मिंग्जियाओ का बवंडर अभी मैदान के आधे हिस्से को पार नहीं कर पाया था जब लियाओ मिंगक सुआन के हाथ ने एक समान बवंडर छोड़ा दो बवंडर उनके चारों और घूम रहे थे और विप्रीत दिशाओं में हिंसक रूप से खूमने लगे जब अंत में दोनों तकराएं तो पूरा अखाड़ा अचानक खामोश हो गया अब तुम हवा का एक अंश भी महसूस नहीं कर सकते थे अगले ही पल जिस स्थान पर दो बवंडर तकराएं उसने एक नई ध्वनी को जन्म दिया ऐसा लग रहा था कि दोनों फन्द आपस में मिल गए हो और उनकी जगह एक नए चकरवात ने ले ली हो केंदर के रूप में वे जिस स्थान पर टकराएं वह सभी दिशाओं में करूरता से फैलने लगा ड्राइविंग हवा पूरी तरह से अनरगल थी जब यह चिलाया तो इसने दोनों पक्षों के लोगों को पकड़ लिया उन सभी को हवा में उड़ा दिया गया सौभागय से युद्ध के मैदान के किनारों में एक नरम जल अवरोधक था जो उनकी रक्षा कर रहा था या चक्रवात जिसने दोनों पक्षों को उड़ा दिया उनकी कई हट्डिया तूट गई होंगी वे वास्तव में मोचन से परेमूर्ख हैं उन्हें हवा की विशेश्टाओं के बारे में कोई समझ नहीं है अखाडे के नीचे लू जेंगे ने हडबडाहट में लियाओ मिंगक सुवान की हवा को तिरसकार से देखा लू यमिंग ने भी अपनी भौहें उठाई इस तरह की चीजें जहां दोनों पक्षारते हैं अक्सर नहीं होनी चाहिए अगर उन्होंने अपने बल पर भरोसा किया होता तो वे इस बार जीत को मजबूती से थाम लेते उनके वापस उठने के बाद जेंग मिंग्यू ने लियाओ मिंगक सुवान को जम कर घूरा और कहा मेरी आग्या सुनो लियाओ मिंध शुवान ने खड़े होते ही अपनी कमर पकड़ली उनका चहरा कड़वा था सौभागय से सभी इंटर्मेडियेट्स तर पर थे इस प्रकार का हमला भारी नहीं था और यह इतना गंभीर भी नहीं था कि वे युद से हाथ दो बैठे मोफैन, म्यूनूजियाओ, सोमजिया और जेंग बिंजियाओ, तुम चारों जाओ तयारी करो भुहान ने चार छात्रों का नाम लेते हुए अखाडे में लड़ाई देखी पिछले कुछ समय से अखाडे पर लड़ाई चल रही थी उन चारों ने मोफैन की अपेक्षाओं को धोखा नहीं दिया, यह दौर निश्चित रूप से हार गया ताकत के मामले में दोनों पक्ष बराबरी पर थे हाला कि वे सभी जादू के अपने दो तत्वों का उप्योग करने में बहुत माहिर थे टीमवर्ग के मामले में परल इंस्टिट्यूट के चार लोग सबश्ट रूप से बहुत अधिक अराजक थे इस मुद्दे की पहचान गुहान ने युगो पहले की थी इस प्रकार जब उसने मोफैन सहित चार और लोगों का नाम लिया तो गुहान खुद को और अधिक चिन्तित महसूस करने से रोप नहीं सका उन्हें चिन्ता थी कि वे इस समस्या के कारण अगले दौर में भी हार जाएंगे श्री गुहान चिन्ता मत करो हम निश्चित रूप से उन्हें हरा देंगे सौन्जिया ने इमानदारी से कहा ठीक है अपना ख्याल रखना बस तुम क्या कर रहे हो सोल शैडो नेल उस लड़की को क्यो नहीं रोप पाई जो आग का इस्तिमाल कर सकती थी शेन मिंग्जियाओ ने अनिच्छा से पेंगलियां से कहा पेंगलियां अवाक रह गए जब वह अखाडे से नीचे कुतरी तो ऐसा लगा जैसे वह शेन मिंग्जियाओ को कोई चहरा नहीं देना चाहती थी क्योंकि उसने जवाब दिया क्या हमारे हारने का कारण मेरी गलती थी हताशा में समोह में लोटते ही शेन मिंग्जियाओ का चहरा तुरंत दूग गया पेंगलियां भी ठंडेपन से मुस्कुरा रही थी वह शेन मिंग्जियाओ के सामने मोर्चा नहीं रखना चाहते थे किसी भी तरह से उन्होंने यह नहीं सोचा था कि इस शेन मिंग्जियाओं के पास शुरुवात करने की बहुत शमता थी लो सोंग और भी बुरा था जू डालॉन ने बाद में कुछ मजाकिया शब्द कहे थे जिसके कारण वह लगधग अखाडे में बापस आ गए और एक और लडाई शुरू कर दी इसने उसे बहुत अधिक प्रोधत कर दिया ठीक है जाओ और किनारे पर आराम करो गुहान ने उन कुछ लोगों को सलाह दी जो वर्तमान में अपने आंतरिक संधर्श की देखभाल कर रहे थे मिस्टर गुहान मुझे अगले दौर में उपर जाने दो मुझे में अभी भी कुछ शक्ती है जिसे मुझे अभी प्रकट करना था शेन मिंग्जियाओ ने तुरंट मिस्टर गुहान से पूछा शेन मिंग्जियाओ इससे खुश नहीं थे एक पहलू में यह इसलिए था क्योंकि पैंगलियांग शैडो एलिमेंट का एक छोटा सा टुकडा था वह जाओ मानियन की निश्क्रिय युद्ध शैली से भी खुश नहीं थे इन दो लोगों को विनमय छात्रों के रूप में कैसे चुना गया व्याभारिक मुकाबले की बात आने पर वे बेकार थे यह दो बनाम चार जैसा था वे हारे न होते तो अजीब होता गुहान ने कहा लोगों के अगले दौर की पुश्टी हो गई है यह मो फैन मियू नुजियाओ, सोंग्जियाओ और जेंग बिंग्जियाओ है तुम उस दिखावटी मो फैन के जाने के बजाए मुझे अगले राउंड में जाने के लिए कह सकते हो मिस्टर गुहान, मैं निश्चित रूप से हमारे लिए अगला राउंड जीतूंगा या ऐसा हो सकता है कि आपको लगता है कि हम दोनों राउंड हार जाएंगे शेन मिंग्जियाओ का मूर स्पष्ट रूप से प्रभावित था और वह अब दिखावा नहीं कर रहा था या गुहान ने मो फैन की ओर देखा और फिर वापस शेन मिंग्जियाओ की ओर देखा जो बहुक ब्रिटनिश्चित थे उनकी लड़ाई से शेन मिंग्जियाओ की ताकत वास्तव में चारों में सबसे मजबूत थी हलाकि नुकसान नुकसान था गुहान के पास मो फैन को खड़े होने का कुई कारण नहीं था श्री गुहान इन चार चात्रों के बीच अनुकूलता थोड़ी कम है इंपीरियल कॉलेज स्पष्ट रूप से तयार होकर आया था हमारे चात्रों और उनके चात्रों के बीच बहुत अधिक अंतर नहीं है लेकिन अनुकूलता और टीम वर्ग के मामले में वे बहुत दूर है हमारी तुलना में अधिक उत्कृष्ट जेंग बिंग्जियाओ एक संबन करता है और मो फैन भी दो लोग जिनकी प्रमुक संबन है वे एक ही क्षेतर में होने पर उतने प्रभावी नहीं है श्री ली जिंग ने कहा गुहान और क्यू युहुआ से पहले लीजिंग इंपीरियल कॉलेज में आये थे वह मुख्य रूप से एक स्चेंजों के बीच संचार के लिए जिम्मेदार था मो फैन आज सुभा वहां नहीं थे इसलिए उन्हें नहीं पता था कि टीम की देखभाल करने वाला एक और शिक्षक था यह महिला शिक्षिका शेन मिंगक सियाओ का पक्ष लेती हुई दिखाई दी उसने आग में तेल डाला जबकि गुहान थोड़ा जिजक रहा था बात यह थी गुहान ने भी सोचा कि श्री ली जिनके पास एक अच्छी बात है दूसरे समोह के चार लोगों में से दो के पास उनके प्राथमिक तत्व के रूप में समन था वह यह नहीं कह रहा था कि सम्मनिंग तत्व खराब था यह सिर्फ इतना है अगर इसे विपरीत पक्ष द्वारा काउंटर किया गया था हाला कि चूंकी किसी और ने उस स्थान को देने की पहल की तो वह भी अच्छा था जेंग बिंग्जियाओ क्या आप सुनिष्चित हैं कि आप ऐसा करना चाहते हैं मिस्टर गुहान ने थोड़ा आश्चर्य महसूस करते हुए पूछा चिंता मत करो चिंता मत करो यह सब हमारी जीत के लिए है चूंकि शेंग बिंग्जियाओ का मानना है कि वह जीत सकता है तो मैं भी अपनी जगह छोड़ सकता हूँ जेन बिंगजियाओ उस स्थान के लिए लड़ना नहीं चाहता था क्योंकि वह एक विचारशील उपस्थिती प्रदर्शित करता था मोफैन और जेन बिंगजियाओ को सहपाथी माना जा सकता है जब उन्होंने सम्मनिंग एलिमेंट के 6 लोगों के बारे में बात की तो मोफैन के खिलाफ लड़ने वाला एक मात्रव्यक्ती जेन बिंगक सियाओ था अग्या लोग केवल उनका सम्मान कर सकते थे फिर आगे बढ़ो सुनिश्चित करो कि तुम इस बार नहीं हारोगे क्यों युहुआ ने कहा चिनता मत करो मैं निश्चित रूप से नहीं करूँगा शेन मिंग्जियाओ ने विश्वास के साथ कहा शेन मिंग्जियाओ अब और अधिक तयार थे जब उन्होंने उसी टीम में बीमार मोफैन को देखा तो उन्होंने पेंगलियान को याद किया जो उनके लिए एक बड़ी बाधा थी उसने तुरंत खराब रवये के साथ मोफ फैन से कहा बहतर होगा कि आप मेरे निर्देशों को बाद में सुने अपने दम पर कोई निर्णय न ले अगर हम हार गए तो आप हमें इसकी भरपाई नहीं कर पाएंगे यह है कुछ ऐसा जो हमारे पूरे परल इंस्टिक्यूट की प्रतिश्था को प्रभावित करता है अतीत में मुझे लगा कि तुम थोड़े आंकारी हो किसने सोचा होगा कि तुम इतने बेशर्म होगे अगर तुम पर्याप्त मजबूत नहीं हो तो तुम बेच पर क्यों नहीं बैठ जाते क्या बात है आख मूंद कर इधर उधर उचर रहे हो तुमने किसी और के अच्छे स्वभाव का भी फाइदा उठाया और उन्हें अपने लिए अपनी जगह छोड़नी पड़ी मो फैन को पता था कि शेन मिंगक सियाओ उनके खिलाफ थे और उनके रवये को देखने के बाद उन्होंने थोड़ा भी बिनमर नहीं होने का फैसला किया बस आप पर क्या विचार किया जा सकता है मुझे समझ में नहीं आता कि स्कूल आप जैसे किसी को कैसे दे सकता है एक बेकार जो केवल भीड को खुश करना जानता है बिनमय के लिए यहां आए शेन मिंग्जियाओ चिलाया मो फैन ने शेन मिंग्जियाओ के साथ लड़ाई जारी नहीं रखी वह मिंग्जियाओ के साथ चल कर आया मूल रूप से मो फैन ने सोचा कि लोग सांग सबसे अधिक परिशान करने वाला व्यपती था वह लड़का शेन मिंग्जियाओ और भी गुरा था बहतर होगा कि वह अच्छी महक वाली मूनुजियाओ के करीब खड़ा हो जाए ताकि वह दोनों की घ्रिनित गंध को दूर कर सके शेन मिंग्जियाओ मो फैन पर फिदा थे जैसे ही उसने मो फैन और मुनुजियाओ को हंस्ते और बात करते देखा उसका चहरा और भी डूग गया मुनुजियाओ का शेन मिंग्जियाओ का पीछा कुछ ऐसा था जिसके बारे में पूरा स्कूल जानता था मो फैन के प्रती उनकी अत्यधिक नापसंदगी का प्रमुख कारण मो फैन का मुनुजियाओ के बहुत करीब होना था उसे समझ में नहीं आया कि मुनुजियाओ इतने उत्कृष्ट व्यक्तित वाली देवी जैसी व्यक्ति वास्तव में मो फैन जैसे बदमाश को अपने पास क्यों रहने देगी ऐसा इसलिए होना चाहिए क्योंकि उसका स्वभाव अच्छा था और वह किसी के बारे में बुरी बात नहीं करना चाहती थी इसलिए उसने इस बेशर्म आदमी को घूमने दिया जियो जियो जब समय आएगा तो प्रिप्या मुझे और सुरक्षा देना सुनिश्चित करें अगर मैं जादू के उपकरन का उपयोग नहीं कर सकता तो मेरे पास मूल रूप से कोई रक्षाक्मक तरीका नहीं है मो फैन ने मुनुजियाओं से बार बार कहा मुनुजियाओं ने उसे नजरंदाज कर दिया उसके साथ उसका रिष्टा अभी उस थिती तक नहीं पहुंचा था जहां उसे उसका नाम इतनी आत्मेता से लेने की अनुमती थी अलाकि यह लड़का बिल्कुल भी शर्मिला नहीं था बाए से दाएं वह उसे जियो जियो कहता रहेगा यह सुनकर उसे शर्मिन्दगी महसूस हुई और जब उन्होंने सहकिराय पर अपनी जगहली तो एंटूटू को वापस खीच कर न ले जाने का उसे बास्तव में पच्चतावा हुआ बहतर होगा आप इस प्रतियोगिता में अपनी पूरी ताकत लगा दें अगर हम एक बार और हार गए तो हमारे स्कूल में कोई चहरा नहीं रहेगा मुनूजियाओ खुद को मूफैन को फुस्फुसाए बिना नहीं रोग सकी मूनूजियाओ जानती थी कि मूफैन तीन अलग-अलग तत्वों का उप्योग करने में सक्षम है चुंकि वर्तमान स्थिती स्कूल की प्रतिष्था से संबंधित थी इसलिए उन्हें इस लड़ाई में पूरी ताकत जोग देनी चाहिए हम देखेंगे मैं वास्तव में नहीं चाहता कि बहुत से लोग मेरी शांदार प्रतिभा के बारे में जाने मोफैन ने फुस्फुसाया लेकिन उसके शब्दों के साथ बेशर्म लहजे ने मुनुजियाओ को पूरी तरह से अवाग कर दिया जिन लोगों को उन्होंने पहले दौर में बाहर भेजा था उन्हें बास्तव में बहुत मजबूत नहीं माना जा सकता मैं यह मानने से इंकार करता हूँ कि इंपीरियल कॉलेज में केबल इतनी ही च्शमता होगी सोंग जिया ने कहा उन शब्दों के कारण शेन मिंजियाओ को बहुत अजीब लगा मुझे भी ऐसा लगता है मुनुजियाओ ने सहमती में सिरहिलाए मोफैन तुम्हारे पास सम्मन और लाइटनिंग एलिमेंट है है न ऐसा लग रहा था कि सोंग जिया के पास कमान संभालने की स्वाभाविक शमता है भले ही शेन मिंजियाओ मुझूद थे फिर भी उन्होंने समोह के नेता का पद संभाला और पूछा आपके बुलाए गए जानवर की ताकत कैसी है मोफैन ने गंभीरता से कहा यह योध्धा स्तर से केवल एक कदम दूर है हम्फ इस तरह की लडाई में यह मूल रूप से पूरी तरह से बेकार है शेन मिंग जियाओ मोफैन पर मौखिक रूप से हमला करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देना चाहते थे हाला कि सॉंग जिया ने अपनी भौहें टेड़ी कर ली और पूछा आपके अनुबंधित जानवर के बारे में क्या अनुबंधित जानवर एक शक्ती थी जो मध्यवर्ती स्तर के समंद्स से संबंधित थी इसने एक संबनर को एक युवा जादूई जानवर के साथ एक अनुबंध में प्रवेश करने की अनुमती दी यह जादूई जानवर को अनुबंधित जानवर में बदल देगा intermediate elemental magic पर भरोसा कर सकता था शेन मिंदक सियाओ के पास कई शिकायते थी उसे समझ नहीं आया कि इस तरह का कच्रा उसके shadow beast को कैसे चुड़ा सकता है या कैसे उसे एक विनमय छात्र के रूप में चुना गया जैसा कि सोम जियादवारा मो फैन से पूछताच की जा रही थी वह थ इसे में उन्हें थोड़ी दिक्कत होगी आखिरकार उन्होंने वास्तव में अपने सम्मन तत्व पर कोई प्रक्ति नहीं की थी रहने भी दो एक समय में एक ही कदम उनका lightning element सबसे अधिक संभावना सब कुछ से निपटने में सक्षम था अगर परल इंस्टिट्यूट में केवल इतनी ही क्षमता है तो आप चारों उनसे निपटने के लिए परियाप्थ होंगे लू यमिंग में मुस्कराते हुए कहा पहले दौर में जो समोह बाहर भेजा गया था वह ताकक के मामले में केवल बीच में था अगर परल इंस्टिट्यूट पहले दौर में भेजे गए लोगों से निपटने में सक्षम नहीं था तो वे दूसरे दौर में जीत हासिल करने के बारे में भूल सकते थे शिक्षक मुझे जाने दो उसीक्षन छत्र के बाहर से बर्फ के क्रिस्टल की घंटी जैसी एक सुन्दर आवास सुनाई दी सबकी निगाहें तुरंत छत्र के नीचे बैठी लड़की पर जाटी की छत्र काफी बड़ा था और सीडियों के अंधेरे कोने पर था दो पहर की तेज धूप के नीचे ज्यादातर लोगों को पता ही नहीं चला कि वहाँ एक लड़की सुगंधित बर्फ के कमल की तरह चुपचाप बैठी थी यह तब तक नहीं था जब तक वह खड़ी नहीं हुई उसकी अवर्णनिय ठंडी आभा धीरे-धीरे सभी दिशाओं में फैल गई लोगों ने पाया कि इंपीरियल कॉलेज की तीन वास्तव में इतनी अविश्वसनिय रूप से सुन्दर लड़की थी जैसे ही वह धूप में बाहर निकली ऐसा लगा जैसे धधकता सूरच थोड़ा कम हो गया हो मंद बर्फीले कोहरे को जला दिया गया था और उसकी अविश्वसनिय आकरिती और उसके नाजुक पैरों के चारों को लिप्टे बर्फ के सफेद जूटे का पता चला था उसके गोल सीधे लंबे पैर उसके लंबे बिंडब्रेकर से आधे ढके हुए थे स्नो भाइट बिंडब्रेकर ने उसकी आश्चर यजनक वक्रों को रेखांकित करते हुए उसकी तवचा को गले लगा लिया उसकी कमर इतनी पतली थी कि दूसरे लोग उसके पास जाकर चुटकी लेना चाहते थे उसकी चाती बहुत बड़ी नहीं थी लेकिन उसके नाजुक शरीर के कारण उसकी रेश्मी कमीज के नीचे उसकी दो चोटिया फूली हुई दिखाई देती थी उसका फिगर असाधारन रूप से उत्कृष्ट था लेकिन लोगों को बास्तव में अचंभित करने वाला उसका परिश्कृत रंग था उसके चहरे के भाव इतने सुंदर थे कि ऐसा लगता था जैसे वह किसी चित्र से बाहर निकल आई हो आप उसमें एक पी दोश नहीं पा सकते थे अगर आपको उसके चहरे के एक हिस्से को इंगित करना था जो सही नहीं था तो यहाँ अकेला और थंडा भाव था अलाकि वह अभी भी उसकी बरफीली सुंदरता का एक हिस्सा था उसके चांदी स्फेद बाल भयंकर धूप में बेहद आकर शक थे उसी समय उसकी बरफस्फेद वचा प्रकाश को प्रतिबिंबित करती हुई दिखाई दी जिससे उसे एक ही समय में एक अलग तरह का स्वभाव मिल गया लोगों को यहाँ अंतर करने में कठिनाई हो रही थी कि वह चुलबुली थी या एक स्वतंत्र सुंदरता जब लड़की बाहर चली गई तो उसने न केवल इंपीरियल कॉलेज के सभी लोगों का बलकि अन्य विश्व विध्यालियों के छात्रों और शिक्षकों का भी पूरा ध्यान खीजा मूल रूप से हर कोई सोचता था कि परल इंस्टिट्यूट से बुने हुए सूती कपड़े पहनने वाली लड़की बेहत आकरशक थी लेकिन कौन जानता था कि इंपीरियल कॉलेज ने एक ऐसी लड़की को छुपाया था जिसका रूप और आभा उसे पूरी तरह दबा दी गई थी निंशु वे तुम्हारे बाहर आने के लिए परियाप्त नहीं है हम उनकी देखभाल अपने दम पर कर सकते हैं लू जेंगे ने तुरंट उसका अभिवादन किया एहसान जताने के इरादे से उसके चहरे पर मुस्कान आ गई लू जेंगे को देखने के बाद जाओ मिंग्यू नामक व्यक्ति को गुस्सा आने लगा बहुत ही लुभावनी इस लड़की का उस पर कोई अच्छा प्रभाव नहीं पड़ा सच में लू जेंगे प्रत्यक्ष थे अन्य कुछ छात्र भी कुछ कहना चाहते थे लेकिन जब उन्होंने उसकी खंडी अभिव्यक्ति देखी तो उन्होंने उन बिचारों को दूर कर दिया अगर कोई लड़की केवल सुन्दर थी तो उसकी एक मात्रक्षमता अन्य पुरुशों का ध्यान आकरशित करना थी वास्तव में अपने आपको इन पुरुशों से उपर रखने के लिए जो असाधारन थे और एक ऐसी उम्र में थे जहाँ वे इधर उधर खेलते थे आपको उस ताकत को समझने के साथ साथ सुन्दरता भी रखनी थी जिससे पुरुश आपकी ओर देखते थे यहां तक कि अगर जू डालॉंग लू जेंगे और लियाओ मिंदक सुवान काफी अहंकारी थे तब भी वे अपने कप्तान म्यू निंशुए का सामना करते समय एक पिछलगू की तरह काम करेंगे या वे अलग और उदासीन होने का नाटक करेंगे मुनिंशुए क्या आप सुनिश्चित हैं कि आप जाना चाहती हैं लू युमिंग ने इमानदारी से पूछा हम्मक म्यू निकनक्सियू ने युद्ध के मैदान की ओर जाते हुए कुछ भी सपष्ट नहीं किया जियो जिंगे नाम का वह व्यक्ति जो बाहर भेजे जा रहे चार लोगों में से एक था बेशर्मी से मुस्कुरा रहा था और उसने मजबूती से अपना स्थान दे दिया हाँ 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 उन्हें देखने दो की एक सच्ची प्रतिभा क्या है लू जिंगे ने कहा यह देख अन्य विश्व विद्यालियों के छात्र अवाक रह गए इंपीरियल कॉलेज के छात्रों द्वारा प्रदर्शित शिष्टाचार से चांदी के बालों वाली सुन्दरी वास्तव में उनकी कप्तान थी क्या बिल्ली है वे सुबह इतनी देर तक लड़ते रहे फिर भी पता चला कि उनके कप्तान ने खुद को नहीं दिखाया था यह वास्तव में उन्हें एक एक स्चेंज की काफी विफलता बना देता है शिट यह लड़की मेरे सपनों में मेरे सबसे आदश व्यक्ती की तरह दिखती है उसे देखने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि बाकी लड़कियां सिर्फ तैरते हुए बादल है उर्ते बादल से तुम्हारा क्या मतलब है? जो युतोंग मैं आज तुम्हें जरूर मार डालूंगा आसपास का अखाडा इस पर चर्चा करता रहा यहां तक की फुफकारने की भी आवाजें आने लगी इसने सोचा होगा कि इंपीरियल कॉलेज का कप्तान वास्तव में इतनी मोहक लड़की थी परल इंस्टिट्यूट की तरफ जाओ मान्यन और लो सोम जैसे सथी लोगों की निगाहें लगभग इंपीरियल कॉलेज की तरफ पुर गई शिट हमने एक दूसरे को एक साल से ज्यादा नहीं देखा है वह और भी खूबसूरत हो गई है यहां तक कि मोह फैन जैसे गंभीर व्यक्ति को भी फुस्पुसाते हुए अपनी लार पोंचनी पड़ी अगर यह प्राचीन काल था तो सामन्तों के बीच युद्ध शुरू करने के लिए इस तरह की उपस्थिती परियाप्त होगी वे निश्चत रूप से एक नर्भखशक थे जो बहुत से लोगों को चोट पहुचाने में सक्षम थे जिसके बारे में बात करते हुए जब से मुनिंशुय के साथ युवावस्था में भाग गया मोफैन के पास उससे मिलने का कोई अन्य अफसर नहीं था हले ही उन्हें पडोसी माना जा सकता था मुनिंशुयोवन से पहले भी बहुत सुंदर थी अब वह इतनी सुंदर थी कि ऐसा लगता था जैसे एक कमल की परी एक चितर से बाहर निकल आई हो मोफैन को वास्तव में इस बात का पच्टावा हुआ कि उसने उसे ठीक से धमाका नहीं किया एक बार चावल पक जाने के बाद मियू जोयून के बुलक्रैप की परवाह कौन करेगा इसका तस्क हम वास्तव में यहां व्यर्थ नहीं आए अगर मुझे वह लड़की मिल जाती तो मैं अपनी सारी संपत्तिक होने को भी तयार होता मैंने फैसला किया है वह वह लड़की है जिसे मैं जाव मान्यन अपने अधीन कर लूँगा जाव मान्यन ने यह गंभीर वादा करते हुए कहा मैं? मैं भी मैं अपनी साधना को अपंग करने के लिए भी तयार हूँ, जेंग बिंग्जियाओ जल्दी से मान गए पेंग लियांग ने सहमती में सिर हिलाया अतीत में जब यह चुलबुला शेन मिंग्जियाओ एक सुन्दर्ता को देखता था, तो वह अज्यानता का नाटक करता था इस बार वह दिखावा करने में सक्षम नहीं था, उसकी आखे म्यू निंग्शुए के शरीर से दूर नहीं जा सकती थी तुम लोग इसके बारे में भूल सकते हो, मोफैन ने अपनी लार पहुची क्यों? क्या वह लड़की ले ली गई है? पेंगलियांग ने पूछा हाँ, वह मेरी पत्नी है, मोफैन ने गंभीरता से कहा ऐसा बेशर्म इनसान उन्होंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा था जब मोफैन ने कहा कि यह देवी जैसी सुन्दरता उसकी पत्नी थी, तो हर कोई द्रिगता से उसकी इस तरह की तारीफ करने में सक्षम था ठीक है, ठीक है, मैं तुम लोगों को हमारे स्कूल के सम्मान के लिए लड़ने के लिए लाया था न कि एक महिला के लिए आपस में लड़ने और शुरू करने से पहले हारने के लिए गुहान ने बीच में टोका मूल रूप से मुझे लगा था कि हमारे पास अभी भी जीतने का मौका है अब ऐसा लगता है कि हम वास्तव में अपनी सारी प्रतिष्ठा खो देंगे श्रीली जिंग ने आभरी वह अन्यशिक्षकों से पहले यहां आया था और मुनिंग्शु की ताकत देखी थी एक बार जब उसने एक चाल चली तो यह संभाबना थी कि वह अपनी तरफ से सभी को दबाना शुरू कर देगी चुंकि हमने परियाप्त देखा है तो हम सोच सकते हैं कि हम उनके खिलाफ कैसे लड़ने जा रहे हैं सोंग्जिया ने तेजी से बात की मो फैन ने सबकी तरफ देखा मो फैन म्यू निंग्शुए के लिए अपनी भावनाओं को छुपा नहीं रहा था जबकि शेन मिंग्जियाओ अधिक नतली थे जहस पश्ट था कि वह उसे देखते ही लखख बेहोश हो गया था फिर भी वह अभी भी इन सबकी परवाह न करने का नाटक कर रहा था क्योंकि उसने मियू नूजियाओ का पक्ष लेने के अपने प्रयासों को जारी रखा था मियू नूजियाओ पहले की तरह ही बहुत आलसी थी इन दो निश्प्रान लोगों की परवाह करने के लिए भी आलसी थी इसके बजाए वह चांदी के बालों वाली मुनिंग्शुए को ध्यान से देखते हुए अपने पहरे पर थी वह सिर्फ लड़कियों की आभा से बता पा रही थी कि उसकी ताकत अविश्वस्निय थी भले ही वह जानबूच कर अपनी आभा नहीं छोड़ रही थी फिर भी वह अपने परिवेश के तापमान को प्रभावित करने में सक्षम थी मुनुजियाओं ने अपने वरिष्टों से सुना था कि कुछ विशेश जादूगर एक आश्चर्यजनक सहच उफार के साथ पैदा हुए थे उसने मान लिया कि इंपीरियल कॉलेज का कप्तान ठीक उसी तरह का व्यक्ति था सावधान रहना वह निश्चित रूप से एक बर्फ जादूगर होगी जब हम युद्ध में होंगे तो मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा और उसे प्रतिबंधित करूँगा तुम लोग जाओ और जितनी जल्दी हो सके अन्य लोगों से निपतो ताकि हम हाथ मिला सकें और उससे निपट सकें सौंग जिया ने आदेश दिया उसकी धार्णा किसी भी तरह से मुनुजियाओं से कमतर नहीं थी वो सपष्ट रूप से यह महसूस करने में सक्षम थी कि मुनिंग्शु की तात्विक उर्जा अन्य लोगों से अलग थी अगनी और बर्फ हमेशा परसपर सन्यमित रहे हैं एक आग के जादुगर के रूप में सोंग्जिया निश्चित रूप से दूसरे पक्ष को ठीक से नियंत्रित करने में सक्षम होगा समझा शेन मिंग्जियाओं और मियो नुजियाओं ने एक साथ सिरहिलाया मोफैन अभी भी बगल में खड़ी अपनी पत्मी मुनिंग्शु को ध्यान से देख रहा था चुरुआत में ही मोफैन वास्तव में मुनिंग्शुए के उत्प्रिष्ट सहज उफार के प्रती बहुत शंकालु था उसे समझ नहीं आया कि वो सिटी में इतने सारे लोग क्यों हैं जो उसकी इतनी प्रशन्सा करते हैं हाला कि अब उसके पास एलिमेंटल स्पिरिट सीड्स का अनुभव था और अंत में यह समझने में सक्षम था कि यह लड़की कितनी भयानक थी उसकी भयानक बर्फ शायद उतनी सरल नहीं थी जितनी की मात्र एक प्राकृतिक आत्मा पीज होना जब वह अखाडे पर चली तो वह जमीन जहां उसने संगनित थंड पर कदम रखा उसने कोई जादू नहीं किया नहीं उसने कोई बर्फ का प्रभामंडल छोड़ा उसने जो कुछ किया वह चल रहा था वह एक आइस एंप्रेस की तरह थी वह हर जगह एक आइस डोमेन थी इस तरह के जन्मजात उपहार वाला एक जादूगर कुछ ऐसा था जिसे मोफ फैन ने परल इंस्टिट्यूट में कभी नहीं देखा था क्या आप चाहते हैं कि मैं फॉर्मेशन बनाओ लू जेंगे ने मोफ निंगक्सियू से पूछा कि वह उसके साथ एहसान जताने के लिए आया है मोफ फैन सिर हिलाया उसकी बरफीली साफ आखें प्रतिद्वंधवी की तरफ मोफ फैन को पार कर गई और ऐसा लगा जैसे वह थोड़ा सोच रही थी मोफ फैन को यहां एक विनमय छात्र के रूप में देखकर मुनिंशु हैरान रह गई थी उस विसमयकारी द्रिश्य को याद करते हुए जहां मोफ फैन ने यू आंग को हराया था मुनिंशुए यह सोचने से खुद को रोक नहीं सकती थी कि परलर इंस्टिट्यूट में रहने के दौरान मोफ फैन किस तरह के दाएरे में पहुँच गए थे सबसे खास बात यह थी कि वह उसकी काबिलियत से वाकिफ थी वह अपनी टीम को परलर इंस्टिट्यूट के खिलाफ हारते हुए नहीं देखना चाहती थी यहां तक कि अगर परिणाम समान था तो यह इंपीरियल कॉलेज के लिए बहुत बड़ा अपमान होगा आइस स्प्रेड मुनिंग्शुए थोड़ा पीछे हट गई उसके सफेध हाथों से एक बरफीली चमक नीचे सरक रही थी उसने धीरे से होठोन से फूंक मारी जो अंगिनत लोगों को उत्तेजित कर सकती थी धंड उड़ गई और स्पार्कलिंग पाउडर पूरे क्षेतर में फैल गया धंडी हवा तुरंट पूरे वातावर्ण में फैल गई जमीम पर मूल रूप से थोड़ा सा पाला था और बरफीले मलमल की तरहे लग रहा था हलांकि म्यू निंग्शुए द्वारा आइस स्प्रेड का उप्योग करने के बाद फ्रॉस्ट बोस्टन आईवी की तरहे एक जीवित पौधे में बदल गया था क्योंकि यह चारों और घनी रूप से फैलने लगा था रेतीला रनक्षेत्र पल भर में पाला और सिकुड गया था चारों और सफ्रेडी थी यहां तक की युद्ध के मैदान में वाटर बैरियर का बचा हुआ पानी भी बर्फ में बदल गया था इस तरह के अविश्वसनिय परिवर्तन पर सभी के भाव बहुत बदल गए क्या? क्या यह वास्तव में एक आइस डोमेन है अखाडे के नीचे गुहान क्यू युहुआ और ली जिन ने इस घटना को विस्मय से देखा उन्होंने इस तरह के डोमेन वाले उननत्स्तर और सोल्ग्रेड एलिमेंटल बीजों के नीचे किसी के बारे में कभी नहीं सुना था एक डोमेन जैसी ख्षमता हमेशा उननत्स्तर में दिखाई देती है उनमें से सबसे क्लासिक शैडो एलिमेंट का उन्वाएक्स रेइन था उन्वाएक्स रेइन छाया जीवों और छाया प्रकार की चीजों के बाहर हर तत्व को दबाने में सक्षम था इसके अलावा यह छाया क्षमताओं को काफी हद तक बढ़ाने में भी सक्षम था इसकी शक्ति कुछ ऐसी थी जिसे मो फैन ने व्यक्तिगत रूप से अनुभव किया था अन्य तत्वों के पास समान रूप से डोमेन है हाला कि एलिमेंटल डोमेन आमतोर पर कुछ ऐसा था जो आपके एलिमेंटल सीड के सोल ग्रेड तक पहुँचने के बाद ही अस्तित्व में था मुनिंशु जैसे एक मध्यवर्ती जादूगर के पास ऐसी क्षमता थी क्या इसका मतलब यह नहीं था कि वह मूल रूप से अपने स्तर पर बेजोड थी शिट उसका डोमेन मुझे पूरी तरह से दबाने में सक्षम होगा सोंग जिया का रंग सामबला हो गया उसकी लबटे सिर्फ कॉमो ग्रेड थी स्पिरिट ग्रेड आइस का सामना करते हुए वे बस दब जाएंगे किसने सोचा होगा कि इस महिला का स्पिरिट ग्रेड आइस सीड इतनी भयानक शमता के साथ आएगा उसकी आग ज़रूर दब जाएगी उसके पास लड़ने का कोई उपाय नहीं था सौंग जिया बेहद अनिक शुक था उसने अपने दात भीचे और अपना फायर स्टार एटलस शुरू करने की पहल की सौंग जिया की आग की साधना मो फैन की तुलना में बहुत कम नहीं थी स्टार एटलस बनाने की उसकी गती भी बहुत निपुन थी हाला कि जब वह अपना स्टार एटलस बनाने के आधे रास्ते में थी तो उसे अपने पैरों से हड़ी भेदी थंड़क महसूस होने लगी वह तुरंत अपने स्टार लिंकिंग से अलग हो गई जब उसे लगने लगा की थंड उसे खा रही है असफलता उसका स्टार एटलस आरेखन बिफल रहा सोंजिया का रंग बेहत बदसूरक था उसने हजारों बार इसका अभ्यास किया वह संभवता असफल कैसे हो सकती थी यहां उसके लिए एक अविश्वसनी अपमान था हम में से बाकी लोगों को इससे प्रभावित नहीं होना चाहिए यह पहली बार भी था जब शेन मिंग्जियाओ डोमेन का उप्योग करने में सक्षम किसी के खिलाफ लड रहे थे उनकी गंभीर अभिव्यक्ति अपने चरम पर थी मुनुजियाओ ने भी अपनी भौहें बुनली उसका प्लांट एलेमेंट और बेंड एलेमेंट आइस दोमेन से दब नहीं गया लेकिन उनकी सबसे मजबूत मारक शमता सोंग्जिया विफल हो गई थी इससे उन्हें लगा कि यह लड़ाई नाले में किर गई है लेकिन जो भी हो वे डर नहीं सकते थे दोमेन केवल आग बुझाने में सक्षम था उनकी मूल योजना सोंग्जिया को रोकने की थी जबकि वे अन्य लोगों से निप्टेंगे और फिर उससे निपटने के लिए हाथ मिलाएंगे हाला कि अब जब उन्होंने इसे देखा तो उन्हें पहले उससे निपटने के लिए एक साथ आना चाहिए क्या आइस डोमेन केवल आग को दबाने में सक्षम था कुछ ऐसा था जिसके बारे में बेनिश्चित नहीं थे शिट मेरी गती भी धीनी कर दी गई है शेन मिंगसियाओं ने शाप दिया शेन मिंगसियाओं का प्रमुख तत्व पवन था जब उसने अपना तारापत जारी किया तो वह सामान्य रूप से हवा के च्षेतर में जल्दी से घूमने में सक्षम हो जाता था और केवल अपनी चाया के अवशेश को पीछे चोर देता था हाला कि उनके पैरों के नीचे की बर्फ ने उनके आंदोलन को कमभी रूप से प्रभावित किया थंडी बर्फ ने उसे ऐसा महसूस कराया जैसे वह भारी बर्फ में दौड रहा हो विंड प्रेल की गती, फ्लोटिंग शैडो की गती विंड प्रेल्स, फ्लैश स्टेप्स के दूसरे स्टर के करीब नहीं थी अगर विपरीग पक्ष के पास भी एक पवन जादूगर होता जो इस दोमें द्वारा प्रतिबंधित नहीं था तो उसकी सुस्त गती निश्चित रूप से कम हो जाती जैसे ही वे आइस डोमेंग में प्रवेश कर रहे थे, इंपीरियल कॉलेज के लोगों ने तुरंग हमला शुरू कर दिया एक प्राथमिक बिजली का जादू बैंगनी बिजली के निशान चलने के लिए मध्यस्ट के रूप में जमीन पर वर्व का उप्योग तर रहे थे एक हीक्षण में सभी के पैरों के नीचे की जमीन एक लंबे बिजली के चाप में बदल गई थी क्योंकि यह एक करकश आवाज निकालती थी आइस स्ट्रेड में गती को बहुत कम करने की शक्ती थी इसमें लाइटनिंग स्ट्राइक के पक्षाधात को जोडने से परल इंस्टिट्यूट के छात्रों को आगे बढ़ने में कठिनाई होगी घबराओ मत मुझे उनकी देख भाल करने दो जब मोफैन ने देखा कि हर कोई छिपने वाला है तो वह बोला इस समय सोमजिया, म्यूनूजियाओ, शेन मिंजियाओ ने याद किया कि मोफैन भी एक लाइटनिंग जादूगर थे लाइटनिंग स्ट्राइक शायद जमीन पर स्वतंत्र रूप से घूमने में सक्षम न हो मोफैन सामने खड़ा था और जमीन पर बिजली के निशान का सामना कर रहा था एक बैंगनी लाइटनिंग आर्क सामने आया और लाइटनिंग आर्क ने अपने प्रतिदवंधवी के लाइटनिंग स्ट्राइक को अपनी और निर्देशित करना शुरू कर दिया बिजली का चाप बिलकुल ड्रैगन जैसा था जब उसने देखा कि मोफैन के शरीर में बिजली थी तो वह अपने शिकार की तलाश में एक ड्रैगन की तरह काम करने लगा मोफैन के चारों पोर पागल हो गया जल्द ही मोफैन पूरी दरह से लाइटनिंग आर्क से ढख गया लाइटनिंग स्ट्राइक में दूसरों को लगवा मारने और चाबुक मारने की क्षमता होती है हालांकि मोफैन को ऐसा कुछ भी महसूस नहीं हुआ जैसे ही उसने इसे अपने हाथ में लिया दूसरे स्टर की लाइटनिंग नेगुला का प्रभामंदल फैलना शुरू हो गया जिसने मोफैन को चोट पहुचाने की कोशिश कर रहे लाइटनिंग आर्क को जल्दी से डरा दिया मेरी बारी है बिजली कडकी मोफैन ने सारी बिजली को अपनी शक्ती में बदल दिया और उसके सिर के उपर आसमान में काले बादल इकठा होने लगे मोफैन के आदेश के बाद बिजली की दुगनी शक्ती जमीन में धंस गई और इंपीरियल कॉलेज के चार लोगों पर हमला कर दिया यह बच्चा निश्चित रूप से सासी है मिंकांग लाइटनिंग एलिमेंट उप्योग करता थंडे स्वर में बोला पोली शीड प्रोटेक्ट मिंकांग मूल रूप से उल्टा थपड मारा गया था उनके पास अपने इंटरमेडियेट लाइट मैजिक का उप्योग करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था वरना उनकी टीन के लिए लाइटनिंग स्ट्राइक एक बड़ी समस्या होगी किसी और की बिजली को आत्म साथ करके उसका मुकाबला करना यह कुछ ऐसा था जिसे आप तभी कर सकते थे जब आपको बिजली पर अपनी पकड़ पर पूरा भरोसा हो न केवल आपकी साधना को दूसरे व्यक्ति से उचा होना था बलकि आपको उस समय अपना स्टार पत भी पूरा करना था जब बिरोधी का बिजली का जटका प्रभावी होने वाला था अगर नहीं तो बिजली बाहर नहीं आपाएगी और संभावित रूप से उप्योग करता को वापस खिला सकती है और उन्हें बुरी तरह धायल कर सकती है मो फ्रेंड ने अपने स्टार एटलस को पूरा करते हुए प्रतिदवंधवी की बिजली गिरने को देखा था अगर इस प्रक्रिया के दौरान किसी तरह की चूक होती तो उसे लाइटनिंग स्ट्राइक से बचाव के लिए अपने शरीर का इस्तमाल करना पड़ता अच्छी नौकरी सोंग जिया ने प्रशंसा में कहा म्यू नूजियाओं की आखों में भी कुछ चमक आने लगी परल इंस्टिट्यूट का यह महान दानव निश्चित रूप से बेहत निरलज्ज था उसने वास्तव में दूसरे व्यक्ति को दोगुनी उर्जा के साथ लाइटनिंग वापस लोटा दी, दूसरे धलाईकार को इसे ब्लॉक करने के लिए अपने इंटर्मेडियेट जादू का उपयोग करने के अलावा कोई विकल्प नहीं दिया सभी के पास सीमित मात्रा में मन था इंटर्मेडियेट मैजिक कोई ऐसी चीज नहीं थी जिसे वे बिना किसी सीमा के इस्तिमाल कर सकते थे हर बार जब वे इंटर्मेडियेट जादू का इस्तिमाल करते थे तो वे बहुत सारा मन खर्च करते थे इस प्रकार अगर वे प्राथमिक जादू का उपयोग करने में सक्षम थे ताकि वे अपने विरोधियों को बचाव के लिए मध्यवर्ती मंत्र का उपयोग करने के लिए मजबूर कर सके तो वे लाब कमा रहे होंगे तुम्हारी छोटी सी चाल कुछ ज्यादा ही उथली थी मुझे उनसे निपटने दो लू जेंगे दूसरों के सामने अपने अत्यधिक अहंकार का प्रदर्शन कर रहा था यहां आदमी शुरू से ही सबसे पीछे खड़ा था ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि वह डरता था ऐसा इसलिए था क्योंकि जब तक वह अपने अनुबंधित जानवर को बुलाने में सक्षम था कब विप्रीत पक्ष आसानी से पिट जाएगा समन करने वाले तत्व के स्टार एटलस को बनाना बेहत श्रमसाध्य था इसके अलावा यह इंटरमेडियेट मैजिक के कई उप्योगों के बराबर था समनिंग अलिमंट का इंटरमेडियेट जादू सक्रियन समय अन्यतत्गों की तुलना में दो या तीन गुना अधिक था इस खेत्र के भीतर घमन से मुस्कुराने को सही ठहराने के लिए लू जेंगे कोई गलती नहीं करना चाहता था क्योंकि वह समन से बुज़र रहा था उनका स्टार एटलस पहले से ही तीन चौथाई पूरा हो चुका था और लू जेंगे मुस्कुराए बिना नहीं रह सके परल इंस्टिट्यूट के लोग ब्लॉक हेट्स के एक समुह थे वे वास्तव में नहीं जानते थे कि एक सुमोनर को अपना जादू पूरा करने की अनुमती देने से किस तरह के परिणाम आए क्या आपको सच में लगता है कि आप सुरक्षित रूप से समन कर सकते हैं जैसे ही लू जेंगे थोड़ा तिरसकार महसूस कर रहा था हवा से एक आवाज आई लू जेंगे ने अपनी तरफ देखा और महसूस किया कि शेन मिंग्जियाओ नाम के व्यक्ति ने अपने बिंग प्रेल का इस्तमाल कहीं से भी दिखाई देने के लिए किया था क्या तुम सच में सोचते हो कि तुम मुझे बाधित कर सकते हो लू जेंगे थोड़ा हैरान था लेकिन वो घबरा नहीं रहा था उसका स्टार एटलस नहीं रुका उसे केवल स्टार पत की अंतिन कड़ी याद आ रही थी शेन मिंग्जियाओ उन लोगों से नफरत करते थे जो उन्हें हे द्रिश्टी से देखते थे उनमत्थ हवा बनाने के लिए उन्होंने अपनी गती से मदद ली यह एक पच्छड की आंधी की तरह था जो गिरी हुई पत्तियों को बहा ले जा रही थी और लुजेंगे की ओर बह रही थी जिन जगहों से शेन मिंजियाओ तेजी से गुजरे उन्होंने तुरंट एक अराजक स्लिपस्ट्रीन बना दिया यह ऐसा था जैसे कोई करंट अचानक किसी चट्टान से टक्रा गया हो लुजेंगे पर हमला करते हुए एक अविश्वस्निय रूप से मजबूत बल बना रहा हो लुजेंगे बिना हिलेडुले वही खड़ा रहा उनका चेहरा मुस्कान से भर गया था जैसे ही उनमत्थ हवा उसे उड़ाले जाने वाली थी पानी की अंगिनत बूधें अचानक कहीं से निकली नीली पानी की बूंदे इकट्थी हुई और शीतल जल अवरोधक में बदल गई लू जेंगे को निगलने वाली उनमत्थ हवा से बचाने के लिए वाटर बैरियर उसके सामने मुर गया वाटर बैरियर तेज हवा से बहते ज़दने की तरह था और बगल में तिर्चा होने लगा हालांकि वाटर बैरियर की सुरक्षा के पीछे लू जेंगे को कोई नुकसान नहीं हुआ था अब तुम मर सकते हो लू जेंगे ने अपने हमलावर का मजाग उड़ाया अनुबंध संबन हिंसक मार्क वुल्फ जमीन पर पैटर्न चाग की तरह चमक रहा था लू जेंगे ने आत्म विश्वास से कुछ कदम पीछे ले लिए और पैटर्न अचानक कुछ गुना बढ़ा हो गया जहां बर्फ के उपर खीची गई एक प्राचीन पेंटिंग की तरह महसूस हुआ जहां प्रत्येक स्ट्रोग किसी अज्यात पूर्जा से भरा हुआ था जो इस दुनिया से संबंधित नहीं था जैसे ही चमक अपने सबसे चमकीले बिंदो पर पहुँची पैटर्न अचानक ब्लैक होल की तरह काला हो गया भेडिये के समान दिखने वाला एक प्रूर प्राणी धीरे-धीरे छेट से बाहर निकला इसके नुकिले अविश्वसनिय रूप से तीखे थे जबकि इसकी काली-काली आखों से इसकी जंगली प्रकृती पूरी तरह से उजागर हो गई थी उसका शरीर एक हाथी के आकार का था जैसे ही उसने अपना बजन स्थानांतरित किया उसके पैरों के नीचे की बर्फ तूट गई भीड को जिस चीज ने सबसे ज्यादा अचम्धित किया वह थी उसके पूरे शरीर पर फैले पागल निशान गर्दन से पूँच तक उसे ढखना जैसे कि उसे किसी अभिशाप के तहट रखा गया हो या किसी प्रकार की मुहर जो उसकी शक्ती को सीमित कर रही थी भगवान एक योध्धास्तर का प्राणी एक याद्रिक्षिक स्कूल से कुछ याद्रिक्षिक छात्र अचानक चिलाएं योध्धास्तर ये गलत है मुनूजियाओं के चहरे पर सक्त भाव थे म्यू निंशुए अकेले ही उन्हें सिरदर्द देने के लिए काफी था और अब एक योध्धास्तर के प्राणी को नियंत्रिक करने में सक्षम एक सुमोनर दाना भी लड़ाई में शामिल हो गया था एक योध्धास्तर के प्राणी की ताकत एकदम भयानक थी अगर वे सावधान नहीं होते तो उन सभी को मिलकर इसका सामना करने में परिशानी होती यह उलेख करने की बात नहीं है कि युध में किसी भी उपकरन का उपयोग करने की अनुमती नहीं थी बिना किसी उपकरण के योधास्तर के प्राणी के खिलाफ लड़ना काफी हास्यासपत था मुनूजियाओ ने कहा, मैं इसे रोकने के लिए अपनी पूरी कोशिश करूँगी जबकि आप लोग इससे बचने का कोई तरीका ढूंड रही है वह अपने प्लांट एलिमेंट के साथ कुछ समय के लिए दुश्मन को पिन करने के लिए उनमें से निश्चित रूप से सबसे अच्छी उम्मीदवार थी लेकिन वह बहुत लंबे समय तक टिक नहीं पाएगी मुनुजियाओ ने उसी समय विंड प्रैक का इस्तिमाल किया उसे चिंता होने लगी जब उसे एहसास हुआ कि उसका हर कदम बर्फ से चिपक रहा है एक योध्धास्तर के प्राणी से निपटना काफी कठिन था और अब उसकी गती भी प्रभावित हो रही थी दवाइलिंट मार्क गुल्फ का पहला लक्षि शेन मिंग्जियाओ निकला जो उसके सबसे करीब था शेन मिंग्जियाओ ने दुश्मन के इलाके में बहुत गहराई में प्रवेश किया था अगर उसका विंग्ट ट्रैक थोड़ा तेज होता तो वह बच निकलने में सक्षम होता लेकिन हिंसक मार्क गुल्फ को संभालने के लिए एक बुनियादी स्तर का विंग्जियाओ कहीं भी परियाप नहीं था जब हिंसक मार्क गुल्फ उसकी ओर जपता तो शेन मिंग्जियाओ को तुरंट बहुत खतरा महसूस हुआ वाइन ट्रैक न्यू नूजियाओ ने तुरंट अपना हाथ हिलाया यह महसूस करते हुए कि शेन मिंग्जियाओ किस खतरनाक स्थिती में है बेल बिल्कुल सपष्ट नहीं थी जैसे ही हिंसक मार्क गुल्फ ने उस पर कदम रखा लताओं की एक मजबूत जेल तुरंट उसमें से निकल गई जिसका उद्देशे जीव को अपने भीतर फंसाना था हाला की जैसे जैसे लताओं की सीमा को छोड़ने में काम्याब हो गया था नतीस तंप लताओं पूरी तरह से बेकार हो गई मुनुजियाओं के चहरे पर एक भौहे छोड़ गई अब वह किसी भी तरह से इंटर्मेडियेट स्थर के स्पेल का इस्तमाल नहीं कर सकती थी यह शेन मिंजियाओं को हिंसक मार्क वुल्फ के साथ पौधों से बने एक विशाल पिंचरे के अंदर फंसा देगा जो उसे सीधे भेडिये के मुह में भेजने से अलग नहीं था यह बिल्ली और चुहे के खेल जैसा है शेन मिंजियाओं को अपने जीवन के लिए भागते देख लू जेंगे की हंसी फूट पड़ी उसने शुरू में सोचा था कि उस आदमी के पास अपनी आस्तीन में कुछ तरकीवे होंगी यह पता चला कि मिंजु विश्वविद्याले के लोग केबल अपनी बातों से अच्छे थे यह आश्चर यजनक था कि कैसे वे ऐसे सामान्य छात्रों को दो बार उनका प्रतिनिधित्व करने के लिए भेज रहे थे प्रिथवी की लहर जियो फेंग नामक युवक ने आखिरकार अपना बुनियादी स्तर का जादू पूरा किया वह निश्चित रूप से जानता था कि कुए में गिरे हुए व्यप्ति पर पक्थर कैसे फेंके जाते हैं शेन मिंजियाओ को पहले से ही हिंसक मार्क गुल्फ द्वारा पीछा किये जाने में कठिनाई हो रही थी और फिर भी उसने उसे अपने जादू के साथ विप्रीत दिशा में खीचने की कोशिश की हाला कि शेन मिंजियाओ ने कभी भी आगे बढ़ना बंद नहीं किया लेकिन जमीन के विस्थापन के कारण उनके और हिंसक मार्क गुल्फ के बीच की दूरी धीरे-धीरे कम हो गई हिंसक मार्क गुल्फ अचानक हवा में उचल पड़ा उसके शरीर पर नीले रंग की धारिया शांदार धंग से चमक रही थी यह शेन मिंग्जियाओ के सिर के ठीक ऊपर उचला और अपने अंगों को फैलाते हुए नीचे गोता लगाया उसके शरीर पर चमकने वाली दौर उसकी ताकत को उसके वास्तविक आकार से कुछ गुना अधिक बढ़ा रही थी जैसे कि वह एक विशाल युद्ध कुलहाडी में बदल गई हो जैसे ही यह उत्रा जमीन एक विशाल मकडी के चाले की तरह खुल गई जबकि प्रभाव ने उर्ते हुए पत्थरों से भरी एक शौक वेफ पैदा की शेन मिंजियाओ हमले को चक्मा देने में काम्याब रहे लेकिन प्रभाव से सद्मे की लहर ने उन्हें असहाय रूप से हवा में भेज दिया शेन मिंजियाओ ने अपना संतुलन पूरी तरह से खो दिया प्रभाव के बल ने उसे मुह से खून ठूक दिया और वह बैरियर की सीमाओं के करीब जमीन पर पटक दिया. स्वभाग्य से शेन मिंजियाओं का दूसरा तत्व जल था, इस प्रकार वह समय के साथ अपने उपर एक जल अवरोधक डालने में सक्षम हो गया. अन्य था, शती ने उसे आधा मार डाला होता. शेन मिंजियाओं को जमीन से उठने में काफी समय लगा. इस बीच हिंसक मार वुल्फ ने उन्हें संभलने का कोई मौका नहीं दिया. उससे 50 मीटर की दूरी पर खड़े होने के बावजूद, उसने अपना मुह चोड़ा किया और आगे की जगह को चीरते हुए थोड़ा आगे बढ़ गया. जैसे ही इसने अपने दात भीचे, शेन मिंजियाओ ने तुरंट अपने बगल में दिखाई देने वाले विशाल दान्तों की एक पंक्ती देखी. वह महसूस कर सकता था कि उसकी खोपडी सुन हो रही है क्योंकि वे अधिक परिभाशत हो गए थे. वे हिंसक मार्ट वुल्फ के नुकीले थे. शेन मिंजियाओ समझ नहीं पा रहे थे कि यह इतनी दूर से हमला कैसे कर सकता है. इतनी दूर से वह उसे कैसे काट सकता है. पवित्र ढ़ाल सनरक्षन जब नुकीले उस पर बंध हो रहे थे, सोंग्जियाओ की बलकी मरदाना आवाज निकली. शेन मिंजियाओ की स्थिती के करीब एक सुनहरी रोशनी टिम्टिमा रही थी. इसने शेन मिंजियाओ की आकरिती के चारों और लपेट कर एक सुनहरी ढाल बनाई. नुकीले प्रकाश को कुचलते हुए समाप्थ हो गए, जिसके परिनामस्वरूप एक खड़खडाहट की आवाज हुई. दसे क्रेट शीड काटने से जोर से हिल गया, जबकि इसकी चमत काफी कम हो गई. इस बीच, हिनसक मार्क वुल्फ काफी निराश लग रहा था, कि उसके हमले को विफल कर दिया गया था, और उसने सोंगजिया पर अपनी निगाहे टिका दी. शेन मिंग्जियाओ अभी के लिए सुरक्षित था, लेकिन सोंग्जिया, जिसने उसकी जान बचाई थी, ने तुरंट उसे जानवर के अगले लक्षे के रूप में बदल दिया. नियू नूजियाओ ने भी मदद के लिए आगे कदम बढ़ाया. इंसक मार्क वुल्फ को परिशान करते हुए, उसने लगातार अपने बायु तत्म के साथ अपनी स्थिती बदल दी, जिससे उसे अपने हमलों पर ध्यान केंडरित करने के लिए मजबूर होना पड़ा. वह अकेला ही उन्हें कठिन समय देने के लिए परियाप्त है. क्या मुझे आगे भी कुछ करना चाहिए, जियो फिंग ने चुपके से आश्चर्य किया. मिन कांग ने कहा, चलो अब उन सब को खत्म करते हैं. उन्होंने अपना समय अपने नेबुला को व्यवस्थित करने में लगाया, जबकि उनके दुश्मन हिंसक मार्क बुल्फ को संभालने में व्यस्थ थे. एक बैंगनी ने बुला और एक नीला ने बुला, जो क्रमशा लाइटनिंग एलिमेंट और विंड एलिमेंट थे, उत्पन होने लगे. दोनों वास्तव में तेज गती से पैटर्न बना रहे थे, और उनमें से आधे को पलक छपकते ही पूरा कर लिया. एक बार दो मज्यवर्ती मंत्र म्यू नूजियाओ और शेन मिंग्जियाओ पर डाले जाने के बाद, वे अपना बचाफ करने में सक्षम नहीं होंगे. लाइटनिंग स्पेल का निशाना शेन मिंगक सियाओ निकला. शेन मिंग्जियाओ के फिगर के चारों और लपेटे हुए सिक्रेट शीड की चमक पहले से ही काफी कम हो गई थी, इस प्रकार स्ट्राइक ने उन्हें तुरंग जमीन पर पटक दिया. दूसरी और बवंडर मो फैन और सौंग जियाओ को निशाना बनाता दिख रहा था. सौंग जियाओ ने शेन मिंग्जियाओ पर अपने लाइट मैजिक का इस्तमाल किया था, इस तरह उसे एक नाजुक स्थिती में छोड़ दिया था. सौभाग जिसे मो फैन ने समय रहते अपने स्पिरिट बुल्फ को बुलाने में काम्यावी हासिल कर ली थी, जो उन्हें दूर ले गया और बवंडर को चक्मा देने के लिए बेथाशा इधर उधर भागा. हम इसे जारी नहीं रहने दे सकते, हम बहुत निश्क्रिय हो रहे हैं, सोंग जिया ने स्पिरिट बुल्फ के पीछे से चलांग लगाई और इंपीरियल कॉलेज के चार छात्रों पर नजर डाली जो लड़ाई शुरू होने के बाद से अभी भी उसी स्थान पर खड़े थ सिक्रेड शीड की रक्षात्मत प्षमता वास्तव में प्रभाव शाली थी, हाला कि वह अभी भी अपनी हड़्ियों में थोड़ी सी सहरन महसूस कर सकता था क्या तुम अपने आपको उचा नहीं समझती? शेन मिंग्जियाओ ने अप्रिय तरीके से शाप दिया ऐसी परिस्थितियों में क्या बगवास है? बस मो फैन के निर्देशों का पालन करें, सोमझिया तूट गया शेन मिंग्जियाओ ने आगे कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं की आखिरकार मुनुजियाओ ज्यादा देर तक तिक नहीं पाएगी मो फैन को पता था कि उनके साथ मिलकर भी वे हिनसक मार्क वुल्फ के खिलाफ कोई मौका नहीं देंगे इसलिए उसने उनकी सहायता के लिए अपने आत्मा भेडिये को भेजा था क्योंकि उसने मान लिया था कि जानवर के साथ मिलकर दोनों को इतनी आसानी से पराजित नहीं किया जाएगा वास्तव में मो फैन की राय में हिंसक मार्क वुल्फ की ताकत मदर स्किन स्केल फैंटम और शापित जानवर की तुलनामे कमजोर थी जिसका उसने पहले सामना किया था ऐसा कहा जा रहा है एक योध्धास्तर का प्राणी एक मध्यवर्ती जादूगर की तुलनामे एक महत्वकून अंतर से स्वाभाविक रूप से मजबूत था पर्याफ उपकरण या कुछ विशेश शमताओं के बिना प्राणी के खिलाफ जीतना असंभव था दीन जियो मैं इतनी महंत नहीं करता अगर यह उन लाभों के लिए नहीं होता जो आपने मुझे दिये हैं मो फैन अपने आप में गुदबुदाया और उसने अपने गले में फोकस हार को देखा मो फैन अपने स्कूल की प्रतिष्ठा के बारे में कम परवाह नहीं कर सकते थे लेकिन चुंकी उन्होंने दीन जियो और एलिमेंटल डायरेक्टर से वादा किया था इसलिए उन्हें अपनी बात रखनी थी सौंग जिया तुम उस पवन जादूगर को संभाल लोगी अगर संभव हो तो कोशिश करो और मेरे पीछे खड़े हो जाओ और मुझे पवित्र ढाल से बचाओ मो फैन ने उसके अलावा सौंग जिया से कहा सौंग जिया ने सिर हिलाया और खुद को मो फैन के पीछे कर लिया जैसे ही उसने अपनी निहारिका में एक कारे को स्थापित किया उसने अचानक अपने परिवेश में ठंटक महसूस की बगवास सौंग जिया सगने से रोपड़ी पीछे हटो जल्दी मो फैन चिलाया के रूप में वह आसपास के तापमान में किरावट महसूस किया सौंग जिया तेजी से पीछे की ओर बढ़ा जैसे ही उसने खुद को बर्फीलेक शेतर से हटा लिया उसने महसूस किया कि बर्फीली तात्विक पूर्जा बास्तव में उसे लक्षित नहीं कर रही थी तक्राना जमी गुली जमीन अचानक फट गई और उसके नीचे से बर्फ की कई मोटी जंजीरे निकलाई दोनों के आपस में टक्राने पर तेज आवास सुनाई दी सौंग जिया ने विस्मय में बर्फ की जंजीरों को देखा उसने सुरक्षा के लिए पवित्र ढाल को बुलाने की कोशिश की लेकिन तक तक बहुत देर हो चुकी थी मोफैन को पलक छपकते देखने के अलावा वो कुछ नहीं कर सकती थी बचने का कोई मौका नहीं बजना मोफैन के फिगर के चारों और कुछ पर्दे बनाते हुए जंजीरे उसके चारों और लिपती रही एक क्षन बाद मोफैन को पूरी तरह से जंजीर से बंद कर दिया गया था जैसे कि वह एक जमी हुई ममी में बदल गया हो और बर्फ की ताक्विक शक्ती पागलपन से उसकी ओर बढ़ी जंजीरों के दूसरे सिरे धीरे धीरे जमीन से उठे मुनिंशु ने कसकर पकड़ रखा था जिनके चांदी के बाल पूरी तरह से उनके बीच में खड़े थे यह सपष्ट था कि वह भारी हिम ताक्विक बलका स्रोथ थी उसकी आइस चेंज सपष्ट रूप से दूसरे स्तर पर पहुँच गई थी लो सोंग की तुलना में पूरी तरह से अलग स्तर सोंग जिया ने अपनी आग से उन्हें पिगलाने की कितनी भी कोशिश की उसका प्रयास पूरी तरह से व्यर्थ था बर्फीले गुच्छे धीरे धीरे गिरे क्योंकि उसके चांदी के बाल हवा में उर गए म्यूनिंग्शु की बर्फीली और पहुँच से बाहर की आभा और भी मजबूत थी क्योंकि उसने बर्फ की श्रिंखला को नियंत्रिक किया था जैसे कि उसके कुछ किलोमीटर के भीतर किसी जीवित व्यक्ति को जाने की अनुमती नहीं थी यह वह रास्ता बहुत पागल है छात्रों ने अपनी आखें पूरी तरह से खोल कर देखी और उनके जबडे गिर गए उनमें से अधिकांश ने मुनिंशु को अपने सितारों को चित्रिक करते हुए नहीं देखा जिसका अर्थ था कि उसका बर्फ के जादू पर नियंत्रन इस तर तक पहुँच गया था कि वह उसे लगधद एक पल में निकाल सकती थी उन्होंने जिन आइस चेंज को तलब किया था वे काफी शांदार थी उसके शुद्धवंश के कारण जंजीरों के चारों और बर्फ के छोटे-छोटे गुच्छे बन रहे थे क्योंकि वे पास की हवा में जम गए थे कहा जा रहा है कि गुच्छे केवल सजावट मात्र नहीं थे वे वास्तव में कांटों की तरह तीखे थे दूसरे शब्दों में अगर मुन इंशुए जानलेवा प्रहार करने की योजना बना रही होती तो कांटे न केवल हवा में तैर रहे होते वे जंजीरों से जुर जाते और उस व्यक्ति को बेद देते जिसे वे मौत के जाल में भसा रहे थे दूसरी तरफ मुनूजियाओ, शेन मिंदक सियाओ और स्पिरिक बुल्फ की टीम हिंसक मार्क बुल्फ के खिलाफ मुश्किल से टिक पाई मो फैन पहले से ही जंजीरों से जकड़ा हुआ था और उसके पीछे सोंगजिया उसे मुप्त करने में पूरी तरह से असमर्थ था ऐसा लग रहा था कि लड़ाई लगभग खत्म हो गई थी, हर किसी की उमीद से कहीं ज्यादा तेजी से मिस्टर गुहान, मिस्टर लीजिन और मिसेस क्यू युहाने एक दूसरे से नजरे मिलाई उन्होंने नुकसान की भविश्यवानी की थी, लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ताकत का अंतर इतना विच्चित्र होगा वह आईस मागा बहुत भयानक है अगर हम आखिरी दौर में उसका सामना करते हैं, तो लड़ाई भी एक तरफा होगी, पेंग लियान ने कहा जाओ मेंटिंग चुप रहे उसकी नजर जंजीरों पर टिकी थी उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि मो फैन जैसा मजबूत होई उस पागल औरत के खिलाफ कोई मौका नहीं खड़ा कर पाएगा मो फैन ने वास्तव में मदर स्किन स्केल फैंटम को अपने दम पर हरा दिया था इसलिए जाओ मेंटिंग को यह विश्वास करना मुश्किल हो गया था कि वह इतनी आसानी से हार जाएंगे इसे भूल जाओ यह लड़ाई का अंत हो सकता है श्रीमती क्यू युहा ने आह भरी वह चिंतित थी की मो फैन जंजीरों में फंसने से ठंड बरदाश्ट नहीं कर सकता मम्मः मिस्टर गुहान ने भी सिरहलाया यह वास्तव में उनके लिए एक महिला आईस मागा के खिलाफ लड़ने के लिए एक कठिन मुकाबला था जिसने एलिमेंटल डोमेन सीखा था और एक सुमोनर मागा जो एक योधास्तर के प्राणी को नियंत्रित करने में सक्षम था गुरुजी पृप्या थोड़ी देर प्रतीक्षा करें जाओ मेंटिंग ने कहा क्या इसका कोई मतलब है लो सौंग ने कहा अपना मुह बंद करें श्रीली जिन जाओ मेंटिंग के लहजे से खुश नहीं थे जैसे ही वह बोलने वाला था उसने पाया कि मिस्टर गुहान बर्फ की जंजीरों की दिशा में खूर रहे थे क्या हुआ मिस्टर गुहान दिली जिन ने पूछा अग मैं अगनी तत्व को महसूस कर सकता हूँ एक मजबूत अगनी तत्व उर्जा यह गलत नहीं हो सकता मिस्टर गुहान जज को इशारा करने ही बाले थे कि उन्होंने बर्फ की जंजीरों से निकलने वाली अगनी तत्व उर्जा के एक मामूली संकेत का पता लगाया उर्जा भयंकर थी बर्फ की मजबूत जंजीरों से मुख्थ होने की कोशिश कर रही थी बर्फ की जंजीरों से खून की एक लकीर धीरे-धीरे तपकती देखी जा सकती थी श्री गुहान की साधना दूसरों की तुलना में अपेक शाकरित अधिक मजबूत थी इसलिए वे इसे महसूस कर सकते थे आलाकि वह अभी भी समझ नहीं पा रहा था कि जंजीरों के अंदर इतनी भयंकर आग क्यों जल रही है ऐसा लग रहा है कि हम आज अपनी जीत का जश्ण मना सकते हैं कितना उबाव है यह इतनी आसान जीत है लू जेंगे ने मुस्कराते हुए खोशना की लाइटनिंग स्कूल के मिंग चोंग ने कहा कप्टान आपको अब अपनी बर्फ हटा लेनी चाहिए यह बुरा होगा अगर वह ठंड से मर जाए म्यू निंग्शुए ने अपनी टीम के साथियों की टिपपणियों को नजरंदास कर दिया और अपने हाथों में जंजीरों को पकड़ना जारी रखा हाला कि उसकी आखे भावीम थी यह सपश्ट था कि उसने अपना पहरा नहीं छोड़ा था वो मो फैन को घूरती रही सचमुछ उसे खूर रही थी अंत में उसने अपनी हमेशा की मधुर आवाज में कहा बहुत हो गया अभिनय के साथ मुझे अपनी असली ताकत दिखाओ मो फैन जब उसने अपना नाम बताया तो उसकी आखे थोड़ी चमक उठी उसे पता नहीं था कि उसे आखिरी बार उसका नाम पुकारे हुए कितना समय हो गया था और नहीं उसने एक्सचेंज प्रोग्राम के दौरान उससे ठोकर खाने की उम्मीद की थी हालांकि म्यू निंशुए सपष्ट ग्रूप से जानता था कि मो फैन कहीं भी उतना सरल नहीं था जितना कि वह सतह पर दिखाई देता था वह यह जानती थी क्योंकि म्यू परिवार ग्वारा आयोजत दावत के दौरान उसने उसकी उत्कृष्ट प्रतिभा देखी थी उनके पास एक जन्मजात द्वैक तक्व था म्यू निंशुए केवल उस विशेश कारण से द्वन्दवयुध में भाग लेने के लिए तयार थी वह एक ऐसे शक्स की काबिलियत देखने को बेताब थी जिसे खुझ से ज्यादा टैलेंटे माना जाता था अभिनए उसकी असली ताकत दिखाओ मू निंशु की बाते सुनकर भीर दंग रह गई क्या वह यह कह रही थी कि मो फैन नामक इस शात्र ने अभी तक अपनी पूरी ताकत का उप्योग नहीं किया है हाला कि भले ही उसके पास अपनी बिजली से अधिक शक्तिशाली शक्ति हो वह संभवता बर्फ की जंजीरों से कैसे मुख्थ हो सकता है मिंशु तुम क्या कह रही हो मैं वास्तव में समझ नहीं पाया क्या तुम उसे जानते हो लू जेंगे ने सक्त चहरे से पूछा लड़ाई देख रहे छात्र हैरान रह गए वह ऐसे ही फंस गया था अगर वह अपनी ताकत चुपा रहा होता तो क्या फर्क पड़ता यह सही है लड़ाई समाप्त हो गई है अरे मुझे खून जैसा कुछ लाल क्यों दिखाई दे रहा है मिंकाम में अचानक पूछा खून की तरह लाल बर्फ से धका छेत्र चमकीले लाल रंग से रंगा हुआ था जो दूर से खून जैसा दिखता था अलाकि यह खून से कहीं ज्यादा कर्म था दरार धरार धोस बर्फ की जंजीरों पर दरारें दिखाई देने लगी जो शुरुवात में छोटी थी लेकिन जैसे जैसे अंगर से अधिक लाल फैल दी गई वे तेजी से सतह पर फैल गई टक्राना एक जोर का धमाका हुआ क्योंकि बर्फ की जंजीरें अंत में गड़गडाहट की उर्जा को अपने भीतर नहीं रोक सकी जैसे ही बर्फ की जंजीरें बिखरी आग की लपतें जो आग के गुलाब की तरह लग रही थी जमीन पर जमी बर्फ पर बरसने लगी तूटी हुई बर्फ की जंजीरों से जूचते हुए बेचुलस गए आग के कुंड से एक आकरिती धीरे-धीरे बाहर निकली वह बर्फ की जंजीरों को पिघलाने में सक्षम लप्टों का स्रोत था उनकी पूरी आकरिती लाल लप्टों में घिरी हुई थी जैसे आग के समराथ लावा पर चलते हुए सुर्खियों में आए लुढक्ती लप्टें आइस जोन को दूर भगाती रही हालाकि आइस जोन ने पूरे युद्ध के मैदान को कवर कर लिया था लेकिन उस विशेश चेतर में आग की लप्टों से बर्फ पूरी तरह से पिखल गई थी आग के अंदर की आकरिती ने धीरे धीरे उसके स्वरूप को प्रकट किया हालाकि उन्होंने जो देखा उस पर किसी को विश्वास नहीं हो रहा था क्या? क्या वह मोफैन है? जाओ मेंटिंग, जेंग बिंगक सियाओ, मिस्टर गुहान और मिसेस क्यू युहा खाली चहरों के साथ भूर रहे थे यहां तक की इंपीरियल कॉलेज के लोगों की भी आखें नम थी अगर वे गलत नहीं थे, तो मोफैन नाम के इस लड़के ने पहले ही अपने लाइटनिंग और सममनिंग मंतर का इस्तिमाल कर लिया था इसके बावजूद वह वर्तमान में अगनी तत्व को नियंतरित कर रहा था और ऐसा प्रतीत होता था कि वह इसके साथ काफी विशेशग्य भी था सौंग जिया की आग के पास म्यू निंग्शु के आइस दोमेन और स्पिरिट प्रेड आइस सीड के खिलाफ कोई मौका नहीं था इसलिए वह अपनी आग की शक्ती का पूरी तरह से उप्योग करने में असमर्थ थी दूसरी और मोफैन को घेरने वाली लौमू निंग्शुए के वंच के आइस सीड से नहीं डरती थी आग भी आत्माश्रेनी की थी तीन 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 तत्व मोफैन के पास तीन तत्व हैं भीड में से कोई अविश्वास में चिलाया एक बड़ा कोलाहल पूरे परिसर में भर गया केवल उननत्स तर हासिल करने वाले जादूगर ही तीन अलग-अलग तत्वों को नियंद्रित कर सकते थे जह सपश्ट था कि उसे अभी उननत्स तर हासिल करना था और फिर भी वह तीन अलग-अलग तत्वों का उप्योग करने में सक्षम था क्या ऐसा हो सकता है कि उसमें सहज रूप से दो तत्व थे पैदा होने के बाद से दो तत्वों के साथ वह निश्चित रूप से कुछ ऐसी प्रतिभा थी जिससे हर कोई इर्शा करेगा के रूप में क्रूर आग पागलों की तरह जल मो फैन आग की एक कालीन पर छेत्र से बाहर चला गया कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कितना अविश्वसनिय था तीन तत्वों बाला एक जादूगर ठीक उनके सामने खड़ा था स्पिरिट प्रेड आग की चमत के नीचे मो फैन की उग्र आखे बुराई का संकेत दे रही थी मैंने सोचा था कि तुम अपने प्रेमी के साथ आसानी से पेश आओगी यहां आश्चर्य की बात है कि तुम वास्तव में कंभीर हो मो फैन ने अपने कंधे पर बर्फ के गुच्छे जार दिये जो जल्दी से आग में वाश्पित हो गए मुनिंशुए पहले से ही उसकी बतवास की आदी थी इसलिए उसने उसका खंडन करने की कोशिश भी नहीं की मो फैन की लापरवाह रोज लेन को एक आश्चर्य जनक हमले से निपटने से रोकने के लिए उसने एक बर्फ का घुंखट डाला अपने तत्व के कारण वह वास्तव में आग की प्रशनसक नहीं थी क्योंकि इससे वह असहज हो जाती थी लड़का बॉयफ्रेंड लू जेंगे ने यह सुनकर अपना दिमाग पूरी तरह से खो दिया यह उनके लिए सबसे बड़ा सग्मा साबित हुआ केवल वो ही जानता था कि वो मुनिंशु के प्रती गंभीर रूप से आकरशित था मुनिंशुय ने स्थिती को समझाने की जहमत नहीं उठाए वह पहले से ही मो फैन की स्प्रिक्ट ग्रेड फायर से उत्पन खत्रे को भांप चुकी थी अगर उसने जल्दी से कुछ नहीं किया तो उसके लिए उसकी आक से अप्रभावित रहना असंभव होगा मुझे पता है कि तुम सिर्फ मेरी ताकत का परीक्षन करने की कोशिश कर रहे हो यह कहां जा रहा है तुम पहले से ही इतनी महंत कर रहे हो मेरा कमजोर होना कैसे स्विकार्य है चुंकि तुम मुझे अपनी असली ताकत का हुपयोग करने के लिए कह रहे हो मैं मुझे ऐसा करने में बहुत खुशी हो रही है मो फैन ने एक व्यापक मुस्कान के साथ कहा एक शन बाद लॉन ने उसके पूरे चहरे को पूरी तरह से भस्न कर दिया साथ में उसकी द्वेशपूर्ण मुस्कराहट भी शब्द ऐसा लगा जैसे कोई समराठ अपने अधिकारियों और सैनिकों को आदेश दे रहा हो लप्टों ने उनकी आग्या का पालन किया और पेजी से उनकी कलाई पर एक कंगन में संकुचित हो गया जिससे उनके दिल की धड़कन तेज हो गई यहां तक की सोंजिया जो मो फैन के पीछे खड़ा था गुलाब की लॉकी गरिमा को इस हद तक महसूस कर सकता था कि उसकी आग में अपनी इच्छा को प्रस्तुत करने का आग रह था मो फैन की आग पूरी तरह से बापस ले लिया गया केवल उनका मस्बूत शरीर खड़ा रहा उनका दाहिना हाथ जलती हुई आग में धका रहा गुलाब की लॉन उग्र मुठी ग्राउंड ब्रेक प्रत्येक मंत्र पहले की तुलना में जोर से था लप्टों की प्रत्येक लहर पिछले की तुलना में लंबी थी मो फैन ने अपनी मुठी में जमा उर्जा को पूरी तरह से जमीन में उतारा उग्र उर्जा के प्रभाव ने तुरंत जमीन को चकना चूर कर दिया और भयानत लप्टे भड़क उठी आग जलती हुई पंखुडियों की तरह बेथाशा नाचने लगी आग के खंभे आसमान में उठे इतना गर्म की सब कुछ पिखल जाए प्रस्पुटित लावा के कारण ग्राउंड ब्रेक और भी फैल गया जिसके परिणामस्वरू एक शांदार त्रिश्य प्रदर्शन हुआ लू जेंगे के अलावा इंपीरियल कॉलेज के बाकी छात्र आग की लप्टों से पूरी तरह से जुलस गए मिन कांग और जियो फैंग घबरा गए उन्हें उम्मीद नहीं थी कि मो फैंग की आग इतनी तेज होगी जियो फैंग का दूसरा तत्व पृत्वी तत्व था इसलिए उन्होंने रक्षात्मक जादू करके तेजी से प्रतिक्रिया की हालांकि वह समय पर नहीं पहुँच सके उसका सुरक्षात्मक मंत्र बनने से पहले उसकी आकरिती पूरी तरह से ज्वाला से उबर गई थी खुद को बचाने के लिए जो फैंग को अपने उपकरन का उप्योग करने के लिए मजबूर होना पड़ा इसी तरह मिंग कांग हमले के खिलाफ अपना बचाप करने में असमर्थ था फायरी फिस्ट और ग्राउंड ब्रेक उसे अभिभूत करने के लिए परियाप थे अकेले गुलाब की लोग जो उसके उपकरन को जलाकर राख करने के लिए परियाप शक्तिशाली थी सौभाग्य से आसपास नजर रखने के लिए शिक्षक थे जो स्थितिके नियंतरन से बाहर हो जाने पर हस्तक शेप करेंगे मिंग कांग जो प्रभाव से होशखो बैठा था वो प्रभारी शिक्षक द्वारा तेजी से बचाया गया आग की लप्तों ने म्यू निंग्शुए को भी भस्न कर दिया था म्यू निंग्शु को खत्रे में देखकर लू युमिंग अपनी चाल चलने ही वाली थी तभी उसने अपने बिंट प्रैक के साथ खुद को ग्राउंड ब्रेक की बाउंडरी की ओर खीच लिया इसके बावजूद सीमाओ पर आग की लप्तों को कम करके नहीं आका जाना चाहिए था वर्फ का घूंगट उसने पहले काम में लाया था घूखी आग से सुरक्षा के रूप में काम कर रहा था हवा के जोके में एक नीला रंग था जो सामान्य नीले पवन तत्व की तुलना में काफी अधेक उर्जा प्रदर्शित करता था म्यू निंशुए की गती उन लोगों से भी आगे निकल गई जिनके पास एक सामान्य वायु तत्व भी था वायु तत्व को तत्वों में काफी सामान्य माना जाता था लेकिन यह सबसे लचीला भी था म्यू निंशुए तेजी से आगे बढ़ी जैसे कि वह अचानक पंख की तरह हलकी हो गई हो उसकी हरकत अप्रत्याशिक थी उसने फुर्ती से ग्राउंड ब्रेक को चक्मा दिया जबकि उसके चारों और थुकने की लपतें उसके द्वारा पहले स्थापित किये गए बर्फ के घुंगट से बुझ गई उसने पहले ही अनुमान लगा लिया था कि मो फैन किस तरह का जादू करेगा विंड डिस्क स्काई स्नेयर हर कोई हैरान था कि मो निंशुए कितनी तेजी से अपने सितारों को संरेखित करने में सक्षम थी उसने उन्हें कास्ट करने के लिए भी नहीं रोका हवा के नीले जोके ने धीरे-धीरे उसकी आकरती को उपर उठा दिया जिससे वह थोड़ी सी तैर गई उसके लंबे चांदी के बाल हवा में सुरुच पूर्ण धंग से चले गए जबकि खुंगट जो शुरू में उसके उठने से पहले लटका हुआ था उसके करीब सही चहरे को प्रकट कर रहा था उसकी दीगतिमाग आखों का रंग नीला था जैसे पवन योगिनी एक सेकंड के लिए 20 मीटर के व्यास के साथ एक नीला आभा उसके ग्लैमर्स काया को घुमाते हुए देखा जा सकता था जो उसकी आखों से जिल्मिलाहट में दिखाई दे रहा था आभा ही वह कारण थी जिसके कारण वह हवा में तैर रही थी इसने मुन निंशुए को बदल दिया उसके हाथ उसके सीने के सामने आ गए थे वह एक बर्फ की जादुगर्नी से एक हवा की परीबन गई थी इतनी नेक और शुद्ध की किसी ने भी कोई अपमानजनक विचार रखने की हिम्मत नहीं की हमारे कप्टान उसके दूसरे तक्व का उप्योग करने के लिए मजबूर किया गया था यह उस आदमी मोफैन के लिए अंत है आभा के संदर्भ में म्यू निंशु की हवा ने बाकी के पवन जादुगरों को पूरी तरह से कुचल दिया जो अधिक भयानक था वह यह था कि पवन उर्जा पहले से ही उस छेतर के आसपास एकत रहो गई थी जो मोफैन अपनी सामरागी के अधीन था यह विंड डिस्क टोर्नाडो जैसा कुछ नहीं था कम से कम वाइंड डिस्क टोर्नेडो के मामले में लोगों के पास अभी भी प्रतिक्रिया करने के लिए कुछ समय होगा जब तक आप बवंडर से तेज दोर सकते हैं तब तक आप ठीक रहेंगे विंड डिस्क के डूसरे स्टर स्काई स्नेर के मामले में ऐसा नहीं था यह 20 मीटर के व्यास के साथ एक कताई विशाल बवंडर को बुलाएगा जहां लक्ष था जिसक्षन इसे डाला जाता है यह लक्षे के चारों और हवा की एक तेज घूरनन दीवार बन जाती है जब तक लक्षे कुरूर बल के साथ हवा की दीवार के माध्यम से नहीं तूट सकता तब तक यहाँ हवा की हवा से हवा की दिवार के खिलाफ फेंक दिया जाएगा और अविश्वसनिय चोटों का शिकार होगा अगर लक्षे किसी तरह बच गया तो अंतिन फ्लिंग उसे हवा में उपर भेज देगा इतनी उचाई से गिरना उसकी सारी हट्डियों को चकनाचूर करने के लिए काफी था ऐसी थी विंड बिस्क स्काई स्नेर की ताकत इसके अलावा न्यू निंग्शु में एक स्पिरिट ग्रेड विंड सीड को भी नियंत्रित कर रहा था और इसलिए जादू की शक्ती गुना होने के बाद और भी भयानक थी आसपास के अन्यमध्यवर्ती जादूगर पहले ही पीछे हट गए थे क्योंकि लड़ाई का यहस्तर पूरी तरह से उनकी क्षमताओं से परेचला गया था बास्तव में दूसरी श्रेनी के इंटरमेडियेट मंत्रया स्पिरिट ग्रेड एलिमेंट सीड्स दोनों ही उन सभी को मिटाने के लिए पर्याप्त थे और जब दोनों को एक साथ धेर कर दिया जाता था तो वे जितना नुकसान कर सकते थे उससे अधिक नुकसान आसानी से हो सकता था किसी तरह पूरी लड़ाई मो फैन और मो निंगक्सियू के बीच एक द्वंध वयुध में बदल गई थी और मो निंगक्सियू अपने दो स्पिरिट ग्रेड एलिमेंट सीड के कारण पूरी तरह से हावी हो गई थी सरवशक्तिमान बिंड डिस्क स्काई स्नेर ने मो फैन को पूरी तरह से अंदर ही सीमित कर दिया था वह विशाल बवंदर के अंदर बेहत छोटा लग रहा था उग्र मुठी विस्पोट स्वर्ग मो फैन खुट को हवा के पिंजरे में फंसा हुआ पाकर हार मानने को तयार नहीं था तोड़ने का एक मात्र तरीका उन दिवारों को निशाना बनाना था जो उसे फंसा रही थी जैसे बवंदर के अपने आकार में सिकुरने से पहले उसे उन्हें अलग-अलग करना होगा कहने की जरूरत नहीं है कि मो फैन पहले स्तर के इंटर्मीडियेट फायर स्पेल का उप्योग करने से बेहत परिचित थे वह अपनी उर्जा को समायोज़त करने के बाद आसानी से कुछ घूसे मार सकता था जैसे ही एक्सप्लोडिंग हेवन की मुठी हवा की कताई दीबार से टकराई उसकी कलाई पर गुलाब की लौ बेचैन हो गई यह सबश्ट था कि विशाल बवंडर हिल रहा था इसके कुछ हिससे अपनी जगह से हट भी गए थे लेकिन नई पवन उर्जा ने तुरंट इस खाई को भर दिया क्योंकि मुन इंग्शुए ने बवंडर के आकार को बनाए रखा फिर से उग्रम मुठी जैसे ही मुका फेंका गया आग की लप्टो ने एक बार फिर उसकी मुठी को घेर लिया फायर फिस्ट एक बार फिर जबरदस्ट ताकत के साथ चीकती हवा की दीवार से कक्रा गई पहले पंच के बाद हवा पहले ही बाधित हो चुकी थी जब दूसरा पंच उससे कक्राया तो मुठें के आसपास का बवंडर जोर से चुक गया देखना मुठें पूरी तरह से अजे था इंटरमीडेट स्पेल को अंजाम देने के बाद अन्य लोग पहले से ही जोर से हामफ रहे होंगे लेकिन उन्होंने अपनी उर्जा को सनरक्षित करने का कोई इरादा भी नहीं दिखाया उन्होंने फायर नेबुला से उर्जा खीचना जारी रखा टॉर्मेडों में तीसरा पंच लॉंच किया तीसरी तक्कर के प्रभाव ने आखिरकार बवंदर को चकना चूर कर दिया और यह सभी दिशाओं में विरोध के बेतरतीब भम्रों में फैल गया जैसे ही हवा चली गई आसमान से धूल के कुच्छे गिरे मोफैन के पैरों के नीचे जमा हो गए मोफैन पर भीर का पूरा ध्यान था उसकी कलाई पर लगी आग अभी पूरी तरह से बुझनी बाकी थी उनकी उग्र आखे भावनाओं से भरी थी जबकि उनके अडियर रुखने सभी को एक मजबूत बयान दिया क्या वह आत्माश्रेणी के बबंडर से ऐसे ही तूट कया था इस मोफैन से ज्यादा हिंसक जादूगर को आज तक किसी ने नहीं देखा था अधिकांश लोगों ने अवचेतन रूख से यह मान लिया था कि इस तरह के विनाशकारी जादू को कम करने के लिए उन्हें रक्षाक्मक तरीकों पर भरोसा करने की आवश्यक्ता होगी भले ही मोफैन के तीन अलग-अलग तत्व थे उनमें से कोई भी रक्षा के लिए उप्युक्त नहीं था उनके लिए आश्चर्य की बात थी वह वास्तव में एक और भी मजबूत हमले के साथ मो निंशु के इंटर्मेडियेट विन्ट स्पेल को पार करने में काम्याब रहा था परल इंस्टिक्यूट का अंतिन बॉस जैसा की उस व्यक्ती से अपेक्षित था जिसे वह उपाधी दी गई थी दूसरी तरफ जाओ में वास्तव में अनुमान लगाया था कि मो फैन के पास अगनी तत्व है लेकिन लड़ाई देखने के बाद वह आखिरकार जानता था कि वह कितना सही था उन्हें अब आश्चर्य नहीं हुआ कि मो फैन वास्तव में मदर स्किन स्केल फैंटम को मारने में काम्याब रहे थे श्री गुहान, श्रीम्ती क्यू यू हुआ और श्री ली जिनको अपने विचार एकत्र करने में काफी समय लगा वे आखिरकार समझ गए कि दीन जियो और निर्देशक जो जेंगुआ ने मो फैन को अंदर लाने के लिए इतने प्रयास क्यों किये जहां तक इम्पीरियल कॉलेज में आने की बात है, बरबाद होने के लिए या एक दोस्ताना द्वंध वयुद करने के लिए यह सबश्ट था कि मो फैन उन्हें अपमानित करने के लिए यहां थे दो स्पिरिट ग्रेड सीस ऐसा लगता है कि मैंने इम्पीरियल कॉलेज में आकर सही चुनाव किया है कम से कम मेरे खिलाफ लड़ने के योग्य कोई है जैसा कि मो फैन ने पहले ही अपने रहसे का परदाफाश कर दिया था अब इसे और छिपाने का कोई कारण नहीं था इससे भी महत्वपूर बात यह थी कि परल इंस्टिक्यूट के बहुत सारे छात्र नहीं थे जो मो फैन को अपनी पूरी ताकत इस्तिमाल करने के लिए मजबूर कर सके हालांकि यह पता चला कि मुनिंशुए उसकी ताकत से मेल खा सकती थी लेकिन सच्चाई यह थी कि वह अकेली नहीं थी जिसके पास दो स्पिरिट ग्रेड बीज थे अब मेरी बारी है मो फैन की मुसकान बेजोर आत्म विश्वास के साथ खिल उठी क्या आपको लगता है कि आप मुझसे तेज हैं मो फैन ने मुनिंशुए के दिल में युद्ध करने की प्रबल इच्छा जगा दी थी उसके बरफीले चहरे पर गर्व का भाव उभर आया अगर आप कोशिश नहीं करते हैं तो आप कभी नहीं जान पाएंगे मो फैन मुसकुराता रहा मुनिंशुए ने अपनी निगाहें उस पर केंद्रित की जादू करने से उसकी आँखों में जिल मिलाहट असाधारन रूप से निर्धारित लग रही थी बात करते समय भी सितारों की चमक पर पोई प्रभाव नहीं पड़ा जब वे अपने फोकस में संरेखित थे यहां तक की जब वे एक दूसरे की आँखों में घूर रहे थे तब भी सितारों की कक्षाएं आपस में जुड़ी हुई थी पैटर्न में संचित विनाशकारी शक्ती के रूप में निर्वान आइस आइस लॉक बोन हस एक एथर आवास बाहर बुलाया मुनिंग्शु अपना आइस स्पेल पूरा करने वाली पहली महिला थी वह मो फैन से बहुत पहले इंटर्मेडियेट स्थर पर पहुँच गई थी और उसकी नीम अधिक ठोस थी कियान जुन वजर यक्ष मो फैन ने भी अपनी जोरदार आवास से जवाब दिया उसकी कास्टिंग की कती मुनिंगक्स्यु की तुलना में थोड़ी धीमी थी लेकिन इससे उसका आत्म विश्वास नहीं डग्मगाया जब वह मुनिंग्शु के आइस लॉक से घिरा हुआ था तब भी उसने आत्म विश्वास से अपना लाइटनिंग स्पेल जारी किया लाइटनिंग इंटर्मेडियेट स्पेल अन्य तक्वों की तुलना में काफी साफ था मुनिंग्शुए अभी भी अपने आइस लॉक्स को सेट कर रही थी जबकि मोफैन का एक बिंदू एक बड़े काले तूफान को बुलाने के लिए परियाप्त था अविश्वस्मिय शक्ती के साथ बैंधनी काले ड्रेगन डाइविन की तरह भयानक प्रकाश मारा गया हवा में आधे रास्ते में ड्रेगन कई बिजली के बोल्टों में विभाजत हो गए जैसे कि वे अपने पंजों को फैला रहे हूँ मुनिंग्शुए ने सिर उठाया वह जानती थी कि तूफान के बादल को देखते ही वह बुरी स्थिती में थी इसलिए उसने अपने फिगर के चारों और आइस लॉक्स को फायर करने की हिम्मत नहीं की इसके बजाए उसने दोनों हाथों से बर्फ की जंजीरों को अपने सिर के उपर रखने के लिए नियंत्रित किया उपर से बिजली के बोल्टों से सीधे ककराते हुए विशाल जंजीरे भयंकर रूप से बाहर निकली यह अचानक दो महान शक्तियों के शुद्ध संगर्श में बदल गया जिससे अखाडे में बिनाशकारी और घातक आभा आ गई प्रकाश की गती ने लड़ाई में मो फैन को आगे कर दिया एक साधारन यक्ष बर्फ के मोटे ताले को पार नहीं कर पाएगा लेकिन मो फैन की बिजली का स्रोथ कियानजुन था कियानजुन की शक्ती से कमपन प्रभाव बेहद आसान था क्योंकि बर्फ के ताले अविश्वस्निय रूप से मजबूत थे लेकिन बहुत कठोर थे बर्फ के तालों पर दरारे दिखाई देने लगी जैसे ही वे तालों की सतह पर फैले कमपन की अगली लहर ने तुरंट उन्हें टुक्रों में तोड़ दिया जंजीरे बर्फ के गिरते टुक्रों में बिखर गई म्यू निंग्शु गिरते हुए टुक्रों के बीच में खड़ी थी उसने उन्हें चक्मा देने की कोशिश भी नहीं की उसने अपना सिर उठाया और तुरंट देखा कि उसके बगल में एक बिजली का गोला तक्रा रहा है इसने जमीन पर एक जुलसा हुआ गड़ा बना दिया मू निंशु ने अपना हाथ हिलाया और बर्फ के टुक्रों को सफेद पाउडर में बदल दिया एक और लहर के बाद पाउडर बर्फ की छोटी बुंदों में बदल गया और हवा में बह गया यह एक विहंगम दृश्य था दो स्प्रिक ग्रेड सीस मुनिंशुए ने मो फैन पर अपनी नजरे टिका दी यक्ष बिजली कांटा स्पष्ट ग्रूप से उस पर एक साफ हिट करने में सक्षम था लेकिन यह स्पष्ट था कि मो फैन ने जानबूच कर अपनी दिशा बदली थी मुनिंशु को पता था कि वो द्वन्द वहार चुकी थी आइस लॉक्स खुद का बचाव करने की सबसे अच्छी क्षमता नहीं थी वजर से खुद को नुकसान होने से बचाने का कोई तरीका नहीं था यक्ष वह नहीं समझी एक दुर्जे गुट में शामिल होने के संसाधनों के बिना मो फैन के पास इतनी भारी ताकत कैसे थी प्रसिद्ध परिवारों के काफी शिश थे यहां तक कि उनके पास एक भी स्पिरिक ग्रेट बीज नहीं था और मो फैन जो एक दुर्जे प्रिष्ठ भूमी से नहीं आया था के पास पहले से ही दो थे शिश्यों को बाटे गए संसाधन पहले से ही सीमित थे अधिकांश संसाधन स्टारडस्ट मैजिक टूल्स नेबुला टूल्स और एक्विपमेट पर खर्च किये गए अत्यंत प्रतिभाशाली लोगों के अलावा कई परिवार अपने शिश्यों के लिए सोल सीस खरीदने के लिए अधिक संसाधन खर्च नहीं कर सकते थे यह कैसे आश्चर यजनक नहीं था कि मो फैन के पास दो आत्मा बीज थे जबकि प्रसिद्ध परिवारों के शिश्यों के पास एक भी नहीं था सबसे महत्वपून बात उसके तीन अलग-अलग तत्व थे आम तौर पर उसकी साधना प्रभावित होगी क्योंकि वह किसी एक तत्व पर कम समय व्यतीत करेगा हाला कि उसके लिए ऐसा नहीं था उनकी आग इंटरमेडियेट स्थर के दूसरे स्थर तक पहुँच गई थी उसकी बिजली इंटरमेडियेट स्थर के दूसरे स्थर तक भी पहुँच चुकी थी मुनिंग्शु को पहले से ही पता था कि मो फैन एक जादूगर के रूप में एक असाधारन रास्ते पर अपने पैर जमा रहा है लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि वह इतना प्रतिभाशाली होगा क्या मो फैन जीत गए बाई टिंगटिंग में धीरे से पूछा वो जीत गया लेकिन मिस्टर गुहान को अभी अपने विचार इकठे करने थे मैंने हमेशा सुना है कि कैसे दानव राजा अपराजे है लेकिन यह पता चला कि यह केबल उसकी ताकत का एक हिस्सा था दो तत्वों के साथ पैदा हुआ एक लाइटनिंग और एक फायर स्पिरिट सीड इंटरमेडियेट लेवल का दूसरा स्तर अफ ऐस्ट्रिस्क ऐस्ट्रिस्क केमी वह उन दो तत्वों में से किसी एक के साथ आसानी से हमारे परले इंस्टिट्यूट से सभी को कुचल सकता है पेंगलियान जोर से चिलाए किसी भी तरह उसने लड़ाई जीत ली है उसने इंपीरियल कॉलेज के इकका को हरा दिया है जाओ मेंटिंग में मुस्कराते हुए मोफैन की तरफ अपना अंगुठा उठाया उसने आखिरकार मोफैन की असली टाकत देख ली थी अगर यह तथ्य नहीं होता कि इंपीरियल कॉलेज में एक पागलपन से भरे प्रतिभाशाली मुनिंशुए थे तो मोफैन निश्चित रूप से सच्चाई को छिपाना जारी रखते वह निश्चित रूप से उनके परले इंस्टिट्यूट के दानव राजा होने के योग्य थे अच्छा एक अच्छा किया, श्री क्यू यहुआ ने कहा मोफैन से हारने के बाद मुनिंशुए बिना कुछ कहे मंच से चली गई मंच से निकलते ही लड़ाई का रुख बदल गया सबसे पहले सौंग जिया की आग अब दुश्मन के शक्तिशाली डोमेंग द्वारा प्रतिबंधित नहीं की जा रही थी नतीस्तन हिंसक लड़की ने हिंसक मार्क वुल्फ पर अपना सारा गुस्सा उतार दिया मो फैन ने पहले ही अपनी फाइरी फिस्ट और ग्राउंड ब्रेक कॉम्बो से दो छात्रों को हरा दिया था अब जब मुनिंशुने लड़ाई छोर दी थी तो लू जेंगे ही अकेला बचा था अपने शत्रों के विरुध वह कुछ नहीं कर सकता था लू जेंगे परिनाम से संतुष्ट नहीं थे वह मो फैन को घूर कर ही हिंसक मार्क वुल्फ को वापस ले सका परलर इंस्टीट जीत गया है अविश्वस नीर बकवास इंपीरियल कॉलेज की दूसरी टीम हमारी चार या पाच टीमों का मुकाबला करने के लिए काफी मजबूत थी उसके बावजूर परलर इंस्टीट ने लड़ाई जीत ली मो फैन नाम का वह लड़का बहुत मजबूत है मुझे आश्चर्य है कि कौन सा प्रसिध वह परिवार से है मुझे यकीन है कि आप केवल प्रवर्तन संग में ऐसी प्रतिभापा सकते हैं वह उन में से एक हो सकता है दूसरे स्कूलों के चात्र और शिक्षक आपस में कपशप कर रहे थे इसी तरह इंपीरियल कॉलेज के चात्र और शिक्षक पूरी तरह से अवाक रह गए म्यू निम्शू और लू जेंगे के हमारे प्रतिनिधी होने के बावजूद क्या हम वास्तव में लड़ाई हार गए है यह निश्चित रूप से ऐसा कुछ नहीं था जिसे वे आसानी से स्विकार कर सकें वह आदमी मो फैन कहां से आया था क्या हमें यकीन है कि वह वे चात्र नहीं है जिन्हें कई वर्षों के बाद भी विश्वविद्याले से सनातक होना वाकी है एक सेकंड रुकिए उनमें भी इतनी भयानक ताकत नहीं होगी हम मैं अगली बार उसे सबक सिखाऊंगा लू जेंगे ने मो फैन को देखा उसके दिल में शिकायते उमड रही थी कोई भी उनसे इस तरह के ऐस की उम्मीद नहीं करेगा एसा लगता है कि हमने परल इंस्टिट्यूट को कम करके आका है लू यमिन ने आ भरते हुए कहा मुझे नहीं लगता कि वह प्रभावशाली है लू जेंगे ने बिरोध किया तो जाहिरा तोर पर दो जन्मजात तत्थ प्रभावशाली नहीं है क्या आप यह कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आप जो पूरी तरह से आपके हिंसक मार्क गुल्फ पर निर्भर हैं अधिक प्रभावशाली है लियाओ मिंगक सुआन ने तुरंट अफसर का उप्योग अत्यधिक गर्वित लू जेंगे का मजाख उडाने के लिए किया इतना काफी है लड़ाई में हमेशा जीत और हार होती है इसके अलावा यह केवल एक दोस्ताना मैच माना जाता था यहाँ अनुभव के बारे में अधिक है लू यमिंग ने हस्तक शेप किया छात्रों को केवल संस्थानों में खुद को प्रशिक्षिक करने का मौका मिला यहाँ तक कि अगर युगल भी होते तो वे केवल अन्य जादूगरों के खिलाफ होते इसलिए अभी भी बहुत सी चीजें उन्हें सीखनी थी असली राक्षसों से लड़ना भी उनके लिए जरूरी था एक शक्तिशाली जादूगर के पास अत्यधिक शक्ती होने की आवर्शक्ता नहीं थी यह सीखना अधिक महत्वपून था कि जंगल में कैसे जीवित रहना है जहां राक्षस रहते थे विश्वविध्यालियों में प्रशिक्षन अब उतना भोला नहीं था जितना की हाई स्कूल के दौरान वे जिस सैने अभ्यास से गुजरते थे वे शिक्षकों या शिकारियों से सुरक्षा के बिना छात्रों को सुरक्षित क्षेत्रों से बाहर भेज रहे होंगे उन्हें खुद ही समस्याओं का सामना करना होगा और राक्षसों को अपने दम पर संभालना होगा इस तरह के प्रशिक्षन में मृत्यू अप्रिहार्य थी लेकिन जादूग्रों के रूप में यह एक जागरूपता थी जो उन्हें तब से होनी चाहिए थी जब उन्होंने पहली बार अपना जादू जगाया था खबर तेजी से फैली यहां तक कि परलर इंस्टिट्यूट के नेताओं को भी यह सुनकर विश्वास करना मुश्किल हो गया कि उन्होंने लडाई जीती है श्री गुहान से विवन सुनने के बाद दीन जियो और जो जहेंगुआ ने बेहत राहत महसूस की उन्होंने निश्चित रूप से मोफैन को इंपीरियल कॉलेज भेजने का सही विकल्प चुना था खंभा उठाते ही चाया पड़ गई चुंकि मोफैन ने अपने अगनी तत्व का प्रदर्शन किया था उसके दोहरे सहच तत्वों के बारे में खबर जल्द ही स्कूलों में फैल गई थी परलर इंस्टिट्यूट के दानव राजा मोफैन अब काफी प्रसिद्ध थे वह अचानक से पूरे देश के चात्रों के बीच एक होट टॉपिक बन गया था अचानक छात्रों ने सभी की प्रतिभाव के आधार पर एक रैंकिन स्थापित करना शुरू कर दिया जिन छात्रों के पास करने के लिए बहतर कुछ नहीं था उन्होंने उन लोगों को सूची बद किया जिन्होंने अविश्वस्निय प्रतिभा दिखाई थी और उनके नामों को एक सूची में व्यवस्थित किया मुनिंग्शुए और मोफैन दोनों को सूची में शामिल किया गया था उनकी प्रतिभाव पर छात्रों द्वारा नियमित रूप से चर्चा की जाती थी मोफैन ने खुद रैंकिंग भी चेक की उनके सहच डबल एलिमेंट्स को पाँचवा स्थान मिला था जबकि म्यू निंग्शु के इंपेट स्पिरिट सीड को नोवे स्थान पर रखा गया था कोई रास्ता नहीं यहां तक की इनेक डबल एलिमेंट्स भी केबल सूची में पाँचवे स्थान पर है मुझे देखने दो की प्रतिभाएं कितनी पाँचवे से उपर है जाओ मेंटिंग अपना फोन देखने के बाद चीख पड़े दुनिया बहुत बड़ी है निश्चत रूप से पाँचवे स्थान पर आना पहले से ही पाँचलपन की बात है कल्पना करेंग की प्रतिएक स्कूल में कितनी विलक्षन ताएं है यहां तक की शीर्ष एक सौ में स्थान प्राप्त करना आपके आत्म विश्वास को बहुत बढ़ावा देगा प्रैंक देना तो दूर की बात है शीर्ष दसमे प्रतिभा बहुत कम जादूग्रों के लिए स्वर्ग की और से एक उफार है कड़ी महंत के बिना प्रतिभा वाले भी कचरा बन जाएंगे मैंने कई युवा जादूग्रों को अविश्वस्निय प्रतिभाव के साथ देखा है लेकिन उन में से कितने वास्तव में प्रतिष्ठित हैं वहाँ है इर्षा करने की कोई बात नहीं श्री क्यों युवा ने पेशिवर तरीके से बोलते हुए उफास उड़ाया श्री गुहान सहमत हुए बिना नहीं रह सके प्रतिभा केवल किसी उत्तम चीज में सजावट चोड रही थी लगन से काम करना ज्यादा जरूरी था जन्मजात दोहरे तक्वो वाले मो फैन जैसे किसी व्यक्ति के लिए अगर उसने परियाप्त मेहंत नहीं की तो तीन तक्वों का हुना वास्तव में एक बोज बन सकता है जो उसे उननत स्थर तक पहुँचने से रोख सकता है एक ऐसा जादूगर जो तीन तक्वों के होते हुए भी उननत स्थर तक नहीं पहुँच सका वह किस काम का? इसलिए जो लोग अब्वेक्शाकृत अनुगवी थे उनके लिए ज़ूरी नहीं की प्रतिभाय निरनायक कारक हो अब आपको प्रशिक्षन के रूप में सुरक्षित प्षेत्रों से दूर भेज दिया जाएगा प्रशिक्षन के दौरान आपकी सुरक्षा की गारंटी नहीं है क्योंकि अगर आप खत्रे में हैं तो कोई भी नहीं आएगा और आपको बचाएगा श्रीम्ती लीजिंग ने उन्हें बताया सुरक्षा नहीं हम आप मेंसे प्रत्येक को एक पेन देंगे जो एक जादूई संकेत भेजने में सक्षम है अगर आप खुद को फंसा हुआ पाते हैं तो हम सुद्रिधी करन भेजेंगे लेकिन पहले आपको मदद आने तक जीवित रहना होगा यह चात्रों की भीड के भाव कठोर हो गए मौतें और चोटें अतीत में काफी आम थी इसलिए मुझे उम्मीद है कि प्रशिक्षन शुरू होने के बाद हर कोई हाई अलर्ट पर होगा कुछ भी जोखिन भरा काम न करें ऐसे समाय हो सकते हैं जब आपको लगता है कि आप आसानी से कुछ राक्षसों को संभाल सकते हैं लेकिन मैं आपको यह बता दूँ चीजें हमेशा उतनी सरल नहीं होती हैं जितनी दिखती हैं मिस्टर गुहान ने उन्हें कड़ी चेताब नी दी घले ही आपने राक्षसों के बारे में कक्षाईली हो या सुरक्षित क्षेत्रों के बाहर की दुनिया के बारे में जानकारी प्राप्त की हो सच्चाई यह है कि जिन शिक्षकों ने आपको पढ़ाया है उनमें से अधिकाश ने स्वयन कभी सुरक्षित खेत्र नहीं छोड़ा है अगर आप मानते हैं कि आपने क्या किया है सीखा हुआ ही अपनी देखभाल करने के लिए काफी है यह बिल्कुल भी यथार्थवादी नहीं है खैर बस साथान रहना मैं उतनी ही संख्या में लोगों को वापस आते देखना चाहता हूँ श्रीक यू युगवा ने कहा तीनों शिक्षक हमेशा की तरहे शांत थे लेकिन सभी जानते थे कि प्रशिक्षन को हलके में नहीं लिया जाना चाहिए हालांकि मो फैन ने अतीत में राक्षसों से लड़ाई की थी लेकिन अन्य छात्रों की तरह यह भी पहली बार सुरक्षित चेत्र छोड रहा था जब से वे पैदा हुए उन्हें बताया गया कि सुरक्षित चेत्रों के बाहर की दुनिया राक्षसों का इलाका है यहां तक कि सबसे बड़ा जादूगर भी अपनी कूच को अपने पैरों के बीच पंसाने के लिए मजबूर हो जाएगा जैसा कि आप कभी नहीं जानते थे कि कब आप एक भयानक दानव या उनके जुन से तकरा जाएंगे प्रशिक्षन शुरू होने पर आपको एक कार्य करने की आवश्यक्ता होती है समय आने पर हम आपको सूचित करेंगे चुंकि आप यहां राजधानी में हैं अगर आपके पास कुछ बचत है तो रक्षात्मक उपकरन का एक टुकरा खरीदना बहतर होगा यहां हो सकता है अपनी जान बचाओ एक्स्चेंज में अधिकांश छात्र औसक प्रिष्ठ भूमी से आये थे इसलिए वे एक या दो उपकरन खरीद सकते थे मोफैन जानता था कि उसके पास और उपकरन खरीदने के लिए पैसे नहीं थे इसलिए उसने विक्रेताओं के पास जाने की भी जहमत नहीं उठाई के रूप में वे प्रशिक्षण के लिए तयार करने के लिए पांच दिनों का समय दिया गया था मोफैन समय का उप्योग करने के लिए अपने तलब जानवर को मजबूत करने का फैसला किया Spirit Wolf के पास काफी कठिन समय था Friendly Match के दौरान Spirit Wolf को हिंसक Mark Wolf ने पूरी तरह से कुचल दिया था उनकी ताकत समान स्तर पर भी नहीं थी एक ही प्रजाती से होने के बामजूद युद्ध के दौरान Spirit Wolf पूरी तरह से अपना गौरख हो चुका था More Friend लड़ाई आत्मा भेडिया एक बड़ा प्रभाव पड़ा है की पता था कुछ समय तक विचार करने के बाद उन्होंने इसे योध्धा स्तर तक रैंक देने में मदद करने का फैसला किया इसे उन्नत स्तर तक रैंक किये हुए लगभग एक वर्ष हो गया था स्पिरिट बुल्फ ने खुद को बहतर बनाने के लिए समंड बीस्ट प्लेन के अंदर लड़ाई जारी रखी थी इसलिए इसका अनुभव अगले स्तर तक रैंक करने के लिए परियाप्त होना चाहिए इन्सक मार्क वुल्फ से मिले अपमान के बाद आत्मा वुल्फ में अपनी नौकर स्थिती से मुक्थ होने की प्रबल इच्छा थी यह एक मजबूत भेडिये के रूप में विक्सित होने के मौके के लिए तरस रहा था मोफैन कैसे इस तरह के एक महत्वा कांशी भेडिये को और अधिक अपमानित होने देने के लिए तयार हो सकता है इसके अलावा लूजेंगे नाम का लड़का अपने आप में इतना भरा हुआ था सिर्फ इसलिए कि उसके पास एक योध्धास्तर का प्राणी था मोफैन अपने जैसे बेवकूफों को सबसे ज्यादा नापसंद करते हैं यह कहने की जरूरत नहीं है कि वह इतना बेशर्म था कि वह हर समय में निंशुए के पास रहता था एक बार जब उसका स्पिरिट वुल्फ योध्धास्तर तक पहुँच गया तो वह यह देखने के लिए उटसुथा की कैसे लुझेंगे अभी भी अपना रवया बनाये रखेगा समनित प्राणी को अगले स्थर तक विक्सित करना देखभाल के साथ व्यवहार किया जाना था इस तरह मो फैन ने श्री क्यू युहवा से सलाह मांगने का फैसला किया इस उम्मीद में कि वह कुछ सहायता प्रदान करेंगे एक समन किये गए प्राणी को विक्सित करते समय आपने जितनी अधिक चीजें तयार की है सफलता की संभाबना उतनी ही अधिक होगी सरल शब्दों में अगर आपका आत्मा भेडिया बिना किसी सहायता के विक्सित होने का प्रयास करता है तो सफलता की संभाबना लगभग 20% ही होगी उसके बाद यह अपने पिछले रूप में वापस आ जाएगा इस प्रकार यह एक साधारन नौकर वर्क का प्राणी बन जाएगा मिस्टर क्यू युहुआ ने सोचा की मो फैन जितना अधिक उसे देख रहे हैं वह उनकी आँखों को भा रहा है सवालों के जवाब देने में वह काफी संजीदा थे 20% इतना कम लोटरी जीतना भी आसान है मो फैन को तुरंक बुरा लगा ऐसा केवल इसलिए है क्योंकि आपके स्पिरिट वुल्फ में द्रिड इच्छा शक्ती है अन्यथा एक साधारन स्पिरिट वुल्फ की सफलतादर केवल 10% होगी श्री क्यू युहुआ ने कहा फिर मैं सफलतादर कैसे बढ़ा सकता हूँ मो फैन ने पूछा क्या तुम एक बार क्लास में नहीं सुन सकते भले ही तुम्हारे पास तीन अलग-अलग तत्व हैं फिर भी तुम तक्नीकी रूप से समंगनें स्कूल के छातर हो क्यू युगवा ने सक्त लहजे में बोलने से पहले मो फैन को डाटा तुमने कहा कि आपके पास एक वारियर सोल है यह एक खराब सपोर्ट आइटम नहीं है इसे सफलतादर को 20 प्रतिशक तक बढ़ाने में सक्षम होना चाहिए ठीक है लेकिन यह केवल 40 प्रतिशक है मैं सट्पेबाजी का प्रशंसक नहीं हूँ मो फैन ने कहा घले ही उनके जैसा एक सुंदर आदमी हर कहानी में हमेशा मुख्य नायक होगा मो फैन को विश्वास नहीं था कि उसका प्लाट कवच सफलतादर को 40 प्रतिशक से 100 प्रतिशक तक बदल सकता है अगर वह शर्थ हार जाता है तो आत्मा भेडिये की शक्ती बहुत अधिक वापस आ जाएगी यह बताना कठिन था कि यह उन्नत स्टर पर कब वापस आ सकता है सुनिश्चित करने के तरीके हैं लेकिन इसकी कीमत बहुत अधिक हो सकती है क्यों यहुआ ने अपनी व्याख्या जारी रखी आम तोर पर कुछ कारक होते हैं जो एक प्राणी की श्रेनी निर्धारित करते हैं सबसे पहले उनका वंश वंश जितना उचा होगा जीव के उच्च स्थर तक रैंक करने का मौका उतना ही अधिक होगा दूसरा आत्मा आत्मा जितनी मजबूत होगी उसमें उतनी ही अधिक शमता होगी तीसरा शरीर किसी के शरीर की ताकत को सामान्य रूप से अन्थीन लड़ाई के माध्यम से सुधारा जा सकता है अगले स्थर तक विक्सित होने से पहले एक मजबूत परियात शरीर होना सबसे बुनियादी आवश्यक्ता है वंश आत्मा और शरीर मोफ्रेंड ने चुपचाप तीन महत्वकूर्ण कारकों पर ध्यान दिया आपने जो वारियर सोल पाया है वह आत्मा को मजबूत करने के लिए उप्योगी है जब आत्मा मजबूत हो जाती है तो अगले स्तर तक विक्सित होने की सफलता दर भी लगधक 20 क्रतिशक बढ़ जाती है निश्चित रूप से अलग-अलग गुनवत्ता वाले वारियर सोल प्रभावित करेंगे सफलता दर आम तौर पर जो आपके पास है वह सफलता दर को 20 क्रतिशक तक बढ़ाने में सक्षम है शिक्षक क्या इसका मतलब यह है कि मैं इसके वंश या शरीर में सुधार के माध्यम से सफलता दर बढ़ाने के तरीकों की तलाश कर सकता हूँ मो फैन गुदबुदाया श्रीकियो यहुआ ने मुस्कुराते हुए सिरहिलाया फिर कड़े चहरे से कहा जिसके लिए मैंने कहा था आपको पैसे की जरूरत है एक योध्धा स्तर के प्रानी का वंश सस्ते मूले पर नहीं आता है कई तरीके हैं एक भेडिये के शरीर को मजबूत करने के लिए भी लेकिन वास्तविक अच्छे काफी महेंगे भी होते हैं अगर आप एक उप्युक्त वंश पाते हैं तो यह सफलता दर को 30% तक बढ़ा सकता है शरीर को मजबूत बनाने के लिए आप कई तरीकों को एक साथ जोड सकते हैं यह मुश्किल है यह सफलता दर में प्रिध्धी लाएगा लेकिन यह निश्चित रूप से प्रक्रिया में मदद करता है ऐसा लग रहा था कि सफलता दर की गारंटी देने के लिए योध्धा आत्मा का होना कहीं भी परियाप्त नहीं था उसे एक योध्धास्तर के वन्ष पर भी अपना हाथ रखने की आवश्यक्ता होगी स्वभाग्यसे उनकी बचत में 10 मिलियन से अधिक थे योध्धास्तर के वंश की तलाश के लिए वह तुरंत राजधानी में Magic Association की शाखा में गए राजधानी में Magic Association के पास निश्चित रूप से आपूर्ती का भंडार था एक योध्धास्तर के वंश की तरह कुछ और करना जो एक भेडिये की प्रजाती से संबंधित है छोटे शहरों में बित्रत करने में 10 दिन या आधे महीने से अधिक का समय लगेगा हालांकि वे कुछ मिलियन की थोड़ी अधिक कीमत पर राजधानी में अलमारियों पर आसानी से उपलब्ध थे हालांकि मो फैन के पास अब और इंतजार करने का समय नहीं था दात भीचते हुए 10 लाख की कीमत चुका कर उसने एक योध्धास्तर की वनशावली हासिल करने में काम्यावी हासिल की फिर उन्होंने शरीर को मजबूत करने के लिए कुछ हट्डी की धूल और एक दिल खरीदा प्रत्येक की कीमत लगभक 10 लाख थी खरीद के बाद उसके पास केवल एक मिलियन से भी कम बचा था उसे अचानक यहाँ एहसास हुआ कि वह पूर्वमुक्ती युग में समय पर वापस चला गया है चोटा भेडिया तुम मुझ पर दया करो तुम इस प्रक्रिया को विफल मत करो मो फैन को लगभक कुछ अगरबक्ती जलाने और अपने आत्मा भेडिये की पूजा करने की इच्छा हुई जब उसने देखा कि पिछले शांगार 8 अंक उसके बैंक खाते में केवल 6 अंकों में बदन रहे हैं वारियर सोल सफलता दर में 20 प्रतिशत की व्रिधी करेगा योध्धास्तर का वंच इसे 30 प्रतिशत और बढ़ा देगा स्पिरिट वुल्फ ने अपने शरीर को एक निश्चित स्थर तक मजबूत करते हुए लडाई में लगन से प्रशिक्षन लिया था जिससे सफलता दर में 20 प्रतिशत की व्रिधी हुई उन लोगों के साथ सफलता की दर वर्तमाल में 70 प्रतिशत थी जिसमें योध्धास्तर के भेडिये की हड़ी की धूल और 3 आखो वाले जादूई भेडिये का दिल शामिल नहीं था चुंकि आपके स्पिरिट वुल्फ के मास को सामगरी के साथ पहले कभी मजबूत नहीं किया गया है हट्टी की धूल और दिल काफी प्रभावी होना चाहिए सफलता दर लगधग 75 प्रतिशत होनी चाहिए इसके अलावा आप एक मध्यवर्ती जादूगर है आपके नेबुला से उर्जा सफलता की दर को और 10 प्रतिशत तक बढ़ाने में सक्षम है दूसरे शब्डों में आपके स्पिरिट वुल्फ में सफलता पूर्वक विक्सित होने के लिए 75 प्रतिशत बदलाब है क्यू यहवा एक सटीक मूल्यांकन के साथ आया 85 प्रतिशक यह कायल लगता है मो फैन ने कहा वास्तव में मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप इतने अमीर होंगे सामगरी की कीमत आपको कम से कम 13 मिलियन होनी चाहिए थी क्यू यहवा ने मो फैन को मुस्कुराते हुए प्रोचसाहित किया आगे बढ़ो कई समन्स के पहले प्रयासों में केबल 30 प्रतिशक सफलतादर थी आपका 75 प्रतिशक बहुत अधिक कारंटी देता है कि आपका स्पिरिक बुल्फ योधास्तर तक बिटसित होगा मो फैन सिर हिलाया क्यों युहा के आशवासन के साथ वह पहले से कहीं अधिक आत्म विश्वासी महसूस कर रहा था इंपीरियल कॉलेज में कुछ निजी प्रशिक्षन मैदान थे मो फैन प्रक्रिया बाधित नहीं था यह सुनिश्चित करने के लिए एक किराय पर लेने पर कुछ पैसे खर्च किये वे विशाल प्रशिक्षन मैदान में एक मात्र व्यक्ती थे हवा में एक चांदनी फूटने वाले पैटर्न को चित्रित करते हुए स्पिरिट वुल्फ जल्दी से उसके चीख सामने आ गया दस स्पिरिट वुल्फ ने चीख निकाली यह सामान्य से अधिक कमभीर लग रहा था क्योंकि यह सपष्ट रूप से जानता था कि आज का दिन उसके लिए एक महत्वकून दिन है यहां एक योध्धा आत्मा है एक योध्धास्तर के भेडिये की बनशाबली एक दिल और हड़ी की धूल की एक बोतल यह आपको सफलता पूर्वक विटसित होने में मदद करेंगे नर्वस नहों और दबाव महसूस न करें आराम करें और आप कोई दर्ध महसूस नहीं होगा शांत रहें और कोई सीक्वेल नहीं होगा और आप तुरंट काम पर वापस जा सकते हैं मो फैन अपने छोटे भेडिये को दिलासा देने की कोशिश की स्पिरिट वुल्फ ने एक आग्याकारी करकश की तरहें चीक निकाली उसकी आखें टिंटिमाती हुई लग रही थी इसने अपना सिर नीचे किया और मो फैन के खिलाफ रगड़ा मैं कोई अजनभी नहीं हूँ ये कुछ भी नहीं है एक दिन जब मैं उस डार्क विंग वुल्फ को फिर से देखूंगा तो मैं उसकी आत्मा, प्रक्थ, हड्डियों, दिल, मास जो भी आप स्नैक्स के रूप में खाना चाहते हैं पर अपना हाथ रखूंगा कैसे कर सकते हैं तुम्हें मुझ पर गर्व नहीं है मो फैन का बुलाया प्राणी, मो फैन ने मुस्कुराते हुए स्पिरिट वुल्फ के बालों को सहलाया क्यों युहुआ और जाओ मेंटिंग दोनों ने सुझाब दिया था कि मो फैन अपने संसाधनों को एक प्राणी पर खर्च न करें जिसे उन्होंने डाइमेंशनल समन्निंग के साथ बुलाया था सरल शब्दों में डाइमेंशनल समन्न के जीव अस्थाई मज़दूरों की तरह थे जीने के लिए उनका अपना जीवन था अगर एक दिन वे अपने स्वयं के आयाम को जीटने में काम्याब हो जाते हैं तो वे आपके लिए काम करने को तयार नहीं होंगे इसके अलावा यह भी संभव था कि ये प्राणी अपने आयाम में ही मर जाएं इसलिए निवेश बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं था जैसे अधिकांश समन्स अपने संसाधनों को तब तक बचाएंगे जब तक कि वे इंटरमेडियेट स्थर तक नहीं पहुँच जाते बस इसलिए वे उन्हें अपने अनुबंधित जानवर पर खर्च कर सकते हैं जिसे उनके अपने बच्चे की तरह माना जाएगा मोफैन एक भावुक व्यक्ति नहीं थे अगर रूकी बीस्ट बैटल प्रतियोगिता के दौरान स्पिरिक वुल्फ ने मोफैन की विंड डिस्क टोर्नेडो को खदेडने के लिए अपने शरीर का उप्योग नहीं किया होता तो मोफैन ने अपने अनुबंधित जानवर के लिए संसाधनों को बचाने पर भी विचार किया होता आत्मा भेडिया वफादार और निगर था इस प्रकार मोफैन का मानना था कि यह उसकी यात्रा में एक महत्वपून साथी बन जाएगा इसे विक्सित करने में मदद करना निश्चित रूप से कोई नुकसान नहीं था आत्मा भेडिया इसके बारे में सपष्ट रूप से जानता था इस प्रकार वह एक विशाल पिल्ला की तरह मोफैन के खिलाफ अपना सिर रगड़ कर अपना आभार व्यक्त कर रहा था सुरक्षित खेत्रों के बाहर की दुनिया की तरह अन्य आयामों की दुनिया ने भी जंगल के कानून का पालन किया स्पिरिट वुल्फ के पास निश्चित रूप से अपनी दुनिया में जीवित रहने का एक बहतर मौका था अगर वह विशित हो सके खीक है चलो शुरू करें मोफैन ने आत्मा वुल्फ से कहा स्पिरिट वुल्फ ने उच्साह से भरी चीख निकाली पहला कदम रक्त को उच्चस्तर के रक्त से धोना था फिर आत्मा का निर्मान करना और अंत में मास को सुधारना था मोफैन ने प्रक्रिया के करनों को द्रिटा से याद किया था क्योंकि वारियर सोल सहित सब कुछ लगभग 20 मिलियन आरेंबी मूलिका था अगर वह 15% मार्जिन में समाप्त हो जाता है तो वह अपने चरित्र को हटा देगा अधिकांश सम्मन करता अपने जादू का अधिकांश हिस्सा अपने सम्मनित जानवरों को खिलाने में खर्च करेंगे उसके उपर जानवरों के विकास के लिए भारी मात्रा में जादू की भी आवशक्ता थी खून की धुलाई एक लंबी प्रक्रिया थी यह कुछ-कुछ अस्पताल में ब्लड ट्रांस्फ्यूजन जैसा ही था उसे बुलाई गए जानवर से 50 प्रतिशत रक्त निकालने की आवशक्ता थी फिर रक्त परिवर्तन को गती देने के लिए नया रक्त चढ़ाना था प्रक्रिया के दौरान बेहद सतर्क रहना महत्वपूर्ण था आखिरकार स्पिरिट वुल्फ जैसा जानवर अगर अपने 50 प्रतिशत से अधिक रक्त खो देता है तो उसके मरने की संभावना सबसे अधिक होती है सौभाग्य से मो फैन अभी भी अपने जादू के सटीक नियंतरन के साथ एक जादूगर माना जाता था उसने सर्वप्रथम नौकरवर के रक्त का 50 प्रतिशत उसके शरीर से निकाला फिर जल्दी से योध्धास्तर का रक्त डाला विशेश रूप से भेडियों की प्रजातियों के लिए उनका वंश आमतोर पर बहुत उप्योगी होगा और विभिन प्रकार के रक्तों का एक दूसरे के साथ असंगत होना काफी दुरलब था हालांकि स्पिरिट वुल्फ के शरीर में ताजा रक्त चढ़ाए जाने पर थोड़ा प्रतिकर्शन का अनुभव हुआ लेकिन दो प्रकार के रक्त सफलता पूर्वक एक साथ विलीन हो गए एक शुद्ध वंश प्राणी को अधिक शक्ती प्रदान करेगा इस प्रकार इसे हमेशा सबसे महत्वपूर्ण माना जाता था आधे योध्धास्तर के रक्त को मिलाने के बाद मोफैन ने स्फिरिट वुल्फ को ठीक होने के लिए कुछ समय दिया आत्मा भेडिया चिलाया और एक बार फिर खड़ा हो गया यह मोफैन को जारी रखने का संकेट दे रहा था प्रभावशाली ऐसा धैर्यक मोफैन सिरहिलाया आत्मा निर्मान में अधिक जोखिम था क्योंकि आत्मा आमतोर पर प्राणी का सबसे कमजोर हिस्सा था जैसे किसी लक्षे की आत्मा पर हमला करने वाले मंत्र सामान या हमलों की पुलना में अधिक दर्भ का कारण बनते हैं अगर किसी तरह पिछली आत्मा विखर गई थी और नई आत्मा का निर्मान विफल हो गया तो यहां आत्मा भेडिये का अंथ होगा प्रक्रिया द्रिड संकल्प की परीक्षा थी इसलिए मो फैन मदद करने के लिए कुछ नहीं कर सका यहां देखने के लिए कि क्या यह दर्भ सहन कर सकता है यहां सब आत्मा भेडिया पर ही भरुसा करेगा जिस क्षण आत्मा ने अपने शरीर में प्रवेश किया आत्मा भेडिया पीड़ा से चिलाया जानवरों के बीच विभिन वर्गों के कारण यह सबस्ट था कि उच्च वर्ग के प्राणी की उपस्थिती निम्न वर्ग के प्राणी को डरा देगी एक निन्न वर्ग के जीव के लिए सबसे बुरी बात यह हो सकती है कि जब एक योध्धा आत्मा उसके शरीर में प्रवेश करती है तो वह उसकी आत्मा को खा जाती है योध्धा आत्मा का वर्ग सेवक आत्मा के वर्ग से उचा था जैसा कि वे स्वाभाविक रूप से जंगल के नियमों का पालन करते थे स्पिरिट वुल्फ के पास वारियर सोल के दबाव को सहने के अलावा कोई विकल्प नहीं था नहीं तो इसकी आत्मा इसके बदले खा जाएगी जब ऐसा होता तो वह चलती फिरती लाश बन जाती मो फैन ने डिलीवरी रूम के बाहर इंतजार कर रहे एक पिता की तरह सक्त निगाहों से इंतजार किया आत्मा भेडिया दर्ग से कराता रहा यह सपष्ट था कि इसकी आत्मा बड़ी पीडा सह रही थी वह अपने दान्तों को इतनी जोर से भीच रहा था कि न केवल उसके दान्त खुल गए थे बलकि ऐसा लग रहा था कि वह उन्हें तोड़ने वाला है उसके रोने से ऐसा लगा जैसे उसका दिल फटा जा रहा हूँ यह प्रक्रिया केवल पांच मिनट तक चली लेकिन मो फैन को सपष्ट रूप से पता था कि यह स्पिरिट वुल्फ के लिए कितना लंबा था कम से कम यह अंध तक इसे सहन करने में काम्याब रहा दस स्पिरिट वुल्फ हमेशा लगातार बना रहा इसने मो फैन को अपने जादू से अपने घावों को ठीक करने के लिए कभी नहीं कहा क्योंकि घावों को खुद ठीक करने की अनुमती देकर यह अपनी आत्मकायाकल्प शम्ता में सुधार करेगा नौकरवर्ग के जानवर के लिए सुधार नगण्य हो सकता है लेकिन यह द्रड शमकर्प दिखाने के लिए परियाब्ध था आत्मा के निर्मान की प्रक्रिया के दौरान प्रताड़ित होने से आत्मा भेडिया पूरी तरह से ठख गया था अलगि चुनकी यह उसकी आत्मा का शुद्धिकरन था कोई भी प्राणी उसी तरह महसूस करेगा, चाहे उसका शरीर कितना भी मजबूत क्यों न हो कहा जा रहा है कि प्रक्रिया अभी समाप्त नहीं हुई थी शरीर को मजबूत करने वाला चरण तीनों में सबसे आसान था यह बस दिल और हड़ी की धूल खा सकता है, जो पिछले चर्मों में खोई हुई उर्जा को भी भर सकता है थोड़ा आराम करने के बाद आत्मा भेडिया मो फैन पर चिलाया क्या आप अब विक्सित होने की योजना बना रहे हैं, मो फैन ने पूछा स्पिरिट वुल्फ ने सिर हिलाया ठीक है, हमें गर्म लोहे पर चोट करनी चाहिए सबसे महत्वपूर्ण चरण आखिरकार आ गया था एक बार तीन सुधार किये जाने के बाद, स्पिरिट वुल्फ के लिए यह सबसे अच्छा होगा कि वह तब विक्सित हो जब प्रभाव अभी भी ताजा हो आत्मा भेडिया इतना बड़ा मौका चुकना नहीं चाहता था मो फैन अपनी उर्जा को स्पिरिट वुल्फ में स्थाना अंतरित कर रहा होगा और बाकी सब कुछ स्पिरिट वुल्फ के हाथों में था स्पिरिट वुल्फ ट्रेनिंग ग्राउंड के बीच में खड़ा था पसीने की वजह से उसके शरीर से तेज दुरगंधा रही थी इसका शरीर हमेशा की तरह दृढ नहीं था लेकिन इसकी आखें बेहत दृढ लग रही थी स्पिरिट वुल्फ ने अपना सिर उठाया और आकाश में चिलाया प्रशिक्षन मैदान में ध्वनी गूंठ उठी क्योंकि उसके शरीर से निकलने वाली आभा ने हवा के एक भयंकर जोके को बुलाया जगह को जढ़ा और उसके फर को चीर दिया मोफैन ने पहले इस प्रक्रिया को देखा था यह एक परित्यक्त निर्मान स्थल के बगल में हुआ जहां उन्होंने एक आँखो वाले मैजिक वुल्फ को तीन आँखो वाले मैजिक वुल्फ में विक्सित होते देखा इसकी शक्तिशाली उपस्थिती का दम घुट रहा था यहां एक जाना भचाना द्रिश्य हो रहा था लेकिन ऐसा लगा कि स्पिरिट वुल्फ की आभा एक आँख वाले मैजिक वुल्फ से काफी मजबूत थी यह काफी उचित भी था क्योंकि वनाइड मैजिक वुल्फ ने भूमिगत पवित्र जरने की थोड़ी मात्रा ही पी थी इसने केवल वनाइड मैजिक वुल्फ की आत्मा को मजबूत बनाया लेकिन इसके अन्यक शेत्रों में सुधार नहीं किया दस स्पिरिट वुल्फ ने दूसरा चीक निकाला इस बार उसके शरीर से एक शक्तिशाली शक्ती फूट पड़ी यह पिछली लहर में छिपा हुआ जवार था जिसने मोफ फैन को इंटर्मेडियेट जादूगर होने के बावजूत कुछ कदम पीछे हटने के लिए मजबूर किया चारों तरफ धूल उड़ रही थी और जगहस गय बादल चाय हुए थे अलाकि मोफ फैन ने स्पिरिट वुल्फ के चारों और एक बवंदर बनते देखा यहां आभा क्या इसने काम किया मोफ फैन ने अपने हाथों से धूल से अपनी आखों को ढालते हुए खुशी से कहा आभा अकेले एक योध्धास्तर के प्राणी की उपस्थिती का प्रतीक है सेवक वर्ग के प्राणी का वास्तव में आभा मंडल नहीं होता वे केवल कमजोर प्राणीयों को अपने उचे शरीर और जंगली रूप से भयभीत कर सकते थे अलाकि एक बार जब कोई प्राणी योध्धास्तर तक पहुँच जाता है तो उसके पास एक आभा होगी जिसे प्राणी के चारों और एक प्राकृतिक शेत्र के रूप में सोचा जा सकता है यहां आसपास के प्राणीयों को डरा सकता है या यहां तक की इंटर्मेडियेट जादूग्रों के जादू कास्टिंग को भी बाधित कर सकता है एक तीसरी चीक उठी इस बार मो फैन आसानी से बता सकते थे कि आवाज अलग थी रोने से उसके कान भी गूँच उठे धूल अभी भी हवा में थी वह बता सकता था कि आत्मा भेडिया पहले से काफी बड़ा था यहां लगभग चार मीटर लंबा था जैसे ही उनकी दृष्टी पर छाई धूल साफ हो गई वे आत्मिक भेडिये के वास्तविक रूप को देखने में सक्षम हो गए जिसे केवल मनोरम के रूप में वर्नित किया जा सकता है पहले स्पिरिट वुल्फ में एक जानवर की विशिष्ट उपस्थिती थी यह जंगली और प्रूर लग रहा था और जो एक मात्र हिस्सा बाहर खड़ा था वह उसका नीला पर था अब इसके आकार के अलावा इसका स्वरूप कहीं अधिक संतुलित था इसकी गरदन, कंधे, पीठ और पूँच की मांस पेशिया काफी दुबली थी इसके मांसल अंग अधिक पतले थे इसलिए यह अब गुरूर नहीं बलकि सुडॉल लग रहा था मोफैन इसके बदलाव से काफी हैरान था आखिरकार एक प्राणी ज्यादातर समय अपने पिछले गुनों से जुड़ा रहता है चाहे वे ताकत हो या चपलता मोफैन ने उम्मीद की थी कि स्पिरिट वुल्फ और भी अधिक मांसल और जंगली हो जाएगा लेकिन अंत में वह एक चुस्त बुद्धिमान सुन्दर प्रकार में बदल गया यह वास्तव में उसका हावत से मेल खा रहा था जो सिंदूर लगाएगा वह लाल हो जाएगा इसका मालिक निश्टित रूप से हवा में एक जेट पेड़ था और अब उसका सम्मनित जानवर भी उसके नक्षेक्दम पर चलने को उच्छुक था एक अपार्टमेंट के अंदर मिस्टर क्यू यू हुआ अपने हाथों में दुनिया के रहसियों के बारे में एक किताब लेकर बैठक में बैठे थे हाला कि वह अपना ध्यान उस पर केंडरित नहीं कर पा रहा था वह आम तौर पर खुद को दुनिया के रहसियों में खो देता था जैसे कि मिस्र में पिरामिड के अंदर किंगडम औफ द अंडरड के बारे में वृत्त चित्र जब दुनिया के रहसियों से परदा उठाने की बात आती थी तो उन्हें हमेशा पढ़ना जारी रखने की इच्छा होती थी हाला कि वह आराम से बीमार महसूस कर रहा था क्योंकि उसे अपने पुराने साथी से नई जानकारी मिली थी घले ही इसकी वैधता की अभी पुष्टी की जा रही थी उसने पहले भी नए मैजिक एलिमेंट के बारे में इसी तरह की खबर सुनी थी बूढे प्रोफेसर मैंने आज मो फैन को अपने आसपास क्यों नहीं देखा मिस्टर गुहान ने पूछा ओ वह प्रशिक्षन के मैदान में गया था वह अपने आत्मा भेडिये को विक्सित करने की कोशिश कर रहा है श्रीक यू युहाने उत्तर दिया शेन मिंग्जियाओ और लुओ सोम भी कमरे में थे लुओ साम ठाका लगाए बिना नहीं रह सका सफलता की दर बहुत कम है और उसके स्पिरिक वुल्फ के बारे में कुछ खास नहीं है यह सबसे अधिक संभावना है कि वह इस प्रक्रिया को विफल कर दिया है क्योंकि वह काफी समय से चला गया था शेन मिंग्जियाओ चुक रहे जब उसने मोफैन का नाम सुना तो वह खुद को ईशिया से नहीं रोक सका यह जानने के लिए बिल्कुल भी कोई मतलब नहीं है कि मोफैन जैसे मैल में जन्मजाग दोहरे तक्व थे चलो इसकी जाज करते है यह बुरा होगा अगर वह किसी दुरभटना में शामिल थे श्री गुहान ने प्रस्ताब रखा जरूर शेन मिंग्जियाओ और लो सौंग ने आपस में नजरे मिलाई और शेन मिंग्जियाओ ने कहा हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे दोनों ने गुहान और क्यू युहा के साथ ट्रेनिंग ग्राउंड तक पीछा किया चुंकि मो फैन की ट्रेनिंग ग्राउंड की बुकिन समाप्त हो गई थी इसलिए प्रवेश द्वार अपने आप खुल गया जैसे ही वे उस स्थान पर पहुँचे उन्होंने तुरंक एक चलती हुरी कंद पुठाई जबकि उनकी दिशा में एक गर्म जोका आया शिट क्या उसका सम्मनित जानवर नियंतरन से बाहर हो गया गुहान चिंतित नजर से चिलाया यह सपश्ट था कि आसपास के क्षेतर में आगमो फैन का जादू था वह किसी चीज के खिलाफ लड़ रहा था इसकी बहुत संभावना है क्योंकि एक मौका है कि योध्धा आत्मा नौकर वर्ग के प्राणी की आत्मा को खा जाएगी जिसके परिणामस्वरू बुलाए गए जानवर को अब उस निशान के साथ टैग नहीं किया जाएगा जो जादूगर ने अपनी आत्मा पर छोड़ा है इसे अपनी स्वतंत्रता वापस पाने की अनुमती देना आ, मुझे उसे चेतावनी देनी चाहिए थी कि बुलाए गए जानवर को विक्सित होने में मदद करना वास्तव में बेहत खतरनाक है और अपने संसाधनों को बर्बाद कर रहा है श्री गुहान ने अपनी गती बढ़ा दी, चिंतिक थे कि मो फैन खत्रे में हो सकते है यह सुनकर लो सौन और शेन मिंदक सियाओ की आखें चमक उठी यह भी खूब रही अगर उस मैल के संबनित जानवर ने उसके खिलाफ विद्रोह किया तो न केवल वह उस पर नियंतरन खो देगा, बलकि वह बड़ी मात्रा में धन भी बर्बाद कर देगा चार का समोह सीधे प्रशिक्षन मैदान में गया और मो फैन को इसके अंत के पास देखा उसके पैरों के नीचे से आग की लपटे निकल रही थी क्योंकि उसकी आकरिती ने एक भयानक आभा बिखेरी लौके दूसरी और काले फर वाला एक शांदार प्राणी खड़ा था इसकी काया सुंदर थी, फिर भी डराने वाली थी उसके अंगों में चांद का रंग था और ऐसा लग रहा था जैसे वह चांदनी वाले बादल के उपर फूर्ती से चल रहा हो उन्होंने उसके सिर्की ओर देखा और भेडिये के बजाय क्रिपान दानतेदार बाग की तरह नुकीले दान्तों को देखा जो उसके जबडे को मास्ट की तरह बचाते थे उनके अंगों के समान रंग था एक मनोरम रूँ यहां क्यू यहुआ ने अपना चश्मा उतार दिया और एक खाली भाव के साथ प्राणी को देखा गुहान भूतिया जानवरों की प्रचाती से बहुत अधिक परिचित नहीं था लेकिन वह बता सकता था कि यह पहली नजर में कोई साधारन प्राणी नहीं था यहां तक कि उन्होंने यह भी विचार करना शुरू कर दिया कि क्या उन्हें एक उन्नत जादुगर बनने पर एक सम्मन करता बनना चाहिए बस खुद को एक शांत दिखने वाला सम्मनित जानवर भी प्राप्त करना चाहिए स्विफ्ट स्टार गुल्फ क्यों युहा ने आखिरकार उत्साह के संकेट के साथ जीव का नाम पुकारा यह वास्तव में एक स्विफ्ट स्टार गुल्फ है सबसे पूर्तीला भेडिया प्रजाती तो क्या इसका मतलब यह है कि मो फैन का संबंड बीस्ट सफलता पूर्वक विक्सित हो गया है गुहान ने उस सुंदर प्राणी को चकित भाव से देखा एक योध्धास्तर का प्राणी कुछ मध्यवर्ती जादूग्रों की ताकत का मुकाबला करने में सक्षम था इस प्रकार योध्धास्तर के जानवर के साथ किसी भी सुमोनर को निश्चित रूप से एक ही उमर के आसपास के देखा